हलो फ्रेंड्स शानु हीर दोस्तो आज मैं आपको सुनाऊंगी थ्रिलर मिस्ट्री सस्पेंस से भरपूर कहानी अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें सो देट जैसे ही चैनल पर न्यू स्चोरी अप्लोड हो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल चाए क्यूंकि मैं आपके लिए लाती हूँ एक ही बार में कम्प्लीट स्चोरी ताकि आप इंजोई कर सके विदाउट इंटरप्शन सीमलेस लिसनिंग एक्सपिरियंस चलिए शुर पर बंदर के करीब के उजार मैदान में कतल हुआ जिसने की पुलिस के महकमे में नीचे से उपर तक खड़कंप मचा दिया खुद पुलिस कमिशनर जुआरी ने हुक्म जारी किया कि हत्यारी की तलाश वार फुटिंग पर की जाए और उसे किसी भी सूरत में बक्षा ना जाए जबकि हत्यारा तो जैसे पुलिस के महकमे की आंग की पुतली बना हुआ था आंग सब को देखती है खुद अपने आपको नहीं देखती इसलिए किसी को जीत सिंग दिखाई नहीं दिया जीत सिंग तार देव के सूपर सेल्फ सर्विस चोर की डकैती का मुच्रिम पुलिस की निगाह में खास तोर से इंस्पेक्टर गोविलकर की निगाह में जिसने की उसको गिरफतार करके अदालत में पेश किया था ताला तोर तिजोरी तोर वाल्ट बस्चर गटिया इंसान सोसाइटी का नासूर मोरी का कीडा गोली मार देने के काबिल गोविलकर की निगाह में पुलिस के पाद जीत सिंग के किलाफ ओपन एंट शट केस था और उसका कम से कम छे साल के लिए नपना निश्चित था क्यूंकि पुलिस को गाईलो नाम के टैक्सी ड्राइवर की सूरत में उसके खिलाफ एक चश्म देद गवा उपलब था जिसने जैकप सर्कल के लॉक अप में हुई आइडेंटिटी परेट में नीश संकोद जेत सिंग को बतार मुझरिम पिक किया था पुलिस को और क्या चाहिए था लेकिन एन मौके पर मेजिस्ट्रेट के सामने कटगरे में खड़ा अपना बयान देता गवा मुकर गया गाईलों ने कोट में जेत सिंग के शिनाक से इंकार कर दिया और बोल दिया कि पहले उसे मुगालता लगा था क्यों इंकार कर दिया क्योंकि वो जेत सिंग के खास दोस्त और हमदर्द दिवंगत एंजो का सगा भाई निकलाया था इसलिए पुलिस के कहर की जो बाद में उस पर तोट ता तोटा पर वा किये बिना उसने जीट सिंग के शिनात नहीं की नतीशतन मंगलवाट 6 जनवरी को 50,000 रुपई की जमानत पर जीट सिंग को इस शर्ट के साथ रिहा कर दिया गया की अगली पेशी तक जिसकी तारीक 18 फरवरी मुकरर होई थी वो रोजाना सुबा 11 बचे तार देव थाने की हाजरी भरेगा उसकी जमानत उसके दूसरे महरबान दोस्त और मूल गुना के मूल जोडीदार एटवार्डो ने भरी जो की खास तोर से इसी काम के लिए वालपोई गोवा से चल कर मुंबई पहुँचा आइंदा काल चक्र ऐसा चला कि जीद सिंग की दुनिया बदल गई सुश्मिता से रुस्वाई हासिल होने पर उसने अपना तन मन फूंक डाला लेकिन किसी खुदाई मददगार की तरह एंड मौके पर प्राइवेट डिटेक्टिव शेकर नवलानी के तुलसी चैंबर्स खुलाबा की जीद सिंग की चिता बनने जा रही लिफ्ट के सामने पहुँच जाने की वज़ा से वो जान से जाने से बच गया कर्टसी पुर्सूमर चंगुलानी कई दिन नरिमन रोट फोर्ट पर स्थित नानावटी मेडिकल सेंडर में भरती रहा जहां से शफा पा कर निकला तो इंस्पेक्टर गोविलकर के हातों की कट पुतली बन गया जिसकी वज़ा से उसे जॉज डेविस नाम के यूनियन लीडर को शूट करना पड़ा और जिस चकरवियों से निजात उसने आखिर इंस्पेक्टर गोविलकर का कतल करके ही पाई कतल के रोज इंस्पेक्टर गोविलकर के ड्राइवर बराडे ने बहुत दुहाई थी कि इंस्पेक्टर सहब को जमानत पर चूटे मुझरिम जीत सिंग ने शूट किया था लेकिन उसकी दुहाई नकार खाने में तूती की आवास बन गई क्योंकि गोविलकर के कतल में बड़ा फाईदा उसके डीसीपी प्रधान को भी था जो कि जीत सिंग का तरफदार बन गया था और जिसने साबित करके दिखा दिया था कि इंस्पेक्टर गोविलकर के कतल के वक्त जीत सिंग तारदेव थाने के लौकप में बन था क्यूंकि उसने कोर्ट के ओर्डर के मुताबिक थाने की रोजाना हासरी भरने में कोता ही की थी ऐसी दुखाई देने वाला दूसरा शक्स गोविलकर का माथथ सब इंस्पेक्टर गोखले था लेकिन उसकी आवास इसलिए भी मिम्याहट में बदल गई क्यूंकि वो खुद मुझरिम साबित हुआ था और अदालत ने केकी मिस्तुरी मर्डर केस के कवर अप में उसकी शिर्कत की वज़ा से उसे पांच साल की कैद की सजा सुनाई थी उस कवर अप में DCP प्रधान भी शामिल था लेकिन खुद पुलिस कमिशनल जुवारी को इस बात का रंच था उसके खिलाव कुछ साबित नहीं किया जा सका था केवल दो शक्स थे जिनके माध्यम से ये बात साबित हो सकती थी कि उस कवर अप में DCP प्रधान ने भी मोटी रिश्वत खाई थी उन में से एक शक्स इंस्पेक्टर गोविलकर था जो कि रिश्वत खोरी में प्रधान का बिचोलिया था लेकिन उसका कतल हो गया था जो कि कातिल का जीत सेंग का उस पर एहसान साबित हुआ था और दूसरा शक्स दिली भालेकर उर्फ बड़ा बटाटा था जो कि रिश्वत की बंदर बाट में नेता लोगों का फ्रंट था लेकिन उसे उम्रकैत की सजा हुई थी और उसने DCP प्रधान के खिलाफ मूँ खोलना कबूल नहीं किया था क्यूंकि वो जानता था कि प्रधान के फसने या बशने से खुद उसका कोई भला नहीं होने वाला था फिर भी कमिशनर ने प्रधान के खिलाफ इतना एक्शन जरूर लिया था कि उसको डिस्ट्रिक्ट के नौ थानों के इंचार्ज की मलाईदार पोस्ट से फॉरण हटा कर उसका तबादला एस्टेट आफिस में कर दिया था जहां कि उसका नाम नामुराद काम पुलिस कर्मियों को रिहाशी क्वाटरों की अलॉट्मेंट की देख भाल करना था ट्रांसफर से पहले प्रधान ने जीत सिंग के एसान का बदला यू चुकाया था कि उसने गायलों का वो बयान जीत सिंग के सामने नश्ट कर दिया था जो कि इंस्पेक्टर गोविलकर ने गायलों के कोट में मुकरने से आग भबूला होकर थर्ड डिग्री से हासिल किया था और जिसमें उसने कबूल किया था कि अदालत में जीत सिंग की शिनात की बाबत उसने जूट बोला था साथ में जीत सिंग के तूलसी चैंबर्स की लिफ्ट में हुए हाथसे के मद्दे नजर उसने जीत सिंग की तब तक की थाने की रोजाना हासरी भी रेगुलराइस कर दी थी उसके बाद कोट में अगली पेशी तक जीत सिंग पूरी निष्टा से थाने की हास्री भरता रहा बुधवार 18 फर्वरी को जब वो अगली पेशी पर कोट में पेश हुआ तो पुलिस का वकेल उसके खिलाफ कोई अतिरिक दलील या सबूत या गवा पेश नहीं कर सका पुलिस का चश्मदीद गवा गाईलो पुलिस के किसी काम का नहीं रहा था और जीत सिंग की कत्ल के मामले में मुखबीरी करने वाला दूसरा गवा भवरलाल तागडे गुरुवार 29 जन्वरी को जुहू के टूरिस्ट कॉर्टेश नंबर 9 में बड़ी रहस्य पून परिस्थितियों में गोली खाकर मरा पड़ा पाया गया था नया मेजिस्ट्रेट इस तथ्य से भी प्रभावित दिखा था कि कतित मुच्रिम ने कोड के आदेश पर निष्ठा से अमल करते हुए थाने की नियमित हासरी भरी थी नतीश्टन केस को अगली तारिक सोमवार 20 अपरेल तक मुलतवी करते समय मेजिस्ट्रेट ने जीत सिंग को थाने की रोजाना हासरी की जिम्मेदारी से मुख कर दिया जो की अभी योजन पक्ष के लिए साफ इशारा था कि अगर वो मुझरिम के खिलाफ कोई नया चार्च खड़ा करने में या पिछले चार्च को किसी नए तरीके से साबित करने में नाकाम रहा तो मुझरिम का संदे लाब पाकर बरी हो जाना लास्मी था 20 अप्रेल वाली तारीक पर सरकारी वकील अदालत में पेश ही नहीं हुआ उसके एक सहायक ने उसकी जगा पेश होकर कहा कि वकील साहब किसी अन्य केस में कहीं और व्यस्त थे इसलिए उस अदालत में पेश नहीं हो सकते थे उस बात पर जीत सिंग के युवा वकेल विनोध रावल ने पुर्जोड लेज़े में कहा कि वो केस को खाम का लटकाने का तरीका था हखीकतन अभी योजन पक्ष के पास कहने के लिए कुछ था ही नहीं मेजिस्ट्रेट को उस बात से इतिफाक था और वो पहले ही उस तारीक पर अपना फैसला सुनाने का मन बनाई बैठा था नतीश्तन उसने संदे लाब दे कर जीत सिंग को रहा कर दिये जाने का और जमानत की लकम लुटाई जाने का हुक्म सुना दिया जीत सिंग ने चैन की लंबी सांस ली उससे ज्यादा लंबी सांस एडवार्डो ने ली जो कि पिछले दोनों पेशियों पर खास तोर से वालपोई से वहां आया था और फैसला सुलाएं जाने के बद कोट में हासित था अदालत से बाहर वो जीत सिंग से गले लग कर मिला और बड़े जजबाती लहजे में बोला जीते तेरे को मुबारक बोले तो जीत सिंग उनमुप थसी के साथ अपने प्रसंता का प्रदर्शन करता बोला बिग डैडी को भी मेरे को काहे मेरी जमानत भरी की नहीं भरी बिग डैडी वालपोई से उड़ता हुआ आकर मेरी जमानत ना भरता नकत पचास जार रुपया जमा ना कराता तो मैं तो जेल में सड़ता ना बट वो अमाउंट तो तु मेरे को वापिस किया अपने स्पेशल फिरेंड डेविड परदेशी को एक्स्प्रेस वालपोई भेजा और फिफ्टी थाउसेंड मेरे को रिटर्न किया क्योंकि चानस लगा रोकड़ा हाथ आ गिया साथ में ये भी बोला मैं चाहता तो जमानत कैंसल करा सकता था वो क्या है कि? क्या है? बोल क्या है? मैं हिले हुआ था डेड़ी फरार हो सकता था ऐसा होता तो डेड़ी तुम्हारे को पिरॉबलम बोम मारता है अभी छोड़ो ना डैटी हाँ छोड़ता है All is well that ends well बोले तो अंत भला तो सब भला बरोबर बोला जीते अभी तेरे साथ जो बीती जिस विग प्रबल से तु सेफ निकला उससे तुने कोई लेसन दिया या नहीं लिया ना अब फ्यूचर में कोई पंगा कोई गलाटा नहीं करने का समझा क्या करके इस बार का माफिक पकड़ा नहीं जाने का किसी इंस्पेक्टर गोविलकर जैसे आदम को और भेड़िये के काबू में नहीं आने का जीते तू कुत्ते की दुम है डैडी किधर सीधी होएंगा सुधर ने संभलने इस्ट्रेट चलने का सबक लेना आदमी लोगों का बात है मैं आदमी किधर है आदमी तो मैं साला है इच नहीं तो क्या है अभी बोला तो जानवर है कभी कोई हाकिम जिसको कभी ठोकर मारता है तो कभी कोई वादा शिकर बाई जुसका दिल निकाल कर अपनी जूती से मसलती है तो कभी कोई साला नेता, साला कामरिट सहब अपने दुश्मन का शिकार करने का वास दे जिसे जर्या बनाता है तो कभी कोई जीते, कम से कम आज तो ये कड़वाहट थोक दे आज, हाँ आज, आज क्या है, तेरे को नहीं मालूम क्या, आज स्पैशल करके क्या है अरे, आज तो आजाद हुआ है, बोले तो असली आजाद हुआ है, सजा पाने से बचा है तेरे को मालुम की जमानत पर छूटा भीड़ो भी मुझरिम ही माना चाता है आज तेरे पर से मुझरिम होने का सरकारी ठपा हटा है तो तेरे को खाली पिली बोम मारने का है अपना और मेरा भी भेजा फिलाने का है या सेलिब्रेट करने का है अच्छा वो हाँ वो वो तो बरोबर करने का है क्या डैडी वही जो तुम सेलिब्रेट करके बोला इग्जेक्टली आज मैं तेरे को ट्रेट देगा अरे नहीं मैं बिग डैडी एड़डो ओफ वाल्पोई फेम इधर महमान है मैं साला मेजबान है मैं देगा ना ट्रीट एक ही बात है मेरे को कल वापिस जाने का है आज अक्का एवनिंग अक्का नाइट सेलिब्रेशन ठीक है ना हाँ वहीच जो तुम बोला वो इवल पेंट दा टाउन ड्रेड बोले तो ऐसे मोके पर फिरोंगी लोग यहीच बोलता है साला बहुत मस्ती मारने का होता है तो यहीच बोलता है वो इविल पेंट दा टाउन ड्रेड क्या बरोबर अरे क्या वी विल पेंट दी टाउन आमची मुंबई ड्रेड इग्जेक्टली तब ही वकील विनोध रावल वहां पहुँचा थैंक्यू बोलता है बाप जीत सिंग कृतग्यस्वर में बूला वो तो मेरे को मन्जूर वकील संजीतगी से बूला लेकिन कागजी कारेवाही के लिए अभी इधर रुखना पड़ेगा बोले तो मेजिस्ट्रेट ने जो हुक्म सुनाया है उसकी कौपी निकलवानी होगी तुमारी बेल की रकम वापिस हासिल करनी होगी क्या टैम लगेगा जीत सिंग संदिक दभाव से बूला वो तो लगेगा लेकिन सब को चार्ज ही होगा फिर क्या वांदा है शाम तक सब कुछ हो जाएगा लेकिन एक बात याद रखना जीत सिंग कौनसी बात तुम्हारी सौरी के साथ बोलता हूँ तुम्हारे जैसे शक्स की क्या हुआ मेरे को जीत सिंग गुस्से से बोला बास मारता है मैं पास खड़ा होना मुश्किल किया बात को समझो येस एडवार्डो जीत सिंग का कंदा थप थपाता बोला एडवोकेट सहब ठीक बोला जीत सिंग खामोश हो गया तुम्हारी रिहाई पुलिस के मुँपर तमाचा है ये कभी न हो पाती अगर्शे की इंस्पेक्टर गोविलकर जिन्दा होता ठाने में गाईलो की उसने क्या गत बनाई खुद तुम्हारी उसने क्या गत बनाई क्या भूल गए नको कैसे भूलेगा बाप अभी भी बदन का पोर पोर दुखता है तुम्हारी गुड लग कि किसी ने वकील ने एक शन रुक कर अप अलग जीत सिंग की तरफ देखा गोविलकर का खून कर दिया और उसकी जगा लेने वाला नया ऐसे चो उस जैसा कड़क नहीं निकला वरना पुलिस तुम्हारी खिलाफ दस नए केस खड़े कर दे थी फर्जी और क्या क्या मुश्किल काम है पुलिस के वास्ते कोई मुश्किल काम नहीं पर बाप तुम कहना क्या मांगता है तुमको कुछ अर्सा पुलिस की लाइन क्रॉस नहीं करने का है उससे बचके रहने का है You understand my point जीत सिंग ने हिच के जाते हुए सेहमती में सेर हिलाया ये ना भूलना कि जिस केस में बरे हुए हो उसमें भी पुलिस तुमें फिर गिरफतार कर सकती है क्या बोला जीत सिंग के स्वर में घबराहट का पूट आ गिया ठीक बोला पुलिस कभी भी नए सबूत एडिशनल एविडेंस हाथ आने का दावा कर सकती है और तुमें गिरफतार करके जीत ट्राइल के लिए फिर कोर्ट में पेश कर सकती है ऐसा कौन करेगा मुझे नहीं मालूम हो सकता है कोई ना करे मैंने तुमें खाली ये बताया है कि आइंदा क्या हो सकता है लेकिन जो हो सकता है उसका हो भी जाना जरूरी है पुलिस वाले किसी के सगे नहीं होते उनके ना दोस्ती अच्छी होती है ना दुश्मनी खास तोर से तुम्हारे जैसे आइमिन मौजूदा हालात में तुम्हारे लिए इसी लिए बोला कि पुलिस से बचके रहने का है उसकी लाइन क्रॉस नहीं करने का है दरिया में रहके मगर से बैर लेने का माहौल पैदा नहीं करने का है ओके? हाँ ओके गुड शाम को जेद सिंग और एड़वार्डो की उस तफरी का दौट शुरू हुआ जिसे एड़वार्डो ने पहले लेट्स पेंट दट ग्राउं टाउन रेट कहा था और फिर बार हॉंपिंग की संग्या दी थी बार हॉंपिंग से उसकी मुराद किसी एक बार में टिक कर नहीं बैठना था अपनी तफरी के सेलिब्रेशन की शुरुआत उन्होंने फोर्ड के इलाके के एक बार से की थी क्योंकि कोर्ट परिसर उसी इलाके में था वहां से वे ग्रांट रोट पहुँचे लेकिन जीद सिंग्ने वहां के किसी बार में रुकने से इंकार कर दिया क्योंकि उसका हुलिया हाल उसकी हालिया दुश्वारियों की शुरुआत वहीं से हुई थी जहां की शेक मुनीर और्फ डिबा का फैंसी बार बिग बॉस था जहां इंस्पेक्टर गोविल करके भेजे जबरन उसे जाना पड़ा था और जहां केकी मिस्तरी के कतल की भूमी का बनी थी अब केकी मिस्तरी जन्नत नशीन था उसका कातिल बोनी जाधव उम्र कैद की सजा पाया जेल में बन था कातिल का पिता शगन जाधव जिसके जाती फाइदे के लिए जेत सिंग को उसके प्रतिद्वन्दी ट्रेड यूनियनिस्ट लीडर जॉज डेविस का कतल करना पड़ा था बेटे की कर्तूतों के जेरे साया मारा जा चुका था दोनों के संरक्षन मधुकर राव साबले एमपी को उसके अपने चम्चे दिली भाले कर उर्फ बड़ा बटाटा ने शूट कर दिया था और खुद उम्रकैत की सजा पाया जेल में बंध था लारा रिबेलो जो केकी मिस्त्रू के कतल की वज़ा बनी थी गोवा वापिस जा चुकी थी और गेहूं के साथ घुन के पिसने की मिसाल कायम करता शेक मुनीर भी भाले करके हातों जहन्नुम रसीद हो चुका था इतने कोहराम के बावजूद माली के दुनिया छोड़ गया होने के बावजूद बार फिर भी चालू था अलबता ये मालूम नहीं था कि अब उसे कौन चलाता था जीत सिंग के वहां जाने से ग्रांड रोड के किसी भी बार में जाने से इंकार करने पर वो जेकब सरकल के करीब के एक बार में पहुंचे वहां से बोर हुए तो वरली के एक बार मुकाम पाया वहां से भी बोर हुए तो दादर के एक बार का रुक किया जिसकी बाबत जीत सिंग ने सुना था कि वो अपनी बार गल्स के लिए खास मशूर था लेहाजा जिंदगी का आनद आ रहा था दोस्ती परवान चड़ रही थी और फिरंगियों की जुबान में टाउन रेट पेंट हो रहा था दादर के बार में उन्हें वो लड़की मिली जो मिलते ही ना जाने क्यों जीत सिंग को भाव देने लग गई जीत सिंग तब तक फुल नशे में था इसलिए लड़की का उसे भाव देना उसे खुब पसंद आया वो नहायत खुब सूरत थी कद में जीत सिंग जितनी ही लंबी थी और उसके छोटे कटे बालों की वज़ा से उसके चेहरे पर किसी खिलंदड़े शरार्ती किशोर जैसे भाव थे वो जीन्स के साथ स्लीवलस कीवी पहने थी उसकी आंखों में बिलौरी चमक थी होटर सधारन रूप से रसीले और लाल थे और उम्र में वो बेस बाइस से ज्यादा की नहीं जान पड़ती थी जरूर कोई एक्ट्रिस थी फिल्मों की या टीवी की तभी उसे सूरत पहचानी सी जान पड़ती थी लेकिन टीवी तो वो देखता नहीं था फिल्म उसने एक करसे से कोई नहीं देखी थी तो फिल्म मॉडल होगी किसी विज्यापन के होडिंग पर थोबड़ा देखा होगा लेकिन एहम बात ये थी कि इतनी रात गए वो उस बार में अकेली थी और उसे भाव दे रही थी उसे एक टपोरी को, बेवडे को वांदा नहीं, नचे में जूमते जीत सिंग ने सोचा जब बाई को वांदा नहीं, तो मेरे को काहे को उस बार के पिछवाड़े में पारदर्शी स्क्रीन के पीछे एक हिस्सा ऐसा था जहां कुछ मेजों पर मौचूद, कुछ लोग ताश खेल रहे थे जीत सिंग ने जरब गौड किया तो उसे एहसास हुआ कि वहां जुआ चल रहा था जो कि निश्चित रोप से गैर कानूनी आयोजन था क्योंकि किसी बार में प्राइवेट कलब की तरह कार्ड रूम होने की इजासत नहीं हो सकती थी क्या पता वहां संचालकों को प्राइवेट कलब का ही लाइसेंस हासिन था जिसमें वो सदस्यों के इलावा आम लोगों को भी आने देते थे मेरी बला से जीट सिंग ने मन ही मन सोचा जीते एडवार्डो उसके कान में फुस फुस आया जीट सिंग ने उसकी तरफ जुक कर कान आगे किया रात की उस घड़ी वहां इतना शोड था कि एडवार्डो की फुस फुसाहट सुनने के लिए ऐसा करना ज़रूरी था शोकरी तेरे को भाव दे रही है एडवार्डो पूर वत उसके कान में फुस फुसाया काबु में कर मैं अकेला जीट सिंग भी उसकी तरह दबिस्वर में बोला अरे घोंचू तू उसकी उम्रका है मैं तुम दोनों के डैड़ी की उम्रका हूँ बल्कि उससे भी बड़ा इसलिए तू अकेला हम तुम क्या करोगे डैड़ी मैं उधर कार्ड रूम का रुख करूँगा देखता हूँ उधर क्या चलता है तू छोकरी का रुख कर और देख उधर क्या चलता है कुछ ना चला तो डैड़ी आके बोलना दोनों इधर से नक्की करेंगे और किसी और बार में चलेंगे यह सिलसिला कब तक चलाने का है डैड़ी देखेंगे जब तक कोई ये नहीं बोलता की बारबंद, सर्विस खलास, तब तक तो जरूर ही देखेंगे, चीक है, अब तू जा, वरना चोकरी किसी और को भाव देने लगी की, क्या सच में जाऊं, अरे इंजॉय कर, मस्ती कर, समझ ये भी आज की सेलिब्रेशन का हिस्सा, ऐसा क्या, हाँ, अभी हेल यहां से, जेत सिंग उस लड़की की तरफ बढ़ गया, और एडवार्डो ने बार के पिछवारे कर रुख किया, जहां कुछ ही लोग ताश खेल रही थे, अधिकत्तर टेबल खाली थी, जेत सिंग लड़की के पास पहुँचा, हलो, वो जबरन मुस्कुराता बोला, हलो, लड़की न के खड़ा भी नहीं रह पाया, बार-बार पहलू बदलता रहा, क्या मांगता है मैन, आखिर का लड़की ने खामोशी भंग की, अभी कुछ बोलने का है, या नहीं, बोले तो, बोले तो, जेत सिंग कठिन स्वर में बोला, एक ड्रिंक मेरे साथ, I don't mind, क्या, अरे कोई वा अभी हात में क्या है, बकारडी, अभी, जेत सिंग लपक कर बार पर गया, और उसके लिए बकारडी, और अपने लिए विस्की का नया जाम लेकर आया, चिर्स, वो बोली, चिर्स, जेत सिंग बोला, पियो और जियो, जियो या मरो, मेरे साथ नहीं मर सकता, मैं तो मरतों मे प्रान्फूंग देती हूँ ऐसा क्या? हाँ बोले तो ये डायलोग पहले मैं किधर सुना? किधर सुना? याद नहीं कितनी पियला है? ये भी याद नहीं शाम से ही चलता है उस लाल मूव वाले फ्रेंच कर दाड़ी वाले परदेसी के साथ जो अभी पास खड़ा था क्या? परदेसी नहीं देसी, गोवानी ओ, तुम्हारा फ्रेंच? हाँ जबकि डबल उम्र का है? कोई वान्दा नहीं वो मेरा जिगरी, हमदर्द, खैर खा और मैं? तुमको भी मेरा जिगरी बनना मानता है क्या? मेरे को भी वो जेद सिंग की नकल करती बोली वान्दा नहीं बढ़िया, क्या तुम कोई फिल्म स्चार है? अभी तुमको कंपनी के वास्ते फिल्म स्चार मांगता है क्या? नहीं तो? ऐसे इच पूछा, वो क्या है कि मेरे को लगता है मैं तुमको किधर देखा? देखा ना बराबर किधर? याद करो साला भेजा ठस नहीं याद आता बोले तो तुम ही बोलो जो तुमें लगता है वो चीक है मेरे को देखा ही नहीं है और भी बहुत कुछ किया है बहुत कुछ? सब कुछ क्या बात करती हो? स्पेशल शो किया ना मैं खास तुम्हारे वास्ते खाली एक ही दर्शक तुम ऐसा क्या? हाँ अभी कुछ याद आया क्या? कहीं घंटी बजी तो बराबर पन तुमने मेरा दस अजार रुपे का नुकसान किया एक टाइम अभी वो मेरे को तुम से कवर करने का है क्या? बलकि जुर्माना भी लगाने का है और वसूल करने का है साला हड़ी पसली एक कर दिया और अभी बोलता है पन खाली गंटी बची पन कुछ याद नहीं आया पन साला पन जेट सिंग हक बकाया सा उसे देखने लगा फ्रेंड को डिस्मिस कर सकते हो क्या? वो बोली का है? मालूम पड़ेगा इधर? किधर और जाकर? और किधर? जिदर मैं लेकर जाए जिदर मेरे को मेरा लॉस कवर होना मांगता एतरास तो नक्की करो बोलो तुम ओल्ड मैन की अपने गोवानी फ्रेंड की कमपनी में खुश? हम् क्या हूँ? बोले तो मेरे को मन्जूर पर्ण फिर पर्ण साला मसकरी किया तो दुम ठोके गबर उबर अभी बोले तो मेरे को मन्जूर लास चाई में कोई कसर बाकी रही हो तो पूरी कर लेना इस बार मार ही डालना अभी इधर ही रुखने का है हिलने का नहीं है क्या इधर ही रूखने का है हिलने का नहीं है हाँ आता है जीत सिंग ने अपना गिलास खाली करके उसे तिलांजली दी और बार के पिछवाड़ी की तरफ बढ़ा उसका मूल ठिकाना चीन्च पोकली के इलाके में एक खोली था जो अभी भी उसके कबसे में थी लेकिन जहां वो कभी कभार ही जाता था पिछले दिनों हालात कुछ ऐसे बने थे कि अपना वो मूल आवास छोड़ कर वो नाक पाड़ा में स्थित होटल राश्टिप के एक कमरे में जाकर रहने लगा था उस जगा पर दिली भाले कर उर्फ बड़ा बटाटा नाम के खतरनाक मवाली का कौफ नाक साया आन पड़ा था तो उससे चुपने के लिए अपनी नई पनागार उसने अलफिंस्चन होटल गन्बो स्ट्रेट फोर्ट को बनाया था फिर वहां का महिंगा रोसाना किराया भरना अपनी नादानी जान कर उसने विठलवारी कालबा देवी की एक पुरानी चार मंजिला इमारत के टॉप फ्लोर पर एक दो कमरों का फ्लैट महाना किराय पर ले लिया था उसकी उस नई पना गाग ही अभी बहुत कम लोगों को खबर थी बार के पिछवाड़े में स्क्रेन के पीछे के हिस्से में उस घड़ी कोई खास हलचल नहीं थी केवल एक मेज पर तीन अशनबियों के साथ एड़वार्डो जमा हुआ था और ताश खेल रहा था जेद सिंग ने उसका ध्यान अपनी तरफ आकरशित किया उसे फ्लैट की चाबी सौपी वहाँ पहुँशने का तरीका समझाया और बाद में आता हूँ बोल कर अपनी एक आँख दबा कर अपने रंगीन इरादों का हिंट उसे दे कर वो उससे रुकसत पा किया और वापिस लड़की के पास पहुँचा जो सच में ही अपनी जगा से हिली नहीं थी क्या वो उसके करीब पहुँच कर बोला क्या क्या लड़की बोली चलो कहा जहां मैं लेकर चलू वरना हवा खाओ नहीं नहीं अब नहीं गुड तो क्या चलें कोई वांदा नहीं अभी ड्रिंक और जरूरत नहीं जिदर जा रहे हैं उदर ड्रिंक है और उसके समोहन में और काफी हद तक नशे की जकड़म में जीत सिंग उसके साथ थो लिया मंगलवार 21 अप्रेल नीद और नशे की खुमारी से उसे मुक्ति मिली तो उसने पाया कि सुभा के नौ बचने वाले थे लड़की डबल बैट के एक बाजू देन दुनिया से बेखबर सोई पड़ी थी उसके तन पर कोई कपड़ा नहीं था सिर्फ एक कंबल उसे कहीं कहीं से यू ढखे था कि वो ना भी होता तो कोई फर्क नहीं पड़ता कुछ लड़की के याद दिलाने और खुछ खुद के दिमाग पर जोर देने से अब वो जानता था कि वो लड़की कौन थी और क्यों कर उससे वाकिफ थी उसका नाम डिम्पल था और वो सोमवार 19 जनवरी को हुई दैशर के प्राइविट पार्टी में बड़ा बटाटा द्वारा उस पर थोपी गई थी उसको बड़ा बटाटा का जीट सिंग को पंदरा दिन तक अपने में लपेट कर रखने का हुक्म था लेकिन वो उस शाम तक भी उसको अपने आप में लपेट कर नहीं रख पाई थी जबकि उसे एंगेज ही खास तोर से इस काम के लिए किया गया था बड़ा बटाटा उसकी उस नाकामी पर बहुत आग बबूला हुआ था इतना कि उसने उसे जलील करके बिना उसकी उस काम की फीस का रोकड़ा अदा किये वहां से दफा किया था कहने का मतलब ये था कि वो एक हाई क्लास कॉल गर्ड थी जो बड़ा बटाटा की द्वारा जीत सिंग को शीशे में उतारने के लिए बत और गवा उसे आउट ओफ सर्कुलेशन रखने के लिए एंगेज की गई थी लेकिन जीत सिंग उससे नहीं फसा था नहीं फसा रह सका था क्योंकि ये बात बड़ा बटाटा भी नहीं जानता था उसकी रात नौ बजे बिग बॉस में वापिस हासरी थी जो वो ना भरता तो इंस्पेक्टर गोविल कर उसे ऐसी मार लगाता कि उस बार उसे मार ही डालता ये धेड़ नशे का ही असर था कि रात को जेत सिंग ने उसे वो दस जार रुपे भी अदा कर दिये थे जो वो कहती थी कि बत और फिस उसे बड़ा बटाटा से मिलने थे लेकिन उसकी नाकामी की वज़ा से नहीं मिले थे वो जगा बकॉल डिमपल उसका आवास था जो की परेल में मुनिसिपल मार्केट के पास संगब अपार्टमेंट्स नाम की इमारत की दोसरी मंजिल पर एक छोटा सा साफ सुत्रा फ्लैट था बातरूम में जाकर वो नित्यकर्म से निर्वित हुआ और उसने जाट पोंचकर अपने कपड़े और जूते पहने वो वापिस बेडरूम में लोटा तो उसने डिमपल को एक ड्रेसिंग गाउन पहने बैट के एक कोने पर पाउ नीचे लटकाई बैठा पाया उसने एक सरसरी निगा जीत सिंग पर ढाली और फिर बोली चल दिये बोले तो हाँ जीत सिंग सहज भाफ से बोला कैसा लगा? क्या? यही जो रात को किया या नशे में याद नहीं क्या किया? याद तो सरसर है तो कैसा लगा? वैसा ही जैसे पहली देश्चर के गैस चाउस में लगा था अब वो भी याद आ किया क्या? हाँ तब तो मेरी हड़ी पसली एक कर दी थी इस बार कैसे रहम किया? इस बार हालाद जुदा थे मेरे को रोकड़ा दिया मालूम या भोल गया? मालूम थैंक यू रात को बोल तो दिया था अब फिर बोला ना ऐसा कंपेंसेशन साला कोई देता है? क्या? कंपेंसेशन? हरजाना बोले तो नुकसान की भरपाई ओ अभी मेरा नाम मालूम है क्या? हाँ, डिम्पल पन पूरा नाम नहीं मालूम डिम्पल मोधी लाइट में अंड्रेस काहे नहीं करता कपड़ों के बिना में जल्दी चिता पर से उठ जाना पढ़ता है इस वास्ते बोम मारता है जीट सिंग खामोश रहा क्या चाए मांगता है? नहीं, अभी जाने का है फ्रेंड वेट करता होईगा ऐसा ही छे नहीं जाएंगा तो सोचता होईगा कि तो मेरे को इतना एंटरेटेन किया कि मैं खलास वो हसी मैं कर भी सकती हूँ ऐसा फिर बोली मेरे को पकी अभी रुक कर देखो नहीं अभी नहीं अभी जाने का है जरूरी करके जाने का है फिर कब मुलाकात होगी देखेंगे दादर के उस बार में क्या नाम था पैरा माउंट भूल गया क्या चॉइस से नहीं गया देखकर एंटर नहीं किया बहुत बार घूमा बोले तो बार हॉपिंग किया इस वास्ते देखा इच नहीं था कि नाम क्या था अखेले अरे किसी के साथ होईगा तो कौन पास फटकेंगा ठीक मैंने पूछा था फिर कब मुलाकात होगी मैंने बोला था देखेंगे बोले तो तुम मेरे को पसंद बावजुद इसके कि मैं हडियां तोड़ता है जानवर की तरह भंबोरता है हाँ फिर तो थैंक यू बोलता है थैंक यू कबूल फिर बोलने के लिए फिर आना कल मेरे को फुल सेलिब्रेशन मांगता था इस वास्ते में आपे से बाहर मैं हर टैम बड़ा रोकड़ा नहीं भर सकता नहीं भरना पड़ेगा मैं डिस्काउंट देगी कितना हंड्रेट परसेंट जीत सिंग हसा फिर संजीदा हुआ अभी जाने का है फिर बोला बात की बात में देखेंगे जीत सिंग कालबा देवी और आगे विठल वारी पहुँचा अपने फ्लैट का दर्वाजा उसने मजबूती से बंद पाया उसने कॉल बेल बचाई कोई जवाब नहीं मिला उसने दर्वाजे पर दस्तक दी एडवार्डो को नाम लेकर पुकारा जवाब नदारत पता नहीं वो भीतर था भी या नहीं वो वापिस नीचे पहुँचा और इमारत से बाहर निकला दाइंबाइं तलाश करके उसने एक तार का टुकड़ा काबू में किया और वापिस लोटा उस तार के टुकड़े की मदद से उसने दो मिनट में ताला खोल लिया और उसे आता क्या था इतना मशूर ताला तोड़ वो ऐसे ही तो नहीं था वो भीतर दाखिल हुआ फ्लैट फकीर की जोली की तरह खाली था एडवार्डो वहां नहीं था और लगता भी नहीं था खास तोर से बेडरूम में बैट की हालत से कि पिश्ली रात को वो वहां लोटा था कहा गया क्या इतनी हद से ज्यादा पी गया था कि अभी भी कहीं लुड़का पड़ा था ना मुम्किन एडवार्डो साथ साल का था और रेगुलर हैवी ड्रिंकर था वो उसकी नशे में कहीं लुड़का पड़ा होने की कल्पना नहीं कर सकता था उसने घड़ी पर निगा डाली दस बचने को थे उसके फ्लैट वाली इमारत के एन सामने एक रेस्टरेंट था जहां जाकर उसने यू नाश्टा किया कि हर्प्शन उसके निगा अपने वाली इमारत के मुख्य द्वार पर थी एड़ाडो उसे लौटता नहीं दिखाई दिया ग्यारा बच गए उसने वकेल विनोद रावल को उसके मुबाइल पर फोन लगाया मैं जेत सिंग वो सर्वी ने बोला गुस्थाकी की माफी के साथ बोलता है वकेल सहथ कि कल जो मेरा गवानी फिरेंड ओ, वकेल बोला तुम ऐसा करो सो नमबर पर फोन करो उन लोगों को ऐसे केसिस की खबर होती है अगर तुमारे फ्रेंड के साथ कोई एकसिडेंट वगेरा हुआ होगा यू अंडर्स्टेंड माइ पॉइंट हाँ, कट करता है उसने सो नमबर पर फोन लगाया और जवाब मिलने पर अपनी दुश्वारी बयान की जवाब में उसे होल्ड करने को बोला किया और लंबा होल्ड कराया किया कल रात को आखिरकार जवाब मिला एडवार्डो नाम के किसी शक्स का कोई एक्सिडंट हुआ होने की खबर हमारे पास रिकॉर्डिट नहीं है बाप, दादर और कालबा देवी के बीच किधर भी किसी सिंगल गवानी भीडु का कोई एक्सिडंट हुआ होने की खबर रिकॉर्ड में नहीं है तो वो किधर गया जीट सिंग के मूँ से निकला उदर गया जिदर से तुम बोलते हो की आया था ऐसा कैसे होगा वो बिना मेरे को बोले वालपोई कैसे चला जाएगा बाप, उसके पास मेरे फिलेट की चाबी है लोटाना भूल गया होगा नशे में ऐसा हो जाता है पन वालपोई से पता करो उदर ना मिले तो दो दिन वेट करने का फिल फिर मिसिंग पर्सन ब्यूरो में रिपट लखवाने का मिसिंग पर्सन ब्यूरो बोले तो गुमशुदा तलाश केंद्र आगे जो करना होगा वो भेडु लोग करे का उससे पहले कुछ नहीं हो सकता क्या नहीं, कोई बेडु कम से कम दो दिन बाद ही गुमशुदा माना जाता है पर न अगर एक्सिडेंट ऐसी कोई लेट रिपोर्ट आएंगा तो खबर करेंगा अपना फोन नमबर बोलो फोन नमबर तो है नहीं, मैं ही फिर फोन करें तो कोई वांदा नहीं, लाइन कट गई जीद सिंग ने फोन से किनारा किया वापिस अपनी मेज पर आकर बैठा चाय के नए कप का ओर्डर दिया और उसकी चुस्कियां लेता सोचने लगा एडवार्डो जब भी मुंबई आता था होटल में ठहरता था क्योंकि जीद सिंग का अपना खुद का मुकाम उन दिनों होटल होता था इसलिए उसके जीद सिंग के पास ठहरने का कोई मतलब ही नहीं होता था और इसलिए वो भी किसी होटल में ही मुकाम पाता था इस सिलसिले में उसका पसंदीदा होटल स्वागत था जो कि चर्च गेट के इलाके में रेलवे स्टेशन के एंड सामने था नशे के हवाले कहीं वो वहीं तो नहीं पहुँच गया था उसने चाय को तिलांजली दी और उठकर वहाँ फोन लगाया एडवार्डो वहाँ नहीं पहुचा था एक बार होटल का आईडिया आने पर उसने चर्च गेट और आसपास के स्वागत के स्तर के कई होटलों के नंबर टेलिफोन डिरेक्टरी में देखकर वहाँ फोन लगाए कहीं से अपयक्षित जवाब नहीं मिला वैसे ही डिरेक्टरी से उसने कई सरकारी असपतालों के नंबर नोट किये और बारी-बारी सब पर कॉल लगाई एडवार्डो नाम का कोई पेशन नहीं भरती था पिशली रात से तब तक ऐसा कोई शक्स कैजुलिटी पर नहीं लाया गया था कहां गायब हो गया था एडवार्डो कहीं नशे की तरंग में वो भूल तो नहीं गया था कि उसने जेत सिंग के नई ठिकाने कालबा देवी के उस फ्लैट पर लोटना था और नाइट सर्विस की किसी बस पर गोवा के लिए तो रवाना नहीं हो गया था उसने उसके वाल पोई के फोर नबर पर कॉल लगाई गंटी बच्ती रही बच्ती रही आखिर क्या माज़रा था रोमेला जठार भाई खला में सेट मोतीशा मार्ट के अपने फ्लैट में शाम की उस घड़ी तनहा मौजूद थी और अपने आप को ज्यादा से ज्यादा आकर्शक बनाने के काम में मस्रूफ थी वो कोई 28 साल की नहायत खूब सूरत लड़की थी जो देखने में फैशन मॉडल या फिल्म स्चार जान पड़ती थी वस्तुत है वो एक गरीब घर की ऐसी बेशुमार लड़कीयों जैसी लड़की थी जिनने खुदा हुसन की दौलत से नवासता है तो एक तरह से उनके साथ जल्म ही करता है क्योंकि ऐसी लड़कीयों का वो हासिल हुने किसी उंचे मुकाम पर पहुचाने की जगा बर्बादी की राह ही दिखाता है जैसे की उसने रोमेला को दिखाई थी जब उस पर ताजी-ताजी जवानी आई थी और तब जब वो अपना शीशे में मूँ देखती थी तो उसे लगता था कि वो दिन दोर नहीं था जब कि वो दुनिया फते करने वाली थी दुनिया फते करने के लिए अपने जैसी और हसीन लड़कीयों की तरह अपना पहला पड़ाव उसने भी मुंबई चुना था और वो गठिया की मरीज मा और दो बेहनों को एक बड़ी सपना जो कि स्पास्चिक थी और दूसरी छोटी प्रेंका जो कि जनम से एक ऐसे मर्स की मरीज थी जिसके लिए उसे हर रोज बिना नागा एक कीमती इंजेक्शन लेना पड़ता था मुरूट में छोड़कर मुंबई आ गई थी जहां उसका फिल्मों में प्रवेश उसे महज वक्त की बात लगता था नौ साथ से वो सपनों की नगरी मुंबई में थी जहां उसका कोई सपना तो साकार हुआ ही नहीं था अब कोई सपना देखने के कयात से ही उसे दैशत होती थी उस दौरान उसने क्या-क्या पापट बेले थे और कैसे-कैसे धंदे अपतियार किये थे ये उसका दिल ही जानता था फिल्मों में छोटा-मोटा रोल भी किया जिसकी उसे बड़ी से बड़ी सबसे बड़ी कीमत चुकानी पड़ी असमत के मौती की आब उतरवानी पड़ी रैम पर वॉक करने का भी इतिफाक हुआ कैब्रे डांसर बनी, होस्चेस बनी, स्टेज शोज करने वाली आइटम गल बनी बारबाला बनी, लिमिटेट क्लाइंटर वाली बाई बनी और आखिर में एक बड़े साधन संपन आदमी की रखैल बनी जो कि वो तब भी थी उसके हुसन का जादू हमेशा हर किसी पर चला था हर कोई उसकी सौहबत का तलबगार बनकर पेश होता था लेकिन एक रात के लिए, एक हफ़ते के लिए, एक महीने के लिए, एक सीजन के लिए उसने घर पैसा भेशना होता था मुंबई जैसे महिंगे शहर में खुद को मेंटेन करना होता था इसलिए हर कॉम्प्रोमाइज वो करती थी, कर रही थी उस दौरान उसे प्यार भी हुआ, एक नहीं, तीन बार लेकिन हर बार वो इसी नतीजे पर पहुँची कि सच्चा प्यार प्रेत की तरह होता था जिसका चर्चा हर कोई करता था, जिससे देखा किसी ने नहीं होता था पहली बार मानक नाम के जिस लड़के से उसकी घरिश्चता हुई, वो ड्रग एडिक निकला जो आखिरकार पुलिस के फंदे में फसा तो फसा ही रह गया दूसरी बार आशुतर्श नाम के जिस लड़के से उसका वास्ता पड़ा वो उसी की तरह स्ट्रगलिंग एक्टर था, लेकिन उसके पास एक योशना थी वो रोमेला को फुल टाइम कॉल गर्ल बना कर, खुद उसका मालिक बना चाहता था उसका तीसरा बॉइफरेंड मकरंद, एक शरीफ, भला मानस आदमी था जो उसे बड़िया तौफे देता था, बड़िया जगों पर तफ्री के लिए ले जाता था और उसके खुब कदर करता था, लेकिन जो उसको हाथ भी लगाने की कोशिश नहीं करता था जिसे की रोमेला उसकी टौप की शरावत समझती थी लेकिन जल्दी ही असलियत जाहिर हो गई कि वो गे था, होमो सेक्शुल था उसे महस सजाफ़्टी सामान की तरह अपना भाव बनाने के लिए साथ रखना चाहता था बड़ी मुश्किल से उसने मकरन से किनारा किया जबकि आकरी क्शंड तक मकरन ने यही दुहाई दी कि वो उसकी नादानी थी उस जैसा फ्रेंड और वेल विशर उसे चिराग लेकर ढूंडे नहीं मिलने वाला था लेकिन जो उसकी उंगले चुने तक का तमन्नाई नहीं था जो कि उसे एक खुब सूरत लिबास की तरह पहनना चाहता था एक ट्रॉफी की तरह चमकाना चाहता था एक ऐसे प्राइस पोजेशन की तरह प्रोजेक्ट करना चाहता था जिसकी मिलकियत फक्र की बात होती थी और जो किसी किसी के पास ही होता था आशिकी में तीन बार खता खाई वो अब वैसे किसी सीरियस अफियर से हमेशा के लिए तौबा कर चुकी थी फिर काफी अर्सा कई लोगों से सब के सब शादी शुदा बाल बच्चेदार उम्र दरास लेकिन दौलत मन कारुबारी तालुकात रखे और उनसे ऐसे नियामते भी हासिल की जो कि उसका सपना नहीं उसकी जरूरत थी लेकिन वो सिलसिला टैंप्ररी होता था लंबा चलने वाला होता ही नहीं था क्योंकि मुंबाई में वो इकलौती खूपसूरत नौजवान लड़की नहीं थी जो की किनी नवाजिशों की एवश में हासिल की जा सकती थी रूप के लोभी भवने कहीं किसी एक फूल पर टहरते थे अब आखिरकार वो गनेश महाडिक नाम के एक शक्स की प्रॉपर्टी थी उसका माल थी एक तौलिया थी जिससे वो कभी कभार अपने गंदे हाथ पोशना पसंद करता था और कहने को उसके एक बार की होस्चस थी उस घड़ी पौने छे बज़े थे और वो जानती थी कि उसको पिक करने के लिए महाडिक आठ बज़े से पहले वहां नहीं पहुँचने वाला था आठ के बाद दो उसे कहीं डिनर के लिए लेकर जाता कहीं डांस के लिए कहीं तफरी के लिए लेकर जाता और फिर आधी रात के बाद वो महाडिक की ऐसी कलब में पहुँचते जो कि नशाखोरों में मिड नाइट कलब के नाम से जानी जाती थी और जहां रोमेला को होस्चस के ड्यूटी भुकतानी पड़ती वैसे ठिकाने जो कि मिड नाइट कलब के नाम से जाने जाते थे असल में बार ही होते थे लेकिन वो गैर कानूनी तौर पर आधी रात के बाद तब चलते थे जबकि कानूनी लाइसेंस शुदा बारों के बंध होने का वक्त हो जाता था मुंबई 24 गंटे का शहर था जो कि कभी नहीं सोता था और जहां का टूरिस्ट तबका ऐसे ही तफरी का आधी होता था जो हर घड़ी उपलब थो लिहाजा ऐसे बारों में बेतहाशा रौनक होती थी और वो सुभा के चार बजे तक कोई-कोई सवेरा होने तक भी चलते थे उनके गैर कानूनी होने की वज़ा से वहां एंट्री रेस्ट्रिक्टिड होती थी और मेहमानों को बकाइदा परक कर स्क्रीन करके ही भीतर दाकिल होने दिया जाता था कहने की जरूरत नहीं कि वैसे ठीये पुलिस की सर परस्ती में चलते थे इसलिए शायद ही कभी किसी पर चापा पढ़ने की नौबत आती थी अब सर्चनी सर्चना के लिए सर्च रही थी और उसकी आमत पर उसके कैसे भी स्वागत के लिए तयार हो रही थी महाडिक आता और उसे साथ लेकर चल देता या पहले उसे नोच तक हसोटता बंबोडता ये उसकी मर्जी पर मुनहसर था सुबह से शाम हो गई एडवार्डो तब भी गायब था जीत सिंग फिक्र से ज्यादा सस्पैन से मरा जा रहा था कि आखिर उसे हुआ था तो क्या हुआ था उसने एक बार फिर वकील विनोध रावल को कॉल लगाई बाप वो विनेशेल स्वर में बोला एक बार फिर डिस्चर्प करता है सौरी बोलता है बोलो वकील सहच भाव से बोला बाप मैं सौ नमबर पर फोन लगाया बाप मेरे को ये जानना मांगता है कि वो लोग तलाश में क्या करते हैं वकील ने ततकार उत्तर नहीं दिया सच पूछो तो फिर बोला खास कुछ नहीं करते क्या बोला बाप कहीं से लाश बरामत होने का इंतिजार करते हैं तौबा बड़ी हद कुछ करते हैं तो टीवी की लोकल चैनल पर फोटो दिखा देते हैं, अकबार में इश्तिहार चपवा देते हैं, उससे कोई नतीजा सामने आता है क्या बाद? उम्रदरास शक्स की गुमशुद्गी में क्या नतीजा सामने आएका, सिवाए इसके कि वो भी लाश की शिननात का ही जर्या होगा? पुलिस वाले कुछ नहीं करते क्या? भाई वो पुलिस वाले ही होते हैं, मिसिंग पर्सन ब्यूरो का इंचार्च, एक तीन सितारों वाला इंस्पेक्टर होता है क्या किसी थाने के अंडर में? नहीं, ये अलग महकमा है थाने वाले सीधे रिपोर्ट नहीं लिखते क्या? उनकी मर्सी है, चाहे तो लिख सकते है मैं ऐसी कोई कोशिश करूं तो कौन से थाने में जाऊं? वो बार कहा था? दादर में तो दादर के थाने में ही जाना होगा लेकिन जेत सिंग, फाइदा कोई नहीं होगा अबल तो कोई कुछ सुनेगा नहीं सुनेगा तो यही बोलेगा कि वेट करो भेड़ू बाहर से आया मस्ती मारता होगा नशे में किधर लोड़का पड़ा होगा कहीं किसी चोकरी के साथ लेटा होगा हवास काबू में आएंगे तो खोदी लौट आएगा बाप यह तो पुलिस बोलेगा ना कुछ अपना एक्सपर्ट करके आइडिया तुम भी तो बोलो कि क्या हुआ हो सकता है मेरे खयात से यह एक्सिडेंट का केसी हो सकता है वो या तो किसी अस्पताल में पड़ा होगा या मोर्ग में पड़ा होगा मोर्ग बोले तो बाप मुर्दा घर नहीं नहीं तो किसी अस्पताल में लावारिस बेयारो मददगार बेहश होश जहां जब होश में आएगा तो खुद बोलेगा कौन था ऐसे अस्पताल तो मुंबई में सैंक्रों होंगे बाप प्राइविट को जोड़ो तो हजारों भी हो सकते हैं ठाने और भाइंदर के अस्पताल भी जोड़ो तो और भी ज्यादा हो सकते हैं ओ तुम फोन करकर के या खुद जा जा कर एडवार्डो की बाबत पूछोगे उन्हें मालुम नहीं होगा एडवार्डो कौन जवाब नामे मिल गा तो मैं क्या करें बाब मेरी राय में ये काम किसी प्रोफेशनल का है कोई प्रोफेशनल ही इसे बहतर तरीके से अन्जाम दे सकता है प्रोफेशनल बोले तो कोई पीडी एंगेज करो शेखर नवलानी, गनेश महार्टिक के लिए दिन रात थी और रात दिन था, शाम को सूरश डूबने के बाद उसकी दिन चरिया शुरू होती थी, और सुबा का सूरश निकलने के बाद कहीं वो जोगेश्वरी में स्थित अपने फ्लैट में आकर लगता था, वो कोई पचास साल का, पॉनेशे फुट कत का, कंड़पटियों पर से सफेद होते बालों वाला, क्लीन शेवड आदमी था, जो फिल्म स्चार्स जैसी सच धच के साथ रहता था, शांदार कपड़े पहनता था, और शाम को तयार, होकर फ्लैट से निकलने से पहले, अपनी तयारियों में और तो जैसा टाइम लगाता था, उस दोरान नीचे सड़क पर उसका ड्राइवर, उसकी होंडा अकॉर्ट के साथ मौजूद होता था, और उसे हमेशा दर्वाजा खोलने के लिए कार के पिछले दर्वाजे के करीब मुस्तैत खड़ा मिलता था, खाली एक बार ऐसा नहीं हुआ था, जबकि वो से आगे कार की ड्राइविंग सीट पर स्चेरिंग के पीछे बैठा मिला था, उसने खड़े पैट ड्राइवर को जिसका नाम पांडू रंग था, डिस्मिस कर दिया था, और खुद कार चला था, अपनी रात की रुटीन पर निकला था, अगले रोज पांडू रंग से सायन के एक कमरे का वो फ्लैट खाली करा लिया गिया था, जो कि उसकी नौकरी का तंख्वा का हिस्सा था, दो पहर त उसे अपने बैंक से नौटिस मिल गया था, कि उसके अकाउंट में सिर्फ 27 रुपए 60 पैसे जमा थे, जबकि मिनीमम बैलेंस 1000 रुपए होना चाहिए था, पांडू रंग के पैरो के नीचे से जमीन खिसक गई, उसके अकाउंट में तो तक्रीबन 45,000 रुपए जमा थे, वो दोड़ा हुआ बैंक पहुँचा, तो उस बाबत किसी ने उसकी एक नहीं सुनी, डेलिंग क्लरक से लेकर, मैनेजर तक सबकी एक ही रट थी, कि उसके अकाउंट का वर्ट मान बैलेंस 27 रुपए 60 पैसे था, बागी पैसा कहा गया, उसने निकलवा लिया, रिकॉर्ट स आफ ऐसा बोलता था, कलबता हुआ नजदी की थाने पहुचा, तो वहां से भी उसे डांट के भगा तिया गया, अपनी फर्यात के साथ वो खुब भटका, लेकिन उसकी कोई सुनवाई नहीं हुई, अगले रोज ट्राफिक पुलिस का एक सब इस्पेक्टर उसके पास पह शाम को थाने आकर वापिस ले सकता था, शाम को थाने पहुचा, तो पता चला कि वैसा कोई सब इस्पेक्टर वहां था ही नहीं, उसने वो किस्सा ड्योटी ओफिसर को सुनाया, तो वो यू हसा जैसे कोई चुटकला सुना हो, उसने नया लाइसेंस बनवाने की कोशिश की तो बोला गया कि थाने में पुराने लाइसेंस की गुमशुदगी की रपट लिख कर F.I.R. की कॉपी लाए, वो रपट लिखने गया, तो बोला गया कि एक महीने बाद आए, क्योंकि उस दोरान लाइसेंस बरामत हो सकता था, उसने कहीं नई नौकरी हासिल करने की की तो लाइसेंस दिखाने की तो नौबत ही नहीं आई, पहले ही टका सा जवाब मिला, महाडिक साहब का डिरेवर है क्या, नहीं मांगता, एक हफ़ते में उसकी महाडिक के सामने नाक से जमीन पर लकीरे खेशने की हालत हो गई, उसने एन ऐसा ही किया, नाक से लकीरे खेश कर माफी मांगी, महाडिक ने उसे माफ कर दिया और नौकरी पर बहाल कर दिया, फॉरन बाद उसे अपना फलेट वापिस मिल गया, ड्राइविंग लाइसेंस वापिस मिल गया, और बैंक में उसके अकाउन में पूरा रुपया वापिस लॉट आया, तब से आज तक अब वो बिना खबर किये भी आता था, तो पांडूरंग उसे कार के पिछले दर्वाजे का हैंडल था में मुस्तैत खड़ा मिलता था, महाडिकुस का मालिक था, वैसे ही जैसे वो होंडा अकॉर्ट का मालिक था, जैसे वो भाई खला वाले फ्लैट का मालिक था, और फ्लैट प्रेट के प्रवेश द्वार की उसके पास चाबी थी इसलिए वो कभी घंटी बजा कर बीतर दाखिल नहीं होता था पहली बार जब वो प्रेट की तरह आकर रोमेला के सिर पर खड़ा हो गया था तो उसके प्राण कांग गए थे तब उसे सबक मिला था कि अगर महाट एक आ उसे जौनी वाकर ब्लैक लेबल विट सोडा एंड आइस ड्रिंग पेश करना था जिसे वो चुसकता एक सांस पे पी जाता या हाथ भी ना लगाता ये सब उसके मोड पर मुनहसर था जाम की तरह ही वो रोमेला से पेश आता था उसे रौंदता मसलता उसके बालों का और मे अपड़ों की धजियां उडाता या उसे हाथ भी ना लगाता और उसको साथ लेकर वहां से रुकसत हो जाता सब उसकी मर्जी पर मुनहसर था उसका अभिसार का मूर बन जाता तो ज़रूरी नहीं था वो उसे बैट्रूम में ले जाकर उसका मान मर्दन करता वो उसे ड्रा पार्डी का अपना सिस्टम था, स्चायल था, वो कुछ भी कर सकता था, कैसे भी पेशा सकता था, उसको परोसी गई चपन भोज की थाली में वो मुँ मार सकता था या उसमें थूप सकता था, शुकर था कि उस रोज उसका कोई वैशी मूर नहीं था, वो ठीक आट बजे र हुआ भी नहीं, उसने रोमेला की कमर में हाथ डाला और उसे लेकर वहां से चल दिया, नवलानी, शेखर नवलानी, वो प्राइवेट डिटेक्टिव था, जिससे परसूमर चंगुलानी ने जेद सिंग के निगरानी के लिए उसके पीछे लगाया था, उसके निगरानी की उसकी गोद में टाइम बम रख के चले गए थे, और जिसे अपने कलाइट के हुक्म पर नवलानी ने डिफ्यूस किया था, और वो निश्चित मौत से बचा था, दूसरी बार तब, जब उसने एन मौके पर आकर तुलसी चैंबर्स की, उस लिफ्ट का डाउन बटन दबाय जिसमें जीत सिंग खोद अपनी बनाई, नोटों की चिता में जल मरने को आमादा था, और उसे जलने से बचाया था, उस वाक्या के बाद, उसने नरसिंग होब में पढ़े, जीत सिंग और परसूमल के बीच में, बिचोलिये का रोल भी अदा किया था, जीत सिंग ने दर्दी हुई थी। ये उस अमदर्दी का ही हासिल था कि सूपर सेल्फ सर्विस चोड़ की डकैती में जीत सिंग की शिरकत का वो चश्मदीद गवा था। फिर भी उस बाबत उसने कभी अपनी जुबान नहीं खोली थी। वो जुबान खोलता तो दुनिया की कोई ताकत उस सजा से नहीं बचा सकती थी। उस जैसे प्रतिश्चित व्यक्ति की गवाही के बाद सरकारी गवा गाईलों भी बे मौत मारा जाता। जिसने उसकी खातिर कोट में खड़े होकर जूटी गवाही दी थी। यही नहीं नवलानी का बयान तो ये भी साबित कर सकता था कि 6 जन नवलानी को उसके मुबाइल पर फोन लगाया तो मालूम हुआ वो खार में स्थित अपने आफिस में मौजूद था जो कि वहाँ टेलीफोन एक्सचेंज के करीब एक आफिस कॉम्पलेक्स में मैगजिन फ्लोर पर था और जीत सिंग को देखा भाला था। उसने खार का दूरत वाला आदमी था, क्लीन शेव था और निगाह का चश्मा लगाता था, अमूमन वो ऐसा ठका ठका जोल जाल सा आदमी लगता था, जैसे कि सची वालिय का कोई कलर्क हो, लेकिन पलक जपकते ही यूं तना हुआ और चुकरना लगने लगता था, जैसे कि फ्रंट पर तैनात कोई फौची अधिकारी हो, जीत सिंग को पहले नहीं मालूम था, लेकिन अब केकी मिस्त्री के कतल वाले केस के बाद से मालूम था कि बतावर प्राइविट डिटेक्टिव मुंबई में उसकी बड़ी साक थी, बड़ी पूश थी, क्योंगी वो टॉप सीक्रेसी की गारंटी के साथ उम्दा चौकस बड़िया और मुस्तैद काम करता था, नवलानी उससे बड़ी आत्मियता से मिला, कैसे हो, वो बोला, ठीक, जीत सिंग सकुचाता सा बोला, डकैती के केस में बड़ी हो जाने की बधाई, शुक्रिया सहब, उस सिलसले में तुमारी खुश कुश किस्मत ही अपने आप तो नहीं बनी सहब, महरबानों ने बनाई, जैसे की आपने, बोले तो खास करके आपने, अरे मैंने कुछ नहीं किया तभी तो कुछ करते तो नप गया होता मेरा मतलब है मैंने ये भी आपका बड़पन है साहब कि समझते हैं कि कुछ नहीं किया वरना बहुत कुछ किया सब कुछ किया अरे सब तुम्हारी अच्छी तकदीन ने किया ऐसे ही तो तुम्हारा नाम जीता नहीं है ऐसे ही है साहब मैं जीत वाला जीता नहीं हूँ जीत नसीब वालों की होती है मैं तो खाली जीता हूँ जिन्दा हूँ इसलिए जीता हूँ खैट छोड़ो अब अपना हेल्थ बुलेटिंग जारी करो अभी सब ठीक है साहब, चौकस है अब तो टांगे नहीं थर्थराती, बदन नहीं दुखता जैसे कि सोमवार 19 जन्वरी को मिले थे तो बोले थे नहीं साहब, अभी सब एन फिट है गुड साहब, आपकी यादाश कमाल की है आज 21 अप्रेल, दो महीना से उपर हो गया आपको तारीक, दिन, सब याद है हित्ते फाक की बात है अब बोलो क्या चाहते हो, क्या प्रॉब्लम है तुम्हारी बोलता है साहब, पन पहले एक बात जिद करके बोलता है क्या? मैं फीस भरेगा नवलानी हसा साहब, हाँ बोलो, वर्णा वर्णा क्या? जाता है अरे, टिक के बैठो, पहले काम और उसकी किस्म तो बता चले फिर फेस की बात भी कर लेंगे बरोबर बोला साहब हाँ फिर तो थैंक यू बोलता है अब बोलो जीत सिंग ने बोला तफसिल से अपनी प्रॉबलम का खाका खींचा नवलानी ने बड़े धीरत से बड़े एकाग्रता से उसकी हर बात सुनी वो खामोश हुआ तो नवलानी बोला भई, तुमारा ये सोचना तो बिलकुल दुरुस्त है कि इस बावत पुलिस खास कुछ नहीं करने वाली वो तो मिसिंग परसन वाली खान पूरी करे की और इंतिजार करे की खुद बखुद उसकी या उसकी लाश की बरामदी की शेहर में हजारों की तादाद में होटल और अस्पताल हैं एक आम आत्मी के लिए उनको खंगालने के जहमत मिसिंग परसन ब्यूरो में कोई नहीं करने वाला साहप मैं कुछ होटलों कुछ अस्पतालों में फोन लगाया कोई फाइदा नहीं हुआ होगा अगर वो किसी अस्पताल के किसी कैशुल्टी वाट में लावारिस पड़ा है तो वो उनके लिए काला चोर है उन्हें कैसे मालूम होगा कि ऐसा कोई शक्स तुम्हारा गोवानी दोस्त एड़वार्डो है अगर्चे कि वो खुद अपनी बाबत कुछ बताने की हालत में ना हो बरोबर बोला साहब जरूरत तो ये है कि हर ऐसी जगा पर जाकर खुद शिनाक की कोशिश की जाए तुम कहते हो वो साठ साल का है चहरा लाल भबू का है बाब सफेद है फ्रेंच कर्ट दाड़ी रखे है और कट काट में चोका है हाँ साहब ये आम हुलिया नहीं है इसलिए ऐसा आत्मी छुपा नहीं रह सकता कोशिश की जाए तो उसे तलाश किया जा सकता है आप करेंगे ना साहब हाँ भई करूँगा तुम्हारी खातिर थैंक यू बोलता है साहब तुम खुद क्या करोगे मैं मैं तो साहब उस बार में ही जाकर कोई पूछ ताच करूंगा जहां हम दोनों अलग हुए थे गुड वैसे तुम्हारी सोच क्या कहती है क्या हुआ होगा अब क्या बोलेगा साहब तुम्हें बिना खबर किये वो एका एक वाल पूई लोट गया हो सकता है क्या उमीद नहीं साहब पले माल पानी रखता था क्या रखता तो था साहब मुंबई में वो मेरी कोरट की तारीक पर मेरी खाती राता था तो तरीके से तयार होकर आता था मेरी जमानत के वक्त वो ऐसी तैयारी के साथ नहीं आया था तो वो उल्टे पाउं वाल पोई गया था और जमानत की रकम पचास हजार रुपई के साथ लाटा था तब से वो खुद बोला था कि इस मामले में वो मजबूत होकर मुंबई आता था लिहाज़ा एक मोटी रकम उसके पास होना कोई बड़ी बात नहीं हाँ साहब क्या उसे नहीं मालूम कि तुम साड़े चालिस लाक रुपए के मालिक हो नहीं साहब वैसे वो रुपए अभी पिर्सूमल के पास ही है जो की गलत बात है मैंने तुमें बोला था लखने का नहीं था कोलाबा का तुलसी चैंबर्स का रुप भी नहीं करने का था अरे इस काम के वास्ते पाबंदी नहीं थी साहब आप तो बोला था कि पुर्सूमल सुश्मी फैमली के साथ हमेशा के लिए ये शहर छोड़के जाने वाला था गया तो नहीं हाँ गया तो नहीं ऐसा इच फट्टा मारा ताकि मैं कोई भाव ना रखने खाने लगता अरे वो बात नहीं तो फिर तुम वो किसा छोड़ो अभी उसी बात पर रहो जिसके लिए आई हो सौरी बोलता है साहब कहने का मतलब ये हुआ कि ये भी हो सकता है कि तुमारे दोस्त को लूटने के लिए उस पर हमला हुआ हो अभी बोले तो हो सकता है पर एड़वार्डो ऐसे लूटने वाला नहीं साहब दो तीन पर तो वो इस सुम्र में भी भारी पढ़ सकता है तो लूटने वाले चार पांच होंगे और ज्यादा होंगे हो सकता है साहब ऐसा नहीं तो किसी एक्सिडेंट का शिकार हुआ हो सकता है मालूम करो ना साहब क्या गुजरी उसके साथ करूँगा भाई मैं हर मुम्किन कोशिश करूँगा कबसे शुरू करेंगे साहब आग से ही अभी से समझ लो तुम्हारा काम मैंने शुरू कर भी दिया थैंक्यू बोलता है साहब अब अपना मुबाईल नंबर बोलो मुबाईल नंबर बोले हाँ कॉन्टेक्ट की जरूरत पड़े की न कुछ मालूम पड़ेगा तो मैं किधर खबर करूँगा ओ मैं फोन लगाएगा ना साहब आपके मुबाईल पर लगता है मुबाईल नहीं है तुम्हारे पास ऐसा ही छे साहब फॉरण इंतिजाम करो आज कल तो हजार रुपे में मुबाईल आ चाता है मुबाईल हासिल करके नमबर बोलना मेरे को करता है साहब अभी जाके कुछ करता है गुड गनेश महार्डिक पहले रोमेला को एक कदरन नए खुले रेस्ट्रो बार में लेकर गया जहां उन्होंने बड़े इत्मिनाद से उम्दा ड्रिंक्स का आनन्द लिया और फिर बैंदरा के एक प्रसिद चाइनिस रेस्ट्रेंट में डिनर के लिए लेकर गया दुनिया के लिए ड्रिंक्स डिनर का वो दौर रात के समापन की भूमी का था लेकिन उन दोनों के लिए ब्रेकफास का दर्जा रखता था उनका दिन तो अभी वहां से फारिक होने के बाद शुरू होना था कोई बार में या चाइनिस रेस्ट्रेंट में उन्हें देखता तो यकीनन एक आदर्श प्रेमी यूगल का दर्जा देता लेकिन ये हकीकत रोमिला को सदा खलती थी कि उसका दर्जा महाडिक के स्चाफ का था उसकी दासी का था ऐसी दाश्टा का था जिसे कभी कभी सिर्च चड़ा लेना उसका पसंदिदा शुगल था वहां से निकल कर महाडिक जीन चार पांच मिडनाइट कलब का चकर लगा था उनमें से हर रेक उसकी मिलकियत होती और रोमेला साथ होती या ना होती हर जगा उसका अदब और दबदबा दिखाई देता हर जगा महाडिक को बहतरीन टेबल पेश की जाती और हर जगा का मैनेजर अपनी सो मसरूफियात से किनारक करके महाडिक के हजूर में पेश होने आता उस दौरान रोमेला की उसके साथ उपस्तिती वांचित ना होती उसका टेबल पर लोटना तभी अपेक्शित होता जबकि महाडिक की विफसाई कांफरेंस खत्म हो चुकी होती ऐसे मौकों पर रोमेला ने अक्सर देखा था कि कॉन्फरेंस के समापन पर महाडिक को एक मोटा लिफाफा सोंपा जाता था जिसकी बाबत रोमेला जानती थी कि बड़े नोटों से ठूसा होता था उस लिफाफे का हंस्तांत्रित हो जाना रोमेला के लिए सिगनल होता था कि अब वो टेबल पर लौट सकती थी लेकिन तब मार्डिक के साथ उसकी हासरी आपचारिक ही रह जाती थी क्योंकि तब वो ना रोमेला से कोई बात करता था और ना उसकी तरफ कोई खास तवज्जो देता था यानि कि उसको सिर्ट चड़ाना जुदा बात थी रिस्पेक्ट या तवज्जो देना जुदा बात थी ऐसे ही बाकी के रात करती थी जीद सिंग पिशली रात कितना नशे में था इस बात का एहसास उसे तब हुआ जब दादर में वो बार जिसका नाम डिम्पल के बताए ही उसे याद आया था तलाश करने में उसे बहुत दिक्कत हुई पैरामाउंट बार रात की उस घड़ी बार में खुब रौनक थी लंबे बार काउंटर पर भी काफी भेट थी और बार के पीछे हैवी क्लाइंटल के मद्दे नसर एक की जगा दो बार में मौझूद थे एक बार में बार पर मौझूद ग्राकों को अटेंड कर रहा था और दूसरा उन वेटरों की जरूरते पूरी कर रहा था जो हॉल में मेजों पर मौजूद ग्राकों को सर्फ कर रही थे डांस फ्लोर पर बार बलाई कल की ही तरह मेहमानों पर अपनी अधाओं के जल्वे बिखे रही थी राप के दस बजे मुंबई के किसी पॉपुलर बार में वैसी भीर अपेक्षित होती थी बड़ी मुश्किल से वो एक बार स्चोल पर काबी छोपाया बार में ने उसकी तरफ तवज्जो दी तो उसे एसास हुआ कि वो पिशली रात वाला ही था उसने जीत सिंग का अभिवादन किया जीत सिंग ने मुस्कुरा कर अभिवादन सुईकार किया और बोला क्या नाम है तुम्हारा किर पेकर जवाब मिला ओडर सर अभी अभी मैं कल रात इधर था उसने सेहमती में सेर हिलाया मेरे साथ एक और भीडू भी था बड़ी उम्रका, लाल थोबडा फ्रेंच कर दाड़ी सिर के बाल सफेद जो गवानी मालूम पड़ता था उदर पिच्छों में पत्ते खेलता था हाँ वही वो मेरा गैस था इधर मुंबई में दोस्त था पकाज जिगरी बोले तो बाप जैसा मैं उसको इधर छोड़के पहले निकल लईया था मेरे को मालूम करना मांगता है कि वो कभी इधर से गया था वो कभी इधर से गया था हाँ तभी किसे ने परे बार काउंटर पर अपना खाली गिलास ठक ठकाया आता है बारमेन के पेकर बोला और परे चला किया थोड़ी देर बाद वापिस लोटा तो जीत सिंग बोला वो भीडू अभी ओर्डर तो बोलो सहब पीटर सोडे के साथ बारमेन ने उसे पीटर स्कॉट का पैक सर्फ किया मेरे को पक्की करके टैम याद नहीं फिर बोला पन बोले तो तुम्हार अगोवानी फिरेंड इदर से क्लोजिंग टाइम पर नक्की किया क्लोजिंग टाइम बारा बजे वो चालिस मिनट उपर होने पर गया तब वो इदर बार पर ठक्या नहीं पिच्छू उदर स्क्रेन के पिच्छू था और भेडो साथ थे जिनके साथ पत्ती खेलता था मैं जाकर बोला कि बार बंद होने का टैम खोएला था तब इदर भेड की क्या पोजिशन थी भेड नक्को खाली पड़ा था बार तब ही मेरे को उधर जाकर बोलना पड़ा कि उधर से भी नक्की करने का था तब वो आता है वो परे चला गिया जीत सिंग को नहीं लगा कि उसे किसी ग्राहक ने पुकारा था पिछली बार भी वो खाली एक ग्राहक को सर्फ करने गया था लेकिन पांच-शे मिनट बात लोटा था ऐसा क्यूँ जरूर जवाब सोचता था सोच सोच के जवाब देता था उसे वो बात जची वो धेरे धेरे अपना जाम चुसकता रहा बार मैन उसके पास वापिस नहीं लोटा उसने खाली गिलास के पैंदे से बार को ठक ठकाया चैरे पर अनिच्छा के भाफ लिए बार मैन उसके करीब पहुँचा उसकी भवे उठी जीत सिंग ने अपने खाली गिलास की तरफ इशारा किया बार मैन ने मशीनी अंदास से उसके लिए नया ड्रिंक बनाया मेरा फिरेंट जीत सिंग बोला जिन लोगों के साथ ताश खेलता था क्या वो भी आता है साहब बार मैन नकली व्यस्तता प्रदर्शित करता बार के परले सिरे की और चल दिया साला हलकट जीत सिंग धीरे धीरे अपना नया ड्रिंक चुसकता रहा और उसके लोटने की प्रतिक्षा करता रहा दस मिनट और गुसरे तब ही उसे बार में डिंपल दाखिल होती दिखाई थी उस रोज वो डैनिम की स्कर्ट कॉलर वाली कमीज और डैनिम की स्लीव लेस जैकेट पहनी थी और उस ड्रेस में और भी ज्यादा हसीन लग रही थी उसकी जीट सिंग पर निगापड़ी तो उसके होंटों पर मुस्कुराहट आई वो लंबे डग भरती उसके करीब पहुँची जीट सिंग ने मुस्कुराते हुए पेशानी को उंगली से चूकर उसका अभिवादन किया जल्दी मुलाकात हो गई वो बोली हाँ मेरे को इधर से उसने बड़ी नसाकत से अपने दिल पे हाथ रखकर कहा कोई बोला कि तुम इधर होईगा मेरे को भी कल साफ बोला होता इधर मिलने का था हाँ तुम्हारा वो गोवानी फ्रेंड रात रास्ता तो नहीं भूला घर लोट आया ना नहीं क्यूं क्या हुआ मालुम नहीं गुम है ओ सच बोले तो उसी की तलाश में इधर आया लो मैंने सोचा कि मेरी तलाश में फिरेंड को तलाश करता था तुम्हारे इधर होने की उमीद करता था आय सी मेरे को फिरेंड की फिकर उसका मिलना जरूरी क्या इधर से कुछ पता चला सिवाए इसके कुछ नहीं की बारबंद होने के टैम तक वो पिछू ताश खेलता था और बारबंद होने के टैम के बाद इधर से गया था बारमेंड क्या बोला? इसके सिवाए कुछ नहीं बोला अभी टालता है जानना क्या मांगता है? वो भेडु कौन थे? जिनके साथ मेरा फिरेंड ताश खेलता था क्या तुम्हारे ख्याल से बारमेंड उनको जानता होगा? है तो सही मेरा ऐसा ख्याल जीत सिंग एक शन ठिटका और फिर बोला तुम इदर की रेगुलर सैमी क्या बोला? सैमी रेगुलर बोले तो क्या? कोई बात याद नहीं रख सकते क्या? क्या? अभी धेड चड़ाली या अभी कल का ही नशाद जारी है? अरे क्या? कभी आती हूँ, कभी नहीं आती कल बोला तो था ठीक, ऐसा इस सही अभी बोली तुम उनमेंसे किसी को जानती हो क्या? जानती तो हूँ वो हीच किचाती सी बोली ऐसा क्या? हाँ, उनमेंसे एक जो ठीकना सा है जो चलता है तो फुदकता जान पड़ता है उसको जानती हूँ उसका नाब मार्टिन लियो है इधर का रेगुलर है कैसे जानती हो? मेरे को लाइन मारने के कोशिश करता रहता है ऐसे जानती हूँ मेरे कंदे तक भी नहीं पहुँशता पंजो पर सामने खड़ा हो तो भी निगा मिला के बात नहीं कर पाता लेकिन पता नहीं क्या समझता है अपने आपको यूँ जाहिर करता है जैसे उसे भाव ना देकर मैं कोई बहुत बड़ी गल्दी कर रही थी मैं किसी के साथ भी हूँ तो हलकट लिहास नहीं करता सिर पर आन खड़ा होता है ऐसे जानती हूँ कहा रहता है मालुम नहीं फिर क्या फाइदा हुआ फोन नमबर मालुम ओ फोन नमबर मालुम वो कैसे मालुम जबरदस्ती ठोकता कमीना हाथ पर लिख देता पेपर नैपकिन पर लिख कर जेब में खोंस देता पता नहीं कितना टाइम ऐसा किया इस लिए मालुम क्या मुबाइल नमबर है नहीं लैंड लाइन है फिर तो मालुम किया जा सकता वो कहा लगा हुआ हो सकता है मेरे को लिख के दो कागस के एक पर नमबर लिख कर उसने जीत सिंग को सौंपा उसको फोन करो जीत सिंग बोला क्या? वो सक पकाई मालुम करो वो किधर है लिकिन प्लीज प्लीज बोलता है चीक है आती हूँ आती है फोन करके इधर क्या वांदा है? इधर शोर बहुत है ओ, वो घूमी और वहां से चली गई पीछ जीद सिंग अपना ड्रिंक चुसकता रहा पांच मिनट बाद वो लोटी बोले तो गुड नियूस है, वो बोली क्या? जीद सिंग आशापॉंट स्वर में बोला पंद्रा मिनट में इधर पहुँच रहा है लियो, मार्टिन लियो और कौन? उसी को तो फोन लगाने को बोला क्या सच में आरेला है? बंडल तो नहीं मारेला पंद्रा मिनट वेट करो मालूम पड़ जाएगा चीक, अब तुम कट लो क्या? पंगा पड़ेगा? मैं तुम्हारे को किसी पंगे में लपेटना नहीं मागता वाट मैन? कोई थैंक्स नहीं, कोई ड्रिंक का ओफर नहीं बोल दिया कट ले मेरे को जो फेलिंग आया मैं बोला आगे तुम्हारी मरसी अभी क्या मैं अपनी मर्जी बोलू? बोलो वन लाज बकार्डी विद लेमन जूस और सोडा प्लीज जीत सिंग ने एक आस सी भरी और उसके लिए ड्रिंक ओडर किया मेरे को इधर ही रुखने का है वो धीरे से बोली वर्ना लोचा क्या? अरे पैचानोंगे कैसे? ठिगना है फुदक्ता है इतना पैचान किधर काफी? ओ प्लस वो तुम्हारे को भाब नहीं देखा तो क्या करोगे? मुंडी पकड़ कर मरोडोगी क्या? ओ अभी चिर्स बोलो चिर्स निर्धारित समय पर वो वहां पहुँचा गेन की तरह फुदक्ता हुआ तोते जैसी रंग बिरंगी सजधश के साथ और सीधा डिमपल के सामने आकर खड़ा हुआ उसने बास चूल पर बैठी डिमपल को बाँ पकड़ कर हिलाया और जोश से बुला डिमपी माई हनी चाइल्ड डिमपल ने उसे फरमाईशी मुस्कुराहट से नवाजा उसने संदिक भाव से जेत सिंग की तरफ देखा ये कौन है मैं तेरे को बौदर करता है बोलकर मेरा पैंदा ठुकवाने का इंतिजाम तो नहीं हाहा नहीं डिमपल धीरे से बोली ये मेरा फ्रेंड इसका प्रॉब्लम जो ये तेरे से डिसकस करना मांगता है ऐसा क्या हाँ उदर पिच्चु में एक टेबल खाली हुआ चलो उदर चलके बैठते हैं तीनों खाली टेबल पर पहुँचे जीद सिंग ने ड्रेंक्स के नए राउंड का ओर्डर दिया अब फिर लियो जीद सिंग से मुखातिब हुआ बोलो क्या प्रॉब्लम नहीं पहले नाम बोलो ये डिमपल बोली बदरी जीद सिंग जल्दी से बोला बदरी नात डिमपल ने तनिक सक पका कर उसकी तरफ देखा लेकिन मुझ से कुछ नहीं बोली बदरी लियो बोला नाइस नेम नाइस मीटिंग यू अभी बोलो प्रॉब्लम कल रात में अपने एक फिरेंड के साथ इधर था बिग डैडी लाग चेहरा सफेद बाल फ्रेंच कर दाड़ी तुम लोगों के साथ उदर स्क्रेन के पीछे कार्ट्स खेलता था अच्छा वो गोवानी हाँ वही जो पहले तुम्हारी कंपनी में था तुम उसको बाई बोल के गया तो वो कार्ट्स में इंट्रस लिया हाँ वही नाइस गाई प्रॉब्लम उसके साथ है क्या हाँ क्या गायब है वो इदर वाल पोई गोवा से आया विठल वाडी में मेरे फ्लैट पर मेरे साथ स्टे करता था उदर ही लोट के आने का था नहीं आया ना रात को ना मॉर्निंग में ना दिन में अभी तक गायब है 24 गंटा होने को आया पन गायब है मेरे को फिकर तो ये है प्रॉब्लम हाँ अभी मेरे को उसको ढूनना मांगता है कल वो तुम्हारे और दो भेडूओं के साथ इदर पत्ती खेलता था बाद में मेरे जाने के बाद में भी तुम लोग एक साथ होएंगा No हम एक साथ नहीं थे बोले तो मैं साथ नहीं था बार के क्लोजिंग टाइम से थोड़ा पहले मैं उनके साथ एक फाइनल ड्रिंक लिया और इधर से नक्की किया क्योंकि मेरे को घर जाके rest करना मांगता था तब वो दोनों भीडू और मेरा friend इधर इच थे क्या That's right क्या करते थे Cards खेलते थे Brink करते थे Enjoy करते थे Relax करते थे Friendship कल्टिवेट करते थे और वो जो पसंद करते थे तुम उन दोनों को जानते हो क्या No, never met पहले कभी देखा भी नहीं क्या इधर ही के थे बोले तो yes और appearance से शकले से brother जान पड़ते थे Cards के game में वो दोनों एक party थे और मैं और तुम्हारा friend एक party थे opposite खेलते थे Game क्या था Bridge Bridge Dimple हैरानी से बोली कल रात यहाँ इस बार में तुम लोग bridge खेल रहे थे But of course जीता कौन? जीत सिंग बोला वही दोनों जीते क्या धेर पैसा? नहीं धेर तो नहीं Moderate game था Moderate heart जीत हुआ ओ, चले जाने के बाद तो game हुआ नहीं होईगा क्योंकि मेरा friend को partner मांगता हुईगा Bridge का game तो Dimple Polly My honey child Cards का game खाली ब्रिश तो रही क्या पता मेरे जाने के बाद वो flash खेलने लगे हो रमी खेलने लगे हो Who knows? लेकिन जीत सिंग बोला Game बात में भी चला हुईगा इधर कैसे चला हुईगा? इधर तो closing time के बाद Everything close होता है जब game चलता था तो Closed everything every night जब तुम चले गए थे तो तुम्हें क्या मालूम पिच्चू? मालूम I know definitely Everything closes here Maximum by 12.30 उन्होंने dimple बोली इधर कोई deal set किया हो और वो closing time के बाद भी जुआ खेलते रहे हो I doubt it My honey child पन वो थे कौन? जेद सिंग व्यग्र भाव से बोला क्या इसी इलाके को क्योई भीडू थे? मालूम नहीं जब उन्हें जानता नहीं तो कैसे मालूम होना सकता? अरे कुछ तो मालूम होगा बट Come on Leo Dimple उसे प्रोचसाहन देने के अंदास से बोली जब हेल्प करने का है तो करने का? Yes माई अंजल तो फिर? तो तो बोले तो एक भीडू का नाम मेरे को याद पड़ता है Good अब नाम बोलो किशोर किशोर नाम था एक भीडू का Super अब दूसरे को भी याद करो दूसरे का भी ऐसा इस नाम था किशोर के साथ राइम करता था क्या नाम था? बोले तो क्या चुकोर? No No my love चुकोर बोले तो bird No bird तो याद करो करता है ना? Delicious No Like melodious Oh yes That's it Madhur भीडू का नाम Madhur था क्या? But of course किशोर के साथ राइम करता है ना? नहीं करता कोई वांदा नहीं Because now I am definite Certain 100% भीडू का नाम Madhur एक किशोर दूसरा Madhur Good अभी पूरा नाम याद करो पूरा नाम डिंपल के कोहनी मारी डिंपल बड़े धीरत से मुस्कुराई और कुछ याद करो वो आगरपुंट स्वर में बोली और कुछ वो सोचने लगा कुछ भी और तो difficult I was quite drunk, you know That's too bad उन दोरों में से किसी को जीत सिंग ने पूचा पहले कभी यहाँ देखा था क्या? उसने कुछ शंट सोचा और फिर इंकार में सिर हिलाया या ऐसे किसी और बार में? No बार जैसी किसी और जगा पर? No man, no Now can it डिमपल ने जीत सिंग को इशारा किया जीत सिंग खामोश हो किया मैं ड्रिंक्स मंगाता है फिर वो बोला No, डिमपल बोली मेरा भी no Leo बोला You know why my love? No, you tell me मेरे को खाली तेरे साथ cheers बोलना मांगता है उसने एक तल्क निगा जीत सिंग पर डाली You know what I mean? I do पर उसमें अभी लोचा काहे? तुम कहीं और जाकर बैठो मैं आके बोलेगा Sure Sure I love you my honey child Okay, किदर और जाके वेट करता है अभी जाता है वो उठा और जीत सिंग पर निगा भी डाले बिना फुदकता हुआ वहां से चला किया अब पीछे डिमपल बोली अब क्या करोगे? क्या कर सकता हूँ? जीत सिंग असहाई भाव से कंदे उचकाता बोला बोले तो बार बंद होने के टैम तक इंतिजार करूँगा तब क्या करोगे? मालूम नहीं मालूम नहीं या मेरे को नहीं बोलने का? बोलने को खास कुछ है नहीं फिर भी बोले तो मेरे को लगता है कि कल के वाके में उस बार मैन का भी कोई रोल है जिसने अपना नाम किर पेकर बताया था और कुछ नहीं तो मेरे को पकी कि वो उन दोनों भीडूओं को जानता जरूर होगा बार बारा बचे बंद हो गया पर वो लोग बारा चालिस तक इधर ही थे तो इसका जरूर कोई मतलब क्या उनको जान बुशकर इधर अकेले ठहरने दिया जरूर बार मैन की कोई मिली भगत मैं जीत सिंग के स्वर में द्रिटा आ गई मालूम करूंगा क्या गलाटा करोगे देखूंगा लियो तुम्हारा इंतजार करता हुएंगा मेरे को नकी कर रहे हो जीत सिंग खामोश रहा क्लोजिंग टाइम तक वो धीरे से बुली इधर ही ठीके रहने से तुम्हारा मतलब हल नहीं होने वाला जीत सिंग की भवे उठी टेबल पर इधर कोई अकेला नहीं बैठता वो बार्मेन देखेगा तो समझ जाए का कुछ मतलब तो तो उसकी खास कोशिश होगी कि तुम्हारा मतलब हल ना हो कुछ मालिम नहीं कर पाओगे बोले तो उसके करीब भी नहीं फटक पाओगे हम् मेरे को वांदा नहीं पर उसमें लोचा क्या वो लीओ फिर राधमकेगा तो मैं क्या करूं इधर से नक्की करो क्लोजिंग टाइम पर ही लोटना उसमें तो अभी बहुत टैम है तब तक इधर जाऊं ये भी कोई पूछने की बात है जीत सिंग ने एक बार उस बात पर विचार किया नहीं फिर बोला पूछने का बात नहीं है उसने बिल अदा किया और उसके साथ हो लिया नॉबल हाउस सुन यारों में से एक था जिसका बिजनस आधी रात के बाद अधिकारिक बारों के बंद हो जाने के बात शुरू होता था लेकिन जो नाइट कलब कहलाता था और जो गनेश महाडिक और रोमेला जठार का अगला पढ़ाव था उस गैर कानूनी ठीये के महमानों को स्क्रीन करने की जिम्मेदारी इकबाल खत्री की थी जो की एक राक्षसी आकार का आदमी था उसको ऐसे स्क्रीनिंग का बरपूर तजुर्बा था इसलिए उसे पूरा अक्तियार था कि वो किसको भेतर दाकिल होने दे और किसको सक्ती से जता दे कि मिडनाइट कलब जैसी कोई जगा वहाँ नहीं थी नोबल हाउस नाम का वो गैर कानूनी ठीया ग्लोब मिल रोड की एक मल्टी स्चोरी बिल्डिंग के टॉप फ्लोर पर स्थापित था जिसमें की छोटी बड़ी कई कंपनियों के दफ्तर थे और जो तमाम के तमाम रात 9-10 बचे तक निश्चित रोप से बंध हो जाते थे लिहाजा इमारत में जो हल चल और आवा जाही होती थी वो ज्यादातर दिन में ही होती थी आधी रात के बाद कोई इमारत की लॉबी में कदम रखता था तो वो नोबल हाउस में जाकर एंजोई करने का और रात खोटी करने का तमनाई ही होता था लॉबी में लिफ्टों के बाजू में शीशे के फ्रंट वाला एक कैबिन था जो की इकबाल खत्री के वर्क स्टेशन का दर्चा रखता था उसके द्वारा जो स्क्रेनिंग की जाती थी वो कोई ज्यादा मुश्किल इसलिए नहीं होती थी क्योंकि वहां के अधिकत्तर महमान रेगुलर होते थे जिनने की नोबल हाउस का क्रेडिट कार्ट के साइज का एक पास जारी किया जाता था जिस पर उबरे अक्षरों में नोबल हाउस का मोनोग्रैम पबली सिटी की वज़ा से उस जगा के वजोद से वाकिफ होते थे एक बाल खत्री की खुर्द बेने निगाह का सामना करना पड़ता था जिसके बाद उन्हें उपर ले जाने वाली एक्सप्रेस लिफ्ट में दाखिल होने दिया जा सकता था या ये कहकर बाहर का रास्ता दिखाया जा सकता था कि ऐसी कोई कलब ऐसा कोई बार वहाँ नहीं था भेड़ो को मुगालता लगा था उसकी बाबत उसने गलत सुना था वगेरा वगेरा मेहमान इकबाल खत्री की इंस्पेक्शन पास कर लेता था यानि कि चौकस निकलता था तो उसकी दर्ख्वास पर उपर उसे भी स्थाई एंट्री पास मुहया करा दिया जाता था एक्स्प्रेस लिफ रास्ते में कहीं रुके बिना सीधी टॉप फ्लोर पर पहुंशती थी जो कि इमारत की नौवी मंसिल थी वहां मेंमानों को मिठ्था और चिठ्था नाम के दो बांस्रों से रूबरू होना पड़ता था जो कि गनेश महाडिक के खास पठ्थे थे और ऐसे खतरनाक मवाली थे कि उन पर एक निगाँ पड़ते ही तकरीबन आगंतुकों का तब तक किया निशा हिरन हो जाता था वो दोनों मेहमान पर सहच निगाँ डालते थे लेकिन मेहमान को लगता था कि वो निगाँ ही उसे खा जाने वाली थी और उसके क्वाइश होने लगती थी कि वो दर्वाजे से वापिस लौट चाए लेकिन क्यूंकि नशे की हालत और तफ्री की ख्वाइश उसे वहां लाई होती थी इसलिए लौट तो खैर वो नहीं जाता था अलबता जल्दी से जल्दी उस पड़ाव को पार करने के लिए उतावला जरूर हो जाता था उन दोनों बांसरों का मुकाम अमूमन कलब का प्रिवेश द्वार ही होता था जिसके आजू बाजू वो मुस्तैद फोचियों की तरह जमे रहते थे लेकिन कभी कभार उन्हें तब भीतर से बुलावा आ जाता था जबकि नशे के आधिक्य में कोई मेहमान हुर्दंग मचाने लगता था और किसी बार बाला को या किसी डांसर को दबोशने की कोशिश करने लगता था वहाँ ऐसी तफरी का इंतिजाम भी मुमकिन था लेकिन जोर जबरदस्ती से वैसे किसी मुकाम पर पहुँच पाना नामुमकिन था उसको पता भी नहीं लगता था कि वो मिठा और चिठा की फौलादी गिरफ्त में था महाडिक की उन्हें खास हिधायत थी कि ऐसे उप्तरवी मेहमान को ठोका तो जरूर चाए ताकि उसे इब्रत हासिल हो लेकिन जो किया जाए क्लब से बाहर किया जाए महाडिक को क्लब की प्रापर्टी को या वहाँ के माहौल को नुकसान पहुचाना हरगिस भी गवारा नहीं था नोबल हाउस में दाखिला पाजाने के बाद यानि की मिठा और चिठा वाला पड़ाफ पार कर जाने के बाद भीतर सबसे पहले मेहमान का सामना कलब की मशूर मकबूल शानदार होस्चेस रोमेला जठार से होता था तो वो ऐसा बाग बाग होता था कि वो फॉरण इकबाल खत्री पर मिठा चिठा नाम के दो पड़ावों को भूल जाता था रोमेला उसका ऐसा स्वागत करती थी जैसे वही एक महमान था जो वहाँ उसकी खास तवज्जों के काबिल था मिठा चिठा महमान को तरस्त करते थे रोमेला महमान को मस्त करती थी मिठा चिठा से महमान निगा मिलाने की ताब नहीं लाता था रोमेला से महमान निगा ही नहीं हटा पाता था देशत और आकर्शन का वो सम्मिश्रन महाडिक की खास पसंद था जो मैमान को वहां कदम रखते ही परोसा जाता था कलब के परिसर में हमेशा जगमगाती रोशनियां होती थी और तमाम खिर्कियां रोशनदान यूं बंध होते थे पर मोटे पर्दों से ढखे होते थे कि रोशनी की कोई महीन से किरन भी बाहर नहीं फूट सकती थी भीतर बैंट बचता था मेहमानों की मौच मस्ती का शोर गुल भी होता था लेकिन कोई आवास बाहर नहीं सुनाई देती थी नीचे सड़क पर तो हर्गिस भी नहीं पहुँचती थी जितना अर्सा मेहमान वहां मौचूद रहता था उतना अर्सा बाहरी दुनिया के लिए जैसे उसका वजूद खत्म हो जाता था कलब का फ्रंट हॉल प्रेसेप्शन जैसा जान पड़ता था उसके आगे बार और डांस फ्लोर था बार का लंबा काउंटर एक कोने में था जिसके आगे आठ दस उन्चे स्चूल उपलब थे उनमें से परले कोने के एक स्चूल पर आकर महाडिक काबिच होता था और फिर वो कोना जैसे उसका उपरेशनल हेट कौर्टर बन जाता था वो एक डाइरी खोल कर अपने सामने रख लीता था और स्चाफ से बारी-बारी मश्वरा करके रिपोर्ट हासिल करके उसमें कुछ चांकड़े नोट करता जाता था किसी खास सांकड़ों से मैच करते कुछ लिफाफे उसे सौंपे जाते थे जिन में मोटी रख में होती थी और जिने वो अपने कोट की भीतरी जेबों के हवाले करता जाता था कभी ऐसा इत्तिफाद भी होता था कि वो स्चूल नहीं खाली होता था लेकिन या तो स्चूल पर बैठा मेहमान उसे पहचामता होता था और फॉरण उठ जाता था या उसके जलाल का उस पर ऐसा रोब गालिब होता था कि महाडिक से निगाह मिलते ही वो अपना जाम उठाता था और वहां से हट जाता था बारवाली हॉल के पिछवारी में मिनी कैसीनो था जिसमें रॉलिट ब्लैक जैक जैसे हर गेम का इंतिजाम था मिनी कैसीनो में शिरकत की हजार रुपे फेस थी जो कि एंट्री पर मौझूद काले कोट वाले को एडवांस में अदा की जानी होती थी मिनी कैसीनो के पिछवारी में लेडरी जैंड जैंड्स के लिए टॉयलिट थी उनमें से एक में टॉयलिट के स्टैंडर्ड फिक्स्चर के जगा उपर जाती गोल सीड़िया थी जो की एक छोटे से हॉल कमरे में जाकर खत्म होती थी और जो नाइट कलब में उन मेहमानों का मुकाम होता था जो ड्रग्स के शौकीन होते थे वहाँ हेरोई एलेस्जी कोकेन एस्टेसी गांचा चरस जैसा हर ड्रग उपलब था वहीं कुछ फरनिश्ट प्राइवेट कैबिन भी थे जो खास मेहमानों की काम त्रिप्ती के लिए मुहया कराई जाते थे इतना बड़ा ठीया मुंबई शहर में आधी रात के बाद धरले से चलता था और किसी को अधिकारिक तोर पर उसके वजूद की खबर नहीं थी रात की चादर के जेरे साया नोबल हाउस में सब जायस था सब चलता था कोई हरकत नहीं चलती थी नहीं चलने दी जाती थी तो वो हुड़दंग और तोर फोर थी नशे में ऐसी किसी हरकत को आमादा मेहमान अतिरिक दुरदान्ता के प्रदर्शन के साथ वहाँ से बाहर किया जाता था ताकि और मेहमानों को उससे इब्रत हासिल होती कलब के दोनों बारमेन गन रखते थे लेकिन गनीमत थी कि आज तक गन के इस्तिमाल की नौबत नहीं आई थी ऐसी नौबत कभी आती दिखाई देती थी तो फॉरण मिठा और चिठा को भीतर तलब किया जाता था और फिर उनका निहत्ता कहर ही काफी से ज्यादा साबित होता था वहां का महौल अपने जलाल पर पहुँच भी चुका था जबकि रोमेला के साथ महाडिक ने वहां कदम रखा था पैरमांट बार की इमारत के सामने सडक से पार जो इमारतों की कतार थी उसके सामने पिलर्स पर खड़ा एक लंबा गल्यारा था जो उस गड़ी सुनसान था जेट सिंग गल्यारे के एक पिलर की ओट लिये खड़ा था और उसकी निगा सामने बार के इकलोते प्रवेश द्वार पर ठिकी हुई थी साड़े बारा बच चुके थे अब कोई इका दुका शक्सी भीतर से बाहर निकलता था और जीट सिंग ऐसे किसी शक्स के बारमेन किरपेकर होने का इंतजार कर रहा था उसे अभी और काफी इंतजार करना पड़ा एक बचने को था जबकि बारमेन किरपेकर उसे वहां से बाहर निकलता दिखाई दिया तब तक भीतर बाहर की तमाम बत्तियां बुच चुकी थी और दर्वाजे पर एक वाच मेन दिखाई देने लगा था किरपेकर वहां से निकलने वाला आखरी आदमी था क्यूंकि उसके निकलते ही वाच मेन ने पीछे में डोर को ताला जड़ दिया किरपेकर ने सड़क पर पहुँच कर एक करीब से गुजरती टैक्सी को इशारा किया वो नहीं रुकी तो वो लंबे डग भड़ता एक और चल दिया जेद सिंग पिलर की ओट से निकला और उसके पीछे हो लिया उसका निशाना गौड गिल मार्ग जान पड़ता था जहां की एक होटल था जिसके टैक्सी स्टैंड से उसे टैक्सी मिल सकती थी कुछ शंड बात दोनों सड़क के एक सुलसान नी मंधेरे हिस्से से गुजरे एका एक जेद सिंग उसे नाम लेकर पुकारता उसकी तरफ लपका वो ठिटका वापिस घूमा जेद सिंग उसके समीप पहुचा इससे पहले कि वो कुछ समझ पाता जेद सिंग ने उसके चेहरे और चाती पर ताबट तोड कई घूसे रसीद कर दिये उसके हर प्रहार में उस शक्स के प्रती ऐसा आक्रोश नहित था कि उनकी भीशनता पर वो खुद हैरान था चुटकियों में उसकी आंखे उलट गई और टांगे मुणने लगी उसने जपट कर उसकी कमर में हाथ डाल कर उसे संभाला और उसकी एक बाह अपनी गर्दन के गिर एक कंधे से दूसरे कंधे तक लपेट ली यूँ उसकों संभाले वो सड़क पर यूँ आगे बढ़ा जैसे वो कोई बेवड़ा हो पीछे से एक टैक्सी आई और खुद ही उसके करीब रुकी जेद सिंग ने उसे टैक्सी की पिछली सीट पर धकेला और खुद भी उसके साथ सवार हो किया बरोबर बोला मैं जेद सिंग टैक्सी ड्राइवर को सुनाने की गरट से बोला फर्यात किया मैं ज्यास्ती मत पी पन किधर सुनता है अभी साला मेरे को घर पहुचाना होईगा तेरे को कालबा देवी चल भीडू आगे बोलेंगा ड्राइवर ने टैक्सी आगे बढ़ा दी नेरविग्न वो उसे विठल वाडी अपने फ्लैट में ले आया फ्लैट में एक छोटा सा स्चोड था जिसमें उसने उसे पहुंचाया उसे एक कुर्सी पर धेर किया और उसके हाथ-पाउं कुर्सी के साथ बांदे उसकी जेबों का तमाम सामान निकाल कर उसने उसे एक मेज पर धेर किया कुछ हासिल नहीं हुआ सिवाए इसके कि उसके बटुए में मौजूद ड्राइविंग लाइसेन से उसका नाब किरपेकर माधवराव किरपेकर होने की तस्दीक हुई फिर वो बाहर बैठक में उसके होश में आने की प्रतिक्षा करने लगा आधे गंटे बाद उसे उसकी कुन मुनाहट सुनाई दी वो उटकर स्चोर में पहुँचा जाक गया वो धीरे से बोला बार मैंने सिर उठाया उस पर अपनी बेचैन आंके फोकस की तुम उसके मुन से निकला पहचान में आ गिया मैं उसके व्याकुल निगाहे दाएं बाएं फिरी मैं किधर है फिर वो बोला सोच तुमेरा अगवा करके मेरे को इधर लाया तुमरेगा लंबा जेल में सड़ेगा जीत सिंग ने उसके मुँपर एक जापर रसीद किया साले वो फुंकारा मेरे फुल कबजे में है फिर भी भाव खाके दिखाता है ये ये फौजदारी मैं करेंगा न इधर कौन रोकेगा मेरे को इधर मैं तेरा बोटी बोटी काट के हांडी में पकाएगा और डेली खाएगा साला हटियां कुडे में साला तु खलास तेरा बोडी खलास तु ऐसा डेंजर काम नहीं करेगा मैं बरोबर करेंगा देखना तू ककक क्या क्या मानता है तेरे को मालूम बार में तू मेरे को जूट बोला चकर दिया अभी मैं तेरे को सची बोलना मानता है मैं सो टांक सच बोलेगा तो तू सेफ है वरना जहन्नुम का दर्वाजा नौक करता होईगा वो खामोश रहा ये तेरे को मेरा पहला और आखरी वार्णिंग है अब बोल क्या मर्जी तेरी अरे बाप तू है कौन मैं बोला नहीं तेरे को मैं उस भीडू का फिरेंड है जिसके साथ तेरे बार में तेरी नौलिश में कोई ऐसा गेम खेला कोई ऐसा गलाटा किया कि वो गायब है मेरी नौलिश में नको मैं कुछ नहीं जानता तू जूट बोलता है साला बार में भी तू मेरे को जूट बोलता मेरे को चक्कर देता लगा था अभी इधर तेरा नहीं मेरा चक्कर चलेगा ये जुल्म है, अभी होएंगा न जुल्म तेरे पर, अरे माता फिरेला है जो, अभी फिरेंगा, फिरेंगा, हां दिखाता है, जीत सिंग ने उसके मुँ में एक कप्रा ठूसा, और ऊपर से कस कर एक रुमाल बात दिया, जबसे वो वहां रह रहा था, उसने बालकनी में एक म मोटा डंडा पड़ा देखा था जो पता नहीं किस काम आता था वो डंडा वो वहां से उठा लाया उसने उसे अपने हाथों में तोला और उसका एक भीशन प्रहार उसकी कुरसी के साथ बंदी हुई टांगों पर किया पेड़ा से बार मैन का चेहरा विक्रित हो उठा उसकी आंखे कटोरियों से बाहर उबल पड़ी मुँ में कपड़ा नहीं ठूसा होता तो उसकी गलाफार आवाज यकीनन सारी विठल वाड़ी में सुनाई दे थी फिर उसकी आंखों से आंसूं के धारे बह निकले अभी साला तो खोन के आंसू बहाई का जेत सिंग क्रोर स्वर म उसने फिर डंडा ताना बार मैंने तरपते हुए से वार ना करने का इशारा किया पकी बात जेत सिंग बोला उसने सेहमती में सेर हिलाया चकर नहीं देगा ना सच बोलेंगा ना उसने फिर सेहमती में सेर हिलाया देखता है जेत सिंग ने डंडा एक और रख दिया रुमाल खोल कर उसके मूँ से ठूसा कपड़ा बाहर निकाला हाफता हुआ वो लंबी सांसे लेने लगा अभी रेडी जीत सिंग बोला वो खामोश रहा मेरे को कुछ सुनाई नहीं दिया हाँ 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 अब बोल के वो भीडू जो मेरा फिरेंड के खिलाफ पत्ते खेलते थे वो मार्टिन ली ओ मेरे को मालूम पर वो मेरे फिरेंड के खिलाफ किदर खेलता था बाकी दो की बोल किशोर गोड बले मदूर गोड बले क्या भाई है हाँ किदर रहते हैं सिवरी में किधर रहते हैं, एड्रेस नहीं मालूम, कसम गणपती की एड्रेस नहीं मालूम, फोन नमबर बोल, वो खामोश हो गया, अभी बोलने का नहीं कि फोन नमबर नहीं, मेरे को पक्की की जब भी बार में तेरे को ऐसा पर्देसी दिखाई देता है, जो डोपी टोपी पहनाने के वास्ते, फिट, तो तो उन दोनों भाईयों में से किसी को फोन लगाता है, नमबर बोल, उसने एक नमबर बोला जो जेत सिंग ने नोट कर लिया, बेडू, फिर वो चेतावनी भरे स्वर में बोला, नमबर में लोचा, तो तेरी लाइफ लाइन में लोचा, नम हाँ, क्या, ड्रिंक से, ड्रिंक से कैसे, वो बकरे को ड्रिंक्स का साथी बनाते हैं, तीनों ड्रिंक्स करते हैं, पन में उन वो भाईयों को जो ड्रिंक्स सर्व करता है, उनमें विस्की बहुत कम, जैसे कि हैच नहीं, पन बकरे को डबल डोज, बकरा टुन, दोनों भाई एन चौकस पर जाहिर यहीच करते हैं कि वो भी टोन फिर बकरा बिल का पेर्मेंट का वास्ते बटवा निकालता है तो वो भीड़ो उसका धयान बटा कर तकरीबन रोकड़ा बटवे से निकाल लेते हैं बटवा जबरन बकरे का पॉकेट में धकेलते हैं और बिल खुद पे क करते हैं बकरा खुश वो उसे टेक्सि में बिठा कर रवाना करते हैं तो टेक्सी डेरेवर को भाड़ा भी खुद पे करते हैं बकरा और खुश उसे घर पहुँचकर ही पता लगता है कि वो लुट गया बरोबर पर वो भी अगले रोज जब कि उसका नशा उतरता है, तब उसके लिए ये फैसला करना मुश्किल, कि वो अपना रोकडा किधर गवाया, खुद कहीं गिरा दिया, टैक्सी डिरेवर ने निकाल लिया, या कुछ और पंगा पड़ा, बार का खयाल नहीं करता क्या, करता है तो यहीं सोचता है, कि नश कैसी का भाड़ा तक पल्ले से दिया, क्या कोई फौजदारी नहीं होती, कैसी फौजदारी, जबरदस्ती, कांटी दिखा कर या किसी और धमकी से रोकडा चीनने की कोशिश, नको, कभी भी नहीं, ऐसा होने पर तो बकरा होश में आते ही, सीधा थाने पहुंच आएगा, त खाली खबर ही तो करता है, टोपी पहनाने लायक भीडू की, बढ़िया, अब बोल मेरा फिरेंट किधर है, मेरे को नहीं मालूम, फिर जूट, कसम गणपती की, मेरे को नहीं मालूम, हम, कुछ शन खामोशी रही, भीडू, फिर जेत सिंग बोला, तो ये बोलना मांगता है की बड़े इस्ट्रेट ठग है, जिनकी ठगी में भी इस चाई है, जो या तो पत्ते खेल कर, बकरे को टोपी पहनाते हैं, या उसको टून करके, अपना काम निकालते हैं, कोई जोर दब, जबरदस्ती नहीं, कोई फॉर्श तारी नहीं, कोई गन नहीं, कांटी नहीं, रा बार से नकी किया, बरोबर बोला, क्यूं, क्यूंकि क्लोजिंग टाइम से उपर टाइम हो गया था, तो क्या हुआ, तू उनसे मिला हुआ था, तू चाहता तो उन्हें कितना भी टैम उधर और बैठने दे सकता था, कोई फाइदा नहीं होता, क्यूं, तुम्हारा वो गोवानी भेडू, एक तो अंदा दुन्द विस्की पेने वाला नहीं निकला, दूसरे उसको तरजुर्बा बहुत विस्की पचा लेने का, रात की उस घड़ी भी वो उतना टुन नहीं था, जितना गोड बोले भाईयों का मतलब हल होने के लिए उसको होना मांगता थ तो उन्होंने क्या किया? बोले तो या तो उसे डिफिकल्ट बक्रा समझ कर उससे हाथ कींच लिया, या उसको कहीं और चल के और ड्रिंग करने का आइडिया सरकाया, कहीं और कहां? वो खामोश हो गया, जीत सिंग ने कहर भरी निगाहों से उसे देखा, मुंबई में ऐसे बहुत ठिकाने हैं, जिदर सरकारी क्लोजिंग टाइम के बाद भी बार चलता है, कोई-कोई तो मौर्निंग तक चलता है, बोले तो ऐसे ठीये अपना बिजनेस चालू ही पेरामाउंट जैसे रेगुलर बार बंध हो जाने के बात करते हैं, ऐसे ठीयों क मिड्नाइट क्लब बोला जाता है, तो वो दोनों मेरे फिरेंट को किसी ऐसे ठीये पर किसी मिड्नाइट क्लब में लेकर गए, मेरे को नहीं मालूम, मैं खाली ये बोला की हो सकता है, ऐसा हुआ हो, पेरामाउंट के करीब ऐसा कोई मिड्नाइट क्लब, ऐसा कोई ठीया कहा मेरे को नहीं मालूम, कसम गणपती की मेरे को नहीं मालूम, अंधेरी से कुलाबा तक पक्खी मुंबई में ऐसे ठीये हैं, पर मैं सच्छी करके बोलता है, किसी का कोई पता ठीकाना मेरे को नहीं मालूम, वो तेरे बार में मेरे फिरेंड को टोपी नहीं पहना सके थे, अगर उन्होंने टोपी पहनाने का इरादा छोड नहीं दिया था, तो उनका किसी मिटनाइट कलब में गया होना जरूरी, ताकि वो ड्रिंक्स का फिरेंडली दोर जारी रख पाते, हाँ, कुछ देर खामोशी नहीं, फिर जेत सिंग ने एका एक हाथ बढ़ाया, और डंडा फिर उठा लिया, नहीं नहीं, बार में आतंकित भाव से चिलाया, मारना नहीं, फिर याद करता है, प्लीस बोलता है, मारना नहीं, कसम गंपती की, मैंने सब कुछ बरोबर बोला है, एन सच बोला है, पक्की अभी जो बोला तेरे को सब रिपीट करने का है, एक-एक लवज, फिर बोलने का है, मुकमल तफसिल से सब दोराने का है, अब शुरू से शुरू कर, तो तुने उन भीडूँों के फोन पर कॉल लगाई, और… रोमेला की महाडिक से पहली मुलाकात, कॉलाबा के एक फैंसी बार में हुई थी, जहां कि वो एक अधेर व्यक्ति के साथ, उसके उस रात के कंपैनियन के तौर पर गई थी, ऐसी डेट तो तब कबूल करती थी, जबकि उसे कोई काम नहीं होता था, और वो बोर हो रही होत थी, वैसी डेट में उम्दा ड्रिंक, डिनर और होम डिलिवरी या टैक्सी फियर अश्योर्ड होता था, जोड़ीदार हैसियत वाला होता था, और महरबान होने के मूड में होता था, तो जुदा होते वक्त उसकी मुठी में कुछ नोट भी सरका देता था, कलब में पहुँचकर ही उसे एसास हुआ था कि उसका जोड़ीदार ब्रक्स का रसिया था, और उस कलब को उसने इसलिए चुना था, क्योंकि वहाँ जाने पहचाने महमानों के लिए ब्रक्स उपलब थे, वहाँ पहुँचने के थोड़ी देर बात ही, वो अपनी तलब की पूर्ती की तलाश में उसे टेबल पर अकेला छोड़ कर चल दिया था, और काफी देर तक वह आपिस नहीं लोटा था, इतिफाक से उस रोज, वहाँ महाडिक मौजूद था, और उससे तेन टेबल परे अकेला बैठा, वह इसकी चुसक रहा था, और सिगार के कश लगा र था, वो थी ही इतनी खोप सूरत कि लोग बाग उसे अकेली पाते थे, तो तारते ही थे, लेकिन जो आगे हुआ वो नया तजुर्बा था, एक स्ट्रीवर्ड उसके करीब पहुँचा, मैडम, वो अदब से बोला, मिस्टर महाडिक आप से बात करना चाहते हैं, वो पोश हुए? स्ट्रीवर्ड ने सिगार वाले की तरफ इशारा किया, है कौन ये? बड़े आदमी है, बाकि वो खुद बताएंगे, मैं किसी के साथ हूँ, मेरे को मालुम है, लेकिन मिस्टर वाग मेरे अभी आदा पौना घंटा लोट के नहीं आने वाले, तुम मिस्टर वाग म मेरे को, मेरे कमपैनियन को जानते हो क्या? जी हाँ, खूब अच्छी तरह से, यहां के रेगुलर है, अलबता आप पहली बार आई हैं, हम्, तो फिर, ये पक्की बात है, उन्हें लोटने में आदा पौना घंटा लग सकता है, एक घंटा भी लग सकता है, ठीक है, मैं तया मिस्टर क्या नाम बताया था? महाडिक, गनेश महाडिक, मैं सुनने को तयार हूँ, मिस्टर महाडिक क्या बात करना चाहते हैं? मैडम, मैं बोलता हूँ, दो मिनट बाद महाडिक उसकी टेबल पर पहुँच किया, हलो, उसके सामने बैठता वो बोला, हलो यूर सेल्फ, व क्या बात करना चाहते हैं? मैं महाडिक, क्या पी रही हो? शैंपिन कॉक्टेल, फिनिश करो, नई ड्रिंक्स मंगाते हैं, वो मैं खुद मंगा लूँगी, आप बोलिए क्या बात करना चाहते हैं? उसने जैसे सुना ही नहीं, उसने वेटर को बुला कर अपने लिए बिन कॉक्टेल का ओर्डर दिया, ओर्डर जैसे जादू के जोर से सर्व हुआ, रोमेला प्रभावित हुए बिना नहीं रह सकी, उसने स्वयमे भी अपना पहला जाम खाली किया, और नए जाम के साथ चेर्स बोला, क्या करती हो? वो बोला, सूरत से तो एक्ट्रिस जान प हुआ, रोमेला मुँ बिसोर कर बोली, क्यूं हसते हो? बिट्वेन फिल्म्स होने का मतलब मेरे को मालूम, क्या मतलब है? कोई धाम है ही इस नहीं, मिस्टर महाडिक, प्लीज, तुम वाग मेरे के साथ हो, ये काम धाम ना होने का दूसरा सबूत है, यू आर इंसल्टिंग कब से जानती हो से? कब से जानती हूँ? हाँ, यही तीन घंटे से, मेरा भी मिलता जुलता खयाल था, वो अखा एडियर जो तुम्हें यहाँ छोड़ के चल दिया, क्यों उसके साथ हो? मेरी मरसी, या उसकी, क्या मतलब? तुम्हे मालूम है, नहीं मुझे नहीं मालूम, ब उसके साथ? हाँ, अब आप कहेंगे कि मुझे आपके साथ होना चाहिए था, मैं क्यूं कहूंगा? जो बात तुम्हें मालूम ही है, वो मैं क्यूं कहूंगा? वो खामोश रही, उसने अपना बटुआ निकाला फिर हजार हजार के दस नोट उसके सामने रखे, यह क्या है? वो सक पकाई, तुम्हारी पहली तनक्वा पर एडवांस, क्या? शुरू में तनक्वा 25,000 रुपए, विद अकॉमोडेशन, आगे देखेंगे, क्या? क्या कह रहे हैं आप? यह मेरा कार्ड है, नोटों के उपर उसने एक विजिटिंग कार्ड रखा, कल आकर मिलना, फोन कर के आना, अभी जाने का है, उसने अपना गिलास खाली किया, और उठकर वहां से ही नहीं, कलब से भी चला किया, यों वो महाडिक की मुलाजिम, नोबल हाउस की होस्टेस, और फिर उसकी परसनल प्रॉपर्टी बनी, और आखिरकार ऐसी फसी, कि आजाद होना तो दूर, पं की थी, वो ऐसा बहे लिया था जो दाना बढ़िया डालता था, लेकिन जाल में कोई धील नहीं बरतता था, शुरू में उसने सोचा था, कि वो कुछ हरसे की जहमत थी, जितने में कि उसकी माली हालत कदरन मजबूत हो जाती, वो अपनी मा और बेहनों की खित्मत और तिमार दारी के काबिल बन पाती, फिर वो उस मुलासमत से किनारा कर ले थी, लेकिन जल्दी ही उसे एहसास हो गया, कि किनारा मुलासमत से मुम्किन था, गुलामी से नहीं, जल्दी ही उसे एहसास हो गया, कि उसकी हैसियत महर्डिक की जर्खरीत लॉंडिया की थी, जिससे बाहर पर नहीं जा सकती थी, कोशिश करती तो कोई बड़ी बात नहीं थी, कि उसकी लाश समुदर में कहीं तैरती पाई जाती, महाडिक कितना खतरनाक आदमी था, इस बात का एसास एक रात उसे नॉबल हाउस में हुआ, सुबा के साड़े चार बजे थे, बार बंध हो चुका था महाडिक बार काउंटर के कोने में अपनी पसंदीदा जगा पर मौजूद वहां के बार स्चूल पर बैठा, डाईरी में कुछ दर्च कर रहा था, जबकि एक वेटर एक आएक उसके करीब पहुँचा, रोमेला तब उससे चार स्चूल परे बैठी, ब्लैक कॉफी चुसक रही थी, सहब वेटर भुन भुनाता सा बोला, मेरे को आप से बात करने का है, महाडिक उसकी तरफ घूमा उसकी भवे उठी, आप मेरे को नौकरी से नकी किया, तो मेरे को वज़ा जाना मांगता है, मैं एन चौकस काम करता है, फिर काहे आप मेरे को, तो काम करता है इच न तेरे को कुछ जानना नहीं मांगता, तेरे को मेरे सामने खड़ा होना नहीं मांगता, तेरे को इधर टहरना नहीं मांगता, अभी टैम खोटी नहीं कर, भेजा नहीं चाट और फूट ले, आप मेरे साथ ऐसे पेश नहीं आ सकते, वेटर का गुसा फट पड़ा, आप मेरे को किसी को भी यूँ खड़े पैल नौकरी से नहीं निकाल सकते लेबर लॉव वर्कर्स का कोई राइट फिक्स किया मेरे को मालूम आप मेरे को बाकी के लफ़ उसके मूँ में ही रह गए बिना किसी चेतावनी के मार डिक ने अपना बॉल पैन वाला हाथ चलाया और बॉल पैन का तीखा सिरा वेटर की बाई आँख में धंस कया वेटर की मुंडी यूँ पीछे को हटी जैसे किसी ने जोर का धक्का दिया हो पीडा से बिल बिलाता चीकता लड़ खडाता वो पीछे हटा फिर उसके घुटने मुड़े और जोर की आवास के साथ फर्ष से टक्राई तडपता हुआ दोहरा हुआ वो जैसे समझने की कोशिश करने लगा कि आखिर हुआ क्या था उसने दोनों हाथ उठा कर बॉल पैन को आँख में से खीशने की कोशिश की तो महाडिक ने पाउं की ठोकर से उसके हाथ परे जटक दिये वेटर की चीकों से हौल गुंचने लगा दोड़ते हुए मिठा और चिठा वहां पहुँचे महाडिक के इशारे पर एक ने वेटर को उठा कर खड़ा किया और दूसरे ने उसकी दोनों बाहें उसकी पीट पीछे जगर ली वेटर तड़प रहा था बॉल पैन बड़े विभत्स धंग से उसकी आँख में धसा हिल रहा था जिसे की वो चूब भी नहीं सकता था शुप कर आओ महाडिक फुंकारा वेटर के सामने मौजूद चिठा ने ताबर तोड़ दो वसनी घूंसे उसके पेट में जबाए पीछे से मिठा ने उसके बाल पकड़ कर मुंडी को यूँ पीछे उमेठा कि पीड़ा से बिल बिलाता वो दोहरा भी नहीं हो सका रोमेला हक्की बक्की मूँ भाएं वो तमाम नजारा देख रही थी साला हलकट महाडिक नफरत भरे स्वर में बोला कुता मोरी का कीड़ा मेरे को लेबर लौ बताता है जिस हालत में वेटर उस घड़ी था उसमें वो गले से आवास निकाल पाने में असमर्थ था मेरे को मेरा बॉल पैन मांगता है महाडिक बोला चिठा ने यूँ शकल बनाई जैसे पहले उसकी समझ में ही ना आया हो कि बॉस क्या कह रहा था फिर वो सचेत हुआ अभी वो ततपर स्वर में बोला अभी उसने उमेट कर बॉल पैन को आंग के सौकेट में से निकाला वेटर की कमीज से पोंच कर उसे साफ किया और फिर बॉस को सौंपा सौकेट में से कौन यू बाहर निकला जैसे कोई धकन खुल गया हो वो नजारा देखकर रोमेला ने जोर की उकाई ली उसने उधर से मूँ फेर लिया और बड़ी मुश्किल से मूँ में घुमर्ती उल्टी को रोका दफा करो महाडिक बोला मिठा और चिट्टा ने आजू-बाजू से बगलों के करीब से वेटर की बाहे थामी और घसीटते हुए उसे वहां से ले चले थामबा महाडिक बोला दोनों ठिटके उल्टा करके घसीटो महाडिक बोला मेरे को खून कॉर्पेट पर कार्पेट पर टपकना नहीं मांगता दोनों ने ततकाल आदेश का पालन किया नकी करने का है पीछे से मार डिक ने नया आदेश जारी किया पकी करके बोस चिट्था सक पकाया सा बोला बोले तो मिठ्था बोला पर्मनेंट करके क्या हाँ यही च बोला मैं दोनों के सिर्फ सहमती में हिले दोबारा कभी वो वेटर रोमेला को ना दिखाई दिया ना ही उसकी बाबत कोई तफ्तीश करने पुलिस वहाँ पहुँची कताई कुछ नहीं हुआ जैसे उस वेटर का कभी कोई वजूद ही नहीं था दो महीने बाद एक रोज कदरन अच्छे माहौल में रोमेला की उस वेटर का जिक्र छेडने की हिम्मत हुई वो वेटर उसने पूछा जिसे अपने डिस्मिस किया जो लेबर लौ की दुहाई देता था वो महाडिक हस्ता हुआ बोला जिसको मैं बॉल पैन स्टैंड बनाया हाँ वही क्या हुआ उसका क्या होना था गणबती उपर अपने पास बुलाया मिठा चिट्टा चोड़ कर आए लाश पता नहीं किधर गया डैट बॉडी वही भीडू ठिकाने लगाया कोई पंगा पड़ जाता तो कैसा पंगा पुलिस का पंगा पुलिस क्या पंगा डाल सकता था एक भीडू मेरे पास काम करता था मैं उसको डिस्मिस किया फिर कभी उसका थोबड़ा नहीं देखा क्या पता किधर गया लेकिन उधर जो कुछ हुआ कौन बोलेगा कुछ हुआ तुम बोलेगा क्या नहीं मिठा चिट्टा नहीं कोई और नहीं तो फिर रोमेला का सिर्ष सेहमती में हिला, अभी आई बात समज में, पुलिस को सबूत मानता है, गवा मानता है, किधर है सबूत, किधर है गवा, किधर है वारदार, है इछ नहीं, छीक. साला मोरी का केड़ा था, मोरी में गया मैं तो बड़े बड़े पावर्फुल दुश्मन ऐसे शनकी किया कहीं कोई पता नहीं खड़का, उसका साला कोई उकात ही नहीं था रोमेला का सिर मशीन की तरह सेहमती में हिला साला जो कोई मेरे से पंगा करेगा मेरे खिलाफ जाएगा उसका ऐसे च्छाल होगा रोमेला के मुँ से बोल नहीं फूटा एक ही खयाल हतोड़ी की तरह उसकी चेतना से टकराया क्या ये खुद उसके लिए वार्निंग थी बुद्वार 22 एप्रेल पौफटने के वक्त तक जीत सिंग बार्मेन के पेकर से खोद खोद कर दोहरा दोहरा कर सवाल करता रहा आखिर जब उस सिलसिले का समापन हुआ तब ना बार्मेन में जवाब देने की और ना जीत सिंग में सवाल करने की शक्ती बाकी थी बार्मेन का तो ये हाल था कि गिड़ गिड़ा कर रहम की फर्यात की कोशिश में मूँ से मिम्याहट ही निकलती थी भीडू वो कातर भाफ से कह रहा था मेरे को तेरे फिरेंट से कुछ लेना देना नहीं था उन दोनों भाईयों का भी उसको कोई जिस्मानी नुकसान पहुँचाने का कोई इरादा नहीं था उन दोनों ने आज तक कभी किसे बकरे को चोट नहीं पहुँचाई उनका काम टोपी पहनाना है तोड़ना फोड़ना नहीं है उनकी वज़ा से कोई भेडू गायब नहीं हो सकता मेरा फिरेंट गायब है जेत सिंग बोला उनकी वज़ा से नहीं उनकी वज़ा से नहीं है मैं गारंटी करके बोलता है तुम मेरे को छोड़ो मैं तुम्हारे फिरेंड को ढूनने में तुम्हारी मदद करेगा क्या पक्की करके बोलता है बरोबर बंडल नहीं मारे लाना नको ठीक है प्राई करता है उसने उसको बंदल मुक्त कर दिया संडास जाने का है वो बोला जीत सिंग ने उसे टाईलेट चले जाने दिया उसने उसे चाई भी पिलाई अभी सोने का है फिर वो बोला बार्मैन की भवे उठी मेरे को तेरे को भी साला अखी रात खोटी किया खड़े खड़े आँके बंद होई ली है मैं इधर इच फर्ष पर पर दर्वाजा बाहर से बंद होना शोर मचाना मांगता हो तो नहीं नहीं खुशी से मचाना क्योंकि सुनने वाला नहीं है आजू-बाजू में कोई भी उसने उत्तर नहीं दिया जीत सिंग बैडरू में जाकर घोड़ी बेच कर सोया तो दोपहर बात जागा उसने स्चोर की कुंडी खोल कर भीतर जांका तो बार में को तब भी मुर्दो से शर्ट लगा कर सोता पाया उसने कुंडी बत स्तूर बंद की और फिर प्राइवेट डिटेक्टीव शेकर नवलानी को फोन लगाया जीत सिंग बोलता है सहब वो बोला मेरे वास्ते कोई खबर है ना जवाब मिला सुबा से है लेकिन किधर खबर करता मैंने तुम्हें मुबाइल के लिए बोला था अभी लिया नहीं सहब आश लेगा मुबाइल लेकर नंबर बोलते तो अपने फ्रेंड की खबर सुबा ही लग गई होती खबर लगी क्या सहब लगी ना उमेद से कहीं जल्दी लगी किदर है जल्दी बोलो सहब मेरा दिल हिलता है अभी और हिले का ककक क्या धरावई में लक्षमी बाग मालूम है क्या मालूम उदर कस्तोरबा जनरल अस्पताल है एन सडेला म्यूनसे पैल्टी का अस्पताल पता नहीं तुम्हारा दोस्त उदर कैसे पहुँच किया खुद तो नहीं पहुँचा होगा खुद कैसे पहुँचा होगा उसको तो अभी भी नहीं मालूम कि वो कहा है क्या बोलते हो सहब कौमा में है मुर्दे के माफिक पड़ा है दाता हुआ क्या किसी को नहीं मालूम पहुँचा कैसे एक दयावन टैक्सी ड्राइवर ने पहुँचा आया जिसने उसे मरे हुए कुटे की माफिक कहीं जाडियों में पड़ा पाया कहा दारावी में ड्रोट पर क्या वो उसको अस्पदार पहुँचा या हाँ गवा नहीं बरना चाहता था इसलिए कैजूल्टी में स्ट्रेचर पर पड़ा चोड़ कर फूट लिया दिमागी चोड़ का शिकार है जिसकी वज़ा से बेहोश है और अभी आईसी यू में है आईसी यू बोले तो इंटेंसिव केर यूनिट जहां जिन्दगी मौत से जूशते क्रिटिकल केस रखे जाते हैं कल सुबा से वो वहाँ है तब से एक बार भी होश में नहीं आया है क्या खाली खोपड़ी ठुकी? नहीं सारे जिस्म पर चोटों और खरोचों के निशान है तीन चार पसलियां भी तूटी है एक हाथ की कलाई में और दूसरे की तेन उंगलियों में फ्रैक्चर है तौबा, सहब, बचेगा या नहीं? डॉक्टर ही बता सकता है मैंने तो उसे शीशे की खिड़की में से खाली आईसीयों में पड़े देखा और जो जाना बड़ी मुश्किल से एक आर्डरली से जाना जो की यही बोला कि सीरियस केस था लेकिन यह पक्की है ना कि वो एड़वार्डो ही था नाम कौन बताता? वो खुद बता नहीं सकता था दूसरों को कुछ मालुम हो नहीं सका था क्योंकि उसकी तमाम जेबें खाली पाई गई थी लेकिन जो हुलिया तुमने उसका बताया था वो एन उससे मिलता था सही शिनाक तो तुम ही जाके कर सकते हो साहब पता लगाओ ना कौन उसका ये दुर्गत किया? मैं कौशिश करूँगा लेकिन पहले तुम जाकर तज़्दीक तो करो कि वो सही बीडू है जाता है सहब थैंक्यू के साथ कट कचा है सहब आदी तुफान की तरह वो कस्तूर्बा अस्पताल पहुँचा वहाँ उसने अपना परीचे एडवार्डो के दोस्त और मुंबई में उसके मिल्स बान के तौर पर दिया और इस बात पर ज्यादा जोड दिया कि वो संजान क्रिटिकल पेशन की शिनाथ कर सकता था और अगर वो उसका मेहमान एडवार्डो ही था तो वो उसकी हर तरह की जिम्मेदारी ले सकता था ये मेडिको लीगल केस है उसे बताया गया पुलिस को भी ये बात पसंद आएगी कि कोई ऐसा शक्स यहाँ पहुँचा है जो उसकी शिनाथ कर सकता है फिर क्या वांदा है नस्दे की चौकी पर तुम्हारी बाबत खबर करनी होगी अरे करना ना बाब पन पहले मेरे को देखने तो दो वो मेरे वाला भीडू है की नहीं उसे आई सी यू में ले जाया किया जो की तीसरी मंजिल पड़ था जहां की एक बैट पर लाश की तरह एडवार्डो पड़ा था उस पर एक निगाप पड़ते ही जीत सिंग का दिल भर राया उसका लाल भबु का चेहरा राप की तरह सफेद था दोनों आँके सोच कर काली पड़ी हुई थी और यू जान पड़ता था कि वो होश में होता तो उन्हें खोल नहीं पाता नाक की हड़ी तूटी हुई थी और नाक फूल कर पकोड़ा बन गई हुई थी और चेहरे पर बेशुमार लाल बैंगनी काली खरोंचे थी दोनों हाथ पटियों से ढखे थे बाकी जिस्म चादर के नीचे था इसलिए पदा नहीं उसका क्या हाल था क्या? वो व्यग्र भाव से बोला बाहर चलो साथ आया व्यक्ति गंभीरता से बोला पर उसे डॉक्टर के पास लेके चलता है ना जिसका ये केस है ओ वो उसे कॉल नाम के एक डॉक्टर के कमरे में छोड़ कर गया जो कि एक कश्मीरी नौजवान था तो क्या तुमने शिनाप्त की? उसने पूछा जीत सिंग ने हामी भरी और बताया कि उसने क्या शिनाप्त की थी पुलिस को बोलना होगा बोलेगा साहब पर आप तो बोलो कैसा है मेरा फिरेंट एडवार्टो? ठीक नहीं है वो तो दिखाई देता है पर पर कितना ठीक नहीं है? बिल्कुल ठीक नहीं है बहुत फस्ता हालत में है सर्जिकल केस है सरजरी इस हालत में नहीं हो सकती उसका होश में आना जरूरी है ना आया तो बेहोशी में ही चल बसेगा दाता सिर की चोट सबसे ज्यादा सीरियस है सिर पर किसी भारी चीज का इतना भीशन एक या एक से ज्यादा प्रहार हुआ है कि खोपड़ी के शेल के भीतर दिमाग हिल गया है और इंटर्नल ब्लेडिंग शुरू हो गई है यूँ बैता खोण खोपड़ी में सुराख करके निकाला जाना जरूरी है और ऐसा ऑप्रेशन पेशन की प्रेजन कंडिशन में नहीं किया जा सकता क्या किसी ने उस पर हमला किया है जान लिवा मजबूत आदमी निकला जो आन दे स्पोर्ट नहीं मर गया हमला पीछे से हुआ जान पड़ता है जिसकी वज़ा से वो वेक से मुझ के बल गिरा और नाक और दांत तुड़ा बैठा दूसरी प्रॉब्लम ये है कि पेशन को उम्दा मेडिकल अटेंशन की जरूरत है जो उसे इस मामुली म्यूंसिपल अस्पताल में हासिल नहीं हो सकती किसी बड़े अस्पताल में शिफ्ट करो न सहब में रोकड़ा भरेगा मौझूदा हालात में वो भी मुम्किन नहीं ऐसा करने के लिए भी उसकी हालत में ज्यादा नहीं तो कोई नॉमिनल इंप्रॉव्मेंट होना जरूरी है ओ, होश आएगा तो कब आएगा? कुछ नहीं कहा जा सकता, अभी आ सकता है, शाम तक आ सकता है, एक हफ़ते बाद आ सकता है, और ये भी हो सकता है कि होश आए ही नहीं अरे, ऐसा मत बोलो सहब खोपड़ी की चोट के इलावा तूटी पसलियां भी प्राब्लम है, जिन में से कोई फेफ़रों को पंचर कर जाए, तो मेजर कॉम्प्लिकेशन पैदा हो जाती है लेकिन प्रेलिमिनेरी एक्जामिनेशन से मालूम पड़ा है कि ऐसा नहीं है, जो कि गुड नियूस है ये सब हुआ कैसे? क्या पता कैसे हुआ? मरी सी इस बाबत कुछ बोले का, जब खोश में आएका अभी तो ये भी नहीं कहा जा सकता, कि उस पर हमला हुआ या कार वगेरा से हुए, किसी एक्सिडेंट ने उसकी ये गत बनाई मेरे को मालूम पड़ा है कि वो ज़ाडियों में पड़ा पाया गया था कैसे मालूम पड़ा है? बस पड़ा है किसी तरीके से, अभी बोले तो कार एक्सिडेंट में वो ज़ाडियों में कैसे पहुँच किया? You have a point there, भाई, फिर तो मेरे को अपनी opinion revise करनी पड़ेगी Yes, that's it, हमला ही हुआ था उस पर, और ये काम दो तिन आत्मियों का हो सकता है ऐसा क्या? हाँ, तुम्हारा पेशन्ट उम्र दरास है, लेकिन लंबा चोड़ा है, मजबूत बना हुआ है किसी एक के काबू में वो नहीं आया हो सकता पहले मैंने उसकी जोडों से छिली हुई, उंगलियों की तरफ कोई खास तवज्जों नहीं दी थी लेकिन अब वो ही इस बात की और इशारा जान पड़ती है कि उसने अपने हमलावरों का डट कर मुकाबला किया था और इसी वज़ा से हमलावर कोई एक नहीं हो सकता एक होता तो जिस हालत में तुम्हारा पेशन्ट है, उसमें वो पहुँचा होता ठीक लगता है कि काबू में आता ना पाकर ही उसके सिर पर भिशन्वार किया गया था हम्हाँ येस, that's it, it's no accident, it's a murderous attack and correctly a medical legal case अभी मैं क्या करे साहब, मैं कुछ कर भी सकता है या नहीं कर सकते हो क्या दूआ वो वापिस विठल वारी पहुचा बार मैन की पेकर तब भी सोया पड़ा था जीत सिंग ने उसे पाउं की ठोकर से टोको का वो कुन मुनाया जीत सिंग के भीतर इतना आकरोश उमर रहा था कि उसका जी चाहा कि वो उसे ठोकरों पर धर ले बड़ी मुश्किल से उसने अपने उस गड़ी के मिजाज पर काबू पाया उटके खड़ा हो जा वो करकश स्वर में बोला बार मैन बड़े यतन से उटकर पैरों पर खड़ा हुआ अब क्या है वो संशक बोला तेरे वास्ते अच्छी खबर है क्या मैं तेरे को आजाद कर रे लाहे उसके चेरे पर हर्ष की लहर दोड़ गई खुश बात में होने का पहले मेरी शर्ट सुनने का क्या शर्ट भी है कोई अच्छा काम पुछले बिना नहीं होता क्या है शर्ट बार में ड्यूटी किस टैम से भड़ता है शे बजे से पैरामाउंट शे बजे खुलता है क्या नहीं सुबह ग्यारा बजे खुलता है सुबह से चे तक दूसरा भीड़ू शे से क्लोजिंग टाइम तक मैं और एक और बार में शाम को दो बार में काहे शाम को रश ज्यास्ती इस वास्ते ठीक अभी तेरे को घर जाने का और नहा दोकर कपड़े बदल कर एंड मस टैम पर ड्यूटी पर पहुँचने का उसने सेहमती में सिर हिलाया रात दस बचे तेरे को अपने जोड़ी दारों को उन दोनों भाईयों को उधर बुलाके रखने का है तो ये है शर्ट अभी आई बात समझ में वो मेरे को ना मिले तो जीत सिंग ने ठोड़ी के नीचे से उसका गला थाम लिया और उसे फौलादी जकड में जकड़ा अभी समझ में पड़ा तो मगच में घुसा कुछ छोड़ो वो छट पटाता हुआ बोला छोड़ो जीत सिंग ने हाथ वापिस खेंच लिया ठीक है बार मैं हाफता हुआ बोला क्या ठीक है उसे घुरता हुआ जीत सिंग बोला दस वजे वो दोनों भेड़ो उधर होईंगा बढ़िया क्या अभी में जाए वादा नहीं पर ने एक आखरी बात सुनके जाने का कोई चकर दिया कोई होश्यारी दिखाई तो गला हस्ता होईंगा उसने नाईयों के इस्तेमाल में आने वाला उस तरह खोल कर उसकी आँखों के सामने लहराया बार्मेन सहम कर एक कदम पीछे हट गया उसी पते पर रहता है ना जो तेरे ड्राइविंग लाइसेस पर लिखा है हाँ या लाइसेस पुराना है तो किधर शिफ्ट कर गया नहीं उधर ही रहता है जम्बु वाड़ी धोबी तलाब हाँ अब कट ले बार्मेन यूँ वहां से रुकसत हुआ जैसे किसी भी ख्षन वापिस घसेट लिए जाने की उमेद कर रहा हो पीछे जीत सिंग ने सबसे पहले मोबाईल का इंतिजाम किया उसके एक्टिवेट होने का इंतिजार किया फिर शेकर नवलानी को फोन लगाया जीत सिंग बोलता सहब हलो जीत सिंग नवलानी की आवाज आई मोबाईल ने लिया सहब नमबर आया उधर हाँ सेव कर लूँगा दोस्से मिले क्या मिला सहब क्या हुआ उसको जो हुआ आपको मालुम मेरा कलेजा उकड़ कर हाथ में आ किया हालत में कोई सुधार नहीं हुआ क्या नको उधर का डॉक्टर तो साफ ऐसा नहीं बोला पर लगता है सुधार की कोई उमीद नहीं देट्स चू बैट अभी कैसे फोन किया नमबर की खबर करने के लिए और भी कुछ बोलने का है साहब बोलो आप मेरे को कोई हत्यार दिला सकता है क्या हत्यार? कैसा हत्यार? गन? ओ नो नो आप खुद गन रखता है क्या रखता हूँ मैं रिजिस्टर्ट प्राइविट डिटेक्टिव हूँ मेरे को गन रखने की पर्मिशन है 32 कैलिबर की स्मिथ और वेसन है ना मेरे पास क्या मेरे को उधार मिल सकती है? नहीं आज राद 10 बजे की करीब मेरे लिए टैम निकाल सकता है साहब? निकाल सकता हूँ लेकिन किस लिए? जीत सिंग ने बताया ओ, नवलानी बोला क्या तुम्हें पूरा यकीन मालूम होता है कि राद 10 बजे वो दोनों भाई उधर पैरामाउंट बार में होंगे? ऐसा ही छे साहब क्या उनसे मिलोगे? बरोबर और समझते हो कि तुम्हें बैक अप की जरूरत है? बैक अप बोले तो जरूरत पढ़ने पर हेल्प के लिए कोई हत्यार वाला भीडू जैसे शेकर नवलानी यही तोचता है साहब फिर तो कोई स्ट्रेटरजी तयार करने के लिए पहले मुलाकात जरूरी है एक घंटा पहले उधर पहुँचना उधर किधर? उसमें पैरामाउंट जैसे बार और रेस्टरेंट है नौ बजे पैरामाउंट के सामने मिलना आगे की आगे सोचेंगे ठीक है कट करता है साहब जीद सिंग धारावी पहुचा वहाँ ट्रांजिट कैंप में अजमेंट सिंग का धाबा था जो कि उसके दोस्ट डेविट परदेसी का पका अड़ा था वो कहीं भी जाता था घूम फिरकर वहाँ जरूर लोटता था जीद सिंग को दो घंटे इंतजार करना पड़ा जबकि डेविट परदेसी की वहां आमद हुई अरे जीते वो हैरानी से बोला इधर क्या करता है तेरा इntजार करता है जीद सिंग मुसकुराता हुआ बोला ऐसा क्या हाँ क्या कोई खास बात है ना तभी तो इंतजार करता है ओ चाय प्येगा क्या प्येगा ततकाल दोनों के लिए चाय हासिर हुई एडवार्डो वापिस चला किया परदेशी ने पूछा नहीं, जीत सिंग संजीत की से बोला क्या अभी इधर इच्छ है? हाँ क्या करता है? मरता है क्या बोला? मौत का इंतिजार करता है क्या बात करता है? उसको क्या हुआ जो? सुन क्या हुआ जीत सिंग ने तमाम वाक्या बयान किया जीसस सुनकर परदेशी हाहा कारी लहजे में बोला पूर मैन परदेश में इतना बड़ा हाथसा हो गया उसके साथ और हाथसे के लिए जिम्मेदार भीडू छुटे घुमते हैं जीत सिंग तडपता सा बोला मेरे को उनका मुंडी काट कर उनके हाथ में देने का है तू ऐसा करेगा जीते? बरोबर करेगा काहे नहीं करेगा नहीं करेगा तो मैं काहे का फिरेंट तो मैं ना शुक्रा फिरेंट एसान फरा मोश फिरेंट जिसको फिरेंट के भले बुरे से कुछ लेना देना है इच नहीं बिग डैडी मेरी हर मुश्किल में मेरे बाजू में आकर खड़ा हुआ तेरे को मालूम मालूम की नहीं मालूम मालूम जीते एडवार्डो लव्स यू लाइक इस ओन सन तो साला सन क्या करेगा वो उधर पड़ा मरता है सन बोलेगा क्या करना सकता गौड का ऐसे च मर्जी नहीं तो तो क्या करेगा अभी बोला तो अभी क्या मांगता है वहीच मांगता है जिसका वास्ते इस्पेशल करके इधर आया क्या? गन मांता है मेरे को और लेक्चर नहीं देने का भला बुरा नहीं समझाने का पिशली बार का माफिक जन्वरी में मैं साला ऐसे चिधर आया था तो तो साला मेरे को लेक्चर दिया और गन की जगा उस तरह थमा दिया वो अभी है मेरे पास अभी उस तरह नहीं मांगता गन मांगता है जीते, इतनी मुश्किल से तो चूटा है कोई वांदा नहीं मेरे को फिर पकड़ा जाने में पर मेरे को मार के मरने का पर तो जाके अस्पताल में पड़े एडवार्डो की हालत देख देखेगा तो मालूम क्या बोलेगा क्या बोलेगा बोलेगा जीते अभी इधर इच्छे बेग डैडी का वो हाल करने वालों को अभी लुड़काया नहीं तो कैसा फिरेंड है, कैसा सन है मैं साला नालायक खोटा सिक्का चिंच पोकली के जोंपर पटे का मैला इधर बैट कर चाई पीता है जीत सिंग का घलब भर आया कुछ शर्ण खामोशी रही ठीक है जीते फिर परदेसी आज सी भरता हुआ बोला करता है कुछ रात नौ बजे दादर के जिस रेस्टरेंट में जीत सिंग की शेकर नवलानी से मुलाकात हुई उसका नाम महरानी था और वो पैरामाउंट से कोई आधा किलोमीटर दूर था अब बोलो नवलानी बोला उस बारमेन के वो दोनों भेडू दस बजे पैरामाउंट पे पहुंच गए तो तुम क्या करोगे सहब ये पूछो की ना पहुंचे तो क्या करूँगा जीत सिंग बोला अच्छा वो भी बोलो बारमेन को फिर थाम लूँगा लेकिन इस बार वो खबरदार होगा देखेंगा उसकी उन लोगों को ना बुलाने की मर्जी होगी तो वो ढूंडे नहीं मिलेगा ऐसा नहीं होने वाला सहब वो बार में है मैं देखके आया ओ, वो बारमेन उन्हें अपनी आप बिती नहीं सुनाएगा क्या बोले तो बराबर सुनाएगा फिर भला वो क्यों आएंगे मेरी दुम ठोकने वो दो बलकि बारमेन को मिला के तीन, मैं अकेला एडवार्डो का माफिक मेरे को भी लेसन देने का क्या तुम भुगत लोगे भुगत ना पड़ेगा मुर्दे का माफिक अस्पताल में पड़े एडवार्डो की याद आती है तो मेरा खून खौलता है मैं नहीं तो कौन एडवार्डो अपने पैरो पर खड़ा होता तो ये काम खुद करता अभी मेरे को करने का वरना मैं काहे का जिक्री काहे का फिरेंड फिर तो मैं ना शुक्रा मतलबी जो कि तुम नहीं हो जीते नहीं है ना साहब हम चलो मान लिया कि वो बार्में दस बजे उन्हें पैरामाउंट में बुलाके रखेगा फिर क्या होगा तुम पूछोगे तो वो कबूल कर लेंगे कि तुम्हारे दोस्त को उन्होंने ठोका था ऐसे कौन कबूल करता है साहब तो फिर प्रेशर लगाएंगा ना कैसे प्रेशर लगाओगे तुम्हारे पास तोप है क्या जीत सिंग ने जवाब नहीं दिया कुछ शन्खामोशी रही चलो मैं मानता हूँ बार्में तुमसे बाहर नहीं जाएगा वो जैसा तुमने कहा है वैसा करेगा लेकिन ये नहीं हो सकता कि वो उन्हें ये ना बताए कि वो किस मजबूरी में ऐसा कर रहा था वो तो बरॉबर बुला सहब तो उससे वो दोनों ये सबत नहीं लेंगे कि तुमसे पंगा लेना उन्हें भारी पढ़ सकता था फिर भला क्यों आएंगे वो साहब देखेंगे न अभी तो मेरे को यहिच मान के चलने का है कि वो आएंगे फिर मेरे को थोड़ा टैम उनको उधर रोक के रखना मांगता है और इस वास्ते मेरे को तुम्हारा हेल्प मांगता है मैं कैसे हल्प करूँगा आप बोलो उसने उस बात पर विचार किया ओके फिर बोला अगर वो आ गए तो मैं में डोर को कवर करके रखूँगा मैं उधर बार के डोर के करीब वाले सिरे पर बैठूँगा और हर चंद कोशिश करूँगा कि वो तब तक वहां से ना किसकने पाए जब तक कि उनसे तुम्हारा मतलब ना हल हो जाए यहिच तो मैं मांगता है साहब लेकिन अगर वो हत्यार बंद हुए तो तो जाने देना उन्होंने हत्यार तुम्हारे उपर आसमाई तो राप के दस बजे बार फुल होता है वहां उनकी ऐसा करने की मजाल नहीं होगी क्या तुम्हारी होगी साहब मेरे पास हत्यार किधर है अच्छा नहीं है नहीं है जीत सिंग तुम्हारे को अपना खास खयाल रखना होगा मेरा खयाल वो रखेगा ना जीत सिंग ने चत की तरफ उंगली उठाई जिसने उमीद तोडने जोडने का खेल मेरे साथ बराबर खेला पन्ट जिंदगी की डोड नहीं तूटने दी पहलने कभी तो हूना होता है देखेंगा साहब इतना आगे का मेरे को नहीं सोचने का अभी आप पक्की करो कि उन दोनों भेडूओं को तुम उधर से एका एक नहीं खिसक जाने देगा किया ठैंक्यू बोलता है साहब दस वचने से दस बारा मिनट पहले जीत सिंग पैरा माउंट के बार पर था बार काउंटर के पीछे बार मैन किरपेकर भी था कुछ शर्ण बात दोनों की निगाह मिली तो जीत सिंग ने इशारा किया वो काउंटर की परली तरफ उसके सामने पहुँचा तो जीत सिंग बोला क्या टैंप पर पहुँचेंगे दोनों भाई बार मैन दबे स्वर में बोला तू क्या बोला उन्हें यहिच के दस बजे इधर पहुँचने का उन्होंने वज़ा नहीं पूछी क्या पूछी मैं ये बोलके नकी किया कि सब इधर आने पर मालूम होएंगा क्या उन्होंने जिद नहीं की नहीं का है अरे समझो क्या समझो मैं ऐसे फोन लगाता है तो वो यही समझते हैं कि इधर कोई उनके मतलब का बकरा तयार ओ, तो मैं बकरा वो खामोश रहा छीक है, उधर पीछे कोने के कैबिन खाली है मैं उधर जाके बैठता है वो आए, तो उन्हें उधर भेशने का है बारमैन ने सहमती में सिर हिलाया जीत सिंग कैबिन की और बड़ चला उस रोज तब तक अभी वैसी भेड नहीं हुई थी जैसी की रात की उस घड़ी अपेक्षित होती थी बार काउंटर पर कोई कस्टमर खड़ा तो था ही नहीं दो तीन बार स्चोल भी खाली थे उसी प्रकार हॉल की कुछ मेजें भी खाली थी दस वच के पांच मिनट पर उन दोनों भाईयों के कदम बार में पड़े जीट सिंग ने कदरन लंबे को फॉरण पहचाना जो की खुले कॉलर वाली कमीज के साथ नेले रंग का सूट पहने था उसे खुब याद पढ़ता था कि उसे उसने परसो रात एड़वार्डो की सोबत में बार के पीछवाड़े में देखा था दूसरा हाइट में कदरन छोटा था लेकिन वो कसर उसने आजू-बाजू फैल कर निकाल ली जान पढ़ती थी वो जीन्स के साथ जैकेट पहना था और जैकेट के नीचे गोल गले की काली टी-शिट पहने था दोनों के चेहरों पर मुस्कुराहट थी और उनके मुँ यू चल रहे थे जैसे कुछ चबा रहे हूँ दोनों की आँखों में सरूर के डोरे थे और हाव-भाव में लापरवाही थी जिसकी वज़ा से जीत सिंग के आक्रोश का पारत चड़ने लगा उसके जहन पर फिर अस्पताल में मर्नसन पड़े एडवार्डो का अक्स उभरा एक आदमी को मौत की देहलीज पर पहुँचा दिया और कमीनों को कोई परवा ही नहीं थी कोई अफसोस ही नहीं था वो दोनों बार पर पहुँचे बारमें किर पेकर ने उन्हें ड्रिंक सर्व किये और बार के पिछवाडी में जीत सिंग की दिशा में गुप्त संकेत किया दोनों के सिर्व सहमती में हिले उन्होंने अपने ड्रिंक से उठा कर चियर्स बोला एक एक घुंट हलक से नीचे उतारा और फिर घूम कर लापरवाही से टेहलते से जीत सिंग की दिशा में बढ़े उस एक्षड नवलानी ने बार के भीतर कदम रखा उसने एक पैन होती निगा बार में फिराई और फिर दर्वाजे के करीब के एक बार स्चूल पर बैठ गया दोनों कैबिन में जीत सिंग के सामने पहुँचे उन्होंने अब अलग जीत सिंग का मौईना किया लेकिन उनके चेहरे पर शिननाक के कोई भाफ नहीं आए फिर लंबे के सोट वाले के होंठे का एक मुस्कुराहट में एक कान से दूसरे कान तक फैले और वो मधुर स्वर में बोला हेलो मैं किशोर गोट बले जीत सिंग ने भी वैसे ही मुस्कुराते हुए उठकर उससे हाथ मिलाया मैं बदरीनात वो बोला दूसरे जीत सिंग वाले भाई ने भी उसकी तरफ हाथ बढ़ाया और बोला मैं मधुर मैं भी गोट बोले छोटा भाई बैठो दोनों उसके सामने बैठ गए टेबल पर जीत सिंग जान बुचकर यूँ बैठा था कि वो दोनों बैठते तो उनका रुक बार की तरफ होता और खुद उसकी बार की तरफ हाल की तरफ पीट होती यूँ उसके अपने जिस्म से हाल की तरफ से वहां का नसारा काफी हद तक ब्लॉक हो गया तो किशोर ने चहकती आवास में बोलना चाहा अभी जीत सिंग ने उसे टोका जीत सिंग ने खामोशी से जेब से गन निकाल कर अपने सामने मेज पर यूँ रखी कि नाल का रुक उन दोनों भाईयों की तरफ हो गया दूसरे हाथ से उसने अपना रुमाल निकाला और उसे गन के उपर डाल दिया दोनों भाईयों के चेहनों से मुस्कुराहट तोड़ गई और उसकी जगा उलजन और हैरानी ने ले ली मेरे को टैम वेस्ट नहीं करने का जीत सिंग धीमे संतूलित स्वर में बोला हाथ मेज पर दोनों के दोनों हतेलिया नीचे की तरफ हिलने का है इच नहीं अबे माथा फिरेला है क्या किशोर भड़का बरोबर पहचाना बोले तो भेजा फुल पाव भाजी अभी सुनता है या मैं गोली चलाए थोबडे पर इधर गोली चलाने की मधुर भी भड़का तेरी मजाल नहीं हो सकती अभी देखेंगा ना मजाल टैंशन नहीं लेने का किशोर जल्दी से बोला भाव नहीं खाने का हम सब फिरेंट आपस में कोई गण निकालता है क्या आपस में नहीं निकालता पर अभी मेरे को पक्की किधर हुआ कि हमारे में कोई आपसे रिष्टा है है ना कोई शर्ट देखेंगा देखेंगा अभी कोट के बटन खोल कर उसे बाजू-बाजू करने का तेरे को जेकेट खोल कर उसे आजू-बाजू करने का हम लोग गण न जो बोला, दोनों ने उसके आदेश का पालन किया, किशोर ने सहज भाव से, मदुर ने हिच किचाते, कलपते, बढ़िया, उनके हत्यार बन ना होने की बाबत तसली हो जाने के बाद, जीत सिंग बोला, अब मेरे को कुछ सवाल पूछने का है, तुम्हारे को जवाब देने क है, लोचा नहीं मांगता, चिलाकी नहीं मांगता, किया तो सारी उंगलियों का ऐसा कचू मर, कि जिंदगी भर पत्ते नहीं पकड़ पाने का, भीडू, किशोर बोला, तो खाम का भाव खार रेला है, समझता है, मधुर बोला, हमें डरा लेगा, नहीं समझता, मैं अभी ए जाने का, वर्नाफोर देगा, तो धमकी से जवाब निकालना मांता है क्या, किशोर बोला, नको, फरियात से, प्लीज बोलकर, थैंक यू बोलकर, अभी ठीक है ना, अरे, तो हमारे से काहे भाव रखाता है, अरे, हमने तेरे दोस्त के साथ कोई पंगा नहीं किया था, जीत सिंग ने घूर कर उसे देखा, घूरता काहे है, अभी मेरे को सब याद आया ना, पर सो रात तू इधर था, उस बिक साइस के लाल थोबड़े वाले, बुड़े गोवानी के साथ, जो कि तेरा फिरेंड, इस पेशल करके, दोनों टुन, मैं कुछ गलत बोला क्या, नक अभी पिरोबलम क्या है, मदुर भड़कता सा बोला, वो गोवानी वापिस लाट के तेरे को कंप्लेंड किया, कि ताश में थोड़ा रोकडा हार गया, तेरे को इधर भेजा अपना हारा हुआ रोकडा वापिस क्लेम करने के वास्ते, क्या है साला तू, बड़ा मवाली है क भाई है, दाउत का आदमी है, क्या है जू, जीत सिंग ने हाथ बढ़ा कर सेर के पीछे से उसकी गर्दन थामी और पूरी शक्ति से उसके मूँ को नीचे मेज पर दे मारा, मूँ के मेज से टकराने की आवास के साथ, उसकी नाक की हड़ी चटकने की आवास कैबिन में साफ गुंजी, हौल में बैठे कई लोगों के सिर, ततकाल उस तरफ घुमे, लेकिन किसी की समझ में कुछ नहीं आया, जीत सिंग ने अपना हाथ वापिस खींच लिया, मधु ने दोनों हाथों से अपना चेहरा थाम लिया, उसकी उंगलिया नाक से बैते खोन से रंगने लगी उसका चेहरा पीड़ा से विक्रित हो उठा था, लेकिन मुझ से कोई आवाज उसने फिर भी नहीं निकाली तेरा भाई मेरे को होल देता था, जीत सिंग की आवाज भींचे दातों में से फुंकार की तरह निकली अभी मैं उसको सैंपल पेश किया, बोले तो फुल ट्रेटमेंट दे क्या, नहीं, किशोर बोला, तेरे को भी, नहीं कोई मेरे गुवानी फिरेंड को फुल ट्रेटमेंट दिया, इतना मारा की तभी से तूटा-फूटा अस्पताल में पड़ा है, बेहोश है, डॉक्टर कुछ कॉमा करके बोलता है, जिसमें है, अगली सांस का भरोसा नहीं, उसकी हालत के मुकाबले में, तेरे भाई को तो स समशले, मैंने फूल की पंकड़ी से चुआ, वो खामोश रहा, अभी मेरे को मालुम होना मानता है, कि कौन भीड़ो मेरे फिरेंड का कीमा कूटा, जो कोई भी मेरे काम में पंगार डालेगा, मेरे को हूल देगा, वो मेरे फिरेंड से पहले उपर पहुँचेगा, मैं मदूर ने जेब से रुमाल निकाल कर, अपने मूँ के आगे लगा लिया था, और यूँ खून को अपने कपड़ों पटपकने से रोका था, मूँ से कोई आख करा, वो तब भी नहीं निकाल रहा था, जो की हौसले की बात थी, टॉलेट में जा, किशोर धीरे से भाई से ब मदूर अपनी जगा से नहीं उठा, उसने संशक भाव से जीत सिंग की तरफ देखा, किशोर की सवाल या निगा भी जीत सिंग पटिकी, जीत सिंग ने तनिखिच किचाते हुए सेहमदी में सिर हिलाया, अपनी खून आलूदा नाग को रुमाल में चुपाए, मदूर उठ और कैबिन से निकल कर पिछवारी में उधर बढ़ गया, जिधर टॉयलिट्स थे, पीछे कुछ शंड खामुशी रही, बद्री फिर किशोर धीरे से बोला, बद्री नाथ, जीत सिंग ने सहमती में सिर हिलाया, बद्री मेरी बात पर यकीन कर, हमने तेरे फिरेंट की उंग सरकाते हैं, या पत्तों में उलजा के लेकिन पौशदारी नको, मारा मारी नको, ताकत बताना नको, तेरा माफिक गन चमकाना नको, इस वास्ते कई बार तो कुछ भी हाथ नहीं आता, बख्रे को ट्रेट करने में पल्ले से रोकडा निकल जाता है, कई बार ऐसा होता है, कि बकरा फुल टोन होकर भी रोकडे के मामले में काबू में नहीं आता, तो हमारे को ही हार मान कर नकी बोलना पढ़ता है, मेरे को तुम्हारे काम का इस चाहिल नहीं समझने का, जीद सिंग सकती से बोला, मेरे को खाली मेरे फिरेंड का बोलो, उसका क्या किया, कुछ नहीं, और कार्ट्स के गेम में भी हम उससे कोई ज्यास्ती रोकड़ा नहीं खीन सके थे। तब इदर से नक्की करके हम उसको एक मिड़नाइट क्लब में लेकर गए थे। मिड़नाइट क्लब मालूम है ना? बरोबर नहीं मालूम, तुम बोलो। कोई ऐसा बार जो गैर कानूनी तरीके से नॉर्मल लाइसेंस वाले बारों के जैसा कि पैरमाउंट थपबार है, क्लोजिंग आवर्स के बाद चलता है, यानि कि आधी रात के बाद, बाकी की सारी रात, इस वास्ते ऐसे बार को मिड़नाइट क्लब बोलते हैं, तो तुम लो टकनों तक, इधर तो साला बकरा प्रॉपर विस्की पीता, बार मैन हम लोगों को वेक ड्रिंक सर्फ करता, पर उधर मिड़नाइट क्लब में तो अखा ड्रिंक एकिज जैसा, नतीजा ये कि उसके टुन होने की जगा, हम साले दोनों ब्रदर टुन हो गए, साला बिल भी ब खोड़ा, अकेले को, क्या कोई वांदा है, साला ओल्ड मैन, एक्सपीरियंस जोल्ड मैन, कोई बच्चा जिसको उंगली पकड़ कर चलाना मांगता था क्या, जो भटक जाता क्या, वो उधर एश करता था, छोकरी लोगों को लाइन मारता था, और अभी और पीता था, जब भी मधुर लोट आया, अब उसकी नाक से खून नहीं बह रहा था, और हात और मूँ भी खून से रंगे नहीं थे, वो आकर चुप चाप अपने भाई के बाजू में बैठ गया, कैसा है, किशोर सहानू भूती पूर्ट स्वर में बोला, जवाब में मधुर निला परवाही से कंथे उचकाई, कितने बचे तक, जीत सिंग ने नया सवाल किया, तुम लोग मेरे फिरेंट के साथ थे, रात तीन बचे तक, खिशोर बोला, तब से अब तक तुम कहां गए, क्या किया, किस से मिले, मेरे को सुनने का है, का है, वो हैरानी से भूला, जिस टैम तुमारा फिरेंड हमारे साथ नहीं, वो टैम हम लोग क्या किया, क्या नहीं किया, तेरे को क्या मतलब, है मेरे को मतलब, अभी बोलो तुम, बस फिनिश, और कुछ नहीं बोलने का है, उसके लहजे में एका एका आई तबदीली को नोट करके, जीत सिंग सक पकाया, फिर उसने महसूस क कि उसके निगा उस पर टिकी होने की जगा, उसके पेट पीछे कहीं भटक रही थी, उसने घूम कर पीछे देखा, तो एक पुलिसिये को बार में दाखिल होता पाया, वो वर्दी में था, और वर्दी पर चमकते दो सितारे बता रहे थे, कि सब इंस्पेक्टर था, उम्र म पर एक पुलिस की जीब भी खड़ी दिखाई थी, अब रोकना हमें कि शोट चैलेंज भरिस्वर में भूला, जीत सिंग की यता पूर्व बैठे नवलानी से निगा मिली, तो उसने इशारे से उसे समझाया, कि वो पुलिस से पंगा लेने की नादानी ना करे, सब इंस्प करीब पहुचा, उसने एक सरसरी निगा तीनों चेहरों पर दोड़ाई, और फिर अधिकार पूर्ण स्वर में बोला, क्या हो रहा है यहां? कुछ नहीं हो रहा, जवाब किशोर ने दिया, क्या कोई पंगा है? कोई पंगा नहीं, अभी जारेला है. दोनों भाई उठके ख बोला, पर न उस ठीये का नाम बोलके जाओ, जिदर यहां से मेरे फिलेंड को लेकर गए थे. काहे, तु साला इतना काबिल भीडू, जैसे हमारा पता लगाया, वैसे इस ठीये का पता भी लगा, जैसे हमारे तक पहुचा, वैसे उस ठीये तक भी पहुच, क्या वांदा है तुम बोलो तो भी क्या वांदा है, कोई वांदा नहीं, पर मेरे को नहीं बोलने का है, खुद पता लगा, शाबाश, और वो वहां से रुकसत होने के लिए आगे बढ़े, अभी, जैसे सिंग जल्दी से बोला, क्या अभी, किशोर बोला, क्या मांगता है, ये पुलिस वा पावले है, अर्विन पावले, और पावले, ये, क्या नाम बोला भीडो, बदरीनात, बदरीनात, सब इंस्पेक्टर ने नाम दोहराया, सूरत कुछ पहचानी सी लगती है, हम पहले कभी मिले हैं क्या, नहीं, कभी दादर या आस-पास के किसी थाने में कदम पड़े है, नहीं, पुलिस से भी कभी कोई वास्ता नहीं पड़ा क्या, नहीं, तो मेरे को इधर, उसने एक उंगली से अपनी कनपटी ठक ठकाई, लोचा, सच्ची में पुलिस वाला है क्या बाप, असली करके, क्या मतलब, इन टपोरी लोगों की मदद के वास्ते दोड़ा इधर आय इस वास्ते पूछा, ज्यास्ती शानपंती करने का नहीं है वर्ना, क्या वर्ना, हबलात में बंद होएंगा, क्या खाम खा? बोले तो खाम खा भी, बाप, सब इंस्पेक्टर है या कमिशनल है? ए, फूल नहीं देने का, स्मार्ट बन के नहीं दिखाने का दिखाएगा तो क्या करेगा, यही चार्च लगाएगा कि मैं स्मार्ट बन के दिखाता था अरे, ज्यास्ती, यह चार्च नहीं चलने का, मैं चलने वाला चार्च बनाता है क्या? इस छोटे भीडू का नाग देखने का है जो अभी लाल है थोड़ा टैब में देखना फूल के पकोड़ा बनेगा मैंने किया इसका काम जब ये तुम्हारे को बुलाया तो बोला नहीं किया ऐसा अरे काहे पंगा करता है नहीं बोला तो अब बोलता है अरे बोलता क्यों नहीं तेरा नाप कैसे तूटेला है या अभी साबूत ऐसा है तो मैं अब तोड़ता है ना बरोबर तेरे हिमायती पुलिसिये के सामने मदूर घबरा कर दो कदम पीछे हट गया साले रपट कर मेरी गिरफतार करा मेरे को माता फिरेला है क्या सब इंस्पेक्टर बोला हाँ फिरेला है ना अभी थामता काहे नहीं मेरे को फूट ले काहे पिछु से गोली मारेगा क्या अरे सुना नहीं जीत सिंग घूमा और बार की तरफ बढ़ चल गया एक शरन को वो बार पर ठिटका उसने वहाँ मौझूद बार मैं किर पेकर से निगा मिलाने की कोशिश की तो वो उसकी तरफ पीट फेर कर खड़ा हो गया जीत सिंग एक शरन वहाँ ठिटका फिर बार के आगे से होता मुख्यद्वार की और बढ़ा सेरे के बार स्चूर पर नवलानी तब भी पूर वद बैठा हुआ था वो उसके आगे से गुसरा और फिर दर्वाजे को धकेल कर बाहर निकल गया पुलिस की जीप लावारी से बाहर खड़ी थी उसके ड्राइविंग सीट पर कोई नहीं था वहाँ सिर्फ एक पी कैप पड़ी हुई थी जो कि जाहिर था कि उस सब इंस्पेक्टर की थी यानि कि वो कथित सब इंस्पेक्टर खोद उसे चलाता अकेला वहाँ पहुचा था अकेला ऐसा तो कभी नहीं होता था तबी मुबाइल की घंटी बची उसने कॉल रिसीव की कहा हो नवलानी ने पूछा सड़क पर महरानी वाली साइट में उधर ही बढ़ते रहो मैं कार लेकर आता हूँ दिखाई दे तो बैठना बात क्या है उस पुलिस वाले से पंगा नहीं लेना चाहिए था तुम गिरफ़तार हो सकते हो खाम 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 भी पुलिस का क्या पता लगता है खाम खाम भी बहुत कुछ करती है वो ये टाइम नहीं सहब क्यूं भला उसने गिरफ़तार करना होता तो तब ही करता जब मैं उससे कड़क बोला था जब गिरफ़तारी की फौज़तारी की वज़ा सामने थी जाने दिया तो वज़ा होगी क्या गोली मार देगा बोलेगा गिरफ़तारी से बचकर भाग रहा था फरार हो रहा था उसको बार में लोचा वो उधर भीर की में कुछ करना नहीं मांगता था लेकिन जीत सिंग पीछे वो बराबर था फॉरण पीछे लपका था मैं उठकर उसके रास्ते में नहीं आ जाता तो वो बार के बाहर तुमें थाम लेता क्या आप उसको अटकाया? हाँ, अब बाकी बाते बात में सड़क पर चलते रहना आता हूँ लाइन कट गई थोड़ी देर बाद नवलानी ने अपनी कार उसके बाजू में लाकर रोकी और हौन बचाया नवलानी की कार सफेद जैन थी जिसे वो पहले से पहचानता था वो कार में सवार हो गया ततकाल कार आगे बढ़ चली और रफ्तार पकड़ने लगी अब बोलो नवलानी बोला पीछे बार के कैबिन में क्या हुआ था जीत सिंग ने सर्विस्तार बोला ओ, वो का मौश हुआ तो नवलानी बोला यानि कि तुम्हारे ताकत बताने का भी उन्होंने कोई खास फॉक खॉफ नहीं खाया ऐसा ही छे सहब जीत सिंग बोला उपर से वो सब इंस्पेक्टर जो पहुँच किया वो कैसे पहुँच किया मैं गलती किया ना जो छोटे वाले को मदर गोड बोले को अपनी फूटी नाक संभालने टॉइलिट जाने दिया मेरे को उसको अपने सामने से हिलने नहीं देने का था पर अब क्या बोले साला हलकर टॉइलिट में जाके मुबाइल पर अपने हमायती पुलिस वाले को फोन लगा गिया हमायती बोला बरोबर बोला सहब मेरे को पकी कि वो उन दोनों को खुब जानता था फिर कोई पुलिसिया यो अकेला नहीं पहुँचता है नहीं वो पुलिसिया वारदात की तफ्तीश करने या मेरे को गिरफतार करने नहीं पहुँचा था वो तो उधर से उन दोनों को नक्की कराने के लिए निकाल ले जाने के लिए पहुचा था मेरे को थामना तो वो मांगता ही नहीं था मैं ऐसा करने को चैलेंच करके बोला तो भी नहीं गिरफ्तार करता तो ये बात छुपी नहीं रहती कि वो उन वो कॉन मैन का टपोरी लोगों का करीबी था ऐसा इस था सहब साहब मेरे उधर से निकल लेने के बाद पिछु क्या हुआ होना क्या था जब तुम्हारे वहा होते उस पुलिसिये ने कुछ नहीं किया तो तुम्हारे पीछे क्या होता फिर भी आप बोला कि मैं गिरफतार हो सकता था अरे खुद नहीं करता फोन पर किसी और पुलिसिये को बोल देता जो और कुछ नहीं तो शक की बिना पर खाम खा तुम्हे थाम लेता थाने ले जाकर बिठाता तो थाने के डिर्ट सो लोगों के स्चाफ में कोई तो तुम्हें पहचानने वाला निकल आता कि तुम नौन बैट केरेक्टर थे डिकैती के केस में बैनिफिट आफ डाउट पाकर छूटे हुए मुझरिम थे फिर जो होता बुरा होता और कुछ भी ना होता तो कम से कम उस काम के लिए आजाद फिर नहीं फिर रहे होते जो कि तुम करना चाहते हो जीत सिंग तुम्हें उस पूलिस वाले से पंगा नहीं लेना चाहिए था मैं भाव खा गया था साहब उसकी एका एक आमद नहीं मेरा सारा खेल बिगाड़ा था साला एका एक यूँ टपका कि मैं कुछ भी नहीं जान सका उनसे ये तक नहीं निकलवा सका कि वो एडवार्डो को पैरामाउंट से निकाल कर किधर लेकर गए थे अब निकलवा सकोगे भी नहीं अब दोबारा वो तुम्हारी पकड़ाई में नहीं आने वाले मेरे को भी यही जान पड़ता है साहब तुम्हें पुलिस के हर हाल से हर हाल में बचके रहना चाहिए साहब यह टाइम मिस्चेक हुआ आइंदा नहीं होगा हम्हुँ वो खुद बोले ऐसा कि तुम्हारा फ्रेंड को पैरामाउंट कलब से निकाल कर कहीं ले गए थे क्या लंबे वाला बरोबर बोला साहब किसी ऐसे ठीये पर लेकर गए जिसको मिड़नाइट कलब बोलते हैं पर वो उसको टुन नहीं कर सके इसलिए उसको उधरे छोड़ के चले गए जूट बोलता होगा मेरे को सच बोलता लगा साहब और साहब मेरे को लगता है एडवार्डो को मार मार कर कच्रा उन दोनों ने नहीं किया था ऐसा क्यूं लगता है तुम्हें? एडवार्डो बड़ी उम्र का है पर बहुत दम वाला है एन कड़क बना हुआ है वो उन दो जनों के काबू में आने वाला नहीं था फिर भी काबू में आया होता तो वो दोनों भी खुप छुके होते उनको देखकर ऐसा नहीं लगता था सहब धोके से वार किया होगा पीछे से वार किया होगा पीछे से वार बरोबर पर वो एक इच वार एडवार्डो पर नहीं हुआ था एडवार्डो का हाल ही बताता है कि करारा फाइट हुआ था जैसा तूटा फूटा वो है उससे आधा तो ये भीडू होते एक तिहाई तो होते ही वो तो एकदम फिट थे एकदम चौकस थे ओ सहब उनकी बेफिक्री बताती थी कि ऐसा नहीं हुआ था वो उनकी कर्टूत होती तो उनकी मेरे सामने बैठे रहने की हिम्मत नहीं होती बैठा रहना तो दूर वो मेरे को उधर मौजूद देखकर ही खिसक गए होते आपके रोके भी नहीं रुके होते रुके होते तो कम से कम कोशिश जरूर की होती उधर से निकल लेने की ठीक अब तुम क्या करोगे साहब अभी आप ही बोला की बद दोबारा तो वो आसानी से मेरे काबू में आने से रहे मैं तो अब यहीच करेगा कि उस मेडनाइट कलब को ढूनेगा जिदर वो एडवार्डो को लेकर गए थे साहब ऐसे ठीयों की आपको कई वाकफियत है क्या नहीं भाई मैं इतना बड़ा पियकर नहीं इतना बड़ा तफरी बाच भी नहीं पर चाहे तो वाकफियत निकाल तो सकते हैं आखिर डेटेक्टिव हैं हाँ निकाल तो सकता हूँ लेकिन फारण नहीं आनन फानन नहीं, ये टाइम खाने वाला काम है, बहुत तफ्तीश करनी पड़ेगी, बहुत पूश्टाच करनी पड़ेगी, साहब करना ना, ठीक है भाई, तुम कहते हो तो, लेकिन ऐसे किसी कलब में दाखिला पाना क्या आसान होगा, उसका भी कोई रास्ता आप ही सुझा आनन साहब, क्या कहने, ठीक है, मैं करूंगा इस बाबत कुछ, थैंक्यू बोलता है साहब, साहब मेरे को इधर ही चुतरने का है, इधर, परेल में, हाँ, इधर एक फिरेंट से मिलकर जाने का है, ओ, उसने कार रोकी, जीद सिंग फिर शुक्रिया अदा करता उसमें से उतर गया, पुलिस से नवलानी बोला, खास तोर से उस सब इंस्पेक्टर से बचके रहना, बरोबर सहब, गुड नाइट बोलता है सहब, कार उसे फुट पात पर खड़ा छोड़ कर आगे बढ़ गई, पैदल चलता जीद सिंग, संगम अपार्टमेंट्स पहुंचा, सड़क पर से उसे डिमपल के फ्लैट की खिड़कियों में रोशनी दिखाई दे गई, उसने चैन की सांस ली, और सेडियों के रास्ते मंजिल पर पहुंचा, उसने डिमपल के फ्लैट की कॉल बेल बचाई, चौकट पर डिमपल प्रकट हुई, बैगी जेन्स और घुटनों तक आ अबरन मुस्कुराता जीत सिंग बोला, कल कहने से नहीं आ रहे थे, आज बीना कहे चले आए, क्या कोई एतराज, कोई वांदा, नहीं, कैसे आए, 100% डिसकाउंट क्लेम करने, नहीं, तो फिर, खुद गर्सी लाई, ऐसा क्या, हाँ, ये बात ना मन्जूर तो जाता है, नह नहीं, भीतर आओ, डिम्बल ने उसे बैट्रूम में एक सोफे पर बिठाया, और खुद उसके सामने बैट गई, क्या कुछ पीओगे, फिर बोली, नहीं, कोई चाय, कॉफी, कोल्डरिंग, नहीं मांगता, सची करके बोलता है, बोले तो मेरे को सीरियस करके कुछ बात करन का है, ओ, आज इस वक्त घर में कैसे हो, प्रॉब्लम है, हेल्थ प्रॉब्लम है, ओ, मैं पारमाउंट आज भी गया था, I see, क्या कुछ काम बना तुम्हारा, हाँ कुछ बना, कुछ अभी बनेगा, फ्रेंड का कोई पता चला, चला, किधर था, ओके है न, नहीं, ओके नही है, अरे, क्या हुआ, सरकारी अस्पताल में पड़ा मरता है, एक सांस आता है, तो दूसरे का पता नहीं, कॉमा में है, होश में आए बिना मर सकता है, ओ, पूर मैन, हुआ क्या, मेरे को सब बोलो, जीत सिंग ने सब बोला, ओ, वो खामोश हुआ तो डिंपल बोली, अभी त आना मांगता है, जिदर वो, वो दोनों भीडू गोट बोले ब्रदर्स, मेरे फिरेंड को लेकर गए, और मालुम करना मांगता है, कि उधर कौन मेरे फिरेंड को इतना ठोका कि अस्पताल में पड़ा मरता है, क्यों ठोका, मालुम पढ़ गया तो क्या करोगे, जीत सिंग जवाब नहीं दिया, लेकिन डिम्पल ने उसके चेहरे पर बड़े हिंसक भाव प्रकट होते साफ देखे, खोन का खेल दो तरफा होता है, वो धीरे से बोली, बोले तो, लेने के देने भी पढ़ जाते हैं, अभी भी बोले तो, तुम्हारा बिहार फ्रेंड जैसा हो सकता है, उससे भी बुरा हो सकता है, वो अस्पतार पहुंचा, तुम सीधे ही उपर पहुंच सकते हो, मेरे को परवा नहीं, वो तो मेरे को दिखाई दे रहा है, वो एक शर्ण खिटकी और फिर बोली, पन होनी तो चाहिए, जीत सिंग खामोश रहा, पुलिस के पास क्यों नही क्या प्रॉबलम है, है न फिर प्रॉबलम, फिर एंड रपट लिखाने लायक किधर है, अरे रपट तुम लिखा सकते हो, कोई उसको ठोका, वो अत्मरा अस्पताल में लाया गया, रपट तो वैसे ही दर्च होगी, अस्पताल वाले पुलिस को खबर करेंगे, तो पंश न तुम रपट दर्च तो कराओ, मेरी कोई नहीं सुनेगा, उल्टा ये बोलके मेरे को ही बंद कर देगा, कि जो किया मैं किया, ऐसा कहीं होता है क्या, ये जो भीडो तुम्हारे सामने बैठेला है ना, जिसका नाम उसकी मा ने जीता रखा, उसके साथ होता है, पुलिस के न ऐसे बेडो की थाने में कौन सुनता है, तुम बात को बढ़ा चड़ा की कह रहे हो, पुलिस को जब मालुम होएंगा कि मैं कौन है, और मेरा फिरेंड कौन है, वो यही चेडवार्डो है जो डकैती के केस में मेरा जमानत भरा और मेरे को छुडाया, तो वो जरूर ही मेरे एडवार्डो के लिए उंगली भी हिलाएंगे, पहले तो कुछ करेंगे ही नहीं, करेंगे तो लंबा टैम लगा के करेंगे, वो एडवार्डो को ठोकने वाले भीडूओं को जान जाएंगे, तो उनके खिलाफ कुछ साबित नहीं कर सकेंगे, नतीजा क्या होएंगा, साल मेरे को सबुत नहीं मांगता मेरे को खाली उन भेड़ूं की जानकारी मांगता है फिर मैं एड़वार्डों का इंसाफ करेंगा मैं उनको सजा सुनाएंगा यहिछ मांगता है मेरे को तुम अपने दुश्मनों को नहीं पहचानते तुम उनकी ताकत को नहीं पहचानते तुम तुम्हारा अंजाम बुरा होका जीत सिंग। देखेंगा, मुझे तुमसे हमदर्दी है। मेरे को मालूम, तभी तो इधर आया। अपना इरादा, खतरनाक इरादा छोड़ो के नहीं किया। नहीं। अच्छा, उसने गहरी सांस ली। अभी क्या मानता है। कौन सा सीरियस ब बोला कि तुम्हारे को ऐसे मिडनाइट करके, कलब जो वो गोड बोले भीडू बोले, उनकी खबर हो सकती है। ऐसी कोई एकाद थोड़े ही है, अपके मुममई में कितनी ही है, तुम क्या सब के चकर लगाओगे। यहिच करना मानता है मेरे को। अरे, कोई बहुत हाई क्ल है। दादर के आसपास क्यों? क्योंकि वो भीडू रात के पौने एक बजे, मेरे फिरेंट को पैरामाउंट से किधर लेके गए। इतनी रात के बहुत फासले पर नहीं जाने का, किसी आजू-बाजू के ठीये पर ही जाने का। ठीक। अभी बोलो, पैरामाउंट बार से दादर से तीन-चार किलोमेटर के दाइरे में ऐसा कोई ठीया मालूम है क्या? वो सोचने लगी। जेत सिंग भीरत से उसके बोलने की प्रतिक्षा करने लगा। भाई, मेरी जानकारी में फिर वो बोली, ऐसा सबसे करीब करीबी ठीया तो दादर में ही है, डिसिलवा रोट पर नाम बिग बैंग है, फिर माटूंगा में तेलंग रोट पर डाइमेंड बार है, वरली में पोचका नावाला रोट पर एस्चोरिया है, माहीम में कोटनी से रोट पर इस्चन क्लब है, बांदरा में तो सुना है कई है, लेकिन मेरे को खाली दो मालूम, बोलो तो, एक पर मेफियर और एक जोशी मार्क पर अरिस्चोर, तुम्हारे को बस यही छे मालूम क्या, और भी मालूम है, पर वो दूर दूर है, जैसे फोर्ट में, कुलाबा में, चैंबूर में, गाट कोपर में, अंधेरी में, सब पैरामाउंट से दूर या बहुत दूर, जमा वो ज जाना चाहे तो पिरॉबलम है क्या, हो सकती है, नहीं भी हो सकती, बोले तो, भाई अकेले भेडू के स्क्रेनिंग होती है, उसे ठोका बजाया जाता है, कि वो पुलिस का खबरी ना हो, खुद पुलिस ना हो, शक होने पर चलता किया जाता है, बोला जाता है इधर ऐसा मिड नाइट कलब करके हैच नहीं, ओ, बात ये है कि ऐसी जगों पर आधी रात के बाद, अकेला जाने वाला कोई नहीं होता, ये ठिकाने मौटे तोर पर टूरिस्चों के लिए है, जो नॉर्मल बार में तफरी के बाद भी और तफरी मांगते हैं, ऐसे लोग ग्रुप मे होते हैं, अकेला शायद ही कभी कोई होता है, इसलिए अकेले जाने पर नेचरली शक किया जाता है, और उसे ज्यादा ठोका बजाया जाता है, पर अकेले के जाने पर पबंदी नहीं कोई, पबंदी तो नहीं, लेकिन ओकात फिर भी परकी जाती है, ओकात, ऐसे ठियों पर नॉर्मल ठीयों के मकाबले में हर आइटम थ्री आइटम्स कोस्टली मिलती है। For example, नॉर्मल लीगल बार में विस्की का जो पैग चार पांक सो के बेच में मिलता है, वो अधर हजार रुपए में मिलता है। नॉर्मल ब्रैंड की विस्की के एक पैग के लिए हजार रुपए खर्शने वाले की आउकाद तो होना मांगता है की नहीं। मांगता है एक बात और याद रखने का। कौनसी बात? ऐसे किसी ठीये पर कोई हत्यार नहीं ले जाने का। ऐसा क्या? जीत सिंग तनिक हड़ बढ़ाया? हाँ, तुम्हारी हड़ बढ़ाहड बताती है तुम्हारा ऐसा इरादा हो सकता है। क्या तलाशी होती है? हो सकती है, फिर पंगा हो सकता है, बीतर पहाँ जाने पर हत्यार का पता लगने पर बहुत बड़ा पंगा हो सकता है. इस वास्ते हत्यार नको? हाँ. तो अभी मेरे को ये मालूम पड़ा कि ऐसे ठीयों पर अकेले भेड़ों को खास करके ठोका बजाया जाता है ये मालूम पड़ा कि उधर अकेला जाने वाला कोई नहीं होता बरोबर हाँ मैं उकात बना के जाए हत्यार के बिना जाए और अकेला ना जाए तो भीतर जाना आसान क्या हाँ तुम साथ चलो क्या बोला वो हड़ बड़ाई तुम मेरे को छे ठीयों का नाम बोला छे सडकों का नाम बोला छे इलाकों का नाम बोला फिर भी मेरे वास्ते उन ठीयों को पाना मुश्किल, तुम साथ होएंगा, तुम्हें नाप की सीद में अपनी मंजिल पर पहुंचेगा, तुम्हारा फिल्म इस चार का माफिक, परसनेलिटी देख के बोले तो, मेरे को तो कोई उधर देखेंगा ही नहीं, इस वास्ते भीतर जाना आसान, इस वास्ते मेरा काम पंगा पड़ेगा तो तुम भी धेर, मैं भी धेर, अब तुम बोलो क्या? देखो, अब बोल तो कोई पंगा पड़ेंगा नहीं, एका एक खाम खा थो, हर्गिस नहीं पड़ेगा, पड़ेगा तुम्हें प्रॉमिस करता है, बलकि गारेंटी करता है, कि पंगे के वक, तुम उधर नहीं होएंगा, अभी बोलो क्या? वो सोचने लगी, और मैं 10,000 रुपिस पर नाइट तुम्हारा फीस भरेगा, खाली कंपनी देने का, ऐसा क्या? हाँ, बोले तो जेरो डिसकाउंट वाला फीस भरेगा, ठीक है, मैं तुम्हारे साथ चलने को तयार हूँ, थैंक्यू बोलता है, लेकिन फीस के लिए नहीं, तुम्हारा साथ देने के लिए, तुम्हे तुम्हारी मन्ζिल तक पहुंचाने के लिए, उस मन्ζिल तक पहुंचाने के लिए, जिससे मुझे इतिफाक नहीं, फिर थैंक्यू बोलता है, अभी जाता है, और आवकात बनाकर लोटता है, डिमपल ने सेहमती में सेर हिलाया, अपने पहले पढ़ाव के तौर पर उन्होंने जिस मिडनाइट क्लब को चुना वो पोचकना वाला रोड पर वरली पर स्थित एस्चोरिया थी। उस घड़ी जित सिंग को वो पोशाक पहने था जो उसने शनीवर 17 जनवरी को बिग बॉस में रात 9 बचे की पहली हासरी भरने के लिए इंस्पेक्टर गोविलकर की हिदायत पर 10,000 रुपे खर्च कर हर नभी रोड से खरीदी थी। वो ड्रेस थी काला सूट, जग सफेद कमीज, लाल टाई, जेब में टाई से मैच करता लाल रुमाल, बढ़िया जुराबे और जूते। उस ड्रेस में वो खूब जच रहा था और लहचे पर काबू रगता तो कोई नहीं कह पाता कि कोई टपोरी था। उस फोशाग को काबू में करने के लिए उसे चिंच पोकली अपनी खोली में जाना पड़ा था। जो की छोटे मोटे फाटक से मिलता जूलता था। उसने चौकट में लगे एक पुश बटन की तरफ इशारा किया। तो जीत सिंच ने उसे एक बार दबा कर हाथ हटा लिया। अब क्या होगा वो दबे स्वर में बोला। देखना वैसे ही स्वर में डिम्पल ने इत्मे नान से जवाब दिया। एका एक दरवाजा बाहर की तरफ यूँ खुला की जीत सिंच को एक कदम पीछे हटना पड़ा। कमेज पतलून पहने एक आदमी खुले दरवाजे पर प्रकट हुआ। उसने बाहर जांका और खामोश निगा से जीत सिंच और डिम्पल का मौइना किया। क्या है फिर वो बोला। अरे बार में जाने का है जीत सिंच धीरत से बोला और क्या है। कौन से बार में? एस्चोरिया में। कौन बोला इधर कोई बार है? कोई बोला तभी तो इधर पहुंचा। तुम बोलो इधर नहीं है तो कहीं और जाते हैं। और किधर? डार्मेंड बार में डिम्पल बोली, इस्चन क्लब में, मेफियर में, कहीं भी? हम्, टूरिस्ट हो क्या? हाँ, किधर से? इंदौर से? क्या मुंबई पहली बार आए? नन नहीं, आते रहते हैं। तभी, आओ, वो दर्वाजे से परे हटा तो दोनों भीतर दाखिल हुए, भीतर नहीं मंधेरी डियोडी सी थी, जिसके परले सेरे परे, उपर को सेडियां जा रही थी, उस आत्मी ने उनके पीछे दर्वाजा बंद कर दिया। इधरी ठहर ने काहे, फिर वो बोला, मैं उपर जाता है, किसी को नीचे भेशता है। जीप सिंग ने सेहमती में सेर हिलाया, और उसे सेडियां चड़ता देखता रहा। सेडियों के उपर ले सेरे पर एक बंद दर्वाजा था, जिसे उसने खोला, तो भीतर से जीन्स और कॉलर वाली टी-शिर्ट पहने एक व्यक्ती बाहर निकला, और सेडियां उतरने लगा। कमीज पतलून वाला उपर ले दर्वाजे के पीछे गायप हो किया, जीन्स टी-शिर्ट वाला नीचे पहुँचा, उसने एक सरसरी निगा अगंतुकों पर डाली और फिर जेत सिंग से संबोधित हुआ, टिक के खड़ा होने का, उसने बड़ी दक्षता से गले से लेकर ट उसमें कहीं कुछ छुपाया, जाने की गुणजाइश नहीं थी, बड़े वाला गांधी, वो बोला, कवर चार्चिस, जीत सिंग ने उसे एक पाम सो का नोट सौपा, जिसके बदले में उसने उसे एक कूपन सा दिया और बोला, उपर देने का, दोनों उपर पहुँचे, उन्होंने उपर ले दर्वाजे को धक्का दिया, तो चौकट पर खड़े कमीज पतलून वाले के उन्हें फिर दर्शन हुए, जीत सिंग ने उसे कूपन सौपा तो वो तुरंद एक तरफ हट गया, हर नए मेहमान के आगमन पर, शायद वो दोनों यूँ ही उपर नीचे शटिंग करते थे, जीत सिंग ने भीतर निगा दोड़ाई, तो पाया की आगे एक जगमग सजाफ्टी हॉल था, जिसमें बिची मेजों पर और बार के आगे काफी लोग दिखाई दे रहे थे, वातावरण में रिकॉर्डिट म्यूसिक की मधम स्वर लहरियां गूंच रह ही थी, हौल के परले सीरे पर एक महरबा थी, जिसके पार कार्ट्स रूम था और कैसीनो स्चाइल गेम्स का आयोजन था, दोनों एक खाली मेज पर जा बैठे, जीत सिंग ने ड्रेंक्स का आर्डर दिया, जो की एक वेटर ने उन्हें सर्व किया, ड्रेंक्स चुसकते थी, थोड़ा अर्सा उन्होंने यूँ वहां गुजारा, फिर वेटर खोदी उनके करीब पहांच किया, जीत सिंग ने ड्रेंक्स लिपेर किये जाने का ओर्डर दिया, ड्रेंक्स सर्व हुए, तुम इधर बैठो, फिर एक एक जीत सिंग बोला, मैं राउंड मार के आता ह जीत सिंग ने कलब में भटकते और उसका जोग्राफिया समझते गुजारी, फिर वो वापिस टेबल पर लोटा, इधर से बाहर जाने का, वो बोला, पिछवाडे में अलग रास्ता है, लगता है इधर आने वालों के ही परताल है, जाने वालों की तरफ कोई ध्यान नहीं देता, क्या कहना चाहते हो, बोले तो तुम इधर से नकी कर सकती हो, मेरे को नहीं लगता कि किसी के ध्यान में पड़ेगा, कि मैं इधर अकेला नहीं आया था, जाके क्या करूं, क्या बोला, ये वो जगा नहीं निकली जहां फ्रेंड को लाया किया था, तो क्या करोगे, क् किसी कलब में नहीं जाओगे क्या ओ मेरा मतलब था तुम मेरा बाहर इंतिजार कर सकती हो सड़क पर अकेली खड़ी होकर जीत सिंग खामोश हो गया गाड़ी होनी चाहिए फिर वो बोला किधर से आएगी मेरे कई फिरेंट टैक्सी डिरेवर क्या अभी किसी को इधर बुला स सकते हो नहीं अभी तो नहीं तो फिर चुप करो जैसा चलता है चलने दो मैं कल भेजे में भूसा क्या बोला अरे ढकन क्या पता तेरा काम आज ही हो जाए ओ उसने एक शंट सोचा और फिर बोला आता है वो बार पर पहुँचा वहाँ एक बार स्चोल पर बैठ गया उसने घूम कर पीछे देखा तो पाया की गर्दन दाएं बाएं एड़्जस करने पर ही वहाँ से डिमपल दिखाई दे पाती थी उससे तीन स्चूल परे एक नाइट जीन्स पर स्कीवी धारी नौचवान लड़की अकेली बैठी कोई ड्रिंक चुसक रही थी उसके बाल कटे किया बार्मेन ने ड्रिंक सर्व किया सिगरेट रखते हो क्या जीत सिंग बोला येस सर बार्मेन बोला गोल्फलेक येस सर दो उसने जीत सिंग को सिगरेट का पैकेट दिया और एक सिगरेट सुलगाने में मदद की क्या अकेले है सर बार्मेन दबिस्वर में बोला हाँ कमपनी का इंतिजाम हो सकता है ऐसा क्या हाँ बार्मेन ने एक उड़ते निगा परे बैठी लड़की पर डाली और अर्थपोन भाफ से जीत सिंग की तरफ देखा बढ़िया जीत सिंग भी राज़दाराना लहचे में बोला हाँ चौकस हाँ फिट हाँ क्लीन हाँ जैसे वो भी वाली वो भी बोले का अभी क्या वांदा है सर वो क्या है कि मेरे को इधर किसी से मिलने का था किस से एक बड़ी उम्र के गोवानी से बड़ी उम्र के गोवानी आम आते रहते हैं इधर लाल चेहरा सफेद बाल सफेद फ्रेंच कर दाड़ी खूब लंबा चोड़ा तंत द्रोस्त, बार्मेन सोचने लगा, बोले तो मेरे को याद नहीं पढ़ रहा, कि उसने मेरे को इधर कर मिलना था, परसो मिलना था, या आज मिलना था, ऐसा काही, ज्यास्ती हो गया न, पहले बार में ड्रिंक किया, अभी इधर ड्रिंक करता है, ज्यास्ती हो गया, इस वास्त याद में लोचा क्या? हाँ, अभी समझा. तुम इदर का बार्मेन है ना? हाँ. इस टेम डेली इधर होता है? हर टेम डेली इधर होता है, सर? जैसा गोवानी भेडू मैं बोला, वैसा आज देखा इधर क्या? या कल, या परसो, या उससे पहले? नहीं, वो होता तो दिखाई पड़ता क्या? नोटिस में आता क्या? बराबर आता. चाही इधर आके बैठने की जगा किधर टेबल पर जाके बैठता? जैसा गोवानी तुम बोला बाब, वो खास, ऐसा भेडू कभी बे एंट्री मारता, तो मेरे नोटिस में आके रहता. पकी बात? सो टांक. कल ऐसा कोई भेडू इधर नहीं था क्या? अकेला या किसी के साथ? नको. फिर तो मेरे को ही डेट में लोचा, उसको आज आने का होईगा. छीक, बाब वो बाजू वाली लड़की? इधर की है क्या? हाँ. कल इधर थी? परसो इधर थी क्या? डेली अक़ा टैम इधर ही होती है बरो पर. मैं उसको ड्रिंक आफर कोरेगी, तो करे तो क्या बोलेगी? बोलेगी थैंक यू. मेरी तरफ से लगा. बार्मैन ने वोट का और टॉनी का एक ड्रिंक बनाया. उसे जीत सिंग की कोहनी के करीब काउंटर पर रखा और लड़की को इशारा किया. लड़की तत्काल अपने स्चूल पर से उतरी और मुस्कुराती इतराती, कुले जुलाती उसके करीब पहुंची. हलो, वो उसके साथ सटकर खड़ी होती बोली. जीत सिंग ने बार्मैन की तरफ देखा. बार्मैन उससे निगा मिलाए, बिना परेच चला किया. हलो, जीत सिंग बोला, और उसने ड्रिंक की तरफ इशारा किया. वोट का और टॉनिक. ठैंक यू. उसने गिलास उठा लिया. शियर्स. शियर्स. तफरी पसंद है क्या? वो उसके कंदे से अपना कंदा रगटता बोली. येस, पसंद है. मारता है क्या? अभी? हाँ. यही? उपर कैबिन, फरनिश्ट, नो प्रॉब्लम. अभी पहले ड्रिंक. उधर भी सर्विस. ड्रिंक सिधर ही चीक. तो उसके बाद? देखेंगा, सोचेंगा. अभी एक बात बोलो. पूछो. मेरे को गौर से देखो. क्या? मैं पैचान में आया क्या? यू मिन पहले किसी विजिट की वज़ा से? हाँ. नहीं. परसो भी मैं इधर था. उसके माथे पर बल पड़े. काफी टैम इधर था. अरली मॉर्निंग तक. बोम मारता है. परसो रात में अपने एक गोवानी फिरेंड के साथ और वो मराठा ब्रदर्स के साथ दादर के एक बार में मस्ती मारता था. उदर बार बंद होने के टैम तक पत्ते खेला. हैवी ड्रिंग किया. पौने एक बज़े उदर से नक्की किया. और ऐसा कोई मिड नाइट क्लब विजिट किया. काहे? और मस्ती मारना मानता था. और ड्रिंग करना मानता था. ओ, तो तुम अपने फ्रेंड्स के साथ इदर आया? याद नहीं, याद में लोचा. काली इतना याद है कि किसी एसिश मिड नाइट क्लब में गया. पर सो रात एक बचे के बाद किसी टैम, फिरेंड्स के साथ, एक गोवानी, एडवार्डो करके, जीट सिंग ने फिर उसका हुलिया दोहराया. दो मराठा ब्रदर्स, किशोर गोड बोले, मधुर गोड बोले. जीट सिंग ने उन दोनों का भी हुलिया दोहराया. अभी साला यात में लोचा, पता नहीं किधर गया था. इधर नहीं आया था. पकी बात? हाँ पकी बात, आया भी था, तो प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि मेरे को अपने उन फिरेंड्स से सेम बार में आज भी मिलने का था. अब मेरे को ये पकी होना मांगता है, कि नहीं मांगता, कि परसो राद भी मैं उन फिरेंड्स के साथ इधर इच था. नहीं था, लड़की जुझला कर बोली. पंड शायद, नो पंड नो शायद, नो नथिंग, तुम तो साला भीजा चाड़ता है. मैं जो साला इतना फैंसी आफर दिया, उसको इगनॉर करता है, और भेजा चाड़ता है, अभी कुछ मांता है, तो बोलो, वर्ना, वर्ना क्या, वर्ना ये, उसने अपना गिलास खाली किया, उसे बार काउंटर पर पटका, भून भुनाती हुई वहां से रुकसत हुई, औ इस बार उसकी तरफ पेट करके, जेत सिंग ने भी अपना गिलास खाली किया, और मेज ठक ठका कर, बारमेन का ध्यान अपनी और आकरशित किया, पुलजन पूर्ण भाव से परे जा बैठी लड़की को देखता, बारमेन उसके करीब पहुँचा, पसंद नहीं आई, वह ब लगाना मांगती है, रोकडा ज्यास्ती मांगती है, ऐसा तो शानता कभी नहीं, बिल दे, बोले तो मैं बात करे और, अब नहीं मांगता, किदर और जाना मांगता है, बिल दे, बिल चुका कर, जेत सिंग वापिस डिमपल के पास पहुँचा, उसने वहाँ पड़े अपने अंचुए जाम की तरफ तवज्जो नहीं दी, वहाँ का भी बिल चुकाया, और वहाँ से रुकसत हो किया, नीचे फाटक के पास उसे पहले वाला ही, कमेज पतलून वाला आत्मी मिला, जीत सिंग ने बतौर टिप, उसे एक सौ का नोट थमाया, तो वो खुश हो किया, उस पास बारों के चकर लगाने में सुबा के पास बच गए, कहीं से कोई उमेत अवजा जवाब नहीं मिला, हर जगा से यही को मिला, कि एडवार्डो के हुलिये वाला कोई गुवानी या गोडबले बंधुओं के हुलिये वाला कोई मरा था, पिशले तेन दिनों में वहाँ नहीं देखा गया था, डिम्पल को उसके घड छोड़ते वक, उसने उसे हजार हजार के दस नोट थमाए, ये क्या, वो बोली, तेरे को मालूम, लेकिन कोई वान्दा रही, बोला था फिस भरे का, वो कुछ शन नोट हाथ में था में हिच किचाती रही, फिर पांश नोट उसने जीत सिंग को लटा दिये, जीत सिंग की भवे उठी, घोड़े और घास की यारी वाली बात है, वो बोली, वरना मैं अपनी 100% डिसकाउंट वाली बात पर खरी उतरती, और 5 नोट भी नहीं रखती, अरे मैं बोला ना कोई वान्दा नहीं, मेरे को भी वान्दा नहीं अभी कहना मानो, अच्छी बात है, जीत सिंग ने नोट जेब में रख लिये, डिसकाउंट वाली फीस 5,000 रुपए, जमा 12,000 रुपए, जो 6 बारों में खर्च हुए, 5 घंटे का खर्चा 17,000 रुपए, माले मुफ्त दिले बेरहम, और पल्ले क्या पड़ा, सारी रात करके तबियत खराप की, गुरुवार 23 अप्रेल, सारा दिन जेत सिंग सोया रहा, दोपहर बात 3 बजे वो सोकर उठा, और नित्य कर्म और हलकी पेट पूजा से निर्वित हुआ, फिर उसने शेकर नवलानी को फोन लगाया, मेरे लायक कोई खबर सहब, वो बोला, है, जव वजे खार पहुँशना, और टेलीफोन एक्सेंज के सामने के कॉफिस हाउस में मेरे को मिलना, लाइन कट गई, निर्धारित समय पर निर्धारिस थान पर उसकी नवलानी से मुलाकात हुई, कॉफि, नवलानी ने पूछा, चलेगा सहब, जेत सिंग अदब से बोला, नव भी बोलो सहब, क्या बात है, तुम्हारे लिए एक खास खबर है, नवलानी संजीत की से बोला, वैसे भी जिसका जिकर टेलीफोन पर मुनासिब नहीं था, कोई, जेत सिंग संशक भाफ से बोला, फिक्र वाली बात है क्या सहब, हो सकती है, हो सकती है, हाँ भई, जो पुलि भाबत है, इसलिए हो सकती है, बात क्या है सहब, वो सब इंस्पेक्टर, अर्विन पावले, करब पुलिसिया है, जो कई बार कई थानों से ट्रांसफर किया जा चुका है, दादर थाने में ट्रांसफर से पहले, वहां के तब के SHO गोविलकर के अंडर, तार देव थाने मे था, वही इंस्पेक्टर गोविलकर, जिसका कोई तीन महीने पहले, जन्वरी के महीने में, गुरुवार, 29 जन्वरी, आखिर उसी ने तो उसे SHOOT किया था, मर्डर होके हटा है, जन्वरी के महीने में वो, सब इंस्पेक्टर अर्विन पावले, तार देव थाने में था क् नहीं, उससे बहुत पहले, पाच महीने पहले, अगस्त के महीने में, उसके वहां से ट्रांसफर हो गई थी, ओ, इसलिए वो जेत सिंग या उसके केस से, जाती तोर से वाकिफ नहीं, नाम से तो अब भी वाकिफ नहीं होगा, क्योंकि गोड बोले भाईयों को मैंने अपना नाम बदरिनाथ बताया था, इसी वज़ा से तो वो तुम्हारे से, तुम्हारी असलियत से वाकिफ नहीं, वो बदरिनाथ की परताल कर रहा है, और इस नाम के किसी नोन या अननोन क्रिमिनल के बारे में, कोई जानकारी हासल करने की कोशिश कर रहा है, अपने इस कोशिश म अगर तार से तार चुड़ गए और उसे सूच गया कि तुम जीत सिंग हो और कौन से जीत सिंग हो तो जीत सिंग बुरा होगा तुम्हारे लिए क्यूं सहब? अरे वो तो बद्रीनाथ के खिलाफ ही कोई केस खड़ा करने की फिराप में है कैसा केस? और ड्यूटी पुलिस आफिसर पर हमला करने का केस उसको उसके ड्यूटी करने से रोकने का केस मैंने कब हमला किया? जीत सिंग घबरा कर बोला मैंने कब उसको ड्यूटी से रोका? जब वो ऐसा बोलेगा तो उसका मुँ पकड़ कर दिखाना साहप ये तो जुल्म है पुलिस के लिए ऐसा जुल्म क्या नहीं बात है साहप गरीब मार है जो जब होगी तो ऐसी मार तुम्हें पहली बार नहीं पड़े की बरोबर बुला साहप और ये हाल तब है जबकि उसे अभी असलियत का कोई इमकान नहीं साहप आपको ये सब कैसे मालूम है मेरे से मिला था दो पहर में आफिस में पहुँश किया था क्यूं कल पैरामाउट में तब मैं भी तो मौजूद था जब तुमने उसे हूर दी थी वो जब पीछे लपक रहा था तो मैं उसकी राह में जो आ गिया था उसे कल तो नहीं सूझा लेकिन आज शक जाहिर करके गया कि ऐसा मैंने खास तुम्हारी खातिर तुम्हें निकल जाने का मौका देने के लिए किया था आपने क्या बोला साहप यही कि उसका शक बे बुनिया था मैं तो महस हैलो बोलने के लिए उसके रूबरो हुआ था साहप जब आप उसे जानते नहीं थे तो हैलो का क्या मतलब किसी और का धोगा हुआ उसे कोई और समझा और सामने आकर हलो बोला फिर पता चला कि वो वो नहीं था जो मैं उसे समझा था तब रास्ता छोड़ा हाँ सौरी बोलकर लेकिन उसको इतना अटकाई रखने के बाद की तुम निकल लेते वो आप तक कैसे पहुँच किया साहप क्या साहप जब आप उसे नहीं जानते थे तो बोले तो वो भी तो आपको नहीं जानता होगा उसने एकशन उस बात पर विचार किया भाई फिर बोला वो मेरी सूरत से वाकिफ होगा वाकिफ होगा या बात में जानी पहचानी लगी होगी क्योंकि किसी पुलिसिये का किसी पेड़ी के बाबत जानता होना कोई बड़ी बात तो नहीं बाद में उसने इस बाबत परताल की होगी तो जाना होगा कि मैं कौन था और कहां पाया जाता था बरोबर बोला सहब पर आप से मिलने आया तो ये ना पूछा बल्कि जिद ना की कि आप क्या मेरे को जानते थे पूछा जिद करके पूछा आपने क्या जवाब दिया सही जवाब दिया बोला मैं किसी बत्रीनात को नहीं जानता था सहब आगे कभी जिद सिंग की बाबत पूछेंगा तो क्या बोलेंगा तब जूड बोलना मुहाल होगा क्यूंकि उसका मेरे से तुम्हारी बावत पूशने आना इस बात का सबूत होगा कि वो इस बात की परताल और तज्दीक करके आया था कि मैं तुम्हारी से वाकिफ था ओ, जीत सिंग, तुम्हें उससे पंगा नहीं लेना चाहिए था अब जो हो गया सो हो गया साहब, अभी आगे का बोलो साहब मेरे को कोई राय दो, कि मेरे को आगे क्या करने का है तुम्हें खबरदार रहना होगा, और हर चंद कोशिश करनी होगी कि आइंदा कभी तुम्हारी उससे कैसे भी कोई लाइन क्रॉस ना हो मैं नहीं जानता कि ऐसा अंजाने में हुआ या तुमने जान बुश के किया लेकिन तुम्हारे हक में ये एक अच्छा काम हुआ कि तुमने उसे अपना फर्जी नाम बताया आज कल तो नौन क्रिमिनल्स का कम्प्यूटर में भी रिकॉर्ड होता है तुमने अपना असली नाम बताया होता तो अभी तक तुम्हारे बारे में वो सब को जान चुका होता जो कि इंस्पेक्टर गोविलकर मरहूम जानता था क्या जान चुका होता मेरे पर कोई चार्च नहीं है कोरट ने भी मेरे को बरी किया है सहब एक बार कोट से बरी हो जाना, दुबारा गिरुफतारी ना होने का लाइसेंस नहीं बन जाता, गोविलकर के केस में दम था, लेकिन तुम्हारी खुश किसमती से केस कोट में ठहर नहीं पाया, क्यूंकि केस को मजबूती देने के लिए वो मौजूत नहीं था, उसका कतल हो ग गए, पुलिस का चश्म दीद गवा, तुम्हारा हिमायती निकल आया, तुम्हारे हक में मुकर गया, इसलिए तुम चूट गए, इस बार तुम्हारे खिलाफ केस खड़ा हुआ, तो जो वो गवा तुम्हारे खिलाफ होंगे, उनमें से एक वो होगा, जिसकी दूसरे की कि तुमने नाक तोड़ी थी, जब वो दोनों भाई, तुम्हारे खिलाफ गवाही देंगे, कि तुमने उनकी मौचोदकी में एक पुलिस सदिकारी पर हमला किया, मेरे को कबोल की नहीं किया, तो किसी के हिलाई नहीं हिलेंगे, ये तो अंधेर है साहब, है तो सही भाई, लेकिन जैसे तुमने एक बार इंस्पेक्टर गोविलकर के अंधेर का मुकाबला कर लिया, वैसे हर बार नहीं कर सकोगे, तुम क्यों होगे, कर सकते हो, तो मैं तुम्हें ऐसा करने की राय हर्गिस नहीं दूँगा, पिछली बार तो तुम्हें डी-एस-पी प्रधान ने बचा लिया, इस बार कोई उंच नीच होई, किस के साथ, तुम्हें मालूम है किस के साथ, जीत सिंग खामोश रहा, तो इस बार कौन बचाएगा, तारदेव ठाने में इंस्पेक्टर गोविलकर के हाथो, तुम्हारी जो डंडा परेड होई थी, वो इतिफाक से, महज इत मिनिस्ट्री, बात पुलिस कमिशनर तक पहुँच गई थी, और तुम बच गई थे, इस बार पुलिस के हत्ते चड़े तो किसी को कानों कान खबर नहीं होगी, कि तुम्हारे साथ क्या भी थी, क्या गलत कहा मैंने, नहीं साहप, दरिया में रहकर मगर से बैर नहीं चल सकत मेरे भाई, तुम मामूली ताला तोड बड़े मवालियों से टकर नहीं ले सकते, बड़े मवाली, पुलिस वाले, किसी ने ऐसे ही तो पुलिस को गुंडों की और्गनाइस्ट जमात नहीं कहा, अकेला चना भार नहीं फोट सकता, मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं साहप, मैं मैं पूरी कोशिश करूँगा कि पुलिस से, खास तोर से सब इंस्पेक्टर अर्विन पावले से, हमेशा नहीं तो फिलहाल, मेरी लाइन क्रॉस ना हो, पर नेडवार्डों का कच्रा करने वालों को मैं नहीं छोड़ने का, बले ही मेरे साथ कुछ भी बीते, इसलिए अब ये टॉपिक छोड़ कर, मिडनाइट क्लब करके जो ठीये चलते हैं, उनकी बात करो, कुछ मालूम पढ़ा क्या साहब? हाँ, दाइन बाइन पूश्टाच से कुछ तो मालूम पढ़ा है, ऐसे कलब्स को पेट्रोनाइस करने वाले कुछ लोगों का पता मैंने निकाला था, और उन्हें थामा था, बहुत जनों ने बहुत से ऐसे ठीयों का जिक्र किया, लेकिन तकरीबन लोग ठीक से उनका पता चिकाना नहीं बता सके, बोले, नशे में भूल गए, किसी को खाली इलाका याद था, किसी को बिल्डिंग की पहचान थी, लेकिन ये नहीं याद था, कि वो कौन से इलाके में थी, कितने तो बोले कि टैक्सी वाला लेके गया, पता नहीं किधर पहुंचा आया, ओ, फिर भ बोलो सहब, एक ड्रीम लेंड है, जो कि कुरला में लेबर कैम्प रोड पर है, दोसरा इधर खार में ही, कुलकर्णी चौंक में रूबी बार है, तीसरा कोटनीस रोड, माहिम पर इस्चन क्लब है, उसको छोडो सहब, उधर कल रात में होकर आया, अच्छा, मेरा फिरेंड उधर नहीं ले जाया किया था, कैसे मालूम, खुद जाके पक्की किया ना, पता कैसे जाना, जीत सिंग ने बताया, उन पांच और ठिकानों की बाबत भी बताया, जिनकी फिराख में उसने सारी रात खोटी की थी, भई, तुमने तो कमाल कर दिया, इसलिए मेरी कार से परे किधर थी, दूसरे, मालूम पड़ा भी तो हाथ तो कुछ नहीं आया, आएगा, दिर निश्चे से जो काम किया जाए, उसका फल हमेशा मिलता है, चौथा ठिया बोलो सहब, अब तो तीसरा ही समझो, क्यूंकि एक तो खारी छोगिया, उस ठिये का नाम नोबल हाउस है, वो वरली में ग्लोब मिल रोड पर है, ग्लोब मिल रोड पर, उस सिरे पर है जिधर की पोचखाना वाला रोड है, इसलिए समझो कि एस्चोरिया नाम के तुम्हारे वाले, उस ठिये के, जहां कि कल रात तुम होकर आए हो, करीब ही है ये नोबल हाउस, नवलानी ने उसे एक दोहरा किया हुआ कागस सौंपा, इन तीन ठियों के नाम पते इस कागस पर दर्च है, रख लो, काम आएगा, मैं और ठिकानों का पता लगाने की कोशिश करूँगा, लेकिन इन तीन में से तुमने क्या जाना, मुझे बोल के रखना, तुम्हारा मतलब इन में से ही किसी मे हल हो गया, तो मेरी आइंदा पर्टाल गैड़ जरूरी होगी, क्या तुम समझे मेरी बात? समझा सहब, दाखिले का तरीका तुम्हें बतानी की तो अब जरूरत ही नहीं है, क्योंकि दाखिले का तरीका तो तुमने खोद ही इजात कर लिया है, फिर भी सहब, आप बताते तो क्या बताते? मेरे सुनने में आया है कि ऐसे ठीयों पर एक्स्ट्रा बार्मेन की जरूरत हमेशा होती है, कहीं जाके बोलोगे कि एक्स्पिरियंस बार्मेन हो, पार्ट टाइम या फुल टाइम जॉब की तलाश में हो, तो भीतर जाने से कोई नहीं रोकेगा. बढ़िया पावले के सामने इस बात का जिक्र नहीं किया, कि तुम्हारे पास गन थी, वरना तुम वहीं धर लिये गए होते. पोजेशन ओफ एलेगल अनलाइसेंस वेपन इस अ क्राइम. इस बाबत आइंदा में हमेशा बहुत खबरदार रहूंगा साहप? हाँ जरूर. साहप, कला बोला की घोर पड़े ब्रदर्स, अब मेरे को ढूने नहीं मिलेंगे, फिर भी मेरे को ढूनना हो तो मेरे को क्या करना मांगता है? नवलानी ने उस बात पर कुछ शन विचार किया. भाई, फिर बोला, सब इंस्पेक्टर पावले से उनका कोई गहरा लिंक है, ये तो निश्चित है, मैं पावले की वाच का इंतिजाम करूंगा, वे दोनों पावले के कॉन्टेक्ट में होंगे, तो मुम्किन है पावले की निगा बिनी से उनका पता चल जाए. मेरे पास उनका लैंड लाइन नंबर है, साहब, ये मालुम किया जा सकता है कि वो नंबर किधर चलता है? आसानी से मालुम किया जा सकता है, लेकिन ये बात उन्हें भी मालुम होगी, इसलिए तुम्हारा ये सोचना नादानी है कि अभी भी वो उस पते पर बने हुए वो तो कब के वहां से निकल गए होंगे? साहब, सब इंस्पेक्टर पावले पर वाच आप खुद रखेंगे, उसकी बाबत जो जानकारी निकालने को आप बोले, वो आप खुद निकालेंगे क्या? नहीं भाई, इतने सारे काम मैं अकेला कैसे कर सकता हूँ? तो, एक आद जब राव पटवर्धन है, पुलिस के महकमे में DCP है, काफी अरसे से मुलाकात नहीं हुई, इसलिए ये नहीं मालूम कि आज कल पोस्चिंग कहा है, लेकिन उससे कोई फर्ट नहीं पड़ता, मेरे को उसके घर का पता मालूम है, मैं उससे वहीं जाकर मिलूंगा. क्या वो हेल्प करे का साहब? बराबर करेगा, किसी वज़ा से मेरा एहसान मानता है, इसलिए मुझे यकीन है कि मेरे कैसी भी मदद से इंकार नहीं करेगा. ओ, अब तुम वन्स फो आल अपना इरादा बोलो. कैसा इरादा? तुम्हें यकीन है कि तुम्हारी गोवानी फ्रेंड की दुर्गत के लिए वो दोनों गोट बोले ब्रदस जिम्मेदार नहीं हो सकते. लिहाज़ा तुम्हारे फ्रेंड के साथ जो भी थी, उनके उस से किसी मिड़नाइट कलब में अलग हो जाने के बाद भी थी. अब फर्स करो कि आखिर का तुम उस मिड़नाइट कलब का पता पा लेते हो और उन भीडूओं के भी शिनाख कर लेते हो जिनोंने बकॉल तुम्हारे तुम्हारे फ्रेंड का कच्रा किया तो उसके बाद उसके बाद तुम क्या करोगे? मालूम नहीं, जब ये सब हो जाएगा तो सोचूंगा साहब. तुम बात को टाल रहे हो, तुम्हे अभी सब मालूम है, तुम यकीनन इस बाबत पहले ही कोई निश्चे किये बैठे हो, क्या है वो निश्चे? जीत सिंग ने उतर नहीं दिया. जीत सिंग, मेरे सामने खामोश रहना बेमानी है, दाई से पेट चुपाने की कोशिश है ये. जी, ये न भूलो कि मैं वो शक्स जिससे तुमने कभी कुछ नहीं चुपाया. तुम जन्वरी की उन्निस तारीक सोमवार का वो दिन याद करो, जब तुम मेरे आफिस में मेरे से मिलने आई थे, और तुमने अपनी जुबानी कबूल किया था, कि सुश्मीता से दस लाग का वादा करने के बाद से, तुम न जालिया इजाफा भी हुआ ना? हुआ, जीत सिंग दबिस्वर में बोला, तीन और किये, स्कोर बारा हो गया. जब एडवार्डो के हमलावरों का पता पालोगे, तो वो तेरह, चौधा, पंदरह हो जाएका? नहीं. दाई से पेट चुपानी की बाबत अभी मैंने क्या बो देती, इस बात से सबक लो. क्या सबक लो सहब? डोंट पुश यूर लग, तकदीर का इम्तिहान ना लो. ठीक है सहब, जब उन जालिमों का पता चल जाएगा, तो मैं एडवार्डो को बोलूँगा, मर चुका होगा, तो उसकी रुख को बोलूँगा, कि वो उनके खिलाफ F.I.R. दर्च कराए, और इंसाफ होने का इंतिजार करे, और अपने गौट से दुआ करे, कि वो तब तक उसे अपने पास ना बुलाए, जब तक इंसाफ ना हो जाए, ऐसा होना नहीं दिखाई दे, तो वसीयत करके जाए, कि इंसाफ हो चुकने पर, उसके फर्मान का पर् बहुत करवाहट है तुम्हारे मन में मुल्क के काइदे कानून के लिए, खाम का है क्या साहब, बावजुद इसके कि जिस इंसाफ से तुम्हें शिकायत है, वो तुम्हारा हुआ होता, तो अब तक बारा बार फांसी पर जुलाए जाने के हगदार पाए जाते, बावजु इसके कि दुश्मनों की लाग पैंतरे बाजियों के बावजुद केकी मिस्तरे का इंसाफ तुम्हारी आँखों के सामने हुआ और सबने सजा पाई, बोनी जादव उम्र कैद काट रहा है, उसका बाप चगन जादव गोली खाके कुते की मौत मरा, बड़ा बटाटा उम्र कैद काट रहा है, उसका सर परस्त नेता मदुकर साब ले, उसी के हातों गोली खाकर मरा, ये इंसानों को समझाने की बाते हैं साहब, इंसानों के समझने की बाते हैं, मैं इंसान किधर है, मैं तो जानवर है, तुम ऐसे नहीं हो जीत सिंग, ऐसे होते तो तुमने इस बात क परवा नहीं की होती कि एडवार्डो के साथ क्या बीती थी उसकी दूरदर्शा पर यू नहीं तडपे होते जैसे जो उसके साथ बीती थी वो तुम्हारे साथ बीती थी तुमने खुद कहा था कि केकी मिस्तरी के साथ हुए जुल्म ने तुम्हारे में आदमियत जगाई थी उसकी अपाहिच बीवी का बेन बियाही नौजवान बेहन का ख़याल करके तुम्हारे भीतर कुछ होता था सुश्मिता से जिंदकी का सबसे बड़ा धोगा खा कर तुमने कभी पुरसूमल का कुछ बिगाडने का ख़याल नहीं किया बारा खून करने वाले ने ये नहीं सोचा कि पुर्सूमल का कतल करके तुम सुश्मीदा को विद्वा बना सकते थे और उस पर फिर अपना क्लेम लगा सकते थे जीत सिंग तुम खराब आदमी नहीं हो बटके हुए आदमी हो गुम्रा हो तक्दीर की ऐसी ठोकरे खाए आदमी हो कि भले बुरे की तमीज़ खो बैठे हो तुम सहब जरा चुप करो नवरानी खामोश हुआ इस लेक्चर का मतलब क्या है मकसद क्या है आप चाहते हैं मैं एडवार्डो को मौत की देहलीज पर पहुंचाने वालों की तलाश का खयाल छोड़ दूँ और जाकर उसके सिर्हाने बैठ कर उसकी मौत का इंतिजार करूँ बलकि उसके भी क्या जरूरत है कमेटी वालों का जहर भरा निवाला खा कर कोई आवारा गर्थ कुटा मरा या वाल पोई से परुपकार करने आकर गौड की भेड बन कर गौड डेट करने आकर बुड़ा गौवानी एडवार्डो मरा एकिच बात जो औरत मेरे को बोली कि अगर मैं उसको दस लाक रुपया दूँ तो वो जिन्दगी भर मेरे पाउं धो धोकर पियेगी बात में बोली कि वो औरत वो हैच नहीं वो तो मिसिस चंगुलानी है इजदार सेट की इजदार सिठानी है उसका मेरे जैसे चिंच पोकली के मैले से क्या मतलब इंस्पेक्टर गोविलकर ने अपने थाने में बंद करके मेरे को जानवर का माफिक पीटा मा बेहन का गाली दिया एक ऐसे भीडू को शूट करने के लिए मजबूर किया जिसको मैं जानता तक नहीं था वामदा नहीं केकी मिस्त्री की गल्फ्रेंड हत्यानी के के लिए उसका कतल करने वाला बड़े बाप का बेटा बड़े नेता का भांजा बोनी जादव नाम का सरकारी सांट छुट्टा घूमता था क्योंकि इंस्पेक्टर गोविलकर को पक्की की उसने आत्मरक्षा के लिए केकी पर गोली चलाई कानून की नात पर मक्की नहीं ब आपको घर से बुला कर घर के सामने इस बुरी तरह से ठोका गिया कि नर्सिंग होम के आईसेउ में आँख खुला क्योंकि आप केकी के कतल की तफ्तिश करता था आपका फिरेंड बरे अकबार का बड़ा रिपोर्टर पंकर जहलानी डिबे की जूटी कंप्लेंट पर हवाल क्योंकि वो केकी के कतल का सच अपने चापे में चापता था चगन जादव जैसा गोदी मजदूरों का बड़ा ने था अपने कमीने मुश्रिम पिल्ले बोनी जादव को लेकर सरे आम लारा रिबेलों को टपकाने पूना पहुंच किया क्या कोई वांदा नहीं इंसाफ दो धारी तलवार है जो गरीब की मुंडी काटती है अमीर की हिफाज़त करती है ऐसा इंसाफ कौन मांगता है साहब अब तो तुम लेक्चर देने लगे जीते साहब उपर वाले ने इधर जीत सिंग ने अपनी पेशानी को चुआ इधर लिख के रखा कि आइंदा क्या होने का जो वो फिक्स किया वही छोने का जो उसने जीत सिंग के वास्ते फिक्स किया वही छोने का जीत सिंग क्या कर सकता है जीत सिंग क्या होने से रोक सकता है जो होगा देखेगा जो नहीं होगा उसके होने का वेट करेगा वाच करेगा अभी जाता है थैंक यू बोलता है साहब नवलानी के दुबारा मुख खोल पाने से पहले वो उटकर चला गिया पीछे नवलानी ने एक गहरी सांस ली और वेटर को बिल के लिए इशारा किया जीत सि अस थी ऐसे कैसे बितेगी वो चिंतित भाव से बोला डॉक्टर ने अनभिग्यता से कंदे उचकाई ये उसके मुँपर प्लास्टिक का खोपा सा क्या चड़ा हुआ है पहले तो नहीं था रैस्पिरेटर है बोले तो पेशन्ट सांस लेने में दिक्कत महसूस कर रहा था इसलिए ऑक्सिजन लगाई गई है इससे सांस बढ़िया करकी आती है क्या हाँ इसे बढ़िया अस्पताल में कब शिफ्ट किया जा सकता है अभी नहीं अरे पूछता है कब कल पता करना DCP पतवर्धन का आवास शिवाजी पार्ट के इलाके में सिंदू हाउसिंग सोसाइटी के नाम से जाने जाने वाला एक रेजिडेंशिल कॉम्पलेक्स के एक तीन कमरों के फ्लैट में था नवलानी पहले तस्दीक करके वहाँ पहुँचा था कि वो अपने फ्लैट पर मौजूद था कोई टाइम था जब पतवर्धन एंकाउंटर स्पेशलिस्ट माना जाता था और कितने ही भाईयों और सुपारी किलर्स की मौत की वज़ा बना था छे साल पहले ऐसे एक एंकाउंटर के दौरान वो चाती में गोली खा गिया था जिसकी वज़ा से उसे एक महीना अस्पताल में और चार महीने घर के बिस्तर पर काटने पड़े थे जब उठकर अपने पैरों पर खड़ा हुआ था तो अपनी नॉर्मल पसंदिदा ड्यूटी के काबिल नहीं पाया गिया था उसे पुलिस हैट क्वाटर में डैस्क वर्क पर लगाया गिया था और इनाम के तौर पर पुलिस मैडल और एसीपी से डीसीपी का प्रोमोशन मिला था उसके फ्लैट कर ड्रॉइंग रूम ऐसे कई मैडलों ट्रॉफियों से सजा हुआ था जो उसे अपनी नौकरी के दौरान वक्त वक्त पर मिले थे उसकी पत्नी ने नौवलानी को जब ड्रॉइंग रूम में उसके पास पहुँचाया तो नौवलानी ने उसे एक चमड़ा मड़े रिक लॉइनर पर पसरे पाया बैठे बैठे ही उसने नौवलानी से हाथ मिलाया और करीबी सोफे पर बैठने को कहा पत्वर्धन उम्र में 54-55 साल का था सूरत से तंद्रुस लगता था लेकिन नौवलानी जानता था कि छाती में लगी गोली के बाद से उसे ज्यादा हलचल की एक्जर्शन की मना ही थी कैसे हो भाई? पत्वर्धन बोला बढ़िया नौवलानी बोला आप सुनाईए इदर भी ठीक ही है धन्दा कैसा है? आप वाला जवाब देता हूँ पत्वर्धन साहब ठीक ही है पत्वर्धन तनी खसा फिर बोला कैसे आए? वैसे ही जैसे प्यासा कुएं के पास आता है ओ, तो मेरे लिए कोई खिद्मत है? दर्खवास्त है, आप से मदद की कैसी मदद? एक प्रॉब्लम है कैसी प्रॉब्लम? मेरा एक क्लाइंट है, जुसका एक पुलिस वाले से थोड़ा पंगा पड़ गया है कैसा पंगा? कौन है पुलिस वाला? पुलिस वाले का नाम अर्विन पावले है सब इंस्पेक्टर है दादर थाने में पोस्चिट है पंगा ये है कि तीन दिन पहले सोमवार की रात को मेरे क्लाइन के बाहर से आए एक खास दोस्त को इस बुरी तरह से पीटा गया था कि तभी से वो अस्पताल में पड़ा और गोड़ बोले और मधुर गोड़ बोले नाम के वो भाई है जो की ऐसा जान पड़ा है कि प्रोफेशनल कौन मेन है और जो कुछ बार टेंडरों की मदद से अपना खेल खेलते हैं कैसा खेल कैसे खेलते हैं उनके साथ हैंड इन गलव बार मेन ऐसे किसी भीडू पर खाई देता हो ऐसे भीडू की वो गोड़ बोले ब्रदर्स को खबर करता है वो आकर उस भीडू से जारी गाटते हैं और या तो ताश के किसी गेम में उसे उल्लू बनाते हैं या उसके नशे में होने का फाइदा उठा कर वैसे ही अंटी से माल निकाल लेते हैं भाई ये में और कॉन में की मिली भगत का गेम है तो इसमें उस पुलिस वाले का क्या दखल है दखल तो जान पड़ता है लेकिन उसके बारे में यकीनी तोर पर कुछ नहीं कहा जा सकता दखल कैसे जान पड़ता है मेरे क्लाइंट ने खोद अपनी कोशिशों से दादर के एक बार मे इन कॉन मैन को तलाश कर लिया ठा और उनको घेर कर उनसे रूबरु हुआ था उनमें से एक जना टॉलिलिमे टॉائलिट पे जा के पुलिस को फोन लगाने में कामियाब हो किया था फोन कॉल के जवाब में जो पुलिस वाला वहां पहुंचा था वो सब इंस्पेक्टर क्यों आई थी क्लाइंट रोबरू होके ताकत बताता था क्या फ्रेंड के लिए फिक्रमन था इसलिए भाव खा गया ना हम तब तुम कहा थे वही था सब इंस्पेक्टर के वहां पहुंच जाने में प्राब्लम किधर है पटवर्थन साहब वह वहां तफ्तेश के लिए नही के लिए या उसे रोकने के लिए नहीं पहुंचा वो गोड बोले ब्रदर्स को वहां उनकी संकट की घड़ी से निजात दिलाने के लिए पहुंचा उस टाइट सिच्वेशन से जिसमें वो फसे हुए थे उनको निकाल ले जाने के लिए वहां पहुंचा उसने मेरे क्लाइ क्लाइंट ने इस बाबत उसे खूब हूल दी। I dare you किस चाइल से। Exactly। क्लाइंट कौन है। हल आपका सताया एक भीडू है, जो अपने जिगरी दोस के अन्जाम से परिशान है। हलकान है। बोले तो आपे से बाहर है। हम। तो तुमारा खयाल है कि कोई मिली भगत है। तो वो उन दो कौन मैन भाईयों और बार मैन के बीच ही नहीं है। उन में और पुलिस वालों के बीच भी है। तमाम के साथ ना सही। सब इंस्पेक्टर पावले से तो उनकी कोई सांट कार्ट, कोई अंडरस्टेंडिंग बराबर है। वरना क्यों वो गोली की तरह उनकी इमना इमदात के लिए वहां पहुँचा। और पहुँचकर इमदात के इलावा कुछ नहीं किया। ठीक। उन गोड़पोले ब्रदर्स के बारे में क्या जानते हो। खास कुछ नहीं, सिवाए इसके की कौन आर्टिस्ट है। और आप चाहें तो चुटकियों में मालूम कर सकते हैं कि इस सब इंस्पेक्टर पावले की उनसे क्या सेटिंग है। छीक है मैं मालूम करूँगा। ठैंक यू सर। किसी और पुलिस वाले पर ऐसा शक हो तो अभी बोलो। फिलहाल किसी और की मुझे कोई वाकफियत नहीं। हम्... अभी हेड़क्वार्टर में ही हैं। बैठता वहां हूँ, लेकिन काम नौर्थ डिस्ट्रिक्ट का देखता हूँ। फिर तो आपको परताल में कोई प्राब्लम नहीं होगी, क्योंकि दादर थाना उसी डिस्ट्रिक्ट में आता है। ना आता होता तो भी एक सब इंस्पेक्टर को चेक करने में एक DCP को क्या प्राब्लम आ सकती है। बराबर बोला, अभी रिटायर्मेंट में टाइम है क्या? पांच साथ से उपर है भाई? ओ! लेकिन मैं प्री मेच्चूर रिटायर्मेंट के बारे में सोच रहा हूँ। बीवी की जिद पर बोलती है बहुत नौकरी कर ली, VRS के लिए अपलाई कर दो। बात तो ठीक है मैडम की? अब बोलो क्या पी होगे? जो आप पिलाएंगे? ये मेरी पसंद का जवाब है, अब ठीक के बैठे रहो। नवलानी से हासिल जानकारी का नतीजा, जो तीन कलब उस रात जीत सिंग का निशाना थी, उनमें सबसे पहले जीत सिंग ने ड्रीम लैंड को चुना, जो की लेबर कैम्प रोड कूरला पर थी, वो एक ऐसी छे मनजिला इमारत निकली, जिसके प्रवेश्ट पर कोई अपन लोबी थी, जिसमें लिफ्टों के करीब एक दर्बान बैठा था, जीत सिंग उसके करीब पहुंचा, ड्रीम लैंड वो धीरे से बुला, दर्बान ने खामोशी से एक उंगली उठा दी, सेडियों के रास्ते जीत सिंग पहली मनजिल पर पहुंचा, वहां के एक कोन पर उम्र का टकला था, जीत सिंग ठिटका, उसने एक उर्ती निगा, उनकी तरफ डाली और चेहरे पर अनिश्चे के भाव लिए, खामोश खड़ा रहा, टकला कैबिन से बाहर निकला और उसके करीब पहुंचा, क्या, वो धीरे से बोला, टैम हो गया क्या, जीत सिंग भी वैसे ही धीरे से बोला, टैम, कौन सा टैम, अरे बार का, मेड नाइट कलब का, ड्रीम लैंड का, कौन बोला इधर कोई कलब है, अरे कोई बोला तभी तो आया, क्या बोला, क्यूं आया, मैं बार्मेन है, कोई मेरे ज़सा ही भेड़ी मेरे को इधर भेजा, काहे, जौब मा का क्या हुआ छूट गया क्या नहीं करता है पर उधर पार टाइम जॉप है जिससे गुजारा नहीं चलता दूसरा पार टाइम जॉप मांगता है पहला किधर है पैरा माउंट दादर इधर आने को कौन बोला उधर का बार्मैन नाम बोले तो किरपेकर माधवराव किरपेकर क किधर रहता है जामबुवारी धोबी तलाब तब कहीं जागर टकले की तियोरी हटी लिफ्ट से पांचवे माले पर जाने का वो बोला जाके शैटी को पूछने का सेहमती में सिरहिलाता जेत सिंग लिफ्ट में सवार हुआ और उपर पहुँचा वहाँ उसे मालुम हुआ कि उसका वहाँ पहुचा होना ही दाखिले के लिए काफी था शैटी के नाम ने और उसके बारमेन होने ने तो जैसे स्पेशल एंट्री परमिट का काम किया एक बार भीतर पहुँच जाने के बाद वो भीड का हिस्सा बन गया मेहमानों में मेहमान बन गया जो कि 50-60 से किसी कम नहीं थे माहुल बना कर उसने बारमेन से दो वेटरों से एडवार्डो की बाबत दर्याफ्त किया नतीजा सिफर निकला एक बचे के बाद वो कुलकर्णी चौक खार पहुचा जहां की रूबी बार था वहां का माहुल इंतिजाम ऐसा था कि दाखिला पाना साफ केड़ की खेर जान पड़ा वहां एक बंदरवाजे पर तीन बाउंसर थी और वहां आवा जाही ऐसी मुत्वातर थी जैसे की वो कोई लीगल ठीया था और टाइम रात के एक बजे के बाद का नहीं शाम का था वहां किसी को किसी एक्शन का खौफ नहीं जान पड़ता था दूसरी हतोत साहित करने वाली बात ये थी कि उसके सामने कोई भी इकलौता शक्स दाखिला पाने का तमनाई बंद कर वहां नहीं पहुँचा अब वो महसूस कर रहा था कि उस रोज भी डिमपल को उसके साथ होना चाहिए था आखिरकार वो दर्वाजे के करीब पहुँचा अब ए मेरे को कोई बोला कि इधर नहीं मांगता बात मेरे को पैरा माउंट का बार मैं किर पेकर पक्की करके बोला कि अरे बोला ना नहीं मांगता जीत सिंग को वहां से हटना पड़ा लेकिन इतनी आसानी से टल जाने का उसका कोई इरादा नहीं था उसने सड़क पार की और वहा प्रतिक्षा करने लगा 15-20 मिनट योही गुसरे जिसके दौरान उसने वहां काफी आवा जाही देखी फिर एक टैक्सी वहां पहुंची और रूबी बार के दर्वासे से काफी परे सडक की उसकी और वाली साइड पर आकर रुखी तीन पैसेंजर उसमें से बाहर निकले जिन उनके करीब पहुंचा उसने देखा मर्द कोई 45 साल का था जो की काली पतलून, सफेद कोट और उसके नीचे कॉलर वाली सफेद कमीज यूँ पहने था कि आगे के चार बटन खुले थे और उसकी चाती पर लटकी आधा कीलो की सोने की चेन दिखाई दे रही थी माई लाएं तीस के पेटे में थी, एक दुबली थी जो की जालर वाला ब्लाउस और गुटनों तक आने वाली सकर्ट पहने थी दूसरी भारी बदन वाली थी, फिर भी जेन्स जिसमें वो फसी जान पढ़ती थी और वैसे ही टाइट कुलों तक आने वाला कॉलर वाला कोट पहने थी तीनों नशे में जान पढ़ते थे, जेन्स वाली की जेद सिंग से निगाह मिली तो वो खाम खां हसी हलो, जेद सिंग जबरन मुस्कुराता बोला हलो, मुस्कुराहट का जवाब उसने खनक्ती हसी में दिया रूबी बार में जाने का है क्या? है ना, एनी प्रॉब्लम? तुम लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं, मेरे को प्रॉब्लम क्या? वो जो गेट पर खड़े हैं, वो किसी अकेले भीडू को भीतर नहीं जाने देते मेरे को बहुत जरूरी करके भीतर जाना मांगता का है? एक फिरेंट से उधर मिलने का था, वो भीतर इंतजार करता होईगा उसको कैसे जाने दिया भीतर? उसके साथ तुम्हारे जैसी खूब सूरत लड़की थी मैं लड़की? वो मुदित मन से हसी मैं खूब सूरत अरे, राजवानी साहब, सुनता है कम ओन, मर्द उतावले स्वर में बोला मूव इट अभी अभी जीन्स वाली फिर जेत सिंग की और अकरशित हुई इस बार उसने एक खोच पूर निगा उस पर सेर से पाउं तक दोड़ाई और फिर बोली अभी क्या मांगता है? मेरे को जेत सिंग बोला अपने साथ भीतर चलने दो राजवानी साहब तुम्हारा उदर का खर्चہ काहे करेगा? मैं करेगा न अपना सबका खासत आफसे तुम्हारा काहे मैं क्या पसंद है? बहत ज्यादा राजवानी साहब सुपारी लगा देगा साहब ऐसा नहीं करेंगे वो तो उसने skirt वाली की तरफ गुपत इशारा किया उदर fit दिखाई दे गया क्या जीत सिंग हसा ओके चलो बट माइंड इट उदर first two rounds to stand करेगा मन्जूर नाम बोलो नाम नाथ भी नाथ मैं Florence बेबी दीपल राजवानी साहब तो राजवानी साहब है ही हलो हलो चलो चारो आगे बढ़े दर्वाजा करीब आया तो जीत सिंग ने अपनी एक बाँ Florence की कमर में डाल दी उसने कोई एतरास नहीं किया उल्टे वो उसके साथ सट कर चलने लगी इस बार गेट पर तीन की जगत दो बाँसर दिखाई दिये दो में एक वो था जिसने उसे भीतर बार मैं की जरूरत को नहीं मांगता बोला था उसने राजवानी का अभिवादन किया जिसका मतलब था कि राजवानी वहां का रैगुलर था जीत सिंग ने भर सक लाजवानी की ओट में सरकने की कोशिश की लेकिन उसकी निगा जीत सिंग से मिल ही गई मैंने बोला था वो सक्ती से बोला इधर बार मैं नहीं मांगता क्या? जीत सिंग जान बुश कर अनजान बनता बोला क्या बोला? अरे अभी थोड़ा टैम पहले जब तुम इधर आया तो मैं? मैं इधर आया? बरोबर आया तो मैं बोला की नहीं बोला? मैं तो अभी इधर आया मिस्टर राच्वानी के साथ मैडम फ्लोरेंस के साथ मिस दीपल के साथ बाउंसर के चेहरे पर उल्जन के भाव प्रकट हुए क्या प्रॉब्लम है मैन फ्लोरेंस सक्ती से बोली He is my friend He is with me Since 7 p.m. He is with me क्या प्रॉब्लम है कोई प्रॉब्लम नहीं मैडम बाउंसर ततकाल बोला कोई प्रॉब्लम नहीं खाली मेरी पहचान में लोचा उसने ततपर्ता से दर्वासा खोला सबी भीतर दाखिल हुए जीत सिंग को अपनी पेट में भी उसकी निगाच चुपती महसूस हुई बहराल आखिरकार वो अपने मकसद में काम्याब हुआ था वो उस मिड नाइट कलब के जो रूबी बार के नाम से जानी जाती थी भीतर था भीतर पहांच कर उसे मालुम हुआ कि वो तीनों कोकीन के रसिया थे जिसकी एक डोस वहाँ दो हजार रुपे की आती थी एक राउंड छे हजार बुपे दो राउंड बारह हजार बुपे जमा वक्त की बरबादी और हासिल वहाँ भी सिफर नोबल हाउस में महाडिक अपनी हमेशा वाली जगह पर बार काउंटर के परले कोने के स्चूर पर जमा हुआ था जबकि बारमेन ने आकर उसे बताया कि उसके लिए फोन कॉल थी और उसकी हामी होने पर एक कॉर्डलेस फोन उसे थमाया महाडिक ने रिसीवर कान से लगाया और बोला हलो महाडिक सहब हाँ कौन गोड बोले बोलता हूँ किशोर गोड बोले बोलो क्या बात है मैंने आपको खबरदार करने के वास्ते फोन किया है किस बाबत सोमवार रात की बाबत जब हम दोनों भाई उधर आई थे किस लिए याद दिला हमारे साथ एक बकरा जिसको मेरे को और मधूर को टोपी पहनाने का क्या और याद दिला वो लाल थोबडे वाला गोवानी साथ से उपर का पण लंबा चौड़ा मजबूत बना हुआ सिर के बाद सफेद वैसे ही सफेद फ्रेंच कर दाड़ी मूच आगे खुश मिजाज बुढ़ा तरंग में पी की आया और पीता था बात बात पर हसता था हसी को तभी ब्रेक लगा जब मालूम पड़ा की बटुए में से तमाम रोकड़ा गायब था अभी याद आया कुछ हाँ, सब याद आया मिठा और चिट्टा दोनों को मिल कर उसको इधर से आउट करना पड़ा था साला तुम्हारा टुच्चा कौन गेम मेरे फैंसी ठीये के लिए कभी कोई प्राब्लम खड़ी करेगा बाप, फैंसी बकरा मूर ना हो तो उसको फैंसी ठीये पर ही तो ले जाके लेके जाना मांगता है किसी बेवडे के अड़े पर तो नहीं ले जा सकता ना अब बात क्या है बाप, बोले तो उस राद तुम्हारा मिठा चिठा करके पहलवान लोग कुछ ज्यास्ती ही भाव खा गए उसको कुछ ज्यास्ती ही ठोक दिया अक्खा डैमेज कर दिया तो क्या हुआ? अभी उस गोवानी का खास करके एक फ्रेंड तरपता है और हर हाल में ढूनना माँगता है ढून के रहना माँगता है कि गोवानी को किस ने टोटल डैमेज किया कौन है वो खास करके फ्रेंड नाम बद्री नाथ पताता है मेरे को तो कुछ ज्यास्ती उसके बारे में मालूम नहीं हो सका पन बड़ा साहब मालूम करता है एक मामुली आदमी को इतना भाव किस वास्ते बाप मामुली ही तो नहीं जान पड़ता क्यूं भला भीडू गोली का माफिक मेरा और मेरे भाई का पता निकाला फेस चू फेस मुलाकात का जुगार किया मिले तो गन दाम दिया मदूर का नाक फोर दिया अभी अर्जन करके पीछा नहीं छुडाया होता तो और पता नहीं क्या करता पैरामाउंट में हम दोनों भाईयों का वो ऐसा बैंड बजाया कि बोलना पड़ा कि हम उसके फ्रेंड को पैरामाउंट के बंद हो जाने के बाद एक मिड नाइट कलब में लेके गए थे पड़ में कलब का नाम नहीं लिया ये नहीं बोला कि हम गोवानी को नोबल हाउस में लेके गए थे जहां हमारे जाने के बाद मिठा और चिट्ठा ने गोवानी को फुल ट्रीटमेंट दिया था ये सब मेरे को क्यूं बताता है बोलता है न वो क्या है कि उदर पैरामाउट में जब वो भेडु बदरीनात गोवानी का खास हमारा बैंड बजाता था तो मदुर को कॉल लगाने का चानस लगा जो कि उसने सब इंस्पेक्टर अर्विन पावले को लगाया जो कि तुम्हारे को मालूम कि बड़ा साहब पटवर्धन का खास पावले आकर हम दोनों भाईयों को उदर पैरामाउट से आउट किया वो साला हलकट बदरीनात तो पावले को भी हुल देता था माता फिरेला है क्या पुलिस से पंगा बोले तो ऐसा ही छे बरोबर माता फिरेला है आगे बड़ ये बदरीनात हैल्प का वास्ते एक प्रावेट डिटेक्टिव ठीक किये ला है जिसका नाम शेकर नवलानी है और कार में जिसका आफिस है ये प्रावेट डिटेक्टिव नवलानी बड़ा साहब पटवर्धन का वाकिफ इस वास्ते उधर पावले की जानकारी निकालने और फिर पावले के जरिये हमारी जानकारी निकालने के वास्ते हेल्प मांगने बड़ा साहब पटवर्धन के पास गया अभी आगे सोचो क्या हुआ क्या हुआ पेड़ी नवलानी को नक्की करके पतवर्दन सहब सब इंस्पेक्टर पावले को खबरदार किया सब इंस्पेक्टर पावले ने मेरे को खबरदार किया और अभी मैं तुम्हारे को खबरदार करता है खबरदार करता है बाप कि ये बंद्रिनात कभी भी तुम्हारे ठीये पर पहुंच सकता है इसलिए तुम्हारे को उसको हैंडल करने का वास्ते तयार रहने का है वो भीडू इधर नॉबल हाउस में आने की हिम्मत करेगा बाप वो तो वो करेगा ही कर चुकने के बाद और भी बहुत कुछ करेगा ऐसा इस डेंजर भीडू जान पड़ता है ये बदरी नात इस वास्ते तुम्हारे को खबरदार किया हम देखने में कैसा है बोले तो अरे हुलिया बोल इस बदरी नात का ओ हुलिया बोलू वो उम्र में तीस एक साल का है दाड़ी मुच नको थोबड़ा मामुली होंड पतले नाक एकदम सीधी बाल काली घने और जरग घुंगराले भवे घनी भारी बोड़ी सिंगल सिलेंडर ऐसा बेड़ो तुम दोनों भाईयों को हुल देता था क्या पावले से पंगा लेने की तयारी करता था क्या गन थाना सहब हत्यार बोले तो खौसला इधर गन लेकर कैसे घुसेगा इधर तो मेटल डिटेक्टर से तलाशी होती है बाग ये सब तुम सोचने का मैं खबरदार किया अभी कट करता है लाइन कट गई मारडिक ने रिसीवर वापिस बार्मैन को थमा दिया साले अखे इडियट अपने बाउंसरों को उसने मन ही मन कोसा मगज में तो कुछ है इच नहीं पंगा रोकने को रखा पंगा करके दिखा दिया नीचे से अकबाल खत्री को इधर बुला फिर बार्मैन से बुला सेहमदी में सेर हिला था बार्मैन परे हट गया थोड़ी देर बाद नीचे की सिक्यॉरिटी और स्क्रेनिंग का इंचार्ज अकबाल खत्री वहां पहुंचा सामने बैट मार्डिक ने हुक्म दिया एक बाल खत्री हिचकता हुआ उसके सामने एक स्चोल पर बैट कया तेरे को एक खास बात से खबरदार रहने का है उसकी भवे उठी अभी आज कल परसो कभी भी एक अकेला आदमी इधर पहुंच सकता है जो कि अपना नाम बद्रीनाद बताता है और जिसका हुलिया है महाटिक ने किशोर गोड़ बोले से सुना हुलिया दोहराया याद रहे का न हुलिया फिर बोला बराबर याद रहे का खत्री अदब से बोला फिर बोलता है ऐसा एक भीडू कभी भी इधर पहुंच सकता है इस घड़ी नीचे पहुंचा हुआ हो सकता है मेरे को यहीच करने का है ना की उसको भीतर नहीं आने देने का है आने देने का है क्या बुला बाप आने से नहीं रोकने का पन पूरी चौक सी पूरी स्क्रेनिंग के बाद आने देने का है ओ और उसको उपर रवाना करते ही इधर मिठा और चिठा को खबर करने का है रवाना करते ही उससे पहले नहीं उसको मालुम नहीं होना मांगता क्या कि मैं उसकी बाबत इधर उपर खबर किया अभी आई बात समझ में उपर समझ में कैसे आएका कि मैं किसकी खबर करता था बोलना बोलना कोटक सहब आईला है कोटक सहब हाँ अब नीचे पहुंच जाती बार मिठा और चिठा को इधर आने को बोल कर जाना वो चला गिया तुरंद बात दोनों बैल बुधी बाउसर वहाँ पहुंचे जो मैं बोले महाडिक सक्ती से बोला उसे गौर से सुनने का सुनाई दे रहा है ना दोनों के सिर सहमधी में हिले मुँ में क्या है कुछ नहीं तो बोलता काहे नहीं सुनाई दे रहा है बाप दोनों समवेत स्वर में बोले इस मिनट के बाद से कभी भी किसी भी टाइम नीचे से खत्री फोन करेगा और बोलेगा कोटक सहब उपर पहुँच रहे हैं कौन बोलेगा क्या बोलेगा किसको बोलेगा खत्री बोलेगा हम में से किसी को बोलेगा कोटक सहब उपर आ रहे हैं ठीक नाम याद रहेगा कोटक सहब जब ये फोन आय तो तुमने कोटक सहब के आ रहे होने की खबर मेरे को और रोमेला को देनी है खुद जाके किचन में बैठना है और तब तक वहीं रहना है जब खुद मैं तुम्हें बुलाने ना आऊँ बाप मिठा बुला इधर कोई पंगा पर जाए तो भी उधर इच बैठने का है क्या हाँ उस दोनान यहां की किसी पंगे के तुम्हारी कोई जिम्मिदारी नहीं तुम दोनों को किचन में ही बने रहने का है तुम्हें बुलाने मैं खोदाऊंगा या किसी खास को भेज़ूंगा उससे पहले हिलने का नहीं उधर से कोटक साहब का क्या करने का होगा चिठा ने पूछा मैं बोलूँगा मेरे को मांगता ये है कि जब कोटक साहब इधर पहुँचे तो उसका तुम दोनों में से किसी से आमना सामना ना हो समझ गई दोनो हाँ बाप अब जाओ अपनी ड्यूटी पर उनके चले जाने के बाद उसने रोमेला को बुलाया रोमेला उस रोज सिंपल स्कर्ड ब्लाउस पहने थी और सिर पर कसकर पोनी टेल किये थी उस पोशाक में वो नहायत कमसिन लग रही थी चलती थी तो उसका लंबा जिस्म बांस की तरह लचकता था उस लचक की हकीकत को असल में वो ही जानती थी जो ये थी कि उस घड़ी रात के तीन बचने को थे और वो इतनी वोट का पी चुकी थी कि खुद उसे पैक्स की कोई गिंती नहीं रही थी वो महाडिक के सामने आकर खड़ी हुई तो महाडिक ने जो खुद नशे में था उसके खुब सुरत चेहरे पर नशे की तम तमाहट को जवानी की रौनक समझा और वो ततकाल पुद तेशना का अनुभव करने लगा आज किसी नई स्चायल्ट से मान मर्दन करूँगा उसने मन ही मन सोचा बैट प्रत्यक्षतर वो बोला खामोशी से वो उसके सामने पड़े खाली बास चूल पर बैट गई तू एक जैकेट भी तो पहने थी हाँ कहां गई गर्मी लगी उतार दी आज कितने लगाई अभी तक ध्यान नहीं ज्यास्ती ही लगाई होंगे तभी तो गर्मी लगी वो खामोश रही अभी भी तप रही है क्या क्या बोला अब सुन में क्या कहता हूँ सुन रही है ना हाँ तो बोलती क्यों नहीं ऐसा सुन रही हूँ आप बोलिये मार्डिक ने उसे भी वस्तुस्तिति समझाई और बोला इस वास्ते आज कल परसो जब भी नौबत आए तेरे को उस भेडू को रिसेव करने का है। बोले तो उन दोनों का काम तेरे को करना है। एंट्री पर उन दोनों की जगा लेकर तेरे को उस भेडू को मेटल डिटेक्टर से चेक करने का है। और चौकस करके भीतर आने देने क है कि वो गन लेकर इधर नहीं पहुंचा है, ओके, येस, जिस टाइम वो दोनों तेरे को बोले कि कोटक सहाब आ रहा है, उन दोनों को एंटरस पर से चलता करना है और उनकी जगा कुद लेना है, ओके, येस, फाइन, गेट अलॉंग, तीन बजे जित सिंग ग्लोब मेल रोट वरली पहुंचा, जहां कि उसका उस रात का आकरी पड़ाव नोबल हाउस नाम का ठीया था, उसने इमारत की लोबी में कदम रखा, बाजू के कैबिन की उस ग्लास विंडो पर पहुंचा, जिसमें प्रवेश में पहला व्यवधान इकबाल खत्री मौजूद था, खत्री उसको तुरंद पहचाना और अपलग उसकी तरफ देखा, जीत सिंग ने धीरत से आमत का मकसद बयान किया, इस बिल्डिंग में ऐसी कोई क्लब नहीं, स्टेंडर्ड जवाब मिला, भई, मैं किसी के बोले ही इधर पहुंचा है, मेरे दोस तकसर इधर आते हैं, वही बोले इधर नोबल हाउस करके, खेल नाइट खुलने वाला मिडनाइट कलब, दोस बोले तो, मार्टिन लियो, किशोर गोड बोले, हम, दोस ये भी बोले कि ये प्लाइविट कलब है, बोले, एंट्री का फेस चार्ज होता है, होता है ना, पांच सो रुपई, जीत सिंग ने जा जान बुश कर बोला, कोई वांदा नहीं, रख लो, खत्री ने एक उंगली से अपनी पेशानी चू कर, पांच सो रुपई की टिप के लिए खामोश थैंक्यू बोला, और कैबिन से बाहर निकला, कोट के बटन खोलने का, वो जीत सिंग के सामने आकर बोला, जीत सिंग ने तपाने लगा, देवा देवा, हत्यार, शीशम की भारी मस्बूत लकडी का कोई आठ इंच लंबा और दो इंच व्यास का डंडा था, जो जीत सिंग ने अपनी गर्दन के नीचे, कंदों के बीच के हिस्से में टेप किया हुआ था, उसे उमीद थी, कि उसका जिस्म तप हाथ वहां नहीं पढ़ने वाला था, और मेटल डेटेक्टर से लकडी तो बोलती नहीं थी, उसकी उमीद पूरी हुई, खत्री उससे परेहट कर सीधा हुआ, उसने उसे नोबल हाउस का एक मोनोग्राम्ट रंगीन कार्ट थमाया, नौमा माला, फिर बोला, ये बाजू व जीत सिंग निर्देशित लिफ्ट में दाखिल हो गिया, लिफ्ट का दर्वाजा बंध होते ही, कत्री लपक कर कैबिन के फोन पर पहुँचा, उसने उसका बज़र दबाया, और माउथ पीस में बोला, कोटक सहब आईला है, महाडिक सहब को भी बोलने का, मिठ्ठा ने फो उन रखा और फॉरन दर्वाजे पर से हटा, आगिया, चिठ्ठा बोला, हाँ, बाई को बोल, वो आगे बाप को बोलेगी, और किचन में चल, पलक जबकते महाडिक के हुक्म के मताबिक सब सेट हो गिया, मिठ्ठा और चिठ्ठा वहाँ से गायब हो गए, और प्रवेश द चांका, वही था, वो मन ही मन बोली, दर्वाजे पर दस्तक पढ़ते ही, उसने दर्वाजा खोला, चौकट पर खड़े जेत सिंग्ने मुस्कुराते हुए, कार्ड उसकी तरफ बढ़ा दिया, पता नहीं ये नशे का असर था, या महाडिक की बेजा हरकत से, आक्रोश का, क अपने चेहरे को सजाया, और मीठे स्वर में बोली, वेलकम, थैंक्यू, पूरवत मुस्कुराता जीत सिंग्न बोला, उसने भीतर कदम डाला, रोमेला ने उसके पीछे दर्वाजा बंद कर दिया, और मेटल डिटेक्टर संभाला, एक रसम करने के अंदाज से, मेटल उसने जीत सिंग के शरीर पर फिराया, उस दोरान जीत सिंग, उसकी और नौजवानी का रस्वादन करता रहा, ये काम तो बाउंसर का, वो तनिक विनोत पॉन्ट स्वर में बोला, रेशम रेशम परीका तो नहीं, मेरे काम से शिकायत है क्या, अरे जरा भी नहीं, हो तो ब करके वो सीधी हुई, उसने मेटल डिटेक्टर करीबी स्चूल पर रख दिया, नौबल हाउस में आपका स्वागत है, फिर और भी जगमत वो बोली, थैंक यू, बार पर बैटेंगे या टेबल पसंद करेंगे, अभी तो टेबल, आईए, क्लब के भेड भरे रंगीर में जीत सिंग उसके साथ आगे बढ़ा, तो मिधर प्रोप्राइटर, वो खाम खाम बोला, रोमेला हसी, जोक मारा क्या, वो फिर बोली, सवाल किया, एम्प्लोई स्चाफ होस्चेस, ओ, प्रोप्राइटर तो वो उधर बार के कोने वाले स्चूल पर बैठा है, स्चूल प रोमेला ने उसे खाली टेबल पर पहुंचाया, अभी क्या लेना पसंद करेंगे, वो मधुर स्वर से बोली, जो भी आप देना पसंद करें, मेरा सवाल ड्रिंक्स की बाबत था, मैं भी ड्रिंक्स का ही बोला, ओ, अभी ये भी बोलो मेरे साथ चेर्स बोलोगी क्या, सॉर I will have a vodka and tonic on your account, थैंक्यू भूलता है, आपके लिए स्कॉच एंड सोडा, चलेगा, वेटर लाता है, मैं उधर बार पर से चेर्स बोलूगी, ओके, ओके, वो चली गई, एक वेटर उसे ड्रिंक्स सर्व कर गया, जीत सिंग ने एक सिगरेट सुलगा लिया और बे मन से ड्रि तो उसने पाया, कि कोने के स्चूल पर बैठा वो शक्स, जिसे बाई ने प्रोप्राइटर बताया था, अब अलग उसकी तरफ देख रहा था, उसकी तीखी काईया निगा उसे अपने में सुराख करती लगी, उस निगा से ही जेत सिंग समझ गया, कि वो वहाँ अश्न भी नहीं था, उसे ये तक लगा, कि किसी तरीके से, किसी नामुम्किन तरीके से, उसका वहाँ आगमन अपेक्षित था, उस निगा बेने की वज़ा से ही, उसका दिल गवाही देने लगा, कि उसकी भटकन खत्म हो गई थी, वो सही जगा पहुँच किया था, आखिरकार वो उ इडनाइट कलब में मौजूद था, जहां सोमवार रात को गोडबले बंधू एडवार्डो को लाई थे, लेकिन उसकी उधर एडवांस में खबर क्यों कर, जरूर उन कमीने भाईयों की वज़ा से ही, जरूर उन्होंने ही इन लोगों को खबरदार किया था, कि वो बदरी उनके सोमवार रात वाले बकरे का खास दोस्त, हिमाई थी, खेर खां उधर पहुन सकता था, जरूर इसी वज़ा से वो बार पर बैठे उस शक्स के खोडबीनी निगा का मरकस बना हुआ था, जीत सिंग ने निगा लौक हुई पाते ही, महडिक ने निगा फेर ली थी, और फिर अपनी डाइरी की तरफ तवज्जो देने लगा था, थोड़ा अरसा यूँ ही गुसरा, रोमेला टेहलती उसके करीब पहुँची, एवरिधिंग आल राइट सर, वो बोली, येस, वोट का ड्रिंग का शुक्रिया, शुक्रिया की जरूरत नहीं, वैसे मेरे को अफसो उसकी मेर जाम से जाम टक्रा के चेर्स नहीं बोल सका, नो प्रॉबलम, कभी फिर मौका आएगा, ऐसा क्या, हाँ, यही, यहां तो नहीं, क्यूं, वो प्रोप्राइचर, वो हमेशा यहां होता है क्या, हमेशा तो नहीं होता, लिकिन प्रॉबलम यह है कि जब वो नहीं होत तब मैं भी नहीं होती ओ, मेरे को यहां के बारे में कुछ बताओ क्या? ऐसे ठीये पर बांसरों की हाजरी जरूरी वो किधर है? उस सवाल ने रुमेला को संशक्क किया क्यों वो शक्स मिस्ट्रियस मिस्टर कोटक वहां के बांसरों के बारे में जानना चाहता था जरूर उसकी महाडिक से कोई खुणनस नशे के आधिक्य में उसके भीतर महाडिक के लिए घ्रिना का लावा और उबल पड़ा उसके दिल में बगावत की इच्छा बल्वती होने लगी अगर ये शक्स महाडिक को हिट कर सकता था उसका कोई अहित कर सकता था तो क्या बुराई थी उसके दिल को कुछ तो ठंड़क पहुँचेगी छुपे हुए हैं वो दबिस्वर में बोली क्या छुपे हुए हैं? जीत सिंग सक्पकाया किचन में कितने? मालूम नहीं वो मेरे बारे में कैसे जानता है? मालूम नहीं अरे कुछ साफ करके बोलो ना इधर नहीं मेरा ज्यास्ती टैम इधर ठहना गलत तो 23757522 क्या? मेरा फोन नंबर याद रहेगा ना? हाँ 23757522 फोन लगाना किसको नाम तो बोलो? रोमेला रोमेला जठार कब फोन लगाऊं? पांच बचे महटी किस अलाखो जैसी निगाह की हडशन अपने पर कलपना करती वो वहां से हड़ गई और प्रवेश द्वार की तरफ बढ़ चली अब वो अपने नशे की हालत को कोस रही थी नशे में क्या पंगा ले लिया था उसने? उस शक्स की पेशकर्ट से पहले वो तौबा कर चुकी थी कि बाकी की रात वो और नहीं पियेगी हल जीत सिंग ने बहुत इंतिजार लेकिन रोमेला दुबारा उसके पास नहीं फटकी आखिरकार वो अपने स्थान से उठा और टॉयलेट का पता करके वहां पहुँचा कुछ शंड बात वो वहां से निकला तो टेबल पर लोटने की जगा बार पर पहुँचा बार के मिडल में वो एक स्चूल पर बैट गया उसने वेटर को औरिंग जूस का ओर्डर दिया महाडिक के और उसके बीच के चार स्चूल उस घड़ी खाली थे प्रत्यक्षत महाडिक की तवच्चो अपनी डायरी की तरफ थी लेकिन मन ही मन वो इस बात से ताव खा रहा था कि उस शक्स की उसके जाल के पच्ची की उसके करीबा बैटने की मचाल थी जीट सिंग का बार पर उसके करीबा बैटना उसे अपनी प्राइविसी में घाब जैसा लग रहा था उपर से कोड में एक खाज खाज ये है कि वो जब निगाव उठाता था जीट सिंग को अपनी तरफ देखता पाता था आखरी बार जब ऐसा हुआ तो जीट सिंग अपना गिलास था में उठकर उसके करीब आ किया हलो वो बोला मैं बतरीनात आप इधर का मालिक जान पड़ता है कैसे जान पड़ता है महाडिक भुन भुनाया पता नहीं मैं जब तरग में होता है तो मेरे को ऐसा फेलिंग आता अभी फेलिंग आया कि आप इधर का प्रोप्राइक्टर नहीं है क्या हाँ है देखा अभी नाम बोले तो महाडिक गनेश महाडिक बढ़िया क्या बढ़िया अभी मेरे को मनाम मालूम तो बोले तो मेरा काम आसान कौन सा काम तुम्हारे बारे में जानकारी निकालने का काम तुम्हारे को समझने का काम क्या जानना समझना चाहते हो यहिज की जो पंगा इधर पड़ा उसके वास्ते तुम जिम्मेदार या कोई और कैसा पंगा ऐसी जगा पर पढ़ता ही रहता होईगा इधर भेडू पहले ही टून आते हैं आकर और टून होते हैं पंगे में वांदा किधर कभी ऐसा कोई पंगा पढ़े तो संभालना तो पढ़ता होईगा ना बिसनस डिसकस नहीं करता अरे बाप मैं अशनभी किधर अभी इंट्रो करके जो होता है वो दिया नहीं मैं अपना मैं बतरी नात इधर का गैस्ट तुम गनेश महाडिक इधर का प्रोप्राइटर बिग बॉस हम दोनों एक दोसरे से वाकिव अशनभी किधर है कौन है मेरे को नहीं मालू महाडिक रूखे स्वर में बोला उसने अपनी डाइरी बंद की और उसे कोट की एक जेब के हवाले करता उठ खड़ा हुआ मेरे को इंट्रोडक्शन मांगता है तो मांगता है कोई ठोकता है तो नहीं मांगता अंडरस्टेंड तक काल वो वहां से रुखसत हुआ लेकिन जीत सिंग लपकर उसके सामने आ खड़ा हुआ महाडिक थमक कर खड़ा हुआ उसके चहरे पर पहले हैरानी और फिर सब्द गुसे के भाव आए साले की ये मजाल लेकिन उस महाल में उसका अपने गुसे पर काबू करना जरूरी था उसने जब्द किया और जबरन मस्कुराया रास्ता चोड़ो वो बोला अब जीत सिंग को सौ फिसदी गैरेंटी थी कि वो सही मुकाम पर पहुँचा था वहाँ पंगा वो भी नहीं लेना चाहता था फिर भी उस शक्स पर अपनी मंशा जाहिर करना जरूरी था इसलिए बोला एक बात बोलके जाओ इधर कभी कबार होते हो या हमेशा होते हो क्यों पूछते हो मेरे को मालूम होना मांता है कि ढूडने पर किधर मिलते हो अभी बोलो महाडिक के दांत भीचे उसे एहसास था कि आसपास खड़े तकरीबन महमानों की निगा उस घड़ी उस पर थी लेहाजा वो पंगा लेने का नहीं पंगा टालने का वक्त था उसने दृता से जीत सिंग की बां पकड़ कर उसे एक और किया और लंबे डग भरता आगे बढ़ चला जीत सिंग ने उसे रोकने की कोशिश नहीं की महाडिक किचन में पहुँचा वहाँ दोनों बांसर दो स्चूलों पर बैठे कबाब चबा रहे थे महाडिक को देखते ही उनके मूँच चलने बंद हो गए दोनों उचल कर खड़े हो गए वो भिडू बार पर बैठा है महाडिक बोला उसको इधर कुछ बोलने का नहीं है तू उसने मिठा की तरफ उंगली हिलाई पिछवारी के रास्ते नीचे जा और कलब की एक कार को काबू में कर मिठा ने सहमती में सिर हिलाया और तेरे को महाडिक चिठा से बोला जब मैं बोले तब बाहर हॉल में आने का है और बार पर आकर उस भीडो की सूरत एंच चौकस करके पहचानने का है जब वो यहाँ से निकल कर नीचे पहुँचे तो मैं तेरे को उसको पहचानने में कोई लोचा नहीं मांगता समझा क्या चिठा ने सहमती में सिर हिलाया फिर तेरे को नीचे अपने जोडीदार के पास जाकर वेट करने का है जब वो इधर से निकल कर किधर जाए तो उसके पीछे लगने का है और कोई सेव जगा देखकर उसको थामने का है थामने का है मिट्टा सक पकाया हाँ महडिक सक्ती सिबूला थामने का है और किधर अकेले में लेके जाने का है वहाँ उसको सब से पहले मेरा मैसेश देने का है क्या बाप बोलने का है कड़क बोलने का है कि कोई मेरे ठीये पर आकर मेरे सामने खड़े होकर मेरे सिधम की बरे लेजे में बात करने की जुरत नहीं कर सकता ये जब उसके मगच में पर जाए तो उसको ठोकने का है और मालुम करने का है कि वो मेरे बारे में इस ठीये के बारे में कैसे जानता है और ये जानकारी उसे कैसे, किधर से, किस से मिली, समझ गए दोनों? हाँ बाप, दोनों बोले, बरोबर बाप, उसका कैसा भी कच्रा करने की तुम दोनों को फुल पर्मिशन, पर लुड़काने का नहीं है, जिन्दा छोड़ने का है, ताकि उसे याद रहे, सबक मिले, कि कोई मिला था दोनों जोश में भरे वहाँ से रुकसत हुए, आखिर वो उनका पसंदिदा ओर्डर था, भूके भेडियों की तरह किसी पर तूट पढ़ना, एन उनकी किस्म का काम था मिठा पिछवाड़े के रास्ते की और बढ़ चला, तो चिठा ने हॉल में कदम रखा, और प्रत्यक्षत लापरवाही से टहलता हुआ बार की तरफ बढ़ा, जीद सिंग के उस पर निगाह पड़ी, एक निगाह में ही वो पहचान गया कि वो वहाँ का बाउंसर था, और चौकस शिटनाक के लिए ही बार उसका निशाना था, बढ़िया, एक चुहा तो बिल से बाहर निकला, चुहा, चिठा, थोड़े फासले से उसके करीब से गुसरा, और में डोर की तरफ बढ़ चला, वहाँ वो एक शन को ठिटका, फिर उसने घूम कर बार की तरफ निगाह दोड़ाई, और फिर दर्वाज़ा खोल कर बाहर निकल गया, दर्वाज़ा बढ़ स्तूर उसके पीछे बढ़ हो किया, जीत सिंग खामोशी से सब नोट करता रहा, आगे उसके लिए इमतिहान की घड़ी थी, उसने उस दानवा कार व्यक्ति का, वैसे एक से ज्यादा व् वहाँ उस पर हाथ डाला जाना होता तो ऐसा कपका हो चुका होता, जाहिर था कि वो लोग वैसे किसी फौशदारी से वहाँ का माहौल बिगाड़ना अफॉर्ट नहीं कर सकते थे, कुछ देर वो और वहाँ ठीका, फिर उसने बिल अदा किया और वहाँ से निकल पड़ा, म आमद पर वैलकम की तरह जाते वक्त, कोई उपचारिक दोशब कहने की कोई कोई कोशिश नहीं की, एक्स्प्रेस लिफ्ट के उपर पहुँशने का, उसे लंबा इंतिजार करना पड़ा, जरूर नीचे उसके स्वागत का इतिसाम अभी मुकमल नहीं था, इसलिए उसे जा कि विशाल काई डोर बैन, जिसने उसे उपर जाने के लिए काट दिया था, दर्वाजे के एन सामने खड़ा था, जीत सिंग के बाहर कदम रखने की कोशिश करते ही, उसने इकबाल खत्री ने उसकी चाती पर हाथ रपकर, बड़ी बेरहमी से उसे वापिस पीछे धका दिय ततकाल जीत सिंग संबला, उसने गरदन के पीछे कोट के कॉलर के भीतर हाथ डाल कर शीशम का डंडा वहां से खेंच लिया, और उसका भरपूर प्रहार खत्री के चेहरे पर किया, उसके मुझ से एक घुटी हुई चीक निकली, उसके दोनों हाथ उसके मुझ पर जाकर उसके खोपडी पर चमाया, इस बार उसके मुझ से चीक की जगा यो फुंकार निकली जैसे टायर फटा हो, और उसमें से वेक से हवा निकली हो, उसके पेट दिवार से टकराई और घुटने मुणने लगे, जीत सिंग ने उसे गिरे बान से थाम के सिधा किया, और उसकी आ दे, वरना डंडा हलक में, समझा क्या, उसके मुझ से बोल नहीं फूटा, अभी मेरे से थोड़ी देर पहले इधर का एक बांसर इधर से निकल गया, नाम बोल उसका, चिठा, बड़ी मुश्किल से बोल पाया, उस जैसे और कितने है, एक, बस एक ही और, हाँ, उसका नाम मिठा, वो किधर है, मालूम नहीं, इधर नहीं आया, तो मेरे को क्यों ठोकता था, उसने बोला, किस ने, नाम ले, चिठा ने, क्या बौस ने नहीं, महाटिक ने नहीं, नहीं, वो क्या बोला, लिफ्ट का दर्वाज़ा खुलते ही तुम्हारे को ठोकने का, बेहोश करके हवाले करने का उनके, दोनों के हाँ यानि कि मिठा भी अब बाहर जोड़ीदार के साथ होगा हाँ सोमवार रात को इधर एक लाल चहरे वाला सफेद बालू वाला सफेद फ्रेंच कर दाड़ी मूच वाला गुबानी था जिसको चिठा अकेला या जोड़ीदार बाउंसर के साथ इधर से किधर ले गया हाँ चिठा अकेला या दोनों भीड़ो दोनों किधर लेके गए मालूम नहीं उसको बुरी तरह ठोका गया था, बहुत मार लगाई गई थी, इस काम में तु भी शामिल था क्या नहीं असल में क्या हुआ था दोनों बाउंसर उस गवारी को किधर लेके गए थे, वो उसे बागी की बाद जीत सिंग के मूँ में ही रह गई उसके दो वार उस राक्षस को उतना निढाल नहीं कर पाई थे जितना वो उसे लगा था उसने अपना अप एका एक अपना एक घुटना चलाया था जो पूरी शक्ती से जीत सिंग की टांकों के बिश टकराया था जीत सिंग की पकड उस पर से छूट गई और वो पेड़ा से बिल-बिलाता दोहरा हो किया तब ही उसकी कनपटी से उसका प्रचन घुसा टकराया और वो पीछे को भर भराता लिफ्ट से बाहर जाकर गिदा खत्री ने उचल कर उस पर छलाग लगाई लेकिन तब तक जीत सिंग अकसमात हुए आकरमण से उबर चुका था वो एन मौके पर कर्वट बदल गया नतीशतर खत्री का शरीर उसके पहलू में फट से आकर टकराया डंडा तब भी जीत सिंग के हाथ में था उसका प्रचन वार उसने खत्री की कनपटी पर किया उस वार के बाद ना उसके मुँ से कोई आवास निकली और ना जिस्म में कोई हरकत हुई कर उसके कैबिन में डाला फिर कुछ शर्ण कैबिन के बाहर खड़ा वो अपनी टांगे मसलता रहा और कनपटी सहलाता रहा गनीमत थी कि उस दौरान वहां कोई आवाजाही नहीं हुई थी आखिरकार खत्री के दो वारु को तो वो झेल गया उन से उबर गया लेकिन अब वो महसूस कर रहा था आगे कहीं उसका इंतिजार करते बाउसर से निपटना उसके लिए मुश्किल होता उसका जोड़ीदार भी उसके साथ होता तो मुकाबला जो कि पहले ही बराबरी का नहीं था कताई बराबरी का नहीं रहता वो लॉबी के खुले दर्वाजों पर पहुँचा उसने एक दर्वाजे की ओट लेली और साथधानी से बाहर सड़क पढ़ने का दोड़ाई सड़क पर छोटी मोटी आवाजा ही शुरू हो चुकी थी गाहे बगाहे कोई कार या टैक्सी भी गुजरती दिखाई दे रही थी बड़े धीरत से वो इंतिजार करता रहा आखिरकार वो बात हुई जिसका उसे इंतिजार था एक खाली टैक्सी लॉबी के सामने सड़क पर आकर रुकी टैक्सी ड्राइवर की आशापूर निगा पैसेंजर की तलाश में लॉबी के भीतर भटकी जरूर उसे मालूम था कि उस घड़ी उदर सवारी मिलती थी जीत सिंग ओट में से निकला लपकता सड़क पर पहुँचा और छपट कर टैक्सी के पिछली सेट पर सवार हो गिया सब कुछ इतनी तेजी से हुआ कि परे सड़क के पार एक सफेद इंडिका में बैठे दोनों बाउंसरों की उस घड़ी पलक जपक गई होती तो वो जीत सिंग को मिस कर गई होते टैक्सी ततकाल आगे बढ़ी इंडिका में चिट्ठा ने ड्राइविंग सेट पर बैठे मिठा काकंदा ही लाया और उत्तेजित स्वर में बोला वही है किधर मिठा हड बढ़ाया उधर एक टैक्सी में गया बरोबर देखा ना बरोबर पहचा ना हाँ जल्दी कर खत्री साला कार क्या कर रेला था जो अबे हिल वो निकला जा रेला है मिठा ने इंजन स्टार्ट किया और कार को सड़क पर दड़ाया टैक्सी में बैठे जीत सिंग को जल्दी ही एसास हो गिया कि इंडिका उसकी टैक्सी के पीछे लगी थी पैसेंजर सीट पर बैठे भेड़ू का साई सी फासले से भी उसके चिट्था होने की चुगली कर रहा था ड्राइविंग सीट पर जरूर उसका जोडीदार बाउंसर था किधर जाने का है पाप टैक्सी ड्राइवर बोला टैक्सी ड्राइवर खामोश हो गिया टैक्सी ग्लोब मिल रोड की लंबी खैंच पर दोड़ती रही इंडिका बत स्तूर उसके पीछे लगी रही अब उसे भी ये एहसास हो रहा था कि क्लब में मार डिक से पंगा लेकर उसने गलती की थी उसका दोश वो अपनी तब की न कर सकती थी उसके लिए ठैरे पानी में पत्थर फैंकना जरूरी होता था पीछे मार डिक को हूल दे कर उसने ठैरे पानी में पत्थर फैंका था लेकिन उसकी प्रतिक्रिया यूँ आनन फानन सामनी आई की इसकी कलपना उसने नहीं की थी उपर से अब उसको उन दोनों बा कि वो तो सरे रा उसे शूट कर देने से गुरेश नहीं करने वारे थे लेकिन फिलहाल उनका ऐसा कोई इरादा नहीं जान पड़ता था क्यूंकि फिलहाल तो वो महज उसके पीछे लगे हुए थे बहराल आगे जब भी जहां भी आमना सामना होता यकीनन डंडे का मुकाबला गन से होता आगे एक रोड क्रॉसिंग आ रहा था और हिस्से में उस हिस्से में सडक लगभग सुनसान थी तब ही आगे सिगनल की बत्ती लाल हुई और टैक्सी की रफ़तार घटने लगी पीछो आती इंडिका की रफ़तार तेज हो गई निकल ले जीत सिंग घबरा कर बोला सिगनल पर खड़ी टैक्सी के बाजु में गाड़ी लाकर उसे शोट कर देना कितना होता है क्या बोलता है बाप टैक्सी ड्राइवर ने प्रतिवाद किया चलान होगा इस वत कौन है चलान करन आने वाला पन मैं भरेगा एडवांस में भरता है जीत सिंग ने अगली सीट पर एक पांच सो का नोट डाल दिया भाड़ा भी डबल वो बोला फिर क्या वांदा है टैक्सी ने रफ़तार पकड़ ली चौराहे पर उसके मूँ पर सिगनल लाल हुआ लेकिन वो रफ़तार स पाड़ निकल गई बाप टैक्सी ड्राइवर बोला वो सफेद इंडी का क्या बोले तो पीछे लगे ली है मालुम पढ़ गया हाँ उसी से बचना मांगता है क्या अभी बोले तो हाँ मैं बोले एक तरकीप क्या मैं टैक्सी को ठाने लेके चलता हूँ देखना वो लोग ख इस्पेक्टर पावले के संदर में वार्निंग को याद करके वो जल्दी से बोला तुम्हारे को उधर लोचा क्या हाँ अंडर गिराउंड का भीडू है क्या ऐसा इच है कुछ कुछ ऐसा कैसे चलेगा तो टैक्सी वरली रोड पर जल्दी पहुंचा काहे उधर ट्रैफिक ज्यास्ती होगा इस टैम अरे कुछ तो ज्यास्ती होगा तब क्या होगा ट्रैफिक ज्यास्ती तो इन से पीछा छुडाना आसान जरूरी तो नहीं सहब देखेंगे देखेंगे ट्रैफिक ज्यास्ती नहीं तो जैसा इधर वैसा उधर बोला ना देखेंगे चीक है स्पीड बढ़ाई, जल्दी ही आगे वरली रोड का टी क्रॉसिंग दिखाई देने लगा, आगे से किधर टैक्सी ड्राइवर ने पूछा, दाएं बाजू या बाएं बाजू, दाएं बाजू, टैक्सी टी क्रॉसिंग पर पहुंच कर दाएं मुरी, और स्पीड बढ़ा, उसने स्पीड बढ़ाई तो टैक्सी का इंजन एक एक खासने लग गया, क्या हुआ, जीर्ट सिंग सक्पताया, मालुम नहीं, टैक्सी जटके खाने लगी, उसकी रफ्तार अपने आप ही घटने लगी, इंडिका करीब पहुशने लगी, दोनों गाडियों के बीच का फास और चिट्था और उसका जोडीदार निकल कर टैक्सी की और लबके, एक का निशाना टैक्सी का बाया पहलू था, और एक का दाया पहलू था, जाहिर था कि वो जीर्ट सिंग को पिछली सेट पर ट्रैप करना चाहते थे, जीर्ट सिंग ने दोनों हाथ बढ़ा कर, दोनों के हैंडल सिर्फ इतने गुमाई कि दर्वाजा बाडी से अनलोक हो गया, चिट्था बायं पहलू में पहुंचा, जोही उसका हाथ बाहर से दर्वाजे के हैंडल पर पढ़ा, जीर्ट सिंग ने दोनों पैरों की भरपूर ठोकर दर्वाजे पर चमाई, दर्वाजा भढ़ से चिट्था की चाती से टकराया, हैंडल उसके हाथ से चोड़ गया और वो पैंदे के बल सड़क पर जाकर गिरा, जीर्ट सिंग ने उस दर्वाजे से बाहर चलांग लगा दी और पोरी ताकत से आगे इमारतों के बीच की एक गली की और भाग निकला, टैक्सी के परले प लग की, नतीशतर मिठा मुँ के बल सड़क पर गिरा और पिछले पहिये के नीचे आने से बाल बाल बचा, चिट्था उठा, उसने व्याकुल भाव से आगे निकलते जाते जीर्ट सिंग को देखा, तो इस बात का अफसोस करने लगा कि गण मिठा के पास थी, फिर उसका ह पात करी पड़े एक पत्थर पर पड़ा, उसने पत्थर उठाया और पूरी शक्ती से खेज कर जीर्ट सिंग की दरफ लपका, पत्थर जीर्ट सिंग की खोपड़ी से टकराया, उसके मुँ से एक हाई निकली, गुटने मुड़े और भड़ाक से पकी सड़क से टकराये, फूर्ती से उठकर वो सीधा हुआ, और खोपड़ी में उठते पेड़ा के ज्वार को नजर अंदास करके पूरी शक्ती से पूरवत सामने भागा, पीछे टैक्सी के साथ भाग निकलने की जगह, आखिर उसे एक बड़े वाला गांधी तो मिल ही चुका था, टैक्सी ड्र जीद सिंग उसके साथ आगे पैसेंजर सीट पर सवार हो गया, उसने पीछे घूम कर देखा, तो पाया दोनों बाउंसर सडक पर से उठ चुके थे, और वापिस हिंडिका में सवार हो चुके थे, बाप टैक्सी ड्राइवर बोला, तेरे को पसंद या नहीं, मैं टैक्सी ठाने लेकर चल रहा है, पन्, ठाना करीब ही है, मेरे को मालूम, पन्, और कोई तरीका नहीं, ऐसा नहीं किया, तो तुम्हारे साथ मैं फोकट में खलास, पन्, मेरा प्रोबलम, जान जाने से बड़ा प्रोबलम है क्या, है तो बोलो, जीद सिंग खामोश रहा, उसने का इंडिका अब फिल, टैक्सी के बीछे लपकी चली आ रही थी, वो बहुत करीब आ गई, तो उसमें से एका एक फाइरिंग होने लगी, टैक्सी ड्राइवर आतंकितो उठा, अब आगे सडक पर पुलिस चेशन की डिरेक्शन बताने वाला, नियोन साइन दिखाई देने लगा था, टैक्सी ड्राइवर ने लगा तार, टैक्सी का हॉन बजाना शुरू कर दिया, बढ़िया, जेत सिंग मन ही मन बूला, उसका मनतव्य स्पष्ट था, वो पुलिस वालों का ध्यान अपने टैक्सी की तरफ आकरशित करना चाहता था, उसके ट्रिक काम्याब हुई गोलिया चलनी ततकार बंद हो गई, फिर टैक्सी और इंडिका में फासला घटने की जगा बढ़ने लगा, आखिरकार इंडिका एक बाजू की सड़क पर धाकिर होकर, उसकी निगाहों से ओजल हो गई, टैक्सी ड्राइवर ने हॉन बजाना बंद कर दिया, उसने टैक्सी की रफ्तार भी घटा थी, गनिमत थी कि निरंतर बचते रहे हॉन की वज़ा से, पुलिस का कोई पंगा सामने नहीं आया था, आखिरकार टैक्सी ड्राइवर ने टैक्सी रोखी, देवा, बार बार उसके मुझ से निकलने लगा, देवा, मैं तेरा शुक्र गुजार है, ज फिर भी, काहे फिर भी, फिर भी नको, अभी थाना सामने है, रपट के लिए जाने का है क्या, नहीं, काहे, वो मवाली लोग तुम्हारे को खलास करना मानता था, तुम रपट लिखना नहीं मानता, नहीं मानता, अरे कोई किसी को खलास नहीं करता, करता है तो बुरा टैम खलास करता है अभी मेरा टैम बुरा नहीं था इस वास्ते में सेव हम कितनी गोलियां चली साली हम में से किसी को तो क्या टैक्सी को भी कोई नहीं लगी बरोबर अभी टैक्सी छोड़ो बाप क्या मेरे को बच दो कोई दूसरा टैक्सी पक्ड़ो ऐसा क्या हाँ साला 18 साल से टैक्सी चलाता है मुंबई में ऐसा डिरामा अब उनके साथ पहले कभी नहीं हुआ अभी में बहुत हिला हुआ है टैक्सी चलानी को बोले तो बिलकुल फिट नहीं है इस वास्ते वो जान मुझकर खामोश हो किया ठीक है मैं त डबल भाड़ा डबल भी उसीच में मिला ना अभी चीक है शुक्रिया जीट सिंग टैक्सी से उतर गया पौफट रही थी जबकि जीट सिंग ने डिमपल के फ्लैट की कॉल बेल बचाई डिमपल ने उड़कर दर्वाजा कोला ना जाने क्यों जीट सिंग को चौकट पर ख अस्त व्यस्त और धोली दो सरीत थे और सफेद कमीज का कॉलर खुन से सन कर लाल हुआ हुआ था देवा उसके मुझ से निकला क्या हुआ खास कुछ नहीं हुआ जीट सिंग जबरन मुस्कुराया भीतर आने दो प्लीज वो एक तरफ फटी जीट सिंग ने भीतर कदम रखा तो उसने उसके पीछे दर्वासा बंद कर दिया जीट सिंग बैठक में एक सोफे पर धेर हुआ कौन किया ये हाल तुम्हारा डिमपल व्यगर भाफ से बोली वही लोग किया जो मेरे फिरेंट का किया मिल गए क्या बोले तो हाँ क्या हुआ ठीक से बताओ बताता हूँ बल कि मेरे साथ जहां ये सब हुआ वहां से यही जगा करीब थी बोले तो मचबूरी लाई खुदगरसी लाई वो छोड़ो बोलो हुआ क्या अभी अभी पहले मेरे सिर का कुछ करो क्या करूं क्या घर में डिटोल है साजिकर टेप है है रूई कैंची हाँ है लेके आओ पानी भी वो सब सामान लाई उसने जीत सिंग के निर्देश पर उसके जख्म को धोया कैसा है हलका हलका खुन रिस रहा है जख्म बड़ा है क्या गहरा है क्या बड़ा तो नहीं है कोई दो इंच का कट है गहरा है या नहीं बालों की वज़ा से काटो क्या कैंची पकड़ो जख् पास-पास के बाल काटने का है उसने वो काम भी किया अब बोलो जीत सिंग ने पूछा लगता तो है गहरा ऐसे जखमों पर तो टांके लगाने पड़ती है लगाओ माता फिरेला है क्या मैं कैसे लगाओं ये डॉक्टर का काम है डॉक्टर इधर किधर है नहीं है बट मेरे को नहीं मांगता है रुई को डिटोल में डुबो कर जखम पर फिराओ और उपर से कस कर सर्जिकल टेप चड़ा दो वो सब हो चुकनी के बाद जीत सिंग को दर्द भी कम होता महसूस हुआ डिम्पल की जित पर उसने टाई कोट कमिस उतार दी उसने उसे एक बड़ा सतौलिया कंदो के गिर्द लपेटने को कहा तुम्हारा तो बाया कान भी लाल है वो बोली सुर्ख लाल खुर्चा हुआ सा उदर भी हतोरे जैसा पंच पड़ा था हुआ क्या मेरे को एक प्याली चाई पिला दो फिर बोलता हूँ डिम्पल सहमती में सिर हिलाती चाई बनाने किचन में चली गई लोटी तो उसने जेद सिंग को देन दुनिया से बे खबर सोफे पर सोया पड़ा पाया उसने असाहाई भाव से गर्दन हिलाई पूर मैन उसके मुँ से निकला सफेद इंडिका वापिस ग्लोब मिल रोड पर पहुँची अपनी अपनी चोटे सहला थे मिठा और चिठा बाहर निकले चिठा को कदरन कम चोटे लगी थी लेकिन मिठा की जो कि मुँ के बल पक्की सडक पर गिरा था नाक ठुक कर पकोडे की तरह सूच गई थी और एक आंग सूच कर आधी बंध हो गई थी और उसके गिर्द काला दाइरा बन गया था खरोचों की कोई गिंती ही नहीं थी लेकिन उन से वो कतई बे परवा था क्या जवाब देंगे लोबी में दाखिल होता चिठा चिंतित भाफ से बोला किसको मिठा ने पूछा लो पूछता है किसको अभी किसके पास जारे ला है उसको हमारी शकलों से दिकाई नहीं देखा हमने अपनी तरफ से कितनी कोशिश की वो गलती निकाले का क्या बोला हमें पुलिस के परवा नहीं करने का था अच्छा थाने के सामने शोट करने का था ऐसा इच करने का था पुलिस को वो खुद सेट करता साला ढगकन पहले काहे नहीं बोला मिरे को अभी सूजा इस कयाल ने सुझाया कि अभी बाप को क्या सफाई देने का पन्वो साला भेड़ो भी जिग्रे वाला निकला दोबारा मिले जिग्रा निकाल के पैंदे में देगा वो उपर पहुंचे महाडिक उन्हें उजार हाल के पिच्छवाड़ी के एक छोटे से कमरे में अखेला बैठा मिला तुम्हारी शकले ही बता रही है कि काम में लोचा महाडिक उन्हें घूरता हुआ अब रसनभाव से बोला अब बोलो क्या हुआ दोनों ने अटक अटक कर जिजग जिजग कर तमाम किस्सा बयान किया हम वो खामोश हुए तो महाडिक बोला अभी ये भी नहीं मालूम कि वो किधर गया दोनों के सिर्ष सहमती में हिले क्योंकि पुलिस के डर से भाग आए बाप मिट्टा हिम्मत करके बोला आपको तो उसका कोई ठीया ठीकाना मालूम होएंगा आप बोलो हम अभी नहीं मालूम दफ़ा हो जाओ चलो निकलो उनके पीछे कमरे का दर्वाजा बंध होते ही महाडिक ने केशव राव पटवर्दन को कॉल लगाई महाडिक बोलता हूँ वो माउथ पीस में बोला क्या है महाडिक पटवर्दन की आवाज आई गोड बोले मेरे को जिस भीडू के बारे में बोला मेरे को उससे प्रॉबलम क्यूं गोड बोले ने खबरदार नहीं किया क्या किया पर वो भीडू बद्रीनात उमेद से ज्यादा हेकर निकला तो क्या हुआ जब उसकी बाबत वार्निंग थी तो हैंडल करने का सब इंतिजाम करके रखना था वो भी जो उमेद से ज्यादा हेकर भीडू को हैंडल करने के लिए किया जाना होता है बॉस, पॉलिश उतारने का नहीं है, लेक्चर देने का नहीं है, सुनने का है क्या? मेरे को वो कोई जराइम पेशा भीडू लगा था क्यूं? क्यूंकि जैसे पंगे वो किया, कोई स्ट्रेट भीडू वैसे पंगे नहीं लेता हम, आगे? उसका कोई रिकॉर्ड हो सकता है तो? आजकल पुलिस के पास सब कुछ कम्प्यूटर में होता है अगर वो कोई रिकॉर्ड वाला भीडू निकला है, तो उसको थामना आसान किसके लिए? तुम्हारे लिए बॉस और किसके लिए? बॉस तभी तो थामेगा जब उसका पता निकालेगा यहिश तो मेरे को मांगता है, फिर आगे जो करेगा, मैं करेंगा जैसे अभी किया? अभी का छोड़ो ना बॉस, अभी मैं उसको बहुत कम करके आंका जो कि मेरा मिस्ट्रेक, बिग मिस्ट्रेक, हम्हां, बॉस एक बात सुनो, समझो, अगर वो कोई आम भेड़ो जो अपने फ्रेंड की दुर्गत से भड़का हुआ है और बदला लेना मानता है, तो वांदा नहीं, पर अगर वो किसी के इशारे पर, किसी के हूल देने पर कलब के सीक्रेट को हिट करना मानता है, तो वांदा किस के इशारे पर? किसी के भी नॉबल हाउस जैसे इतने ज्यादा कलब खुल गए है अभी और खुल रहे है कई रेगुलर बार भी टू इन वन ठीए बन रहे है इतना कम्पिटिशन है अभी वरली में ही बोले तो तीन कम्पिटिटर है कोई इस भीडू को हरका कर नॉबल हाउस का धंदा डैमेज करने की सोचता होगा ये बात कैसे सूची उसका हांसला देख कर सूची जिग्रा देख कर सूची साला सिंगर सेलेंडर का अकेला भीडू पहले गोड बोले भाईयों के गले पाड़ा फिर उस सब इंस्पेक्टर को हूल देने लगा जिसको उन्होंने मदद के लिए बुलाया अकेला नॉबल हाउस में पहुँच गया और वहां से निकलने के टाइम मेरे डॉर मैन को धुन गया जबकि डॉर मैन उससे डबल था दो बांसर पीछे लगाए तो उनके काबू में नहीं आया इसका मतलब किसी की शेक है या हाँ जरूरी नहीं जरूरी तो नहीं पर्ण प्रॉबलम तो है ना मेरा प्रॉबलम तुम्हारा प्रॉबलम बॉस तुम इस प्रॉबलम को कटी किन्नियो देखना मांगता है क्या नहीं तो फिर ठीक है देखता हूँ जो देखो जो करो उसकी खबर करना बॉस ओके शुकरवार 24 अप्रेल चार घंटे में जाकर जीत सिंग की तंद्रा तूटी वो कुन मुनाया और उठकर बैठ गया डिम्पल को सामने पाकर वो किसी आई हसी हसा सौरी फिर बोला कोई वांदा नहीं वो बोली मैं नाश्टा तयार करती हूँ तुम चाहो तो नहा धोलो जीत सिंग ने सहमती में सेर हिलाया मैंने तुम्हारी कमीज धोके सुखा के प्रेस करती है और कोट को भी जाट पोच कर पहनने लायक बना दिया है सब कुछ बातरूम में ही है जाओ जीत सिंग बातरूम की तरफ बढ़ गया आधे घंटे बाद जब वो नहा धो चुका नाश्टा कर चुका तो डिमपल बोली अब बोलो जीत सिंग ने संख्शेप में पिछली रात की अपनी मिस एडवेंचर का किस्सा बयान किया अब मेरे को गैरेंटी कि मेरे गोवानी फिरेंड को सोम बार रात नोबल हाउस में ले जाया किया था और वहां के जो वो बाउंसर मेरे पीछे थे उन्होंने एडवार्डो को ठोका था पर उनको हुक्म देने वाला कोई और था गनेश महाडिक नाम का वो भीडू था जो कि नोबल हाउस का मालिक था क्या उसी ने तुम्हारे पीछे बाउंसर लगाए? हाँ उनको तुम्हारी खबर कैसे लगी? नोबल हाउस में मालुम कैसे हुआ कि तुम किस फिराप में वहां पहुंचे थे? खबर तो उन्हें बराबर थी वो तो लगता था मेरा ही इंतजार कर रहे थे तयार थे मेरे को रिसीव करने के लिए लेकिन कैसे? कैसे एडवांस में जानते थे तुम्हारे बारे में? हैरानी है देखो तुम्हें पुलिस के पास जाना चाहिए अब तो जाना ही चाहिए वरना मारे जाओगे जीत सिंग ने मजबूती से इंकार में सिर हिलाया मेरे को भी मरवाओगे क्या बोला? उन्हें तुम्हारी यहां मौजूदकी की बाबत मालूम होगा तो वो क्या नतीजा निकालेंगे? यही ना कि मैं तुम्हारे साथ हूँ तुम्हारी मददगार हूँ जोड़ीदार हूँ तुम गए यहां चुपा गए एक गैर कानूनी गैर लाइसेंस चुदा हत्यार यहां चुपा गए मालूम पढ़ गया क्या? इतिफाक से फ्लज का फ्लो बिगड गया धक्कन उठाया तो भीतर बंडल सा पड़ा था जिसके रसी थोड़ी खोल गई थी और पानी के आउटलेट में फस गई थी बंडल निकाल कर देखा तो पता चला वाटरप्रूफ पॉलिथिन में लपेटी गन थी ओ कब छुपाई? जब चांस लगा पिशली बार मेरे को क्यों नहीं बताया? तुम रखने देती क्या? देखते, मालुम करते मेरे को थोड़ा टैम के वास्ते ही उसको नक्की करने का था सोचा था तुम्हें खबर नहीं लगेगी अपने घर क्यों नहीं लखी? कपड़े बदलने अवकाग बनाने गए तो थे घर मैं चौल में रहता हूँ बक्वास ना करो चौल की खोली इस काम के लिए ठीक नहीं लगी बंडल गैर कानूनी कैसे बोला? तुम्हारे को क्या मालुम गन कैसी? तुम्हारे पास कानूनी हत्यार का क्या काम? कौन देगा? अभी किदर है? पानी की टंकी में ही है क्या? नहीं, कपड़ों की अलमारी में मैं वही लेने आया हूँ वो तो ठीक है लेकिन और चाहता हूँ कि शाम तक तो मुझे यहां से ना निकालो मेरे को रेस्ट की सब जरूरत है अरे, निकालने की कौन बोला? मेरा तुम्हारे लिए कोई प्रॉब्लम खड़ी करने का कोई इरादा नहीं मेरे जैसा तनहा भीड़ू वही तो जाएगा जहां आस्णा मिलने की आस दिखाई देगी? ठीक है, ठीक है अभी इदर सोफे पर पसरने का नहीं है जाके बेड़ूम में रेस्ट करो मेरे को भी किदर जाने का है? शाम को मुलाकात होगी मैं तुम्हारा शुक्रिया शाम को अदा करना अभी जाने का है दर्वासा बंद कर लो वो चली गई पीछ जीत सिंग ने नवलानी को फोन लगाया जीत सिंग बोलता हूँ सहब वो बोला सवेरे सवेरे फोन करने की माफी अरे किधर सवेरा सवेरा दस बचने को है कैसे हो? खराब पर वो बाग में बोलेगा अभी मैंने ये बोलने को अर्जेंट करके फोन लगाया कि अब और ठीयों का पता लगाने की जरूरत नहीं है क्यूंकि मेरे को वो ठीया मिल गया है जिसके मेरे को तलाश थी That's very good मेरे लिप्स में से निकला क्या? हाँ कौन सा? Noble House Globe Mill Road वरली वाला? हाँ वही सहब मेरे को गैरेंटी के सोमवार रात को मेरे फिरेंट को उधर ही ले जाया गया था और बात में उधर ही उसको ठोका गया था उस ठीये को चलाने वाले का नाम गनेश महाडिक है ये भी जान लिया कभी नाम सुना है क्या सहब? सुना तो नहीं लेकिन मैं उसकी बाबत जानकारी निकालने की कोशिश कर सकता हूँ करना ना बरोबर सहब लेकिन तुम्हें गैरंटी कैसे है कि वही तुम्हारे दोस्ट को ले जाया गया था मेरे को भी उदर सेम ट्रीटमेंट मिला ना सहब क्या तुम्हें भी ठोकने की कोशिश की गई बोले तो मार ही डालने की गोलियां तक चली क्या उधर कलब में ही बाहर बड़ी मुश्किर से जान बची अभी कैसा है जैसा भी है साहब शाम तक ठीक हो जाएंगा शाम को फोन लगाता है लेकिन उधर तुम्हारी पोल कैसे खुली उन लोगों को कैसे मालूम पड़ा कि तुम कौन थे और क्यों वहाँ थे अभी क्या बोले का सहब पर मालूम उनको बरोबर अभी कट करता है संबंध विच्छेत करके उसने कस्तूर्बा जनरल अस्पताल फोन किया मालूम हुआ कि एडवार्डो तब भी आईसियू में था और उसकी हालत जस की तस थी अगली कॉल उसने मरगाओ के नंबर 22324 पर लगाई मरगाओ गोवा में था और वो नंबर एडवार्डो के एक खास मुरीद सदा आरवाडी का था कॉल लगी सदा वो माउथ पीस में बोला सदा आरवाडी बोलता है सदा आरवाडी मैं बदरी बोलता हूँ 25 जन्वरी इतवार के दिन मरगाओ में सेंट एंथोनी चर्च रोड पर तुम्हारे से मिला था जब तुमने उधर डीनो पाबलो के कैट हाउस से एक बाई को निकालने में मेरा हेल्प किया था वाल पोई वाले बिग डैडी का खास हाँ वही अभी मरगाओ से बोलता है पिछली बार का माफिक नहीं मुंबई से बोलता हूँ क्या कोई खास बात बहुत खास बात तब ही फोन लगाया वर्ना बोलो सुनता है बिग डैडी एडवार्डो इदर के एक सरकारी अस्पताल में चार दिन से जिन्दगी और मौत के बीच छूलता है ऐसा कि अगली सांस का भरोसा नहीं अरे कैसे कोई ठोका मार लगाया कच्रा कर दिया कौन नाम बोलो फार देगा बाप बिग डैडी का तुम मेरे से भी खास है मेरे कोई ये जानना मांगता है कि उसके मुश्किल के टैम में तुम उसकी कोई मदद करने को तयार कोई जहमत उठाने को तयार हो क्या अरे ये कोई पूछने की बात है बिग डैडी के वास्ते में कुछ भी करने को तयार क्या इधर आ सकता है? उड़के आ सकता है बोलो किधर आने का है? अकेला बोले तो दुश्मन ज्यास्ती ओ, समझ गया पर वांदा नहीं अभी बोलो किधर आने का है? जीत सिंग ने उसे अपने नए आवास का और अस्पताल का पता और अपना मोबाइल नंबर लिखवाया उसके बाद वो बेडरूम में जाकर डिमपल की बैट पर धेर हुआ रोमेला को जैसे महाटिक शाम को पिक करता था वैसे ही सुबर ड्रॉप करके भी जाता था लेकिन वापसी में वो उसके फ्लैट में आने की कोशिश नहीं करता था उस रोज वैसा नहीं हुआ तो रोमेला को बहुत हैरानी हुई महाटिक उसके साथ फ्लैट में आया क्या चाय बनाऊ? वो नर्वस भाफ से बोली नहीं ड्रिंक? नहीं शाम चार बजे जीत सिंग की नेंद खुली उस लंबे विश्राम के बाद उसने अपने आप को काफी बैतर महसूस किया पांच मिनट उसने टॉयलेट में लगाए और फिर नवलानी के मुबाइल पर कॉल लगाई अब बताओ क्या हुआ? वो बोला जीत सिंग ने सव विस्तार पिछली रात का तमाम वाक्या बयान किया अब सहब आखिर में वो बोला आप ही मेरे को बोलो कि कैसे उनको मेरे वहाँ पहुँचने की एडवांस में खबर थी एक ही तरीका मुम्किन है नवलानी गंभीरता से बोला क्या? पटवर्धन ने धोका दिया पटवर्धन वो भेडू पुलिस का बड़ा सहब जिससे आपको उस सब इंस्पेक्टर की बाबत मिलने का था हाँ वही DCP सहब मैं मिला था शिवा जी पार्ट में उसके घर पर उस से लगता है मेरे पेट फेरते ही उसने तमाम किस्सा आगे सब इंस्पेक्टर अर्विन पावले को बोल दिया था पावले ने आगे गोड बोले भाईयों में से किसी से बात की होगी और उसने नोबल हाउस में कॉल लगा कर तुम्हारी बाबत गणेश महाडिक को खबरदार कर दिया होगा पंच सहब पलिस का इतना बड़ा सहब ये हरकत करेगा करेगा नहीं की है और किसी طریقے से नोबल हाउस में तुम्हारी बाबत खबर नहीं हो सकती थी, और किसी तरीके से हुई होती, तो उन बाकी ठीयों पर भी हुई होती, जहां कि तुम नॉबल हाउस पहाशने से पहले गए थे, ओ, मेरे को तुम्हारी सुभा वाली कॉल के वक्त थी, पटवर्दन के रोल में धोका दिखाई देने लगा था, अब त से एक आत को चोड़ कर, तकरीबन सब नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट में आती है, मैंने मालुम किया है, कि नाइट लाइफ पर अंकुष के लिए उस डिस्ट्रिक्ट में एक स्पेशल स्क्वैट का गठन किया गया है, जिसका इंचार्ज पटवर्धन है, लेहाज़ा बतार डी वाली सौंपने वाली बात हुई सहब, सही कहा तुमने, मिडनाइट क्लब्स का इतना बड़ा रेकेट पुलिस प्रोटेक्शन के बिना कहीं चल सकता है क्या, फिर तो सहब, कल मैं बाल बाल बचा, मेरे को तो उधर इच शूट कर दिया जाता, तो किसी ने उंगली नहीं हि नाबा होता हो, इसलिए मेरे को सेफ बाहर निकलने दिया गया, और बाहर मेरे को लुड़काने का इंतिजाम किया गया, जाहिर है, अब कैसे हो तुम, ठीक हो सहब, ये स्पेशल स्कुएट करके जो आप बोला, जब उनका बास ही आगे मिला हुआ है, तो ये करते क्या है, कुछ कर रहे हैं ये दिखाने के लिए, कभी कबार छोटे मोटे ठीये पर रेट भी डालते होंगे, कोई बड़ी रेट डालते होंगे, बड़ा ठीया बंड कराते होंगे, तो वो ऐसा होता होगा जिसको बड़े सहब की प्रोटेक्शन हासिल नहीं होगी, जिसकी बड़े स सहब से डिसी भी पटवर्धन से सेटिंग नहीं होगी फिर भी कभी उपरी प्रेशर की वज़ा से किसी प्रोटेक्टेट ठीये पर ड्रेट की नौबत आती होगी तो वो ऐसे ठीये को पहले खबरदार कर देता होगा नतीशतन ड्रेट पार्टी को वहां कुछ भी काबिले ए मैं तो यहां तक कहता हूँ कि कोई बड़ी बात नहीं कि ऐसे दो चार ठीयों का पटवर्धन खोदी मालिक हो ओ साहब इतने बड़े ऑपरेशन में वो गोड बोले ब्रदर्स कैसे फिट होते हैं पुलिस इंफॉर्मर होंगे बोले तो खबरी खबरी होंगे मुकबेरी से पुलिस के खिद्मत करने के बतले में अपनी खुद की रोटियां सेखते होंगे तभी तो वो सब इंस्पेक्टर उनकी गुहार पर मदद के लिए दोड़ा आया तभी तो भाई लोगों की तुम्हारे दोस्त को ठोकने की मजाल हुई संया भई कोतवाल हाँ वही फिर भी मेरे को बक्ष दिया साहब ये सेटिंग तो थाने के सामने मेरे को शूट करने में क्या वांदा था मेरे ख़याल से तो कोई वांदा नहीं था क्या पता अब पच्था रहे हों ओ फ्रेंड के बारे में नोबल हाउस से क्या पता चला? खास कुछ नहीं सहप पड़ मेरे को पकी की मेरे फिरेंड के साथ जो किया उधर के दो बाउंसर भीडवों ने किया। बोले तो गोड बोले ब्रदर्स ने उसका रोकड़ा निकाल लिया तो उसके पास बिल चुकता करने को रोकड़ा नको। इस वास्ते बाउंसरों ने किदर बाहर ले जाके ठोका या किसी और वज़ा से वो उधर कोई गलाटा किया जिसका नतीज़ा उसको भगतना पड़ा असल बात तो उसके होश में आने पर ही मालुम पड़ेगा अब तुम्हारा क्या इरादा है उन बाउंसर के नाम चिट्टा और मिठ्टा है मेरे को उनको डैट और ज्यास्ती डैट करने का क्या और महाडिक का और नॉबल हाउस का वैसा ही कच्रा करने का जैसे वो लोग एडवाडो का किया तुम तुम पागल हो नहीं जानते हो कि ऐसा कदम उठा के असल में तुम DCP पटवर्धन के मुखालफ़त करोगे जेट सिंग तुम पुलिस से पंगा लेना अफॉर्ट नहीं कर सकते साहप उस पटवर्धन की मेरे वास्ते कोई अंदर की जानकारी निकालो ना तौभा लगता है मैंने गलती की पटवर्धन का जिक्र करके क्यों लगता है क्योंकि मैं उसका मुकाबला नहीं कर सकता क्योंकि मेरे मगश में लोचा है क्या हाँ एक बार बोलता है साहप छोटा मू बड़ी बात वाली बात बोलो, मैं इंस्पेक्टर गोविलकर का मुकाबला भी तो नहीं कर सकता था कामरेट सहब चगन जादव का मुकाबला भी तो नहीं कर सकता था M.P. मधुकर राउ साबले का मुकाबला भी तो नहीं कर सकता था बड़ा मटाटा का मुकाबला भी तो नहीं कर सकता था अभी सब किधर हैं नवलानी की आवास नहीं आई साहब मुसल के शिनात का आसान तरीका यहिच किस सिर ओखल में फिर उसने जल्दी से जोड़ा अभी कट करता है साहब संबन विच्छेत करके उसने घड़ी पर निगाठ आली बहुत टाइम था रोमेला जठार को फोन लगाने में अभी बहुत टाइम था रोमेला अपने फ्लैक में मौचूद थी पांच बचने को थे और वो बार-बार सोच रही थी कि क्या फोन की घंटी बचेगी उसका दिल गवाही देता था कि जरूर बचेगी बचेगी तो क्या होगा क्या बोलेगी वो वो अकेला आदमी जिसका उसने नाम तक नहीं पूछा था उसके किस काम आ सकता था कैसे वो महाडिक जैसे राक्षस का मुकाबला कर सकता था सुभा महाडिक ने उसकी जो दुरगती की थी उसको सोच के अब उसके मन में ये ख्वाइश नहीं आती थी कि माहडिक पर बिजली गिरे या वो किसी घातक दुरगटना का शिकार हो जाए या वो उसे मार डाले अब तो रह रह कर खुद मर जाने की अभिलाशा पैदा होती थी ऐसा जीना भी क्या जीना फिर उसे अपनी मा का बेहनों का खयाल आता था तो खुदकुशी का खयाल काफुर की तरह उठ जाता था एक घंटा माहडिक ने उसे डोर मैट की तरह रौंदा मसला कुछला था तौलिय की तरह निचोड़ा था और फिर उस पर से उठकर चाई बना के ला का हुक्म दे कर बाहर चला गिया था जैसे तैसे उठकर अपने रौंदे गई जिस्म को एक ड्रेसिंग गाउन से ढख कर वो किचन में गई थी और उसने बैटरूम में बैट पर अग लेटे पड़े माहडिक को चाई सर्फ की थी इस अंदेशे के साथ कि वो चाई में खाम का नुक्स निकाले का और कप उसके मुँपर फैंक के मारे का लेकिन ऐसा नहीं हुआ उसने बिना हुच्जत के चाई ली और इतमिनान से उसे चुसका बैट वो बैट के पाई ताने की तरफ इशारा करता बोला वो जिजगती से बैट के किनारे पर बैठी तेरे को कैसा मज़ा आया उसने पूछा वो ख जवाब दे ऐसा ही चैना हाँ हाँ तो क्या करना मागता है जिस दिल को कुछ अच्छा ना लगा वो क्या करने को बोलता है बोल क्या बोलता है ककक कुछ नहीं पर मेरे को तो सुनाई देता है ककक क्या वो बोलता है तेरे को कुछ नहीं करने का तो कुछ कर सकती है इच नहीं पैसा नहीं, दोस्त नहीं, हम दर्द नहीं, हिम्मत नहीं, ताकत नहीं, कुछ नहीं रोमेला ने कुछ कहने के लिए मुग खोला, फिर होंट भेंच लिए, उसने जोर से थोक निगली तो समझती है कि वो जो दो लाक रुपए तो ने छुपा के रखे हुए हैं, वो साला बहुत भला कर सकते हैं तेरा रोमेला का दिल जोर से लड़ जा, कैसे जानता था, उसने जैसे उसके मन के भाव पर लिए तो समझती है, वो बोला कि इधर के मरकेंटार बैंक के तेरे सेविंग बैंक अकाउंट के बारे में मेरे को कुछ नहीं मालूम जोहरी बाजार के प्राइवेट वार्ट के तेरे लौकर के बारे में मेरे को कुछ नहीं मालूम मैं चाहे तो तेरे बैंक अकाउंट से अखा रोकड़ा गायब और लौकर तुझे से तेरा उधर कभी था इच नहीं बोल क्या करें मैं ऐसा उसने जोर जोर से इंकार में सिर हिलाیا मेरे को सब मालूम तो क्या करती किधर जाती किससे बात करती मेरे को सब मालुम तो क्या सोच थी अभी भी मालुम तो क्या सोचे ली है सुनना मांगती है क्या उसने फिर इंकाल में सिर हिलाया मेरे को मालुम मुरुड में तेरी गठिया की मरीज मा किधर रहती है मेरे को तेरी स्पास्ट्रिक बड़ी बहन सपना की खबर मेरे को तेरी चोटी बेहन प्रियंगा की खबर जिसके लिए रोज एक केमती इंजेक्शन जरूरी इधर मुंबई में रहती अपनी फैमिली को तो उतना नहीं जानती जितना मैं जानता है अभी बोल मेरे से बाहर जाने का मतलब समझती है क्या साला सब फिनिश कर देगा तो खत्म तेरा फैमिली खत्म उसके शरीर ने जोर से जुड़़़ी ली तो साली मेरा आइटम है मेरा खिलोना है मैं तेरा मालिक है मेरे को मेरा खिलोना जब नहीं मांगता होईगा मैं साला नक्की करेगा तोड़ देगा कच्छे में डाल देगा तो खत्म तो तेरा फैमली साला वैसे इच खत्म इस वास्ते मेरे को मिजाश नहीं दिखाने का नहीं बोलने का क्या अच्छा नहीं लगा क्या खराप लगा जो मेरे को पसंद वो तेरे को पसंद उसने सहमती में सेर हिलाया अपना मूर बताकर साला मेरा मूर खराब नहीं करने का वो उट खड़ा हुआ शाम को यही श्टैम पर आता है तरीके से मिलने का कोई लोचा दिखाई दिया तो पैंदा ठोकेंगा और भी बहुत कुछ करेंगा अभी जाता है वो चला गया पीछे कितना ही अर्सा वो अपनी जगा से हिल भी नहीं पाई दो कोई देखता तो जरूर यही समझ था कि बैठे बैठे मर गई थी कितनी मजबूर जिंदगी थी किस कदर बिकी हुई औरत थी वो बोलके गया कि उसे सब मालुम था वो किदर जाती थी, क्या करती थी किस से बात करती थी फिर भी उसे पांच बजे आने वाली टेलिफोन कॉल का इंतिजार था क्या उसकी भी उसे खबर लग जाती लग जाती तो जरूर आकर जान से ही मार डालता शाम तक उसकी देशत कदरन घटी अब उसे महसूस हो रहा था कि महाटिक के उस रोज के वैशी मिजाज की वज़ा जरूर वो कोटक सहाब था जिसने कल रात नोबल हाउस में उसकी कोई दुख्ती रक्चू दी थी और उसका जो कहर कोटक सहाब पर नहीं बरप सका था वो उस पर बरपा था क्या वो कोटक सहाब महाटिक के हस्ती मिटा सकता था देखना होका जब उसकी जिंदगी के हर कदम पर खत्रा था तो ये खत्रा भी मोर लेना होगा ठीक पांच बजे फोन की घंटी बजी उसने कॉल रिसीव की हलो, वो सस्पेंस भरे स्वर में बोली हलो, प्रत्याशित आवाज की जगा उसे एक इस्त्री स्वर सुनाई दिया ये 23757522 है क्या हाँ, आप रोमेला बोल रही है रोमेला जठार हाँ, आप कौन मेरा नॉम नैंसी है मैं उस मिडनाइट कलब में आप से मिली थी, जहाँ आप होस्चेस है मैं एक काले सू वाले क्लीन शेव घंड काले बालू वाले पतले युवक के साथ थी नाम शायद याद ना हो लेकिन उमीद है कि बाकी सब याद आ गया होगा नहीं मेरे को तो मैंने एन पांच बजे आपको फोन किया है क्योंकि एन पांच बजे ही मेरा जी चाहा कि मैं आप से बात करूँ एन पांच बजे आपका फोन बिजी मिलता तो मुझे मायूसी होती रोमेला साफधान हो गई टाइम पर कुछ ज्यादा ही जोड था बेवज़ा तो नहीं होगा वज़ा उसकी समझ में आने लगी हाँ, वो बोली अब मेरे को भी तुम्हारी याद आ गई है मुलाकात के बारे में क्या कहती है कोई हर्स नहीं मुलाकात में लेकिन कब अभी क्या कर रही है कुछ नहीं खाली हूँ ग्रेट फिर तो सोचती हूँ कहीं एक-एक कौफी हो जाए और बाते हो जाए जरूर बैंदरा में अरोमा कैसा रहेगा जो हिल रोट पर है हाँ वही ठीक रहेगा सूपर छे बजे मिलते हैं अरोमा रेस्टरेंट हिल रोट बैंदरा ओके संबंद विच्छेद हो किया सेरे पर डिमपल ने भी फोन वापिस क्रेडिल पर रखा और बोली स्मार्ट है सब समझ गई जल्दी समझ गई बढ़िया जीत सिंग बोला अब अब क्या तुम उससे मिलोगी मैं वाच करूँगा क्या वाच करोगे अरे यही कि वो किसी की निगाहों में तो नहीं उसके पीछे तो कोई नहीं आया क्या ऐसी उमीद है है ही कुछ-कुछ तबी तो फोन तुम्हारे से कराया ओ सब कुछ चौकस हुआ तो तो मैं भी पहुँच जाऊंगा ठीक लेकिन अरोमा में नहीं क्या मतलब वहाँ तो मुझसे अकेली मिलोगी उसकी खूप सूरती ही उसकी काफी पहचान वहाँ जो फिल्म स्चार लगे यही चुओ फिर तुम्हें नाम मालू रोमेला जठार नाम से पक्की करना वो तुम्हारे बारे में सवाल करेगी तो उसको समझाने का कि उसी का भला सोच के मैं उधर नहीं है और उसको विले पारले में वोटल ब्र्यू हैवन में लेकर आने का है जो कि उधर नहरू रोट पर है उधर किधर बार में दस मिनट में मैं ना पहुंचे तो निकल लेने का है उसे वहीं चोड़ कर और समझा कर कि कोई वाच करता था मुलाकात में वांदा फिर फोन करने का नई मीटिंग फिक्स करने का बरोबर उसने सेहमती में सेर हिलाया अभी मेरे को अपना फैंसी सूट चेंज करने का और एक फ्रेंडी टेक्सी डिरेवर सेट करने का जाके आता है ओके अपने ओफिस में बैठा DCP केशव राव पतवर्धन अपने कम्प्यूटर पर पुलिस रिकॉर्ड में बदरिनाथ के नाम को स्कैन कर रहा था बदरिनाथ नाम के पांच व्यक्तियों का नाम बहमाई तस्वीर सामने आया उनकी डिटेल्स खंगालने पर उसे मालुम हुआ कि उनमें से दो का इंतिकाल हो चुका था दो पचास से उपर उम्र के थे और जो एक कुम्र कट काट और हुलिये में थोड़ा बहुत उस शक्स से मिलता था जो पिछली रात नोबल हाउस में पहुंचा था वो पिछले चार महीनों से जेल में था क्या मतलब था इसका बद्रिनाथ नोन क्रिमिनल नहीं था या वो नाम फरसी था दूसरी आप्शन उसे ज्यादा मुम्किन दिखाई थी अब उस शक्स को तलाश करने का तरीका ये था कि वो महाडिक समेत उन तमाम लोगों को तलब करता जो कि पिछली रात उस बद्रिनाथ के रूबरू हुए थे और कम्प्यूटर पर उस हूलिये पर आधारित उसके कंग पोजिट पिक्चर तयार करवाता फिर शायद उसके शिनाख थो पाती और पता लग पाता कि असल में वो कौन था और किस नाम से जाना जाता था शे बजने से थोड़ी देर पहले जीट सिंग गाईलो की टैक्सी में अरोमा के बाहर सड़क के पार मौजूद था और डिमपल रेस्टरेंट के भीतर थी उसी घड़ी वो जीन्स और जैकेट पहने था और सेर पर स्टाइलिश गोल्फ कैप लगाई था जो उसने माथे पर तनिक आगे जुकाई हुई थी गाईलो उसकी खुश किस्मती से उसे असानी से मिल गया था वो ना मिलता तो वो टिकोस्चा को ढूनता शमसी को ढूनता अबदी को ढूनता या वैसे ही किसी और फ्रेंडली टैक्सी ड्राइवर को ढूनता डेविट पर्देशी के सतके वो मुंबई के कई टेक्सी ड्राइवर से वाकिफ था ठीक छे बजे रोमेला वहां पहुँची जेत सिंग ने सड़क के दोनों तरफ खोजपूर निगाह दोड़ाई उसे नहीं लगा कि वो किसी की निगाहों में थी रेस्टोरेंट में दाकिल होने से पहले वैसे ही साफधान निगाह रोमेला ने आजू बाजू दोड़ाई और फिर भीतर कदम डाला कुछ शंड बाद होटल की विशाल ग्लास विंडो में से उसे वो भीतर एक टेबल पर डिमपल के पास बैठी दिखाई थी लेहाज़ डिमपल को उसे पहचानने में कोई दिक्कत नहीं होई थी दोनों मुस्कुरा रही थी और एक दूसरे से बड़ी आत्मियता से पेश आ रही थी बढ़िया डिमपल उसे समझा सकती थी कि क्यों जेत सिंग ने उसे डिमपल से फोन करवाया था और क्यों उस घड़ी भी वो वहाँ नहीं था क्या सिग्रेट पिएगा वो गाईलों से बोला कोई वांदा नहीं गाईलों बोला दोनों ने सिग्रेट सुलगा लिये और प्रतिक्षा करने लगे पंदरा मिनट बाद वो दोनों वहाँ से बाहर निकली और एक टैक्सी पर सवार हुई अभी उनको थोड़ा आगे जाने देने का जीत सिंग बोला फिर पिछू चलने का चीक मेरे को ये देखना मांगता है कि हमारे सिवाई कोई और तो इनके पिछू नहीं मैं भी वाच रखेगा बढ़िया अभी चल गाईलों ने टैक्सी रोड पर डाली थोड़ी दर बैंदरा की सडकों पर रहने के बाद अगली टैक्सी ने वेस्ट्रन एक्स्प्रेस हाईवे पकड़ा सांता क्रोस पहुँचने तक जीत सिंग को नहीं लगा कि कोई अगली टैक्सी के पीछे था अब स्पेट बढ़ा जीत सिंग एका एक बोला और उनको ओवर टेक कर हमको उनसे पहले विले पारले पहुँचने का है उधर किधर? नहरू रोड होटल ब्ल्यू हैवन मालूम है ना? हाँ मालूम गाईलों ने स्पेट बढ़ाई होटल ब्ल्यू हैवन जीत सिंग का देखा भाला था इसलिए उसे मालूम था कि वो एक मल्टी स्चोरी बिल्डिंग की चौथी मंजिल से शुरू होता था उसकी पहली तीन मंजिलों पर एक शौपिंग माल था और आफिस कॉम्पलेक्स था उसका बार पांचवी मंजिल पर था और उसकी सड़क की और की मुकमल दिवार शीशे की थी जिसकी वज़ा से बार के कोने में बैठे बैठे ही इमारत के फ्रंट को देखा जा सकता था जीत सिंग बार में पहुँचा और कोने के एक बार स्चूल पर जा बैठा बार में उसके करीब पहुँचा जीत सिंग ने बेर का ओर्डर दिया जो सर्फ हुई तो उसने उसके तरफ निगा तक नहीं उठाई उसके निगा बाहर इमारत के फ्रंट पर टिकी हुई थी जहां उसके सामने डिमपल और रोमेला की टैक्सी पहुँची कोई वाहन उसके पीछे नहीं था बढ़िया पांच मिनट बाद वो दोनों बार में दाखिल हुई और बार काउंटर से परे एक टेबल पर जा बैठी किसी ने उनके पीछे बार में कदम नहीं रखा उन्होंने ड्रिंक्स का ओर्डर दिया वेटर बार पर आकर ओर्डर बुला बकारडी विद लाइम एंट सोडा और वोटका एंड टॉनिक वेटर दोनों ड्रिंक्स लेकर चला गिया उसने डिमपल को बकारडी और रोमेला को वोटका और टॉनिक सर्फ किया जीट सिंग ने अपना बेर का मग उठाया और लापरवाही से टहलता हुआ उनकी टेबल पर पहुँचा फिर तीनों ने मिलकर चेर्स बोला डेंपल ने बताया होगा जीट सिंग बोला कि मैंने खुद फोन क्यों नहीं किया हाँ रोमेला संजीद की से बोली मेरी लाइन टेप हो सकती थी हाँ अभी भी मैं पक्की नहीं था कि कोई पिछू नहीं था गुट कल कैसी बीती जान बच गई हैरानी है है कि मिठा चिठा से जान इतनी बच गई कि चल फिर भी रहे हो किस्मत ने साथ दिया अब बोलो बात क्या है इतना तो मेरे को डेफिनेट की तुम्हारा महडिक से कोई पंगा हाँ एक्स्प्लेन इधर नहीं तो किधर मैं इस होटल में एक सुईट बुक किये ला है उधर पे राइवेट में चल खे नो होटल रोम में नहीं जाने का मेरे को जो बोलने का इधर इच बोलने का ऐसा क्या हाँ अभी या नेक्स ड्रिंग के साथ अभी ठीक है जीत सिंग ने संक्षेप में तमाम किसा बयान किया उसने एडवार्डो कहुलिया भी बयान किया हाँ वो बोली ये गोवानी मंडे नाइट को गोड़ बोले ब्रदर्स के साथ उधर था तुम गोड़ बोले ब्रदर्स को भी जानती हो हाँ क्योंकि ऐसा इच बकरा फांस कर उधर लाते रहते हैं हाँ गोवानी के साथ उधर क्या हुआ उधर कुछ नहीं हुआ उधर से मिठा और चिठा ने उसको आउट किया था क्यों क्योंकि वो दोनों भाई उसको छोड़ के डिजर्ट करके चले गए थे उधर का हैवी बिल उसके मत्थे मड़ कर खिसक गए थे वो गोवानी जिसका नाम तो तुम एड़वर्ड बोला एड़वर्डो वो बिल चुकता नहीं कर सकता था क्यों रोकड़ा नको पर्स निकाल के देखा तो खाली था गलाटा मचाने लगा शाउट करने लगा बोला उधर किसी ने उसका रोकड़ा पार किया एक लाग से ज्यादा बोलता था इल्जाम लगाने लगा कि सब मिले हुए थे पुलिस के पास जाने को बोलने लगा फिर फिर क्या ऐसा गलाटा उधर कोई कैसे मचा सकता था महटिक ने मिठ्धा चिट्था को इशारा किया दोनों ने आकर गुवानी को थामा और उसे बाहर ले चले बाहर ले जाके क्या किया होगा आउट किया होगा और क्या होगा नहीं आउट नहीं किया बिल की वसूली की अपने तरीके से बिल की वसूली की कैसे ठोक दिया मार मार के कच्रा कर दिया और फैंक दिया अभी वो ओल्ड मैन मंडे से अस्पदाल में बेहोश बढ़ा है पता नहीं होश में आके मरेगा कि ऐसे इच मर जाएगा सब इसलिए कि कोई उधर नोबल हाउस में उसका रोकड़ा पार किया और उसको बिल चुकता करने के काबिल नहीं चोड़ा कितना बिल होगा 2000-3000-5000 एक आदमी की जान की कीमत खाली 5000 वो दोनों बाउंसर बोले तो जंगली जानवर मौका ढूंडते हैं किसी को फोड़ने का बंबोडने का ओल्ड मैन डिजिस्ट किया होगा मुकाबला करना मांगता होगा मिठा चिठा और आपे से बाहर हो गए होंगे नतीजा उसने और सहाई भाव से कंधे उचकाई कुछ शर्ण खामोशी रही अभी क्या मांगता है फिर रोमेला ने पूछा हेल्प हेल्प मांगता है क्या करने का वास्ते एड़वार्डो को ठोकने वालों को सजा देने के वास्ते ऐसा कुछ करने का वास्ते कि जो एड़वार्डो के साथ भी थी वो आइंदा किसी और के साथ ना भी थे मैं उसमें क्या कर सकती हूँ तुम मेरे को महाडिक के बारे में बता सकती हो उससे क्या होगा कुछ तो होगा क्या देखेंगा देखो जेट सिंग जेट सिंग जेट सिंग सक्पकाया कौन बोला मैं डिम्पल तनिक संकोट से बोली ये तुम्हारा नाम पूछती थी न ओ वो रोमेला से संबोधित हुआ नाम अपने तक ही रखना कभी बोलने की नोबत आई तो बदरी बदरीनात बोलना बदरीनात हाँ अब बोलो क्या कहने लगी थी मैं कह रही थी कि तुम अकेले महाटिक का मुकाबला नहीं कर सकते मालूम इसी वास्ते तो हेल्प मांता है मेरी हेल्प से क्या बनेगा तुम्हारा तो कुछ बनेगा नहीं मेरा सब बिगट जाएगा बोले तो मेरी जौब, मेरा फ्लैट, मेरी सेविंग्स बोले तो मेरा अक्खा लाइफ सब महाटिक के सदके है उसे मालूम पढ़ गया तो सोचो क्या होगा क्या सब चीन लेगा हाँ जो महाटिक देता है उसके बदले में उसको भी तो कुछ मिलता होगा जाहिर है क्या मैं क्या उसके हाथों बिकी हुई हो मैंने बात का बुरा नहीं माना सची बात का क्या बुरा मानना तो फिर क्या फिर कोई फैसला करो क्या फैसला करूँ ये सोचकर कोई फैसला करो कि महाटिक फिनिश हो गया तो तुम्हारी क्या पुजिशन होगी जब एक टैम ऐसा आएगा कि वो ना कुछ दे सकेगा ना कुछ ले सकेगा तो तब तुम क्या करोगी ऐसा टाइम आएगा क्या वरोबर आएगा कौन लाएगा मैं लाओंगा बले ही तुम्हें मेरी मदद ना मिले महाटिक को ढेर करके रहोगे ना हाँ बात पर अतबार लाने की कोई वज़ा ना लाने की क्या वज़ा है कई है कोई एक बताऊ कई हो सकती है कोई एक बयान करो और नहीं तो यही बोल दो ये चेंटी और हाती का मुकाबला है वो खामोश रही उसने अपना जाम खाली किया और वेटर को इशारा किया जब तक उसे नया जाम सर्व नहीं हो किया वो जेट सिंग से निगाहें चुराती रही फिर उसने नये जाम का एक घूंट भरा और अपनी कलाई घड़ी पर निगाह डाली महटिक के उसके फ्लैट पर पहुँचने में अभी बहुत टाइम था अगर आखिरकार वो बोली मैं मदद करने का जोखिम उठाना मनसूर कर लूँ तो बदले में क्या मिलेगा एक बिकि उरट को उसकी आज़ादी मिलेगी मैं अपनी मर्जी से बिकि हूँ मर्जी से ऐसा काम नहीं होता मजबूरी से होता है चलो ऐसे ही सही या अपनी मजबूरी बोलो या बोलो की हल क्या है कौन सी चीज तुमें उससे निजात दिला सकती है है एक चीज क्या? नाम लो उसका दस लाक रुपिया जीत सिंग ने आप अलग उसे देखा यूँ देखने का कोई फाइदा नहीं मेरी अपनी जिम्मेदारिया है जिनसे मैं मूँ नहीं मोड सकती मेरी माँ को गठिया है एक बेहन स्पास्चिक है दूसरी को भी ऐसी बिमारी है जो ताज जिन्दगी ठीक नहीं हो सकती मेरी जॉप निकल गई मेरे सिर पर से चट निकल गई तो दोबारा अपने पैरों पर खड़ा होने तक मेरे को जिस आसरे की जरूरत होगी वो पैसा है मैं तुम्हें दस लाक रुपया कराऊं तो तुम्हें मेरी मदद करना कबूल होका क्या हाँ क्या दिल से हाँ भरोसा कर लूं मैं तुम्हारा हाँ भरोसे को तोड़ोगी तो नहीं अरे ये सवाल मेरे पूछने का है तुम बोलो तुम मेरे भरोसे को तोड़ोगे तो नहीं अपना मतलब हल हो जाने के बाद करनी तो नहीं काट जाओगे मैं ऐसा नहीं करूँगा कसम कसम खाने की जरूरत नहीं मेरे को बात का विश्वास है ऐसा क्या हाँ, मेरा दिल गवाही देता है मेरे को एंकरिश करता है कि मैं तुम्हारी बात का विश्वास करूँ हम मेरे को महाडिक की जात से नफरत है, मेरे में हिम्मत होती, तो मैं ही उस जानवर को खत्म कर देती, उसका वजूद खत्म हो, इस वक्त अपने लिए इस से बड़ी खुशी की कल्पना मैं नहीं कर सकती जरूर यही बात डिम्पल धेरे से बोली तुम्हारा इस पर भरोसा मस्बूत करती है क्योंकि वो बोलते हैं ना कि एक ही शक्स के दो दुश्मन दोस्त होती है हाँ शायद अब बोलो क्या मांगता है अभी क्या मांगता है अभी मेरे को मांगता है जीत सिंग बोला कि तुम ही इस होटल में मूफ कर चाओ इदर जो सुईट बुक है उसकी महाडिक को हरकिस कबर नहीं लग सकती और यह गैरेंटी मैं खुद किया कि कोई इदर तुम्हारे पिछू नहीं आया तुम इदर एकदम सेव तुम्हें किसी जाती इस्तेमाल की खास चीज़ की जरूरत है तो वो तुम्हारे फिलेट से मैं तुम्हें ला दूँगा तुम इदर इत्मिनान से बैट के जो भी महाटिक के बारे में जानती हो सब मेरे को बताने का तुम्हारा मतलब है मैं अभी इसी घड़ी नोबल हाउस से अपने फ्लैट से अपने उस जिंदगे से किनारा कर लूँ हाँ फिलहाल तभी बात बनेगी फिलहाल बस तुम यही चाहते हो क्या हाँ और कुछ अभी मेरे को खुद मालूम नहीं कि मैं क्या मानता है अभी यही श्ठीक आगे की आगे देखेंगे इतनी तेज रफ्तार से मेरे को डर लगता है डरने से कुछ नहीं होता डरने वाला आत्मी ता जिन्दगी डरता ही रहता है इसी वज़ा से तुम महाडिक के अंगूठे के नीचे पिस रही हो वरना इतना ताकतवर कोई नहीं होता जितना तुम उसे समझती हो जितना तुमारे खौफ ने उसे बनाया हुआ है अभी या तो इधर रुकना कबूल करो या महाडिक के खौफ के साए में अपनी पुरानी दुनिया में वापिस चली चाओ तुम इधर या उधर कोई भी वैसला करने के लिए आजात हो वो खामोश रही इतना मैं आखिर में फिर भी कहना मांगता है कि मेरा साथ दे कर तुमें पच्टाना नहीं पड़ेगा तुम महाडिक से जीत जाओगे क्योंकि तुम्हारा नाम जीत सिंग है वो तो मैं नाम का ही हूँ क्योंकि जब मेरी मा ने मेरा नाम जीता रखा था तो समझा था कि उसका बेटा बड़ा होगा तो सिकंदर की तरहा दुनिया जीत लेगा अपने लिए मैं कभी कुछ नहीं जीता इस बार भी दाव मेरे अपनी जीत के लिए नहीं है एड़वार्डो नाम के उस बुज़ोर्ग वार की जीत के लिए है जो अस्पताल में पड़ा अपनी मौत का इंतिजार करता है जब मैं इधर बैट के बेर पीता है तब हो सकता है कि वो उधर मरा भी पड़ा हो एक बार होश में आ जाता तो कम से कम इतना ही बता जाता कि बदवक्त को जलाने का था या दफनाने का था जेट सिंग का गला भर आया डेमपल ने उसके हाथ पर हाथ रख कर हौले से दबाया क्या ये तुम्हारी गर्फ्रेंड है? रोमेला ने पूछा फ्रेंड है जेट सिंग बोला जैसे तुम हो हम अब हो ना? अब हूँ कोई शक्त अब इडेमपल ने क्या बोला? एक इजबेडू के दो दुश्मन फ्रेंड होते हैं खाली इसी वज़ा से क्या? बोले तो शुरुआत इस वज़ा से आगे देखेंगे उसने सहमती में सेर हिलाया अब बोलो मुझे तुम्हारी पेशकश कबूल है तुम्हारे कहे मताबिक मैं यहां स्टे करने को तयार हूँ बढ़िया मैं रिसेप्शन से चाबी लेके आता हूँ जीट सिंग उठकर वहां से चला गया पीछे रोमेला ने अपना नया जाम एक सांस में खाली किया अभी मेरे को डबल ड्रिंक मांगता है वो बोली I want to get drunk fast शाय तभी वो बुरे-बुरे खयाल मेरे मन से निकलेंगे जो इस वक बरसाती बादलों की तरह गुमड रहे हैं वेटर, come here on the table बत और डिटेक्टिव शेकर नवलानी का जाती तरजुर्बा था कि किसी व्यक्ती की life की, life style की अंदर की जानकारी निकालनी हो तो उसका कच्रा garbage टटोलो कच्रे में लोग कितनी ही ऐसी चीज़े फैंक देते थे जो उनके लिए बेमानी होती थी लेकिन जिनको टटोल कर स्चैड़ी करके बड़ी मारके की जानकारी हासिल की जा सकती थी रोज इंसूलिन लेता था जिसके अपरंट से अपहर्ता उसे रोक नहीं सकते थे रोकते तो हो सकता था वो मर जाता या गंभीर हॉस्पिटल केस बन जाता नवलानी को उसके जिस बिजनस राइवल पर अपहर्ता होने का शक था उसने उसके घर का कच्रा टटोला था तो उसमें से इंसूलिन की सिरिंज बरामद होई थी जरा सी परताद से उसे मालूम हो गया था कि उस साउस होल्ड में इतना डाइबटिक कोई केस नहीं था कि इंसूलिन का इंजेक्शन ले रहा होता उसने वो टिप पुलिस को दी पुलिस ने वहां रेट की तो इमारत की बेस्मेंट में से बंदक बरामद हुआ अब अपना वो आसमाया हुआ फॉर्मूला वो पटवर्धन पर आसमाने की फिराख में था उसने मालूम किया था कि शिवाजी पार्ट की सिंदू हाउसिंग सोसाइटी से जिसमें के डेसेपी केशव राव पटवर्धन का फ्लैट था कच्रा शाम को कलेक्ट किया जाता था और उसका ठेका एक प्राइविट कॉन्ट्रेक्टर को था जिसके वर्दिधारी करमचारी शाम को हर फ्लैट के दर्वाजे पर पहुंचते थे और वहाँ पहले से मौझूद कच्रे का पॉलिथिन का बैग उठाके ले जाते थे उस रोज कॉन्ट्रेक्टर के आदमियों की आमत के टाइम से पहले खुद वो वहाँ मौझूद था वो वही उन्हीं लोगों जैसी सलेटी वर्दी पहने था और सीधे पटवर्दन से ही आमना सामना ना हो जाए इसलिए एहतियात की तौर पर मूझ पर मोटी मुझ चिपकाई था पटवर्दन के विवहार से उसे दिली गिला था जिसने उसके विश्वास को ठेस पहुँचाई थी जो बात उसने स्ट्रिक्ट कॉन्फिडेंस में अपना दोस जान कर पटवर्दन को बताई थी वो उसने पेट फेरते ही आगे ट्रांसफर कर दी थी जिसके नतीजे के तौर पर नॉबल हाउस में जीत सिंग की जान पर आबनी थी अपना मौजूदा काम वो उतना जीत सिंग का तरफदार बन कर नहीं कर रहा था जितना की पटवर्दन के खिलाफ होकर कर रहा था जिसका किरदार अब उस पर उजागल हो चुका था रक्षक की भक्षक बना बैठा था उसका काम जिन लेट नाइट बारों को बंद करवाना था उन्हें वो अपनी अध्यक्षता में चलवा रहा था जीत सिंग ने सही कहा था कि उस पर तो चोर को खजाने की रखवाली सो अपने वाली कहावच चरितार्थ होती थी वो सोसाइटी के आईरन गेट से भीतर दाखिन हुआ तो उस पर बल्कि उसकी वर्दी पर एक कुट्ती निगार डाल कर ही वाच में अपना हाथ में थमा अकबार पढ़ने में व्यस्त हो गिया नवलानी निर्विग्न कॉम्पलेस के भीतर पटवर्दन के फ्लैट वाले फ्लोर पर और फिर उसके फ्लैट के बंदरवाजे के सामने पहुचा पॉलिधिन का गार्बिच बैग जिसके मूँ पर सूतली बंदी होई थी फ्लैट के बंद दर्वाजे के बाजू में पड़ा था उसने बैग अपने काबू में किया और उल्टे पाउं वहां से लोटा आइरन गेट से बाहर निकल कर वो सड़क पर उस बाजू चला जिदर उसकी कार खड़ी थी वो कार में सवार हुआ और कार उसने खार की दिशा में दोड़ा दी जहां अपने आफिस में वो इत्मे नान से कच्रे को टटोल सकता था होटल की नौवी मन्जिल पर सुईट नंबर 905 में वो तीनों मौजूद थे वो थूई स्चार होटल था इसलिए सुईट में मिनी बार और कोड नंबर वाली सेफ समेथ तमाम सुविधाएं मौजूद थी रोमेला ने जाते ही मिनी बार खोला और ये देख कर नाक चड़ाई की जो वोट का जो वो पसंद करती थी वो वहां नहीं थी रूम सर्विस से डिमपल उसका मिजाच माम कर बोली कुछ भी मंगा सकती हो येस रोमेला बोली येस जो कदब मैंने उठाया है उसकी देशत बुलाने के लिए मेरे को टून होना मांगता है उसने रूम सर्विस को फोन करके वोट का की बोतल टॉनिक वोटर और सोडे का ओर्डर दिया स्नैक्स की बाबत उससे विशेश रोप से पूछा गया लेकिन उसने इंकार कर दिया अब बोलो जेत सिंग बोला अपने फ्लैट से क्या मंगाना है रोमेला ने सब कुछ उसे एक कागस पर लिख कर दिया उस पर अपने फ्लैट का एड्रेस भी लिखा और उसकी चाबियां उसे सौंपी महाटी कुदर आठ बजे पहुंचता है उसने उसे चेतावनी थी इसलिए तुम्हारे पास ज्यास्ती टाइम नहीं है पहुंचे वांदा नहीं रोमेला ने आप अलग उसे देखा जीत सिंग ने उससे आंक नहीं मिलाई महाटी कुदर पंची के पर पहचानता है वो धीरे से बोली क्या बोला कोई बड़ी बात नहीं वो उधर पहुंचे तो अकेला नहीं पहुंचे ओ दूसरे वो गन रखता है हर टैम बोले तो तुमारा उससे वहां उलशना ठीक नहीं होगा वार्निंग पर थैंक यू बोलता है वो खामोश रही अभी ये कागस कलम अपने काबू में ही रखो जो कुछ भी तुम महाटीक बेबारे में जानती हो उसे डिटेल में लिखकर रखना उसके घर का पता फोर नमबर, कार नमबर यार दोस्तों के नाम पते वगेरा सब कुछ लिखके रखना बरोबर जो मेरे को मालुम है वही तो लिखूंगी यहीच बोला मैं भी अभी जाता है डिमपल दर्वाजे तक पहले से टुन है अभी बोतल और ओर्डर केली है अकेली होने पर भरोसा नहीं कि उठके चल ही न दे हम उसको कमपनी देने का है और कोशिश करने का है कि मेरे पर से उसका विश्वास ना हिले मेरे पीट फेरते ही मेरी मदद करने का उसका इरादा ना बदल चाए कितने टाइम में लॉटोगे तुम दो घंटे में उसके बाद देखेंगे तुम्हारे आ जाने के बाद भी मेरा रुखना ज़रूरी है क्या नहीं तब ज़रूरी नहीं क्योंकि तुम्हारे को रात को इसके साथ अकेले रहने का है क्या बात करती हो खूब सूरत है राजी है जब तक लॉटोगे तब तक फुल टोन होगी क्या औरतों वाली बात करती हो रात अगर मैं इधर ठहरे तो मेरे को कोई वांदा नहीं सच में बोला कसम खाके सच में बोला जीद सिंग अपने गले की घंटी चूता बोला तुम्हारे इधर रहने से मेरे को खुशी मेरे को फाइदा औरत औरत में ज्यास्ती चीक करके कॉन्फिडेंस जगा सकती है कॉन्फिडेंस ही बोलते हैं ना हाँ ठीक है जाओ उस शाम महाडिक भाइक खला जान बुशकर लेट पहुंचा साली खड़ी रहे दर्वाजे पर सूकती रहे उसके इंतजार में वो सेट मोती शाम मार्ड और आगे रोमेला के फ्लैट पर पहुंचा फ्लैट के प्रवेश दुआर के वाले कमरे में अपनी चाबी फिराते ही ना जाने क्यों उसे एहसास होने लगा कि कोई गड़बर थी भीतर सब नॉर्मल नहीं था वैसा नहीं था जैसा हमेशा अपेक्षित होता था दर्वाजा खुलते ही उसका एहसास मोहर बंद हो किया उसके स्वागत के लिए सजी धजी खड़ी रोमेला उसे नहीं दिखाई थी उसने अपने पीछे दर्वाजा बंद किया और कुछ शण वही ठिटका खड़ा रहा कहां गई जाना कहां था उसकी अकल ने गवाही थी कोई फोन वोन आ गया होगा बेडरूम में होगी या टॉयलेट में होगी लेकिन वो कहीं नहीं थी फ्लैट खाली पड़ा था उसे एक आएक यू लगने लगा जैसे उसके गिरह कट गई थी उसके माल को डाकू पड़ गए थे जिस औरत की वो इतनी दुरगत करता था उस घड़ी उसे उसकी कमी खल रही थी आखिर वो उसके उंदा सूट की तरह थी जिससे वो पहने या ना पहने जो उसकी वार्डरोब में टंगा तो रहना ही चाहिए ना नहीं नहीं जाएगी कहां कोई एमर्चनसी आ गई होगी कहीं पड़ोस में या मार्किट में चली गई होगी उसने खुद अपने लिए ड्रिंक बनाया और एक सोफे पर धेर होकर उसे चुसकता उसकी प्रतिक्षा करने लगा जो जो उसकी आमद में देर होती जा रही थी उसका पारा चड़ता जा रहा था आई तो सही दान पेस्ता वो मन ही मन बोला आज जैसी दुम ठोकूंगा कि हफ़ता बर बैट नहीं सकेगी आखिरकार उसे ये कड़वा सच हजम करना पड़ा कि वो नहीं लोटने वाली थी कैसे हुई उसकी मचाल उसकी आँखों के आगे पिशली रात का कलब का नजारा कूमा क्या उस कोटक सहब ने उस पर कोई जादू कर दिया था पेश तो कुछ खास इस चायल से आ रही थी उसके साथ बिच बिच जा रही थी बदरी नात क्या बला था वो शक्स जिसे मिठा चिठा भी काबू में नहीं कर पाई थे जो एकबाल खत्री जैसे पहाड को ढा गया था आखिरकर वो उठा और इस बार यूं सारे फ्लैट में फिरा जैसे वहां की बारीक तलाशी ले रहा हो जल्दी ही उसे एहसास हो गया कि वहां से कई चीज़ें गायब थी उसका लाल रंग का फैंसी सूट केस गायब था मेकप बॉक्स गायब था वार्डरोब के कुछ हैंगर जिन पर उसकी ड्रेसे टंगी होनी चाहिए थी खाली लटके हुए थे चडिया उड़ गई थी उसने पटवर्धन को उसके मुबाइल पर फोन लगाया महाडिक बोलता हूँ वो बोला कर लंज पर मिलने का है अर्चन करके खुद मेरे को मिलने का है पटवर्धन की आवाज आई तुम्हारे से और तुम्हारे उन आदमियों से भी जिनका पिछली रात उस चक से आमना सामना हुआ था जो अपना नाम भद्रीनात बताता है और मेरे खयाल से गलत बताता है ऐसा क्या? हाँ, उस नाम से उसका मेरे को कोई रिकॉर्ड नहीं मिला शायद वो रिकॉर्ड वाला भीडू होईच नहीं? मेरे को यकीन नहीं ऐसा है भी तो कन्फरम होना चाहिए कल एक बज़े दादर पहुंच जाना एक बज़े, आगे देखेंगे फिर लाइन कट गई महाटिक रोमेला के फ्लैट को लॉक करके वहां से रुक्सत हुआ अब अकेले ड्रिंक्स डिनर का आइडिया उसे अजीब लग रहा था एक अरसे थे तो ऐसा कभी हुआ नहीं था वो नीचे पहुंचा तो ड्राइवर पांडू रंग ने मुस्तहदी से होंडा अकॉर्ट का पिछला दर्वाजा खोला महाटिक को लगा कि वो भी हैरान हो रहा था कि साहब अकेला वापिस लोटा था वो कार में सवार हो गिया और सोचने लगा कि किधर का रुख करे कोई शान जगा जहां उसके उस घड़ी के मूर से कोई पंगा ना हो और वो सोच सके अपना अगला कदम निर्धारित कर सके तार देव चल वो निर्नायक स्वर में बोला वहाँ पैडर रोट पर एक बार था जहां वो चैन से बैठ सकता था वहाँ पहुँचकर उसने फिश फिंगर्स के साथ तीन पैग हलक से उतारे और छे सिगरेट पिए डिनर के लिए उसके दिल ने कतई हामी नहीं भरी फिर उसने एक कागस कलम संभाला और सोच सोच कर लिखना शुरू किया उस काम से जब वो फारिक हुआ तो उस पर नोबल हाउस जैसे आठ ठीयों के नाम दर्ज थे और हर ठीये के आगे एक बाउंसर का नाम दर्ज था वो ठीये कोलाबा से अंधेरी तक फैले हुए थे और उसका इरादा हर एक का चकर लगाने का था उसने लगाया हर जगा वो लिस्ट में दर्ज बाउंसर से मिला बद्रिनात का हुलिया बयान किया और हर जगा एक ही बात बोली ये भेडू मेरे को मांगता है क्योंकि ये मेरा बहुत केमती सामान चुरा के ले गया है ये यहां आज सकता है इसलिए आंके खोल के रखने का है आई तो थामना है मेरे पास लाना है और इनाम में पचास ज़ार रुपेया काबू में करना है तुम्हारे को उसके साथ कैसे भी पेश आने की इजाजत है खाली जान से नहीं माणने का है ऐसे जिस साकरी बाउंसर से उसने बात की उसका नाम नबन पठान था उसको जो एक अतिरिक बात उसने कही वो ये थी कि वो अगली रात को नोबल हाउस पहुंचे नबन पठान बाकी बांसरों जैसा विशाल काय नहीं था लेकिन उन से कहीं ज्यादा खतरनाक था उसकी सूरत से ऐसे क्रूरता जलकती थी और निगाह से ऐसे शोले बरसते थे कि लोग उसके करीब खड़े होने से खौफ खाते थे हमदर्दी और दया भाव तो जैसे वो सीखा ही नहीं था कि क्या होता था निगाहों से किसी का कतल नहीं किया जा सकता था लेकिन उससे निगाह मिलने पर बाज लोगों को अपने दिल की धरकन बंद होती बराबर जान पड़ती थी वो शेश नाग था और नाग जैसे ही फुर्ती से वार करता था मिठा चुठा जैसे बाउंसर खतर नाग थे वो साक्षात मौत था यूं बदरीनाथ का इंतिजार करके जब महडीक आखिरकार नोबल हाउस में पहुँचा और बार पर जाकर अपनी पसंदीदा जगा पर बैठा तो शान था, संतुष्ठ था और आश्वस था कि अपटवर्धन के कोई हथेली लगाए बिना ही बदरीनाथ का बशना मुहाल था अब वो इस बात की कल्पना से आनंदित होने भी लगा था कि कैसे वो उस भीडू को तडपा तडपा के मारेगा जीत सिंग होटल ब्यू हेवन वापिस लोटा डिम्पल को उसने बाहरी कमरे में बैठे टीवी देखते पाया जीत सिंग भीतर पहुँचा तो उसने टीवी बंद कर दिया वो कहा है जीत सिंग धीरे से बोला भीतर डिम्पल ने जवाब दिया बैड्रूम में क्या कर रही है सोचो अभी भी चालू है क्या लगातार नई बोतल एक तेहाई खाली कर चुकी है आकरी बून निचोड कर ही माने की ओ बोले तो पक्की बेवडी है मैं उसे कुछ करने को बोल के गया था हाँ कुछ लिख तो रही थी क्या लिखा मालूम नहीं मालूम करता हूँ जाओ करो तुम्हारा ही तो इंतिजार कर रही है क्या वर्ना सो गई होती क्या कुड के बोल रही हो कुडती है मेरी जूती जाओ जाके गोद में भरके उसे लोरी सुनाओ शायद तभी सो पाएगी डिनर के बिना उसका लंच ब्रेकपास डिनर बाटली से ही होता जान पड़ता है जीत सिंग अनिश्चित सा उसके सामने खड़ा रहा जाओ भई अपने मिशन पर डिमपल बोली तुम मेरे को गलत समझ रही हो मेरे मन में उसके लिए कुछ नहीं है मेरे को खाली इतनी दिल्चस्पी है उसमें कि मेरे को महडिक के बारे में उससे जानकारी निकलवाने का है उसको तुम्हारी दिल्चस्पी से क्या लेना देना है उसको अपनी दिल्चस्पी से मतलब अपनी दिल्चस्पी? समझो क्या समझू? वो मौज बहार ओरत है जिसको मर्दों की खास तवज्जो एंज्जॉई करने की आदत पड़ी है ऐसी तवज्जो जिस मर्द की उसे हासिल थी तुमने उसे उससे दूर कर दिया अब तुम्हारे को उस मर्द की जगा लेने का है या नहीं लेने का है क्या बात करती हो? वो यही उमेद कर रही है यही चाहती है जाओ जाके उसकी पुछ पुछ करो तुम्हे क्या मालूम वो क्या चाहती है? मेरे को मालूम, फुल मालूम, मैं क्या अंधी, वो तुम्हारी तरफ देखती ही ऐसे है, जैसे कह रही हो, सईया दिल में आना रे, आके फिर ना जाना रे अरे, मैं दो टके का टपो रही, ना जात, ना ओकात वो ही कौन से कहीं की महरानी है, समझ लो की राम मिलाई जोड़ी, आगे भी तो बोलो, आगे तुम्हें मालूम है, क्या, एक अंधा एक कोड़ी, वो खामोश रही देखो एहम बात ये नहीं है कि वो क्या चाहती है एहम बात ये है कि मैं क्या चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ उससे महर्डिक के जानकारी निकलवाना बस फिनिश जवाब डिमपल ने टीवी फिर ओन करके दिया यूँ जैसे कि उसे डिस्मिस कर रही हो जीत सिंग ने एक गहरी सांस ली पर भीतर बेडरूम में पहुचा रोमेला बैट पर आल्थी पाल्थी मारे बैठी थी उसकी गोद में वोटका का गिलास था टीवी वहाँ भी चल रहा लेकिन लगता नहीं था कि उसकी तरफ उसकी तवच्छो थी उसने सेर उठा कर जीत सिंग की तरफ देखा और मुस्कुराई तुम्हारा सामान जीत सिंग सोटके से एक तरफ रखता बोला एनी प्रॉब्लम वो बोली नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं प्रॉब्लम क्या होने क था, वो उपर से आ जाता, या पहले से भीतर होता, ऐसा कुछ नहीं हुआ था गुट, I am relieved मैंने तुम्हारे लिए ड्रिंक बनाऊं क्या, मेरे को वोट का नहीं जमती विसकी भी तो है इधर मिनी बार में, मैं अभी अभी मर्जी तुम्हारी बैठो तुम्हारा तो बोले तो दिन शुरू हुआ है हाँ, ऐसा ही छै मेरा रात को दिन, दिन को रात कुछ लिखा क्या हाँ, कुछ तो लिखा उधर राइटिंग टेबल पर है पेपर लिखना मुश्किल काम अच्छा सवाल का जवाब देना इजी जीत सिंग ने कोने में लगी राइटिंग टेबल पर जा कर होटल की स्टेशनरी की वो शीट उठाई, जिस पर तहरीर के तौर पर सबसे उपर महाडिक का पूरा नाम गनेश दिवाकर राव महाडिक पता और फोन नंबर दर्श थे, उससे अगली लाइन में दर्श था, महाडिक कुत्ता है, कमीना है हरामी है, शेतान की आुलाद है, उसके इलावा कागस पर और कुछ दर्श नहीं था जीत सिंग ने असहाई भाव से गर्दन हिलाई, जाहिर था कि जो एहम काम उसके पेचे उसने किया था, वो घोट लगाना ही था, वो उसके पास वापिस लोटा और उसके सामने बैट गया, आइंदा एक घंटा उसने खोद खोद कर उससे सवाल पूछे, कई सवाल कई कई बार पूछे, वो वोट का चुसकती रही और खरशेशनी अंदाज से जवाब देती रही, कुछ सोचने के लिए, कुछ याद करने के लिए, वो बेच-बेच में खामोष हो जाती थी, लेकिन कभी कुछ याद आता था, कभी नहीं आता था, और याद नहीं जैसे जवाब देने लगती थी, आखिरकार महाडिक की बाबत जो उसके पले पड़ा वो भी कोई कब नहीं था एहम जानकारी उन चार मिटनाइट क्लब्स की बाबत थी जिनका महाडिक या मालिक था या मैनेजर था और उन तीन फ्लैटों की बाबत थी जिनका वो यकीनी तोर पर मालिक था महालक्षमी का एक फ्लैट उसने हाल ही में बेचा था होंडा अकॉर्ड के इलावा उसके पास एक बोलेरो भी थी और दोनों का रेजिस्ट्रेशन नंबर उसे अब हासिल था आखिर में रोमेला ने उसके तीन बैंक अकाउंट्स की बाबत बताया और दस ऐसे लोगों के नाम बताये जो उसके खास थे जिगरी थे उसके रोमेला से फारिक होने तक आधी रात होने को आई तब तक ढिंपल बाहर सोफे पर सोच चुकी थी खुद वो भी दिन भर की थकान को बराबर महसूस कर रहा था लेकिन इतने वोट काफी चुकने के बावजूद रोमेला पर उसका निढाल करने वाला असर नुमाया नहीं था आधत आधत तुमने मेरे से इतने सवाल पूछे वो बोली अब मेरे एकाथ सवाल का जवाब दो पूछो जीत सिंग भोला मेरे को इधर कब तक चहर ना होगा दो तेन दिन उसके बाद क्या होगा देखेंगे टालो नहीं जवाब दो मुनहसर है किस बाद पर बोस के अंजाम पर क्या होगा अंजाम खतम क्या मतलब मार डालोगे मैं क्यों मार डालूँगा उसका बुरा वक्त मारेगा उसे बोले तो खत्म करेगा तुम जवाब को टाल रहे हो अरे नहीं महडी कैसे खत्म होने वाला नहीं क्यूंकि उड़ते पंची के पर पहचानता है खुदी पंची है उड़ जाता है ऐसा इच्छ है वो बाज है जपट्टा मारता है जपट्टा खाता नहीं ऐसा क्या हाँ वो मार के मरने वालू में से है मार के भी ना मरने वालू में से है उससे पार पाने का एक ही तरीका है क्या पहले वार करो काम्याब फाइनल वार पहला और आखरी वार मैं सोचूंगा इस बाबत यही तरीका है खत्म करने की जगा तुम खत्म हो गए तो मेरे को प्रॉब्लम होगी मेरे वज़ा से तुमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी ये क्या जवाब हुआ बोले तो मैं महाडिक का वार नहीं चलने दूँगा तुमें प्रॉब्लम ना खास इस वज़ा से मैं खुद को जिद्दा बचाए रखूंगा तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो अरे नहीं भाई जिस रोकड़े की बात होई थी उसके बारे में क्या कहते हो क्या कहूँ सिवाए इसके की जो बोला उस पर खरा उत्रूंगा कब कल बड़ी हद परसो फिर टाल अरे दस लाक रुपया नकत जेब में रखके तो कोई नहीं फिरता इंतिजाम करना पड़ता है कि नहीं इंतिजाम में इतना टाइम लगता है ठीक है कल नकत तो और कैसे? नकत उसके स्वर में जित का पूट आया हाँ ऐसा रोकड़ा अदा करने की तुमारी हैसियो तो नहीं लगती कल पर छोड़ो ना फैसला रोकड़ा मिले तो हैसियत ना मिले तो हैसियत नको किसी का ऐसा खर्चा करना बोले तो हैरानी की बात है अब है ना क्या बोला? पहले नहीं थी जब घोट नहीं लगाया था तब होती हैरानी की बात तो जीत सिंग खामो शोक या तो क्या होता? तो बोलती रोकड़ा नहीं मांगता था मेरा बाप बोरा भर के नोट छोड़ के मरा छोड़ो वो किस्सा कहीं तुम ये तो नहीं समझते कि मेरे को रोकड़ा दे कर तुम मेरी मदद नहीं मुझे खरीद रहे हो बोले तो पहले महाडिक होक्म देता था अब तुम होक्म दोगे अब वोट का उस पर हावी होने लगी जान पढ़ती थी नहीं, जीत सिंग धीरत से बोला अभी छोड़ो ये किस्सा, बोलो ना अपना असल मकसद बोलो कितनी बार बोलू? आखरी बार बोलो तुम्हें नशा हो गया है तो, तुम्हारे को प्रॉब्लम है क्या? मेरे नशे से तुम्हेरे को वांदा है क्या? नहीं, तो, कुछ नहीं तो जवाब दो देखो जो भीडू वो गोवानी एडवार्डो अस्पताल में पड़ा मर रहा है वो मेरे वास्ते बाप का माफिक मैं उसको बिग डैडी बोलता है बोलता ही नहीं है, समझता है महाडिक की वज़ा से उसकी जान पर बनी है वो या तो मरेगा या उम्र भर के लिए अपाहिच होगा उपर से महाडिक जले पर नमक छिड़का मेरे को भी लुड़काना मांगता था मैं साला किस्मत से बचा तुम्हारे को मालूम की ऐसा इच वो तुम्हारे पीछे पड़ेगा इसी वास्ते को ये खत्रा मोल लेने की फीस मानता है ऐसा भीडू अगर खत्म होता है तो तुम्हारे को क्या वांदा नहीं मेरे को भी नहीं तो फिर प्रॉब्लम किधर है तुम्हारे में ही है क्या वो बहुत पावरफुल तुम्साला उसके सामने कुछ भी नहीं उसके पास ताकत पैसा करनेक्शन्स तुम्हारे पास क्या है तुम्हारे पास क्या है तुम्हारे पास क्या है बट I am sure पुलिस का कोई बड़ा अफसर महाडिक को नोबल हाउस को प्रोटेक्ट करता है। इसी वास्ते महाडिक किसी से नहीं ड़ता। किसी से भी पंगा लेता है। किसी को भी खलास करने का हुक्म देता है। क्यूंकि उसको पक्की की उसका कोई कुछ नहीं बिगार मरेगा तो साला फिर उटके खड़ा हो जाएंगा। ऐसा कोई नहीं होता। वो है ना तुम देखना। देखेंगा। मेरे को उसके खयात से नशा नहीं होता। वो दयनिये स्वर में बोली। एवरी मिनिट फार खाने को दौटता दिखाई देता है। वो तुम्हारा कुछ नहीं बिकार सकेगा। ऐसी नौबत आने से पहले वो खत्म होईगा। मेरा यकीन करो। तुम इधर बिलकुल सेफ है। किसी को नहीं मालूम है। ना मालूम हो सकता है कि तुम किधर है। इस वास्ते चैन से सोने का। तुम उसकी ताकत नहीं पहचानते। वो मालूम कर ले दो दिन में मैं तुम को किधर और शिफ्ट कर देगा। फिर किधर और। फिर किधर और। ऐसा क्या। हाँ। फिर तुम उसको खाली दो तेन दिन का गेम कैसे बोला। ठीक बोला। अंदाजे से बोला। पर ज्यास्ती टैम भी लग सकता है। पर एक बात पकी है। बहुत जल्दी वो टैम आएगा जब तो महाडिक की परचाई से भी दूर होएंगा हमेशा के वास्ति परमानेंट करके बहुत जल्दी तुम नमे फिलैट में नवे सेट अप में नवी जॉब के साथ नमा लाइफ इंजॉई करता होएंगा प्रॉमिस करके बोलता है मैं तुम्हारे को बस मेरे पर भरोसा रखने का मेरा हेल्प करने का उसने सेहमती में सेर हिलाया अभी जाता है क्या किदर नहीं ठेहने का नहीं मेरे को किदर और बहुत काम अरली मॉर्निंग में किसी भीडों से मिलने का इसलिए किदर और होने का उसका किदर और वेट करने का किदर जिदर उसको आने का जिदर के मैं उसको address बोला तो मेरे को इधर अकेला रहने का काहे डिम्पल है ना वो तुमारी girlfriend friend अभी कितना time और बोलने का हम कल लोटोगे तो सही इधर हाँ भरोबर कब दो पहर में मेरे को इधर house arrest में तो नहीं रहने का बोले तो किदर जाना मानता हो तो जा सकता है ना जा सकता है पंड गॉगल्स लगा के जाना hair style change करके जाना dress change करके जाना ऐसा dress पहन के जाना जो तुम आम तोर पर घर से बाहर नहीं पहन के जाने का ये बड़ा hotel है इधर beauty पार्लर जरूर होईगा तो मैं बाल छोटे कटवाने का ब्लोन डाई करवाने का डार्क मेकप लगाने का देखना कोई नहीं पहचानने का बड़िया ऐसा इच करना कल पहली फुर्सत में अभी जाता है अरे कोई parting cheers तो बोल के जाओ क्या बोला उसने उटकर जीट सिंग के लिए विस्की का और अपने लिए वोड़का का नया ड्रिंक तयार किया और बैट पर उसके बाजू में बैट कर बड़े style से cheers बोला जीट सिंग ने बे मन से वो काम किया ग्रिंग खत्म करके वो उटने लगा तो वो उसके साथ लिपट गई और उसकी गोद में धेर हो गई अरे वो बाहर है जीट सिंग जबरन बंधन मुक्त होता बूला आज आएगी डोर लॉक करो वो मादक स्वर में बूली नहीं फिर कभी बहुत मौके आएंगे देखना अभी जाने दो जाता है उसको मौ बिसोरता छोड़ कर जीट सिंग वहां से बाहर निकल गया बाहर डिमपल उसे सोई नहीं मिली वो सोफे के करीब खड़ी थी और लगता था कि तभी दर्वाजे पर से हटी थी वो खाम खाम उसको राया जा रहे हो वो यू बोली जैसे बोलना जरूरी हो और वो उस मद में खाना पूरी कर रही हो हाँ उसकी बात मान लेनी थी खुश हो जाती कौन सी कौन सी बात मान लेनी थी डोर लॉक करने वाली क्या सब सुन रही थी जीत सिंग ने घूर कर उसे देखा वांदा नहीं वो बोली आकर फिर कभी भी तो बोला बहुत मोके आएंगे भी तो बोला जाता है DCP पटवर्धन के मुबाइल की घंटी बची अपनी ड्राइवर चलित सरकारी गाड़ी में उस घड़ी वो शिवाजी पार्थ के रास्ते में था उसने कॉल रिसीव की मारूती राव बोलता है सहब आवाज आई बोलो सहब उस गोवानी का पता मिल गया है अच्छा सहब सत्तर रसी अस्पताल चेक किया तो पता चला की किधर है धारावी में लक्षमी बात करके जो इलागा है उधर कस्तूरबा करके जनरल अस्पताल है उधर आई सियू में पढ़ेला है क्या शुरू से ही उधर है बरोबर सहब सोमबार रात को बोले तो मंगलवार सुभा कोई उसको उधर पहुँचाया तब इसे आई सियू में पढ़ेला है एक एच बार होश में नहीं आया मैं बरोबर मालूम किया अभी फोन क्यों लगाया बोलता है न सहब जल्दी बोलो सहब बोधवार दोपहर बात एक भेड़ो इधर अस्पताल पहुँचे ला था जो गोवानी को अपना दोस्त और मुंबई में अपना महमान बोलता था सहब वो भेड़ो ही इधर शिनाक करके बोला कि गोवानी उसका पेशेंट एडवांस रोकड़ा भी जमा कराया और अपना नाम और मोबाइल नंबर भी बोलके रखा ताकि गोवानी एका एक टैम बोल जाए तो उसको खबर मिल सके क्या नाम बोला बद्रीनाथ और सहब में उधर से इस बद्रीनाथ का हुलिया निकल वाया तो एन वहिच निकला जो मेरे को उस भेड़ो का बोला गया था जो कि नोबल हाउस पहुँच के महाटिक सहब को हूल दीता था वो भी अपना नाम बद्रीनाथ बताता था सहब इसी वास्ते अर्चन करके फोन लगाया मैं बोले तो दोनों एक की चात्मी कोई बड़ी बात नहीं उस गोवानी का सगा तो उसने निकलना ही था तभी तो उसके अंजाम पर तड़पता था लेकिन हैरानी है अस्पताल वो बुद्वार पहुचा यानि कि इस से पहले पहले के दो दिन उसे उसकी खबर नहीं थी ऐसा ही छोगा सहब वो भी मेरा माफिक का सपतालों में भटका होगा तो उसे मालूम पढ़ा होगा कि वो किधर था मेरे को जरा जल्दी मालूम पढ़ गया उसको चीक है चीक है अपना पता क्या बोला वो अस्पताल में सहब पता तो नहीं बोला ऐसा कैसे हो सकता है साहब मैं पक्की किया ना ये बद्री नाथ करके भेड़ो उधर खाली अपना नाम बोला और मुबाइल नमबर बोला बोले तो पता ना किसी ने पूछा ना उसने बताया तो वो खाली बुद्वार उधर पहुंचा डेली आता है साहब डेली फोन लगाता है क्या आ जाया? अभी नहीं खाली सुबा फोन लगाया उधर मरीज से मुलाकात का क्या सिस्टम है? साहब मुलाकात का टैम शाम चार से छे पर्ण में भरती मरीज का कोई सगे वाला किसी भी टैम आ सकता है क्योंकि सीरियस केस किसी भी टाइम और बिगड सकता है मरीज मर सकता है यहीच बात है वो आएगा, जरूर आएगा वो गुवानी जिन्दा या जब तक अस्पताल में है वो जरूर आएगा मैं तुम्हारे पास दो तीन आदमी और भेजता हूँ लेकिन पहले सुनो कि अब तुमने क्या करना है? जीत सिंग के मुबाइल की घंटी भजी उसने कॉल रिसीव की मैं कस्तूरबा जनरल अस्पताल से डॉक्टर पितामबर तामबे बोलता हूँ आवास आई जीत सिंग का दिल जोर से धड़का रात की उस गड़ी अस्पताल से खबर थी तो कोई अच्छी खबर नहीं हो सकती थी आप कौन? पूछा गिया मैं जी बदरीनाथ कोई एड़वार्डो की बाबत खबर है क्या? हाँ ठीक तो है वो? नहीं, ठीक नहीं है उसकी हालत एक एक बिगड गई है अरे, क्या हुआ? स्ट्रॉक आया बोले तो हार्ट अटेक कोमा में ही? हो जाता है ऐसा क्रिटिकल केस के साथ कुछ भी हो सकता है ओ इधर पेशन्ट की केस हिस्ट्री वाली शीट पर दर्श था कि एमर्जंसी में तुमको खबर करने का था इसलिए फोन लगाया मैं थैंक यू बोलता है डॉक्टर सहब फोरण पहुँचता है येस, डू देट संबंध विच्छेद हो गया ततकाल घंटी फिर बजी सदा अरवाडे आवाज आई सांता क्रोज एरपोर्ट से बोलता हूँ पहुँच भी गए जीत सिंग हैरानी से बोला बोला था उड़के आ सकता था आया ना कमाल है मैं कल्ब से पहले तुम्हारे पहुँचने की उमीद नहीं कर रहा था बाइचांस प्लेन टिकेट मिला ना बढ़िया अभी किदर आने का है तुम मुंबई से वाकिफ हो क्या खूब अपना होम चांग उधर इच पैदा हुआ धारावी की टैक्सी करो उधर लक्षमी बाग में कस्तूर्बा जनरल अस्पताल पहुँचो जिदर बिग डैडी हाँ कैसा है चीक नहीं है अभी कबर मिली इसी वास्ते उधर चाता है मैं उधर इच मिलेगा उधर किधर लॉबी में या आईसी यू में अखे अस्पताल में आईसी यू एक इच चीक है पहुँचता है संबंद विच्चे धोगिया जिस सड़क पर अस्पताल था उस पर उस घड़ी कोई आवाजा ही नहीं थी आधी रात की उस घड़ी अस्पताल के सामने का विशाल कंपाउंड भी खाली था कंपाउंड का विशाल आईरन गेट यू खुला था कि उस में से पैदल जाया जा सकता था वहां नहीं जा सकता था हॉन बचा जीत सिंग बोला सेहमती में सेर हिलाते पैशन्ट है जीत सिंग खिडकी में से सिर निकालता बोला इधर से फोन आया कि मरता है अर्चंट करके बुलाया वाच्मैन नहीं सेहमती में सिर हिलाया पाउं पाउं जाने का फिर बोला टैक्सी इधर इच छोड़ने का मैं लॉबी में उतार के आता ना गाईलो बोला वेट बाहर सड़क पर करेगा ऐसा इच करने का है बरोबर वाच्मैन ने आयरन गेट का एक पला पूरा खोल दिया गाईलो ने टैक्सी आगे बढ़ाई वो कैबिन के आगे से गुजरी तो जीट सिंग को दिखाई दिया कि कैबिन के भीतर एक वाच्मैन और मौचूद था गाईलो ने उसे लॉबी में उतारा और टैक्सी लोटा के ले गया लॉबी में भी उस वक्त ना के बराबर हल चल थी वहाँ बीचे बैंचों पर कुछ लोग सो रहे थे कुछ उंग रहे थे लॉबी के रिसेप्शन पर एक क्लर्ट मौजूद था जिसने टैक्सी या जीट सिंग की आमद पर उस पत्री का पर से सिर भी नहीं उठाया जिसे की वो पढ़ रहा था लिफ्ट पर सवार होकर वो तीसरी मनजिल पर पहुँचा जहां की आईसी यू था आईसी यू का दोहरा ग्लास डूर लांकर वो भीतर पहुँचा तो उसने वहां भी सननाटा पाया भीतरी दर्वाजे के करीब बने नर्सिंग स्टेशन पर केवल एक नर्स मौजूद थी जो शुक्रधा की नीचे रिसेप्शन कलर्ड की तरह आगंतुक से बेपरवा नहीं थी जीत सिंग ने ठिटक कर भीतर निगा दोड़ाई तो उसने उस बैट को खाली पाया जिस पर इतने दिनों से एडवाडो पड़ा था उसका दिल डूबने लगा गया होश में आई बिना ही चल बसा बेचारा क्रोध की आग उसके भीतर जोर से भड़की उसके जबड़े कसने लगे और दोनों मुठियां भिंचने लगी येस नर्स धीरे से बोली बड़े यतन से जीत सिंग ने अपने उस घड़ी के मिजज पर काबू पाया एड़वार्डो वो कठिन स्वर में बोला बोड़ा गोवानी वो उधर उस बैट पर था वो उसको रूम में शिफ्ट किया न नर्स बोली रूम में शिफ्ट किया जीत सिंग सक पकाया आज इवनिंग में काहे जो केस क्रिटिकल करके बढ़ जाता है वो रूम में मरता इधर आईसीयो में मरना मना क्या बोलता है मैं क्या बोलता है मैं क्या बोलता है डॉक्टर बोलता है कौन डॉक्टर डॉक्टर पितामबर तामबे क्या बोला पितामबर पितांबर तांबे, डॉक्टर पितांबर तांबे, शाउट नहीं करने का, मैं सोचा तुम्हारे सुनाई में लोचा, इधर कोई डॉक्टर तांबे नहीं है, क्या बोला? अरे, मैं 14 एयर से इधर नर्स, इधर कोई डॉक्टर तांबे नहीं है, ओ, तो वो पेशन्ट एडवार्डो, इंप्रॉफ किया, बहुत इंप्रॉफ किया, होश में आ गया, वो, वो कॉमा करके, नो कॉमा, आज खाली, 12 आवर्स में इतना इंप्रॉफ किया कि डॉक्टर कॉ बोला, उसका ICU में रहना जरूरी नहीं, बोले तो not required at all, लाइफ सपोर्ट सिस्टम पर था, वो सब हटा दिया, और, ऑक्सीजन भी, हाँ वो भी, ऑक्सीजन इस पार्ट ओफ लाइफ सपोर्ट सिस्टम, वो भी अब किधर जरूरी, पर्ण हार्ट अटेक, स्ट्रॉक करके जो बोला डॉक्टर, कौन डॉक्टर, तामबे, हाँ, कब बोला, किसको बोला, मेरे को बोला, फोन पर बोला, बोला बचना difficult, तभी तो दोड़ा आया इधर, अरे, जब इधर कोई डॉक्टर तामबे है इस नहीं तो, ठीक है, तो अब वो रूम में है क्या, चौकस है, में है, और रेस्ट करता है, एक दो दिन में बाक्षित करने लगेंगा, तीन चार दिन में उठने बैठने लगेंगा, वन वीक में चलने फिरने लगेंगा, टैन डेस में इधर से आउट होईगा, ओ, इतने गोड नियूस पर थैंक यू बोलता है मैडम, अभी वो किधर है बोला ना रूम में है, मैं सुना, बरोबर सुना, कौन से रूम में है, मेरे को नहीं मालूम, क्या बोला, तुम्हारे को नहीं मालूम, पेशेंट इधर से किधर गया, अरे मैन, सुनता काहे नहीं है, इधर से गया मालूम, रूम में गया मालूम, कौन से रूम में गया, जा इस टेम तमाम का तमाम पेशेंट रेस्ट करता है, डिस्टरब करना नहीं मांगता, रूम में जाना नहीं मांगता, रिसेप्शन पर जाकर खाली पता करो, तुम्हारा पेशेंट कौन सा रूम में है, और नकी करो, मुलकात के लिए कल दिन में आना, अभी जाओ, इदर आई स करो जीत सिंग बाहर निकला और लिफ द्वारा वापिस नीचे लॉबी में पहुँचा रेसेप्शन से उसने एडवार्डो का रूम नंबर मालुम किया जो कि उसे बता दिया गया लेकिन साथ में वहां से भी ये सक्त होकमत जारी हुआ कि उस घड़ी रूम में जाने की कोश करने का नहीं था जीत सिंग फिर भी संतुष था उस खबर का ये मतलब अब बराबर था कि अब एडवार्डो को उस सरकारी अस्पताल में से कहीं भी किसी भी बेहतर अस्पताल में शिफ्ट किया जा सकता था लेकिन उस कॉल का क्या मतलब था जिसने उसे आधी रात को वहा और उन्हें गड़मट कर दिया था, दिल का दौरा किसी और पेशन्ट को पड़ा था, और उसने फॉन दूसरे पेशन्ट के एडवार्डो के करीबी को उसे खड़का दिया था, लेकिन नर्स तो कहती थी उधर कोई डॉक्टर पितामबर तामबे था ही नहीं, जरूर गलत कह रहती थी, डींग हांती थी, अपनी पुरानी नौकरी की, इतने बड़े अस्वताल में हर डॉक्टर से वो भला कैसे वाकिफ हो सकती थी, वो इमारत से बाहर निकला और कंपाउंड पार करके आईरेंड गेट पर पहुंचा, सदा आरवारी का इंतिजार वो बाहर सड़क पर गायलों की टैक्सी में बैट कर कर सकता था, आरेंड गेट पर वो ठेट का, गायलों की टैक्सी उसे दूर दूर तक कहीं दिखाई नहीं थी, दोनों तरफ सड़क सुनसान पड़ी थी, लेकिन नहीं, सड़क से पार एक पेड की ओट में एक काली अमबैसजर खड़ी थ अमबैसजर से बाहर निकले और द्रड कदमों से सड़क पार करने लगे, उनके भारी बोटों के सड़क पर पढ़ने की आवास वातावरन में यूंग गुजी कि जेत सिंग की तवज्जों उनकी तरफ जाए बिना नहीं रहरे सकी, ऐसे बोट तो पुलिस वाले ही पहनते पुलिस वाले बिना वर्दी के किस फिराक में थे या उनके बोट ही पुलिस वालों जैसे भारी थे, वो खामका सोच रहा था कि वो पुलिस वाले थे, पलक जपकते ही वो जीत सिंग के सामने पहुँचे, बतरीनात एक करकश स्वर में बोला, जीत सिंग जैसे आसमान से ग क्या? चुप चाप चले आओ, क्या किया है मैंने? थाने चलकर मालूम पढ़ जाएगा, कौन से थाने से हो? ज्यास्ति बात नहीं, वो वारता लप सुनकर दोनों वाच मैन कैबिन से बाहर निकल आए थे, मेरे को मालूम होना मानता है, जीत सिंग वाच मैनों को सुनाता कौन है और मेरे पर क्या चार्च है? मेरे को अपने शिनाकती कारट दिखाओ और गिरफतारी का वारेंट दिखाओ. अबे, माता फिरेला है क्या? दूसरा बोला, तुम मेरे को यूँ उल्लू नहीं बना सकते, मैं भीतर से धारावी थाने फोन लगाता है, सौ नंबर पर फ भूमा और वापिस अस्पतार की इमारत की तरफ लपका. रुख जा साले, कोई पीछे से चिलाया, गोली मार देंगे. तुम्हारी मजाल नहीं हो सकती, जीत सिंग देलेरी से बोला, तुम साले पुलिस वाले होईच नहीं, दो गवाहों के सामने गोली चलाने की तुम्हार पीट पर गोली मारने की तुम्हारी मजाल नहीं हो सकती. तब तक तेज कदमों से चलता जीत सिंग एका एक जीत छोड़कर भीतर को भागा. अबे, जब तुम फरार होने की कोशिश करता दिखेगा, तब तो… तब भी पहले डीसीपी से पक्की करने का होईगा. डीसीपी? जिसके तुम भड़वे हो? ठहर जा साले? गोली की बाबत वो आश्वस था कि नहीं चलने वाली थी. वज़ा वही दो थी जो उसने बोली थी. लेकिन वो तीन जने उसे काबू में बराबर कर सकते थी. वो लॉबी में पहुँचा और दाईयों और के लंबे गलियारे में स कोई गुरेश ना होता. लेकिन अब उसके सामने उस गलियारे में कदम डालने के इलावा और कोई चारा नहीं था. वो उसमें लपका. पीछे भारी भूटों के धमदम फर्ष पर पढ़ने की आवाजे करीब होती जान पढ़ रही थी. आगे गलियारे के सिरे पर एक खुल चलने की और पेट से आकर टकराने की उमेद करता वो फाटक तक पहुंचा और उसे धक्का दे कर पिछवारे की फ्रंट से भी ज्यादा सुनसान सड़क पर पहुंचा. आदिलात की तो बात ही क्या थी? पिछवारे की वैसे सड़कों की बाबत वो जानता था कि एक दिन में भी सुनसान ही रहती थी. वो तेनों भी फाटक से निकल कर उस सड़क पर पहुंचे. जब जीद सिंग और उन में नियूंतम फासला था और वहां गोली चलती तो आवाज सुनने वाला भी कोई नहीं होता. दाता, दाता, आखिर वार्निंग है तेरे वास्ते, पीछे से पड़ा होका. जीद सिंग की रफतार अपने आप ही घटने लगी. पीट में गोली खाकर मरने के मुकाबले में उनके चंगुल में आना अच्छा था. तब शायद बचात की कोई सूरत निकल आती. तब ही एक अप्रत्याशित घटना घटी. एक पहार सा आत्मी एका एक कही से निकला और बीच में कूत पड़ा. बला की फुर्ती से वो तीनों आतताईयों पर पिल पड़ा और तीनों पर विजली की रफतार से लात खुंसों की बरसात करने लगा. सदा आरवाडी. मरगाओं में आरवाडी से पहली मुलाकात से पहले अपने फोन पर हुए वारता लाप का आखरी अर्श उसके जहन में गुजा. सड़क पर जो दारा सिंग जैसा बना वेर मराठा दिखाई दे वो मैं. जेद सिंग कुछ शंट ठिटका खड़ा रहा और फिर फाइट में शरीक होने की नियत से उन लोगों की तरफ लपका. निकल ले आरवाडी गरश्ता स बूला, रुकने का नहीं, निकल ले. आवाज में हुक्म की ऐसी घर्चना थी कि जेद सिंग से उदूली करते नहीं बना. वो गूम कर सड़क के सिरे की तरफ भागा. पिछे जो कुछ हो रहा था, उस बाबत उसे कोई तसल्ली थी, तो ये थी कि उसका दिल गवाही देता था, कि आरवाडे उन तीनों से निपट सकता था, और पिछवाडे के अंधेरे में वो शिनाक में भी नहीं आने वाला था. वो सड़क के सिरे पर पहुंचा, तो उसे गाईलों की टैक्सी और भीतर स्चेरिंग के पीछे बैठा, गाईलों दिखाई दिया. वो करीब पहु अभी नहीं, अपने उकड़ी सांसों पर काबू पाने की कोशिश करता, जेट सिंग जल्दी से बोला, अभी रुक. इधर एच, गाईलों सक पकाया. हाँ, पर्ण. सड़क पर निगारक, कोई उधर से अकेला आता दिखाई दे तो रुका रहने का, एक से ज्यादा भीडू आते दिखाई दे, तो निकल लेने का, बात क्या है, हुआ क्या, पहले तू बता, इधर कैसे पहुँच किया, तेरे को तो अस्पताल के फ्रंट में वेट करने का था, उधर ही करता था, तेरे पिछू उधर एक काली अमबेस्जर आई, तेन हलकट बाहर निकले, और मेरे को खूल देने लगे, बोले, पुलिस वाले थे, बाई फोर्स मेरे को उधर से नक्की किया, ओ, अभी मेरे को किधर तो ठहरने का था, तेरे को छोड़ के तो नहीं जा सकता था, इस वास्ते इधर आके ठहरा, मैं गली के दूसरे सेरे की तरफ भी तो भाग सकता था, पर भाग लेता, मैं फिर भी ना मिलता तो, तो, तो अभी क्या बोलेगा, पन गौड इस काइंट, मरसी किया, तो मिला, एन सेफ वान पीस मिला, वान पीस, जीते, मेरे को पक्की की वो तीनों भीडू, तेरे ही फिलाक में, अभी बोल, ऐसा श्ता की नहीं था, ऐसा श्ता, पिछु पड़े, बरोबर पड़े, बड़ी मुश्किल से बचा, कैसी, एन टैम पर गौड अपना एक मेसेंजर भेजा, मेरा हेल्प के वास्ती, उसने बचाया, जीसस, अभी वो मेसेंजर किधर है, अस्पताल के पिछवाडे में रोट पर अपना गौड डेट करता है, उदर कोई हलचल मालूम तो नहीं पड़ता, इतने फासले से कैसे मालूम पड़ेगा, बरोबर बोला, कुछ शन बेचैनी से पहलू बदलता, जील सिंग टैक्सी में बैठा रहा, आखिरकार जब सस्पेंस बरदाश करना मुश्किल हो गया तो एका एक वो बोला, चल, किधर, गाईलो करने का नहीं, मेरे को खाली वाच करने देने का, कोई भी धमकाए, हूल दे, गलाटा करे, रुकने का नहीं, गाईलो ने सेहमती में सेर हिलाया, उसने इगनिशन आन किया, और टैक्सी को पिछवाड़े की सड़क पर डाला, टैक्सी तेज रफतार से सुनसान सड़क पर द वाचरा था, फ्रंट में चल, वो बोला, पर उधर भी नहीं रुकने का है, ना स्पीट कम करने का है, खाली आइरन गेट के आगे से गुजरने का है, गाईलो ने निर्देशित धंग से टैक्सी दोड़ाई, रफतार से वो अस्पताल के आइरन गेट के आगे से गुजरी, जेद सिंग को वहां कहीं, ना काली अमबैसजर दिखाई दी, ना उसका तीनों में से कोई पैसेंजर दिखाई दिया, अब उसे एक नई चिंता सताने लगी, क्या आरवाडे ने खुद को बहुत ज्यादा करके आंका था, क्या वो उन तीनों जनों से पार नहीं पासका था और वो उसे गिरफतार करके ले गए थे, हो सकता था, उसकी अकल ने गवाही थी, तभी तो ना आरवाडे वहां कहीं था और ना वो तीनों, फिर उसकी तवज्यों एडवाडों की तरफ गई, उसकी क्या पोजिशन थी, ये बात तो निश्य थी कि एडवाडों की वज़ा से ही, वो तीनों वहां थे, जो कि DCP पटवर्धन के आदमी नहीं थे, तो यकीनन महाडिक के आदमी थे, दोनों तरीकों से बात एक ही थी, क्यूंकि अब ये निश्य था, कि DCP पटवर्धन और गनेश महाडिक एक ही थैली के चट्टे बट्टे थे, जब नवलानी अस्प कारी को, जीद सिंग पर हाथ डालने का जरिया बनाने के तमन नाई थे, अगर ऐसा था, तो एड़वार्धों की निगाह बिनी तो जारी दिखाई देनी चाहिए थी, या उन्होंने सोच लिया था, कि जीद सिंग को दबारा वहां कदम रखने की हिम्मत अब नहीं होने वा अगर वो भीतर कहीं थे, तो इस बार उनका पहले से कहीं बड़ी तादात में होना लास्मी था, ताकि इस बार एक क्या, कई आरवारे भी आकर जीद सिंग को उनके चंगुल में फसने से ना बचा सके, कैसे विकट स्थिती थी, क्या इस स्थिती में वो एड़वार्डों क उसके भागे के भरों से छोड़ सकता था, नहीं हरकिस नहीं, ऐसी एहसान फरामोशी का वो खयाल भी नहीं कर सकता था, अब जबकि एड़वार्डों की हालत सुधर रही थी, अब उसकी आई सियू में मौजूद की भी जरूरी नहीं समझी जा रही थी, वो कॉमा से निज का बदला लेने के लिए दिरेट परतिग्य था, असमंजस की उस थिती में कई क्षण गुजरे, तबी एका एक उसके मुबाइल की घंटी बची, बड़े व्यग्रभाव से उसने कॉल रिसीव की, लाइन पर सदा आरवाड़े था, कहा हो, उसने पूछा, अस्पतार से थो मेरा मकसद काम्याब हुआ, तुम्हे भाग निकलने का मौका देने का था ना, और वो तीनो, एक बार तो धेर किया ना तीनो को, ऐसे एका एक बीच में टपका कि गड़ बड़ा गए साले, अंधेरे में मेरे को पहचान भी नहीं सके, तुम्हारे निकल लेने के बाद जैस एका एक में वहाँ टपका था, वैसे इच एका एक गायब हो किया, पिछवारे में पहुंच कैसे गए थे, लॉबी में था, तभी पहुंचा था, तुम्हारे सामने से गुजरते ही, मैं जंप मार कर बीच में, उनके रास्ते में आ गिया, आगे जो हुआ, वो बोलना किधर जरूरी, ये पक्की की वो रौशनी में देखे तो तुम्हें पैचान नहीं सकते न, हाँ, उस बाबत बिलकुल टैंशन लेने का नहीं, तुम्हें सूझा कैसे कि वो मेरे पीछे थे, अरे, आँखों से देखा न, पन क्यूं थे, ये तो नहीं मालुम होगा, अंदाजा है, क्या, कोई बिग डैडी के वज़ा से ही पंगा, असल बात तुम बोलो, हाँ, यहीच बात, वो भीडू लोग मेरे को थामने आया, इस वास्ते बिग डैडी को जरिया बनाता था, का है, लंबी कहानी है, बोलेगा, है कौन वो भीडू, पुलिस बोलते थे, पर कुछ भी है तो, है तो दुश्मन ही, छीक, तुम अभी किधर है, इधर ही है, अस्पताल के भीतर, क्या, एडवार्डो से मिले, नको, पर मालुम कर लिया है कि वो दूसरे माले पर, बी विंग में रूम नंबर 206 में है, मैं बिग डैडी से नहीं म मिला, पर DMS से मिला है, DMS बोले तो, डिप्टी मेडिकल सुप्री टेंडेंडन, जो इधर नाइप में एडिन, एड्मिनिस्ट्रेशन की ड्यूटी पर है, वो कन्फर्म किया कि अब पेशेंट को, किसी बड़े अस्पताल में शिफ्ट किया जाने में, खत्रा नको, मैं उस को जसलोक के लिए रेडि किया, तो सुबह उसे जसलोक में शिफ्ट किया जाएगा क्या, अभी, क्या बोला, मैंने DMS को इस काम के लिए राजी कर लिया है, उसने जसलोक में बात भी कर ली है, वो लोग अपना वो खास एंबुलेंस, जो हर एमरजन्सी के लिए तयार होता ह इधर भेशने का है, पर अभी प्राब्लम, क्या, अभी याद आया, वो तीनों भीडू किधर है, इधर इच्छे, इसी वास्ते प्राब्लम, बाहर तो मैं किसी को नहीं देखा, अंदर है, ये टैम इसी वास्ते अंदर है कि बाहर से दिखाई ना दे, ओ, ये पुलिस वाल हो या मवाली तेरे निकल जाने से इनको लोचा इस वास्ते बोले तो इनकी इधर गिंती बढ़ सकती है ऐसा हो पाने से पहले बिग डैडी का इधर से आउट होना ज़रूरी क्या वांदा है जब जस लोग की एम्बूलन्स आरे ली है तुमने खुद बोला ये भीडू इधर बिग डैडी की वाच पर है जिससे तुम्हारा मिलने आना इनको पकी अभी इनको मालूम बिग डैडी कस्तूर्बा में फिर मालूम होएंगा बिग डैडी जसलोग में क्या तुम्हारा उसको गोवा ले जाने का इरादा है चानस लगा तो बरोबर है एम्बूलन्स वाला बिग डैडी के साथ इधर किधर भी पंगा तुम उसको सेफ मानता है मानता है तो उसका इधर से आउट होना जरूरी चीक है मैं कुछ करता है मैं वाच रखेंगा अभी कट करता है जीत सिंग ने फोन बंद करके जेब के हवाली किया गाईलो फिर गंभीरता से बोला टैक्सी मेरे हवाले कर जीते जब मैं हवाले है तो टैक्सी अपने बिना क्या नको मैं इधर साथ एक बार पहले साथ दिया था तो भूल गया क्या बीती थी पहले बड़ा बटाटा ठोक कर अस्पताल केस बनाया फिर थाने में पुलिस ने मान लग गाई नहीं गाईलो ये टैम में तेरे को साथ नहीं मानता खाली टैक्सी को साथ मानता है टैक्सी भी तो पहचान का जरिया वो मैं सेट करता है जीत सिंग ने उसके औजारों में से पेच कस अपने कबसे में किया और टैक्सी की अगली पिछली दोनों नंबर प्लेट उतार कर डिकी में डाल दी अभी निकल ले जीते गायिलो अनुनय पोंच्वन में बोला मैं तेरे साथ नको जित करेंगा तो मैं एकिच बात बोलेगा क्या टैक्सी भी ले जा क्या नहीं नहीं तो कहना मान निकल ले किदर जाऊं घर जा कल तेरे टैक्सी या तो पहुंच जाएगी या मेरे को मुबाइल पर फोन लगाना मैं बोलूँगा किधर खड़ेली है अभी हाँ बोल तुजित करेला है तुम करेला है ना हाँ नमबर नोट कर उसने किया निकल ले टैक्सी से उत्रा और भारी कदमों से चलता अस्पताल से विप्रीद दिशा में बढ़ा जीत सिंग ने उसके निगाहों से उजल हो जाने तक प्रतिक्षा की फिर टैक्सी के ड्राइविंग सीट पर पहुंच कर उसका इगनेशन चालू किया और उसे वापिस अस्पताल के आईरन गेट की तरफ दोडाया गेट के एंड सामने टैक्सी ले जाकर उसने जान बुच कर जोर से हॉन बजाया एक वाच्मेन बाहर निकला अरे माता फिरिला है वो बोला टैम देख जगा देख अस्पताल है साला अस्पताल के आगे ऐसे हॉन बजाता है सौरी बोलता है जीट सिंग खिड़की से सिर निकाल कर बोला अभी खोलो वाच्मेन ने गर्दन निकाल कर भीतर जांका तो पाया कि टैक्सी से पेसेंजर नहीं था किदर जाने का है वो बोला भीतर बीतर जाने का है अरे वो तो है पंड का है अरे वो जो तीन पुलिस वाला भीड़ू है वो टैक्सी मंगाईला है ना पुलिस वाला भीड़ू वर्दी के बिना तीन अच्छा वो तेरे को कैसे मालूम मुबाइल पर बोला ना तेरे पास है क्या हाँ है ना जीत सिंग ने निकाल कर उसे दिखाया आज कल तो सब के पास है तेरे पास नहीं है क्या नहीं है सालाफालतू का खर्चा अभी खोल भी तो उसने आईरन गेट का एक पट पूरा खोला एसेच खोल के रखना टैक्सी भीतर सरकाता जीत सिंग बोला उल्टे पाउं आता है आना ग्राइव वेपर टैक्सी चलाते वो लॉबी के सामने पहुँचा वहां उसने जान बुच कर एक्सीलेटर दबाया ताकि अतिरिक तावास हो गेर को न्यूट्रल में सरकाया इगनेशन को ओन ही छोड़ा और बाहर निकला साफधानी से सामने की तीन सेड़ियां चड़कर उसने भीतर कदम डाला ततकाल भीतर हल चुल हुई वो तीनों वहां फैल के बैठे हुई थे जीट सिंग की पैन होती निगा ने तीनों को बेन लिया एक रिसेप्शन पर कड़ा था दूसरा उस गलियारे के दहाने पर मौजूद था जिसमें जीट सिंग भागा था और तीसरा हॉल के बेश में एक बैंच पर बैठा हुआ था सबसे पहले रिसेप्शन वाले ने उसकी तरफ देखा उसकी निगाद जीट सिंग से मिली तो उसके चेहरे पर सक्त हैरानी के भाव आए जीट सिंग ने भी यूं हैरान होकर दिखाया जैसे उन लोगों की भीतर मौजूद की की वो कताई अपेक्षा नहीं कर रहा था ततकाल वो घूमा और टैक्सी की तरफ लपका थांबा पीछे कोई चिलाया जीट सिंग टैक्सी में आसवार हुआ उसने उसे गेर में डाला और बाहर को दोडाया वाच मेन पीछे कोई चिन लाया, फाटक बन, टैक्सी बाहर ना जाने पाई, वाच मेन जो भीतर कैबिन में चला गया था, ततकाल बाहर निकला और आइरन गेट के खुले पट के पास पहुंचा, वो उसको आधा वापिस धकेल चुका था, जबकि जीत सिंग की टैक्सी उसस की रफतार बढ़ाने के उसने कोई कोशिश नहीं की, वो रह रहकर रेर व्यू मिरर में देख रहा था, आकिरकार उसे वाचित नजारा दिखाई दिया, काली एमबेजर उसके पीछे आ रही थी, वो तीनों ही उसकी अगली सीट पर बैठे हुए थे, उसे ये भी अंदेश की एक जना पीछे न रह जाई, शुक्र था कि वैसा नहीं हुआ था, अब पीछे सदा आरवारे के लिए मैदान साफ था, जीता दक्ष ड्राइवर था, उसके लिए बाकी का काम कोई बहुत मुश्किल नहीं था, बच शर्ते की वो सच में पुलिसीय ना होते, उनकी गारी वायरलेस से लेस ना होती, जिसके जर्ये की वो उसको आगे से बल्कि चौत अरफा घेलने का इंतिजाम कर पाते, शनिवार 25 अप्रेल, अगले रोज सोकर उठने में और फिर सक्रिये होने में जीत सिंग को 9 बच गई, सबसे पहले उसने सदा आरवारे को फोन लगाया, उस लगाया था, सबसे पहले दोनों ने इसी बात की तस्दीक की, कि पिशली रात दोनों सुरक्षित अपने अपने मुकाम पर पहुँच गई थे, फिर जीत सिंग ने उसके मुकान की बाबत सवाल किया, बिग डैडी जसलोक में ही है, जवाप मिला, पिशली रात उसकी हालत गुआ के लंबे सफर के काबिल नहीं बताई गई थी, वैसे ठीक है ना, लगता तो है, उसकी असल हालत की बाबत यहां के डॉक्टर साहबान शाम तक बताएंगे, वहां कहा हैं, पांचवी मनसिल के एक वाट में, वाट में, हाँ फिलहाल, जैसे उन लोगों ने कस्तूर् अस्पताल का पता पा लिया, वैसे जस लोग का भी पा लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं, पर इधर खुसना कोई पंगा करना आसान नहीं होगा, ना मुम्किन भी नहीं होगा, खास तोर से वाट में, मैं उस बाबत कुछ सोचे ला है, कुछ पिलैन किये ला है, और इधर अद्मिनिस्ट्रेशन से बात किये ला है, बोले तो, मैं इस बाबत ये स्चोरी सेट किया है, कि बिग डैडी नेता है, और उधर गोवा में ओपोजिशन में बड़ी ताकत है, इस वज़ा से उसको इधर खत्रा, फिर, शाम तो उसको पिराइवेट रो मिल जाएगा, किधर से आएंगा, इधर से ही आएंगा, ऐसी प्राइवेट सेक्यूरिटी एजेंसियां, आज कल हर बड़े शहर में होती है, क्या तुम्हारे को मालुम इधर किधर है, नको, तो फिर, तुम लोकल भीडू है, तुम्हारे को ही मालुम करने का, और सब सेट करने का, ओ, दस लोग के बाजू में ही वैलकम करके एक छोटा सा होटल है अपन उधर ही एक रोम ठीक किये ला है तुम चाहो तो मेरे साथ ठेहर सकते हो मेरे को मालूम पर इधर मेरे को बिग डैडी के करीब होना समझा क्या ठीक है मैं थोड़ा टैम में फिर फोन लगाता है कोई वांदा नहीं जीट सिंग ने शेकर नवलानी को फोन लगाया मैं तुम्हें ही याद कर रहा था नवलानी बोला ऐसा क्या हाँ डी सीपी पटवर्दन की बाबत को जानकारी हाथ लगी है उसको मैं पेपर पर लिख कर अपने ऑफिस में छोड़ के जा रहा हूं जाके मेरी सेकेटरी से कलेक्ट करना वो तो मैं करेंगा सहब पन जा रहा हूं बोला हाँ मेरे को एक बहुत ही जरूरी असाइन्मेंट पर पूना जाने का है जहां से मैं रात को ही लोट सकता हूं अगले दिन लोट सकता हूं या वहीं कई दिन लग सकते हैं ओ क्या कोई प्रॉबलम है जीत वो तो है आइची पीरॉबलम और जीत सिंग का तो चोली दामन का साथ है पन बोले तुम क्या बोलो बोलो सहब मेरे को तुम्हारा आसरा तुम्हारे बिना मैं खुद को कमजोर महसूस करता है बोले तो नंगा महसूस करता है होसला रखो, मैं जल्दी लोटूंगा क्या मैं उधर भी फोन लगा सकता है? हाँ, खुशी से, अभी कोई प्राब्लम हो तो बोलो है तो सही क्या? जीत सिंग ने प्राइवेट सेक्योरिटी की जरूरत की बाबत उसे बताया नो प्राब्लम, फोर्ट में काला घोडा मालूम क्या? मालूम उधर यश्वन्द चोक पर नौरीन हाउस करके एक बिल्डिंग है उसके दूसरे माले पर कोब्रा इन्वेस्टिगेशन एंड सिक्योरिटी सर्विसिस का आफिस है उधर जाके आधिनाध धनेकर से मिलना या 22030444 पर फोन लगाना तुम्हारा काम हो जाएगा ठैंक्यू बोलता है साहब और बोलो और है तो सही बोलने का बोलो भई साहब रोकड़ा मानता है कितना? धेल पन को लाबा नहीं जाना मानता मैं समझ गया ठीक है ग्यारा के बाद किसी भी वक्त मेरे आफिस पहुँचना तुम्हारा सारा पैसा उधर होगा साहब सारा नहीं अब खत्म करो ये किसा वो पैसा परसूमल के पास तुम्हारी अमानत है वो सारी जिन्दगी तुम्हारी अमानत का कस्टोडियन बना नहीं रह सकता मैं किधर रखेगा साहब सोचो बड़े बड़े काम करते हो ये तो छोटा काम है करो पर्ण और फिर मैंने बताया तो था तुम्हें जोहरी बाजार के प्राइवेट वार्ट्स के बारे में जहांकि लॉकर लेना हो तो बैंको जैसे पोश्टाश नहीं होती हां बताया तो था और बोलो और तो साहब थैंक्यू बोलता है जीत सिंग खार पहुँचा नवलानी के आफिस से उसे नोटों से भरा एक ब्रीफ केस और एक बंद लिफाफा हासिल हुआ था लिफाफे में कुछ ऐसे कागजात थे जिनको बल निकाल कर टेप से जोड़ा गिया था और उनसे संबंदित नवलानी की रिपोर्ट थी कच्रे में से बीने गए उन कागजात पर आधारित रिपोर्ट कहती थी डिसीपी केशव राव पतवर्धन का बीवी के साथ जोइंट एक सेविंग बैंक अकाउंट तारदेव के स्ट्रेट बैंक में था जिसमें उसके तनक्वा जमा होती थी और जिसका हालिया बैलेंस लगबग 84,000 रुपई था एक और सिंगल ओपरेशन वाला अकाउंट स्टेंडर्ड चार्टर्ड की मेरिन ड्राइव ब्रांच में था जिसमें कोई 45 लाक रुपई जमा थी साथ में लाग सिहाई में टिपनी थी कि ऐसे बड़े बैलेंस वाले उसके और अकाउंट भी हो सकते थी एक और कागज से मालुम होता था कि बैंदरा के पाली हिल इलाके में उसका एक लक्चरी फ्लैट था जो उसने बैंक से फाइनेंस कराया हुआ था और जिसकी कीमत तीन करोड रुपई थी साथ में टिपनी थी कि वो ऐसी बेनामी की प्रॉपर्टीज का भी मालिक हो सकता था जो की तफ्तीश का मुद्दा था कच्रे से बरामत करके टेप से जोड़ा किया ऐसा आखरी कागस एयर टेल के मुबाईल कनेक्शन का पिछले महीने का बिल था जिसके साथ नथी कॉल किये गे टेलीफोनों की स्टेटमेंट चार पेश लंबी थी और उसमें कई ट्रंक कॉल दर्श थी जिनसे की काफी महत्वपोन जानकारी हासिल हो सकती थी उस संदर्ब में नवलानी की टिपनी थी कि मौजूदा हालात में वो जानकारी हासिल करने के लिए भाग दोड वो नहीं कर सकता था क्योंकि नहीं जानता था कि पूना में कब तक बिजी रहने वाला था अल्बत्ता उसे सुझाया गया था कि लैगवर्ट के उस मामुली कान को कोब्रा सर्विसेज वाले भी अनजाम दे सकते थे जहां की हासरी जीत सिंग ने भरी आदिनाध धनेकर जो की कोब्रा का पार्टनर था जीत सिंग से जरूर नवलानी की सिफारिश की वज़ा से बड़ी गर्म जोशी से मिला वो कोई पचास साल का हट्टा कट्टा फौजियों जैसा मुस्तैद शक्स था नवलानी तुम्हें अपना पर्सनल फ्रेंड बोला वो बोला उनकी महरबानी जीत सिंग अपने स्वर को भरसक सभ्य बनाता बोला जो उन्होंने ऐसा समझा ऐसा कहा अभी क्या सर्विस करे हम आपकी? जवाब में जीत सिंग ने सबसे पहले एडवार्डो के लिए जस लोग में प्राइवेट सेक्यॉरिटी गार्ड्स की जरूरत बयान की इजी धने कर बोला समझलो हो गया ये काम और और दो भी आदमियों की सीक्रेट करके तफ्तीश मानता है किस सिलसिले में? गैर कानूनी बार और जुए के अड़े चलाने के सिलसिले में आई सी एक का नाम केशर राव पटवर्धन है और वो मुंबई पुलिस में डी सी पी है आजकल वो जिस महक में का इंचार्च है उसका काम ऐसे ठीयों की परताल करना भी है इस काम के लिए वो कोई स्पेशल स्क्वेट सेट की एला है जो ऐसी नाइट लाइफ का पता निकाल कर उस पर रोक लगवाने का काम करता है मेरे को मालुम पड़ा है कि रोक लगवाने का टिरामा ही करता है असल में प्रोटेक्शन देता है खुद चलवाता है ऐसे दंदे पुलिस प्रोटेक्शन के बिना चल ही नहीं सकते बोले तो ऐसे कुछ ठीयों का तो वो खुद ही मालिक कोई बड़ी बात नहीं पुलिस के आला अफसर बेनामी में बसे चला सकते हैं गैस एजनसी चला सकते हैं राशन शॉप चला सकते हैं पेट्रोल पंप चला सकते हैं तो आफ्टर लीगल आवर्स बार क्यों नहीं कैसीनों क्यों नहीं लेकिन ऐसे कामों में ऐसे अफसरान का कोई न कोई फ्रंट होता है जो कि उनके पूरे भरोसे का आदमी होता है जो कि खुद को बताता मालिक है लेकिन होता केर टेकर है बड़ी हत मैनेजर होता है इन डिसीपी साहब का भी ऐसा फ्रंट होगा कोई बरोसे का आदमी होगा जो उनकी जगा उनका कारूबार चलाता होगा है ना उसका नाम गरेश दिवाकर राव महाडिक है आगे जीत सिंग ने वो सब बयान किया जो वो महाडिक के बारे में जान पाया था तो दनेकर बोला सिकेट तक्तिश के निशाने पर दूसरा आदमी ये गनेश महाडिक है क्या हाँ मेरे को इन दोनों की फुल चेकिंग मांगता है और सबूत मांगता है कि मिडनाइट प्लबों के गैर कानूनी धंदों में ये दोनों जोडीदार ये भी मालूम करने का है कि इन दोनों की धंदे की आपसे सेटिंग क्या है और चम्चे के फसने से मालिक फस सकता है या नहीं रिपोर्ट किधर करना होगा रिपोर्ट मेरे को नहीं, नवलानी साहब को भेजने का, मेरे को कुछ बोलने का तो मुबाइल पर बोलने का, नमबर देता है चीक है, ये DCP के कुछ जानकारी नवलानी सहब निकाला, जीत सिंग ने रिपोर्ट वाला लिवावा उसके सामने रखा, ये भी आपको रखने का, DCP के पड़तार में आपके काम आएका गुड, मेरे को मालूम पड़ा है इस धंदे में बहुत रोकड़ा है होगा ही, तभी तो एक DCP उसमें पड़ा रोकड़ा बोले तो दो नमबर का, इस वास्ते ये भी मालूम करने का, कि इतना रोकड़ा किधर जाता है ये काम मुश्किल है, ब्लैक मर्निंग के पैसे के ट्रेल मुश्किल ही हासिल होती है कैस जनरेट हो रहा है, पर नाला बै रहा है, ये आसानी से दिखाई दे जाता है लेकिन वो ये किधर जाता है, ये जानना मुश्किल ही नहीं, जान जोकिम का काम भी है ऐसी जानकारी के पीछे पढ़ने वाले की जान पर आ बन सकती है जो हो सके वो करने का है, ठीक है, जल्दी करने का है, जल्दी, भाई ये टाइम खाने वाला काम है मैं सुना कि ज्यास्ती भीडू लगाने से काम कम टैम में होता है, आप बड़ा कंपनी, ज्यास्ती भीडू लगाना ना सहब ये फॉर्मूला हर काम पर लागू नहीं होता, ये एक नाजुक तफ्तीश है, इसमें ज्यादा आदमी जोंकने का नतीजा जानते हो क्या होगा? क्या होगा? वो छुपे नहीं रह सकेंगे, दूसरी पार्टी को पता भी नहीं चलना होगा तो चल जाएगा, कि उस पर, उसके हरकतों पर नजर रखी जा रही है, नतीशतन, मिशन तो फेल होगा ही होगा, खून खराबी की नौबत भी आ जाए, तो कोई बड़ी बात नहीं, ओ, ठीक है सहब, आप जैसा ठीक समझना करना, पर कोशिश जरूर करने का है, कि काम जल्दी हो, कोशिश तो जी जान से होगी, और पैसा, खर्चा पानी, रिपोर्टर नवलानी को भेजने का है न, हाँ, बेल भी उसी को भेंजेंगे, पर कोई एडवांस, नवलानी हमारा हम पेशा है, हमारा कलीक है, हिसाब कर लेंगे, ठीक है सहब, ठैंक यू बोलता है सहब, दादर के मिडोस नाम के एक बार कम रेस्टरेंट की, बालकनी के एक तनहा कोने में, DCP पतवर्धन और गनेश महाडिक, आमने सामने बैठे हुई थे, अब बोलो, पत करोगे या लंज करोगे, ठीर्स बोलूंगा, महाडिक बोला, क्या, मेरे को बहुत टेंशन बॉस, एक ड्रिंक मांगता है, मैंने यहाँ से उठकर पुलिस हैट क्वाटर जाना है, पतवर्धन सक्ती से बोला, और कमिशनर की हाजरी भरनी है, मगश में पढ़ा कुछ, पढ महाडिक, चाहो तो अपने लिए मंगा लो, नहीं नहीं, अकेले नहीं, आपके सामने अकेले नहीं, तो फिर मतलब की बात करो, अभी, आप उस बेड़ो बद्रिनात की कोई परताल करवाने वाले थे ना, हाँ, करवाना क्या, अब तक तो तक्रीबन काम मैंने खुद किया, क्या, वो भी किया जो करना तुम्हें सूचना चाहिए था, बोले तो, महाडिक, जिस गवानी भेड़ो का कच्रा तुम्हारे बांसरों ने किया, जब उसकी लाश बरामत नहीं हुई, तो तुम्हें सोचना चाहिए था, कि नहीं सोचना चाहिए था, कि वो किसी अस्पताल में पड़ा होगा अस्पताल में पड़ा था क्या हाँ मैंने अपने आदमी उसकी पड़ताल में लगाई तो पता लगा कि धारावी के कस्तूर्बा जनरल अस्पताल के ICU में पड़ा था उधर कैसे पहुँच किया? कैसे पहुँच किया क्या मतलब? कोई प्रॉब्लम है क्या? कहां? वरली? कहां धारावी? बाउंसर उसे नोबल हाउस से बाहर लेके गए और बाहर ले जाकर ठुका वो धारावी कैसे पहुँच किया? किसी ने पहुँच जाया? बरोबर पर वरली में क्यों नहीं? आजू बाजू क्यों नहीं? धारावी काहे अजीब बात है पूछना अपने आदमियों से मैं जरूर पूछूंगा वैसे मिठा चिट्टा की गुरुवार रात की नाकामी याद करता महाटिक बोला जवाब का अंदाजा मेरे को है क्या? आप अपनी बात कहिए तो वो गुवानी अस्पताल में पड़ा था ना? हाँ वो वहाँ कैसे पहुँचा? ये बात एहम नहीं है एहम बात ये है कि वही भीडू उदर उस पेशन के जिम्मेदारी लिये था जो कल रात नोबल हाउस पहुँचा था और जो वहाँ से निकला था तो तुमारे बाउंसर्स के काबू में नहीं आया था बदरीनात अगर ये उसका नाम है तो हाँ फिर वह भीडू उस गोवानी को देखने उदर डेली पहुँचता था मैंने और आदमी उदर भेजे और उन्हें हुक्म दिया कि जब भी वो उदर पहुँचे उसे थाम लिया चाए क्या वो पहुँचा जब डेली पहुँचता था तो पहुँचना ही था रात को पहुँचा क्या थाम लिया नहीं काहे जब सब इंतिजाम था तो तुमारा भी तो सब इंतिजाम था उसको लुड़काने का वो काम ज़रूरी आप बोलो पत्वर्दन सहब मैं ऐसे भेडू का जिन्दा रहना अफॉर्ड कर सकता था जो नोबल हाउस पर फोकस बनाता था जो अधर अकेला पहाँच कर मेरे को हूल देता था अरे मैं वो बात नहीं कर रहा उस बाबत तुमने जो किया ठीक किया मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूं कि वो तुमारे बांसरों के काबू में ना आया जिन्हें की ऐसे कामों का इतना तज्जुर्बा था उन्होंने ताकत से मसल्स पावर से काम निकालना था जो वो नहीं निकाल सके मेरे आदमियोंने पुलिसिया धौन से काम निकालना था जो उस शक्स पर नहीं चली फिर ताकत आस्मानी की कोशिश की तो कोई बीच में आ गया कौन? क्या पता कौन? वो तो प्रेद की तरह एका एक प्रकट हुआ और मेरे आद्मियों को धूल चटा कर प्रेद की तरह ही गायब हो किया वो भीडू बद्रिनात निकल गया क्या? तब निकल गया लेकिन फिर लौट आया अस्पताल में? हाँ मेरे आद्मि तब भी वही थे क्यूंकि गोवानी तब भी वही था और मैंने उनको फिर बोला था कि गोवानी पर अभी भी वाच रखने से हमारा काम फिर बन सकता था काम बना भी वो बदरीनात लोटा मेरे आद्मियों को तब भी वहाँ देख कर उस टैक्सी पर भाग निकला इस बार जिसे खुद चलाता वो वहाँ पहुँचा था मेरे आद्मी पीछे लगे लेकिन उसे नहीं पकड़ पाई वापिस लोटे तो जाहिर हुआ कि उसका वापिस लोटना धोका था उसकी एक स्कीम का हिस्सा था कैसी स्कीम? मेरे आद्मियों को अस्पताल से हटाने की स्कीम वो उसके पीछे लगे वो तो पकड़ाई में तब भी नहीं आया अस्पताल लोटे तो पेशन भी गायब क्या? वो गवानी अब कस्तूर्बा अस्पताल में नहीं है? नहीं है जब मेरे आद्मी जीत सिंग के पीछे लगे हुए थे तब कोई उसे वहां से निकाल के ले गया उन सब को उस भेडों के पीछे नहीं जाना चाहिए था क्यों? पटवर्दन के स्वर में जुझलाहट का पोट आ गिया जिस शक्स की वज़ा से वो वहां थे जब वो सामने था तो क्यों नहीं लगना चाहिए था? ये ना भूलो कि मेरे आद्मी वहां उस शक्स की वज़ा से थे ना कि उसके गोवानी पेशन की वज़ा से पर नुस टैम भी पकड़ नहीं पाए उन्हें क्या सपना आना था कि वो शक्स ऐसा कमाल का ड्राइवर निकलेगा कि उन्हें अपनी हवा नहीं लगने देगा? ठीक, गोवानी किधर गया? कैसे गया? कुछ तो पता लगा होगा? हान लगा कस्तूर्बा अस्पताल वालों ने ही उसे जसलोक में शिफ्ट किये जाने का इंतिजाम किया था जसलोक के डॉक्टरों के साथ वही की एम्बुलेंस कस्तूर्बा अस्पताल पहुंची थी और गोवानी को उधर से लेकर गई थी तो क्या अब वो गोवानी जसलोक में है? हाँ फिर क्या वांदा है? वो भेडू बद्रीनात उधर भी उसको देखने बराबर पहुंचेगा नहीं पहुंचेगा क्यूं? क्यूंकि पेशन्ट वो गोवानी अब उसकी देख रेक का मोहताश नहीं रहा बोले तो गोवा से उसका कोई करीबी वहां पहुंचा है उसके होते पेशन्ट को किसी दूसरे की तवज्जो की जरूरत नहीं तो अभी क्या वांदा है? अगर हम अभी भी उस गोवानी को काबू कर लें? नहीं कर सकते का है? वहां उस पर प्राइवेट सेक्यॉरिटी बैटी हुई है क्या? नई भीडू ने ऐसा ही इंतिजाम किया है जस लोग में चार हत्यार बंद सेक्यॉरिटी गाट 24 घंटे उसके कमरे की पहरेदारी पर तैना थे कमाल है? वो कोई फिल्म स्चार है क्या? नेता है क्या? नेता ही बताया जा रहा है इसी वज़ा से अस्पताल वालों को प्राइवेट सेक्यॉरिटी पर एतरास नहीं इतने बड़े और रसूक वाले अस्पताल की एक तो अपनी ही सेक्यॉरिटी कम नहीं उपर से प्राइवेट सेक्यॉरिटी महटिक, वहना मेरे आदमियों की कोई पेश चल सकती है और ना तुम्हारे आदमियों की ओ, पर मतलब क्या हुआ इसका अभी हम कुछ नहीं करने का खाली हाथ पर हाथ रखके बैठने का रहने का खाली हुश्यार रहने का और बदरीनाद को तलाश करने का कैसे अक्की मुंबई में क्या एक एक भीडू का थोबड़ा घुमा के देखने का कि वो बत्रीनाथ है की नहीं पटवर्दन हसा मालुम पढ़ता है महटी को से अप अलग देखता बोला आप कुछ केला था हाँ भाई जब तुम्हारे की एक कुछ नहीं हो रहा तो मेरे को कुछ करने का ही था क्या किया तुम्हारे तीनों बाउंसरों को मिठ्था चिठ्था और खत्री को अपने आफिस में तलब किया और उन्हें पुलिस के आर्टिस के साथ बिठाया जिसने उनके अलग-अलग बयान किये हुए हुलिये के मताबिक उस बद्रीनाथ की एक composite picture पर तयार की ये है पटवर्दा ने जेब से एक दोरा किया कागस निकाल कर खोला और उसके सामने रखा उस picture का print out देखो इसे महटिक ने गौर से composite picture को देखा अब बोलो ये उस बेड़ों की शकल है जो अपना नाम बद्रीनाथ बताता था और कल नॉबल हाउस में तुमको हूल देता था लगती तो है लगती है? है नहीं क्या? है भी पन क्या पन? बोलो क्या कमी जान पड़ती है? वो चीक हो जाएगी नाक में फर्क है फुटे से खिंची लकीर की माफिक गुट और? भवे उसकी भारी थी घनी थी जैसे मूच होती है वेरी गुट और? और? और तो? हाँ ठोड़ी में हलका सा गड़ा था डेंट हाँ वही और? और तो सब बराबर जान पड़ता है भवी घने और भारी हो जाए नाक एन लकीर जैसी सीधी हो जाए और ठोड़ी में डेंट बन जाए तो ये ज्यादा बद्रीनात लगेगा? हाँ हो जाएगा ऐसा वो तो मेरे को पक्की की हो जाएगा आज कर कम्प्यूटर क्या नहीं कर सकता? पंजो हो जाने के बाद क्या करने का है? देखो शुरू से मेरा दिल गवाही देता है कि इस बेडू का कहीं कोई रिकॉर्ड होना चाहिए इसकी हरकते ही ऐसी है कि शुरू से मुझे लगता है कि ये कोई स्ट्रेट सिटिजन नहीं हो सकता लेकिन रिकॉर्ड तो कोई नहीं निकला इसी वज़ा से मेरे एत्वार में ये आता है कि बद्रीनाथ इस शक्स का असली नाम नहीं है इसका असली नाम कोई और है और उस नाम से इसका रिकॉर्ड बराबर है मेरा इरादा इस कॉम्बोसिट पिक्चर को सारे थानों में सरकुलेट करवाने का है मुझे पूरी उमेद है कि कही ना कहीं से कोई ना कोई जुदा शिनाक्त इस बद्रीनाथ की जरूर निकलेगी ऐसे शिनाक्त से ये कोई नोन क्रिमिनल साबित हुआ तो फिर मेले लिए इसको हैंडल करना आसान होगा ओ बढ़िया लेकिन उस दोरान तुमने अपने तलाश बंद नहीं कर देनी है इसको ट्रेस करने की अपनी कोशिशे तुमने जारी रखनी है ये सोचकर उनसे हाथ नहीं खींच लेना है कि कॉम्पोसिट पिक्चर का कोई नतीज़ जरूर ही निकले का महाडिक मैं वर्णा कर रहा हूँ तुम्हें मैं वान कर रहा हूँ मेरी ये कोशिश फेल हो सकती है इसके बरोसे हाथ पर हाथ रखकर नहीं बैटने का है मैं बैट सकता है इच नहीं वो मेरे को हूल दिया मैं उसको धेर नहीं करेगा तो वो मेरे को धेर कर देगा वो कोई बड़ा नुकसान नहीं होगा क्या बोला सहब बड़ा नुकसान ये होगा कि जैसे उसने नॉबल हाउस पर फोकस बनाया वैसे वो और ठीयों पर भी फोकस बना सकता है वो ऐसा करेगा तो मेरा हमारा काम असान होग करेगा पटवर्धन की भवे उठी जवाब में महाडिक ने उसे अपने इनामी इंतिजाम की बाबत बताया गुड पटवर्धन बोला मेरे को तुम्हारे से ऐसी ही कोई उमेद थी समझो अब मेरे फिक्र दूर हो गई और आगे होटल ब्यू हैवन पहुचा डिमपल उसे सुईट के बाहरी कमरे में बैठी मिली उस वक्त वो नई सफेद जीन्स और मैचिंग स्कीवी पहने थी बोले तो जीत सिंग बोला परेल का चकर लगाया क्या नहीं वो सहज भाव से बोली तो ये नवी ड्रेस यहीं की शॉपिंग और्ट केट से खरी थी चौदा सो रुपए में तुमारी वज़ा से चेंज के लिए घर नहीं कई इसलिए ये रोकड़ा तुम निकालो हाँ जरूर अभी उसने जेब की तरफ हाथ बढ़ाया तो वो जल्दी से बोली ठीक है ठीक है बाद में दे देना वो कहां है कौन मदाम वोट का बेवडी हाँ होटल के ब्यूटी पार्लर में गई है ओ बहुत टाइम हो गया आती ही होगी मिजाज कैसा है ठीक है जो ही उसे पता चला था कि बाहर तुम मेरे साथ नहीं सो गए थे रात को सच में इधर से चले गए थे तो चेहकने लगी थी बत्याने लगी थी बढ़िया मैं घर जाना चाहती हूँ क्या क्या बुला मैं बहुत बोर हो गई हूँ मैं और नहीं रुक सकती ये मेरे टाइप की लाइफ नहीं अब तुम्हारे मुलाजे में इधर ठीके रहना मेरे वास्ते मुश्किल तुम जिस चक्कर में हो उसमें मैं तुम्हारी काम्याबी की दूआ करूँगी जब फ्री हो जाओ तो मेरे पास आना अभी जो शिकायत है उसका बदला चुका दूँगी मेरे को शिकायत नको मैं तुम्हारा देनदार रोकडे से भी वैसे भी रोकडे में वांदा नहीं मदद का बदला चुकाना मुश्किल अभी खाली थैंक्यू बोल सकता है तो क्या मैं जाओ खुशी से तुम मेरी बात समझे ना हाँ बरोबर उसने उठकर अपना वो शॉपिंग बैक काबू में किया जिसमें उसके पिछली रात वाले कपड़े थे जेत सिंग ने जबरन उसमें कुछ नोट ठोस दिये एक बात बोलने का है फिर बोला क्या सला का शुक्रिया वो बार दादर में पैरा माउंट तुम उदर रेगुलर वहां बहुत भीडू तुम्हें जानते हैं बहुत नहीं लेकिन जानते हैं खाली नाम जानते हैं डिम्पल और कुछ नहीं वो बार मैं किर पेकर वो भी खाली नाम जानता है बोले तो कुछ दिन उधर से दूर ही रहना ठीक है ये गलाटा खत्म होते ही मैं आएगा हाँ आना जरूर मैं वेलकम बोलूँगी वो चली गई पीछ़ जेद सिंग एक सोफे पर धेर हुआ और प्रतिक्षा करने लगा सुईट में पहुँचने से पहले उसने दो काम किये थे दस लाग के नोटों का एक बंडल तयार किया था और बाकी नोटों से भरा ब्रीफ केस होटल के वॉल्ट में जमा करवाया था आधे घंटे बाद वो लोटी बाल कटवा कर उनकी रंगत वैसी हलकी करवाई जो कि वो ब्लोन कहलाती थी और कई रंगों की टकने तक काने वाली स्कर्ट और सामने सफेद बटनों की कतार वाला काला ब्लाउस और फ्लैट बैली पहने जीत सिंग ने सक थैरानी से उसकी तरफ देखा तुम तो पहचान में ही नहीं आ रही हो फिर वो बोला श्यौर वो बोली हाँ गुड यहिश तो मांता था अभी आया क्या नहीं आधा घंटा पहले वो किधर गई चली गई किधर अपने घर यू मिन फॉर गुड पक्की करके हाँ अच्छा हुआ ऐसा क्या हाँ दिस इस गुड नियूस अभी दूसरा गुड नियूस बोलो दूसरा गुड नियूस कल रात कुछ प्रामिस करके इधर से नकी किया भूल गए क्या नहीं तो बोलो रोकडा किधर है इधर है जीत सिंग ने पहलू में पढ़े नोटों के बंडल को थप थपाया ततकाल उसकी आँखों में चमक आ गई पूरा वो बोली हाँ ओ एका एक वो उस पर धेर हो गई बड़ी मुश्किल से जीत सिंग ने उसे अपने आप से अलग किया यो इंपोर्टेंट और सम्थिंग वो भुन भुनाई क्या बोला कुछ नहीं मेरे को बोलना है कुछ क्या अभी को इस रकम का हगदार बनके दिखाना बाकी है क्या कल दिखाया तो नहीं दिखाया मेरे को जितनी जानकारी की उमीद थी उसकी परचाई भी नहीं मिली इतना टैम पीछे छोड़ा महाडिक का नाम और चार गालियां छोड़के कुछ भी लिखके नहीं रखा जो पूछा वो भी तो बोला काफी नहीं बोला तो अभी क्या मांगता है? अभी तुम्हारे को मेरा वास्ते बहुत कुछ करना मांगता है क्या? हाँ, उस मगर मच को महटिक को फासने का वास दे मेरे को बेट बनाना मांगता है? हाँ, क्या बुला? वही जो तुम सुना, सच में यहिच मांगता है? हां ये जानते कि जिसका तुम रिवेंच मांगता है वो तुम्हारा फ्रेंड था मेरा नहीं तुम्हारा करीबी था मेरा नहीं हां माता फिरेला है लगता है कुछ है इच नहीं खोपड़ी में नहीं फिरेला, खोपड़ी भी खाली नहीं है, तुम कन्फ्यूस करता है मेरे को, देखो अपने फिस खुद मुकरर की, ठीक है ना, ठीक, ये जानके बहुत बड़ी फिस की, कि बदले में तुम्हारे को भी कुछ करने का था, कुछ डेंजर काम करने का था, कुछ जोके मुठ अंदाजा नहीं था, था, तो फिर अभी क्या हुआ, अभी जो मांगता है, काली पिली फोकट में मांगता है, नहीं, तो फिर, उसने जवाब नहीं दिया, कई क्षण वो खामोश रहा, मेरे को सोने का है, आखिर वो निन्यात्मक स्वर में बोली, रात को नहीं सोई क्या, नहीं, जरा भी नहीं, रात को मेरे को सोने का हैबिट नहीं, फिर शकल चेंज करवाने में टैम खोटी हुआ, अभी मेरे को सोने का है, तुम जो बात करना, रात को करना, रात को करूं, दस बजे के बाद किसी भी टाइम आना, डिनर मेरे साथ करना, ठीक है, ये रोकडा, अ अभी हाफ मेरे को दो। सहमती में सेर हिलाते जीत सिंग ने बंडल कोल कर आधे नोट उसे सौंपे और बाकी के साथ वहां से रुखसत हुआ। मौत भी वैसे दबे पाव नहीं आती होगी जैसे वो तीन जने संगम अपार्टमेंट्स में डिम्पल के फ्लैट के दर्वाजे पर पहुँचे। जैसे ठुकाई पर सो रात उसके जेत सिंग के हातों हुई थी उसकी रू में वो वैसे किसी अभ्यान में शाविल होने के काबिल अभी नहीं था। उसवस्त तो उसकी जगा नपन पठान लिये था और वही तिकडी का लीडर बना हुआ था। बाकी दो जने मिठा और चिठा के इलावा और कौन हो थे। दर्वाजे का बिल्ट इन लॉक पठान ने अपने कौशल से खोला और भीतर की चिठकनी की जगा बाहर से मुसल की एक ही चोट मारी तो उसकी आंख भीतर चोखट से अलग होकर परेजा गिरी। पलक जपकते वो फ्लेट के भीतर थे और तभी चौंकर उठी डिम्पल का गला पठान की शैतानी पकड में था। उसने उसे वैसे ही पकड़े रहकर दो तीन बार जिन जोडा तो डिम्पल पर बेहोशी तारी होने लगी। उस वक्त वो एक जीनी नाइटी पहने थी। बहुत माल है साली के पास। चिठठव वासना लिप्त स्वर में बोला, मेरे को माल में मूँ मारने का है। माता फिरेला है क्या मिठा बोला इधर से इसको लेके जाने का है अरे एक राइड मारने में कितना टैम लगता है इधर रुखने का नहीं है पर चुप कर और तू मिठा पठान की तरफ घूमा गला छोड़ उसका साले डेड बॉडी नहीं ले जाने का पठान ने अपना हाथ धीला किया उसे वापिस खींचा और दांत निकालता पीछे हटा चिठा ने आगे बढ़कर डिम्पल की बात आमी और एक जटके से पलंग से घसीट कर उसे उसके पैरों पर खड़ा किया कपड़े पहन वो उसके चेहरे के पास मू ले जाकर फुंकारा एक मिनट में अज में कताई नहीं आ रहा था कि वो सब क्या हो रहा था कपड़े बदलने के लिए उसने बात्रूम में जाना चाहा तो उसे घुड़क दिया गया उसने उनकी तरफ पीट करके सिर से पाउं तक कामते हुए वही जीन्स और स्कीवी पहनी और पाउं करीब ही लुटकी के खाली पड़े फ्लैट में पहुंचाना था गाईलो के साथ उसके टैक्सी पर जेत सिंग होटल ब्ल्यू हैवन पहुंचा वाच रखने का वो गाईलो से बोला गाईलो ने सहमती में सेर हिलाया कोई डेंजर बात दिखाई दे तो मेरे को फोन लगाने का खाली फोन लगा हाँ जाता है गनीमत थी कि रोमेला उसे सोई पड़ी नहीं मिली वो बैट पर पसरी हुई थी सामने टीवी चल रहा था और उसके हाथ में जाम था जो पता नहीं उस शाम का पहला था चौथा था या छटा था जीत सिंग को धिका कर उसने एक मादक अंग्राई ली और मुस डिनर के लिए चलते हैं जल्दी क्या है कोई जल्दी नहीं मैं तुम्हारे लिए ड्रिंक बनाती हूँ अभी नहीं मांगता क्यूं भाई मेरे को शर्मिंदा करना मांगता है शर्मिंदा मैं बेवडी तुम ठीक मैं काली तुम उजले अरे नहीं तो फिर ठीक है मेरे को वि बनाया दोनोंने चेर्स बोला दिन कैसा कटा तुम्हारा उसने पूछा बढ़िया जीत सिंग बोला और तुम्हारा मेरा क्या मेरे को तो मालूम ही नहीं पड़ा दिन किधर गया अक्खा टैम सोती रही अभी थोड़ी तेर पहले ही तो उठी फिर तो ये उसने उसके जाम की तरफ इशारा किया पहला होगा दूसरा वो एक शन ठिट की फिर बोली मालूम क्या क्या मेरे को अख्खा टैम महाडिक के सपने आते रहे यही चलगता कि सेर पर खड़ेला था अभी जपटेगा फार देगा उसको तुम्हारी हवा नहीं लग सकती मालूम है पर फिर कल तु किसी दूसरे होटल में होने का क्या बोला तभी तुम सेफ जब तक ये सलसला खत्म नहीं हो जाता हर दो दिन बाद होटल चेंज वैसे तो ये होईच नहीं सकता फिर भी होएंगा तो जब तक वो एक जगा का पता निकालेगा तुम दूसरी जगा होईगा देखो अगर में भी अभी तो चलने का है ना? नहीं अभी तुम्हारे को चलने का है मेरे को? किधर? मेरी तरफ बोले तो इधर आओ पर्न तुम मेरे से डील करना मानता है कि नहीं मानता? बरोबर मांगता है तभी तो रोकड़ा भड़ा मेरे को खाली रोकड़ा नहीं मांगता बोले तो ये भी मेरी एक कंडिशन कि मैं तुम्हारी को इधर उसने अपनी पहलू की तरफ निगा जुकाई मांगता है वांदा नहीं, मैं वो कंडिशन भी पूरी करने को तयार, पर खाली पेट में कुछ नहीं कर सकता खाली पेट? तुम्हारे साथ डिनर फिक्स, इस वास्ते साला कुछ भी नहीं खाया ओ, तो डिनर के बाद लॉट के इधर ही चाने का है ना? बरोबर, प्रॉमिस, बरोबर, अभी डिनर के वास्ते किधर जाने का है? नीचे, इसी होटल के रेस्टरेंट में, मैं टेबल बुक कराके आईला है पर मेरे को तो किधर बाहर जाना मांगता है? आज नहीं, कल, कल देखेंगा अच्छा, वो अन्मर ने भाव से बोलूए और उटकर खड़ी हुई दोनों चोथी मंजिल पर स्थित होटल के रेस्टरेंट में पहुँचे वहाँ डिनर सर्फ कहोने से पहले जीत सिंग ने विस्की के दो और रोमेला ने वोटका के चार पैक पिये उस दोरान और डिनर के दोरान जीत सिंग ने इशारों से बहानों से बार-बार मार डिक का चर्चा चलाया जिसकी वज़ा से रोमेला की वारनी मुकर हुई तो उसने उससे संबंदित कई बाते कहीं जिन में से प्रमुक ये थी कि वो कैसे उसे गंदे तॉलिये की तरह इस्तेमाल करता था उसने जजबाती होकर आँखों में आंसु भर कर उन्हें अपने कपोलों पर ढुलका कर बताया कि कैसे कैसे तरीकों से उसे जलील करके वो सुक पाता था उसको उसकी आउकात बताता था जो उसकी ठोकर की धूल जितनी भी नहीं थी क्यूं सेहती हो जीत सिंग कहे बिना नहीं रह सका जवाब में उसने अपनी मजबूरियों का दुखड़ा पहले से ज्यादा विस्तार से रोया और विस्तार से ही अपनी मा और दोनों बेहनों की करुन कथा कही हम जीत सिंग ने हमदर्दी भरी उहुंकार भरी दूसरी वज़ा ये है कि वो कितना ही जालिम और कमीना क्यों ना बनकर दिखाए मेरे को हासिल सुख सुविधा में कोई कमी या कटौती कभी नहीं करता इस वज़ा से मैं अपनी फैमली को भी रोकड़ा भेशती रहती हूँ और काफी सारा पैसा और जेवर मैंने अपने पास भी जमा कर लिया है मैं एक हद तक अपनी जमा पूंजी में इजावा हो जाने के बाद उसे चोड़ने का इरादा बनाई बैठी थी कि कल उसने मेरे पैरों के नीचे से जमीन खिसका दी क्या किया? पहली बार उसने ये बम मेरे सिर पर फोड़ा कि मुरुड में रहती मेरी फैमली की मेरी जमा पूंजी की बैंक अकाउंट की लॉकर की हर बात की उसे खबर थी और वो जब चाहता हर चीज से मेरे को महरूम कर सकता था इससे बड़ी धम की और मेरे लिए क्या हो सकती थी कि मैं उससे बाहर जाने का ख्याल भी करती तो वो मेरी फैमली को खत्म कर देता मेरा बैंक अकाउंट जीरो कर देता मेरा लॉकर खाली कर देता मेरे को फ्लैट से बाहर करके सूखी रोटी का मोहताच बना दीता ओ, ऐसे माहौल में तुमने मेरी जिन्दगी में कदम रखा जो कि अच्छा हुआ क्या अच्छा हुआ अभी तुम्हारे को इस नर्क से निजात मिलेगी न बिना कोई वैसा नुकसान उठाए निजात मिलेगी जिसकी तुमें दैश्चत है क्या ऐसा होगा बरोबर होगा बहुत जल्दी होगा देखना दीरे दीरे उसके चहरे पर काश्वासन के भाव आने लगे जीत सिंग ने वेटर को बिल के लिए इशारा किया रोमेला जठार के फ्लैट में उन्होंने डिमपल को बैटरूम में बंद कर दिया और खुद ड्राइंग रोम में बैट कर महाडिक के वहाँ महाडिक का इंतजार करने लगे डिमपल की बाबत सोच सोच के चिठा तब भी बेचैन था बहुत माल है वो रह रह कर बड़ बड़ा रहा था चुपकर मिठा ने गुड़का मेरे को खाली चोच डुबोना मांगता है भरे घड़े में से एक बून निकले तो किधर पता चलता है अका इडियट अबे बोस किसी भी टैब इधर पहुंच सकता है तेरे को मांगता है वो तेरे को चोकरी पर सवार देखे चिठा का जोश ठंडा पड़ गया कुछ शर्ण खामुशी रही बात में फिर एका एक वो बोला बात में क्या होगा क्या होगा बोस जब चोकरी से फ्री हो जाएगा तो क्या करेगा क्या करेगा क्या साथ ले जाएगा का है तो क्या करेगा हमें ही उसकी बाबत कोई हुक्म देगा बोले तो हमारे हवाले छोड़के जाएगा हाँ बढ़िया चिट्टा प्रत्याशा में हाथ मलने लगा बढ़िया पठान मुस्कुरा रहा था और खामोशी से वो वारता लप सुन रहा था बोस इधर छोड़के जाए वो बोला तो पहला नमबर मेला लोट मचेली है चिट्था भड़का मैं साला जो सबसे पहले क्लेम लगाया मैं क्या हूँ वो खामोश हो गया फ्लैट के बंद दर्वाजे में से बाहर से चाबी की आवाज आ रही थी तीनों उठकर खड़े हो गए महाटिक भीतर दाखिल हुआ पाउं की ठोकर से उसने अपने पीछे दर्वाजा बंद किया और सामने निगा दोड़ाई तीनों ने खामोशी से उसका अभिवादन किया कहा है महाटिक ने पूछा बैटरूम में मिठा बोला सेमती में सेरहिलाता महाटिक आगे बढ़ा पठान ने जल्दी से आगे बढ़कर दर्वाजा खोला सब भीतर बैटरूम में पहुँचे डिमपल एक कुर्सी पर गुच्छा मुच्छा सी बैटी हुई थी उन्हें देखकर वो उचलकर खड़ी हुई बैट पर डालो महाटिक ने आदेश दिया पठान के एक ही धके से वो पेट के बल बैट पर जाकर गिरी वो और उसके इशारे पर चिठ्ठा बैट के दोनों पहलों में पहुँचे और उन्होंने ये हालत थी कि वो हिल भी नहीं सकती थी महाटिक ने कुरसी पलंग के करीब खसीट ली और उस पर बैट गया हलो वो मुस्कुराता हुआ बोला डिम्पल क्या जवाब देती उसकी आतंकी तांके उसकी कटोरियों में घूमी जिन लोगों की गिरफ में तुम हो मैं उन्हें छोड़ दूँ तो ये चुटकियों में तुम्हारी बोटी बोटी अलग कर देंगे उससे पहले ये क्या करेंगे तुमें बताने की जरूरत है क्या डिम्पल ने जोर जोर से इंकार में सेर हिलाया क्या तुम चाहती हो ऐसा हो उसने फिर इंकार में सेर हिलाया तो जो पूछा जाए उसका जवाब दो बोलो बदरीनाथ कहा है उसने घूर कर उसे देखा या तुम उसे किसी और नाम से जानती हो मेरे को नहीं मालूम वो कहा है कौन बदरीनाथ क्या पूछा मैंने वो कहा है क्या जवाब दिया तुने मेरे को नहीं मालूम वो कहा है हम महाडिक पठान की तरफ घूमा एक उंगली तोड़ दे तदकाल पठान ने अपनी गिरफ में मौजूद उसकी बाइंबांग की गन की उंगली पकड़ी और एक ही जटके में उसे सूखी टैनी की तरह तोड़ दिया डिमपल के मूँ से हिद्य विदारक चीक निकली लेकिन पठान का मजबूत हाथ उसके मूँ पर पड़ा तो वो बीच में ही गुड गई कलाई पकड़ हाथ उंचा कर आदेशा नुसार पठान ने बाया हाथ तूचा किया तो उस पर से कंड की उंगली सिर्फ खाल के सहारे लटकी दिखाई दी मूँ से हाथ हठा ऐसा होते ही डिमपल के गले में फिर चेक हुमडी लेकिन बाहर नहीं निकल पाई क्योंकि तभी महाडीक का ऐसा भरपूर चापर उसके चेहरे पर पड़ा कि बाएंगाल पर उसकी सारी उंगलियों की चाप उचल आई आवास ना निकले महाडीक क्रोट स्वर में बोला और एक और चापर रसीत कि दिया डिमपल ने दांद भींच लिये दर्द और दैशत में आँसूं के धारे उसके गालों पर बह निकले मेरी तरफ देख दुंदलाई आँखों से उसने महाडीक की तरफ देखा आखरी बार पूछ रहा हूँ सही जवाब नहीं देखी तो इसने जैसी असानी से तेरी उंगली तोड़ी वैसे ही तेरी गर्दन मरोड देखा सुना क्या हाँ समझा क्या हाँ अभी बोल बदरीनात रोमेला जठार को कहां चुपाई है होटल ब्ल्यू हैवन नहरू रोट विले पारले बढ़िया रूम नमबर बोल सुईट नौसो पांच नौवा माला देखा बस इतनी सी बात थी खांगा उंगली तुड़वा ली डिम्पल खामोश रही सुलादे महट एक मिठा से बोला पठान ने उसकी तूटी उंगली वाला हात कलाई से पकड़ कर जोर से बैट की पट्टी पर मारा और साथ ही उसका मुँ दबोश लिया डिम्पल की आँखे उबल पड़ी और फिर उलट गई छोड़ दो तीनों उससे अलग हुए डिम्पल बेजान सी पलंग पर लुड़की पड़ी रही महाटी गुट कर बाहर की तरफ बढ़ा तीनों उसके पीछे हो लिये अभी मैं इधर ही है ड्राइंग रूम में पहुँच कर महाटीक बोला तुम तीनों ब्ल्यू हैवन पहुँचो रोमेला उधर हो तो पठान तेरे को उसको इधर लेकर आने का और तुम दोनों को उधर इस बंदरी नात का वेट करने का इस बार अगर वो निकल गया तु तो सालो तुम्हारी खैर नहीं नहीं निकले का मिठा बोला थाम के क्या करने का धेर करने के इलावा कुछ भी करने का मार लगाने का हाथ पाउं तोडने का दांत निकाल देने का अंदा कर देने का कुछ भी करने का पर उसको जिंदा रखने का हाथ से निकल जाए तो फिर पकड़ने का हाथ से निकल जाए बोला बाब जैसे सोमबार को गोवानी निकला गो गोवानी निकला सालो कमीनो हाथ से नहीं निकला तो वरली से धरावी कैसे पहुंच किया मिठा के मुँ से बोल नहीं फूटा अब बोलो क्या हुआ था यही चुआ था बाप मिठा से जुकाई बोला वो बूड़ा तो शैतान का माफिक लड़ता था हाथों से निकल निकल जाता था एक बार निकला तो दोड़ कर एक टैक्सी में बैठ गया बड़ी मुश्किल से टैक्सी को धारावी में रोट पर जाकर पकड़ा वहाँ ठोका क्या? महटिक बोला हाँ उसके टैक्सी ड्राइवर के सामने उसको भगा दिया फिर फिर जाडियों में फैंका और उधर से नक्की किया मेरे को क्यों नहीं बोला? मिठा ने जवाब नहीं दिया वो अपने जोड़ीदार का मुँ देखने लगा बाप किस मुँ से बोलते? चिठा दबे स्वर में बोला कि एक बुड़ा काबू में नहीं आया सालो जवान भी किधर आया? दोनों खामोश रहे अभी फेल नहीं होने का मार्डिक चेतावनी भरे स्वर में बोला नहीं होने का दोनों समवेद स्वर में बोले और मेरे को इधर फोन लगाने का क्या? फोन लगाने का अभी निकल लो जीत सिंग और रोमेला सुईट में वापिस लोटे जीत सिंग के पीछे दर्वाजा बंद करते ही वो उससे लिपट गई उसकी दोनों बाहे उसके गले का हार बन गई उसने उसका सिर जबरन नीचे जुकाया तो जीत सिंग की चीक निकल गई वो हड़ बढ़ा कर पीछे हटी क्या हुआ? फिर बोली पीछे सिर में ताजा बना जख्म है जीत सिंग बोला तुमारा एक हाथ एन उसके उपर पड़ा ओ, दिखाई तो नहीं देता बालों में छुपा है ना कैसे लगा? बस लग गया किसी तरह से गहरा है? ज्यादा नहीं और दो तिन दिन में ठीक हो जाने का ऐसा कोई और भी पॉइंट है तो पहले बोल दो पहले? हाँ, उसने बड़ी अदा से उसकी बाँ थामी और अपने उपर धकेलती हुई उसे बैटरूम की और ले चली भीतर पहुँचकर वो बैट पर धेर हुई और उसने जीत सिंग को अपने उपर खींच लिया अरे, तुमारी ड्रेस चुप उसने करवट बदली और जीत सिंग के उपर सवार हो गई शैतानी हरकते शुरू हुई एका एक जीत सिंग के मुबाईल की घंटी बजी हल रोमेला के मुँ से निकला बलडी हल जीत सिंग ने उसे परे धकेलने की कोशिश की बजने दो वो आग्रपोंट स्वर में बोली अभी कामोश हो जाएगा नहीं, सुनने का है हटो प्लीस जेब से मुबाईल निकाल कर उसने कॉल रिसीव की तीन भीडू उसे गाईलो की आवाज सुनाई थी दो वैसे जैसे तुम हुलिया बता की गया तीसरे का मेरे को मालूम की एक मिडनाइट क्लब में बाउंसर कैसे मालूम अरे टेक्सी चलाता है की नहीं हर जगा का पैसेंजर ढोता है की नहीं ओ अभी तीनों लिफ्ट के सामने खड़े ले हैं और उपर जाने का बटन दबारे ले हैं अभी तीनों भीतर दर्वाज़ा बन बाहर इंडिकेटर पर नौ चमक रेला है मगश में पढ़ा कुछ पढ़ा जीट से गुचल कर खड़ा हुआ कट कर रोमेला अपलोक उसे देख रही थी उठो वो बोला चल दी क्या हुआ वो हड़ बढ़ाई तुम्हारे बॉस के बाउंसर उपर आ रही है लगता है किसी तरह से उन्हें तुम्हारी यहां मौजूद्गी की खबर लग गई है देवा अब क्या होगा कुछ नहीं होगा वो भीतर दाखिल नहीं हो पाएंगे तुम ये दर्वाजा भीतर से बंद कर लो और जब तक मैं न बोलू मत खोलना चलो जल्दी करो तुम क्या करोगे मैं बाहर से मैनेजर को फोन लगाता हूँ ऐसे हर होटल की अपनी सिक्यूरिटी होती है वो कोई इंतिजाम करेगा पुलिस को लगाओ वो भी करूँगा तुम दर्वाजा बंद करो जेत सिंग फुर्ती से बाहर निकला उसके पीछे दर्वाजा बंद हो गया वो लपकर एक साइट टेबल पर पढ़े फोन पर पहुँचा उसने उठा कर उसे कान से लगाया तो पाया वो डेट था दाता पठान मिठा और चिठा नौवी मन्जिल पर पहुँचे उस गड़ी उस फ्लोर पर सलाट था वो है नो सो पांच चिठा बोला मिठा ने सेहमती में सेर हिलाया उसने आगे बढ़कर दर्वाजा ट्राई किया तो उसे बंद पाया कोई वांदा नहीं पठान दबिस्वर में बोला ताला मैं खोल लेंगा ताला किधर है क्या चाबी का छेट तो नहीं ओ ये साला मॉडर्ण सिस्टम दर्वाजा एटीम का माफिक कारट डालने से खुलने का खोल लेगा क्या नको मैं ये नहीं खोल सकता तो अंदर से ही खुलने का पर वो भी रात के इस टाइम देखना सेफ्टी चेन पर उसका कोई और इंतिजाम करने का क्या मिठा बोला वो अदर सर्विस कार्ट खड़े ली है ये खुब भारी होती है लेकिया मिठा ने चिठा की तरफ देखा चिठा फॉरन कोने में खड़ी सर्विस कार्ट तक पहुँचा को लगा छोड़ कर बाहर जांकेगी तो उसको खाली ये सर्विस कार्ट दिखाई देने का चेन हटा दे तो बढ़िया वर्ना वर्ना क्या दोनों को सर्विस कर्ट से डोर को हिट करने का मिठा ने दर्वाजे पर दस्तक दी भीतर से मर्दाना आवास में जवाब मिला वो भीडू भी भीतर है मिठा सस्पेंस भरिस्वन में बोला कोई वांदा नहीं पठान बोला यहिच कर रूम सर्विस मिठा अपने लहजे को भरसक सहच बनाता बोला भीतर दर्वाजे के बाजू में जीत सिंग एक हाथ में आनफुस फुसाया टेलीफोन टेलीफोन जोडने का है मिठा बोला ओपरेटल कॉल देता है लगता नहीं है चेक करने का है ओ चेन पर दर्वाजा खुला जीत सिंग ने दर्वाजे और चौकट के बीच यू बनी तीन इंच की जीरी से बाहर चांका मिठा और चिठा दोनों ने मिलकर सर्विस कार्ट को पूरी शक्ती से धकेल कर दर्वाजे पर दे मारा सेफ्टी चेन उकड गई दर्वाजा भडाक से खुला वेक से कार्ट को थामे दोनों बाउंसर भीतर दाखिर हुए जीत सिंग तयार था डंडा जोर से चिठा के सिर पर पड़ा और गन की नाल मिठा के मूँ पर दांतों से टकराई मिठा के सामने के दांत तोट गए वो भीतर आकर स्थेर हुई कार्ट पर दोहरा हो किया लेकिन चिठा ज्यादा दम वाला था वो खोपड़ी पर हुए भिशन प्रहार के बावजूद अपने पैरों पर खड़ा था और वैशियों की तरह दांत निकालता जीत सिंग की यार बढ़ रहा था जीत सिंग होटल में गोली नहीं चलाना चाहता था लेकिन अब कोई चारा नहीं था उसने पहाड की तरह अपने पर तूट पढ़ने को तत पर चिठा के घुटने को निशाना बना कर गोली चलाई उसके घुटने के पर खचे उड़ गए और वो कटे पेड की तरह धड़ाम से कार्पेट बिछे फर्ष पर गिरा फिर जीत सिंग की तवच्चो चौकट से पार मौजूद तीसरे बाउंसर की तरफ गई दोनों की निगाहे मिली पठान ने उसके हाथ में गन देखी तो उसके होशोड गई तब उसकी समझ में आया कि अभी जो आवाज होई थी वो कैसी थी और चिठा क्यों खड़ा-खड़ा धेर हो गया था जीत सिंग का गन वाला हाथ उंचा उठा पठान घूमा और जी छोड़कर गल्यारे में भागा जीत सिंग ने उसे गल्यारे के मोड पर द्रिष्टी से ओजल होते देखा फिर भीतर की तरफ तवज्जो दी मिठा तब भी ओंधे मू सर्विस कार्ट पर पड़ा था और चिठा अपनी अच्छी टांग के सहारे उठकर खड़ा होने की कोशिश कर रहा था फिर एका एक कार्ट पर से मिठा सीधा हुआ और पगलाए सांड की तरह जीत सिंग पर जपटा उसका वो एक्शन इतना अप्रत्याशित था कि ना जीत सिंग उसके आक्रमन से बच सका और ना अपना गंड वाला हाथ सीधा कर सका उसका सिर जीत सिंग की चाती से टकराया जीत सिंग पीछे को गिरने लगा तो उसकी दोनों बाहें जीत सिंग की टांगों से लिफ्ट गई जीत सिंग भर भराकर फर्श पर गिरा तो किसी खुंकार जानवर की तरह गुर्राता वो उसकी छाती पर सवार हो गिया उसके मुँ से बैता खून जीट सिंग के मुँ माथे पर टपकने लगा और वो जीट सिंग के गंड वाले हाथ को काबू में करने के लिए तड़ फड़ाने लगा उस घड़ी जीत सिंग के दूसरे हाथ में मौजूद डंडे की तरफ उसकी तवच्चो नहीं थी जिसका जीत सिंग ने फाइदा उठाया और वो किसी तरह डंडे का एक प्रहार उसकी कनपटी पर करने में काम्याब हुआ परे चिठा उठकर खड़ा होने में तो काम्याब नहीं हो सका था लेकिन वो अपनी घायल टांग घसीट था जीत सिंग की तरफ सरक रहा था कनपटी पर वार से पस्थ हुए मिठा को जीत सिंग ने पूरी शक्ती लगा कर परे धकेला और वक्त रहते चिठा के उसके चेहरे को निशाना बना कर चले घुंसे से उसने अपना बचाव किया पूरी तरह से वो उस वार से नहीं बच सका घुंसा उसके कान को रंदा सा फेर तक गुजर गया मिठा जीत सिंग के टां को फिर से काबू में करने की कोशिश कर रहा था जीत सिंग ने एक ठोकर उसकी चाती पर जमाई और हाफता हुआ उटकर खड़ा हुआ वैसी ही कोशिश मिठा भी कर रहा था लेकिन काम्याब नहीं हो पा रहा था जीत सिंग ने चिट्था के मुँपर एक भरपूर ठोकर जमाई उस एक ही वार ने चिट्था के कस बल निकाल दिये वो परे लुड़का तो लुड़का ही रह गया उसकी सांस धौंकनी की तरह चल रही थी बार बार खून थोक था जिस पर काबू पाने की वो कोशिश करने लगा जीत सिंग ने दूसरे ठोकर उसकी पसलियों में जमाई वो गेन की तरह परे उचला और फिर नहीं हिला अब वो बड़े आराम से अकेले पढ़ गए मिठा से निपट सकता था उसने गन उसकी तरफ ताम दी और बोला हिले तो गोली मार साले उटके खड़ा होता मिठा चिलाया मार गोली गन के दम पर अकड़ता है गन को नकी कर फिर मेरे से मुकाबला कर और फिर देख क्या होता है साला फोर देखा दो फांग कर देखा एक इस बाजू एक उस बाजू मेरे को मालूम जीत सिंग विश्भरे स्वर में बोला तू है इश बहुत बड़ा सूर्मा तेरे मुँ में 36 दांत चार निकल गए तो भी बाकी पूरे के पूरे दूसरा सूर्मा वो लुड़का पड़ेला है और सबसे बड़ा वो तीसरा जो अपना जान बचा के भाग गया वो तेरी तेरे जोड़ीदार की मदद के वास्ते रुखता तो नजारा कुछ और होता मिठा के मुँ से भद्दी गाली निकली फिर वो अपने जोड़ीदार पर बरसा उटके खड़ा हो साले वो चिलाया पीछे से हूल दे इस हलकट को शाबाश यहिच मांगता है मार साले को खोपड़ी तोड जीद सिंग उसकी चाल में फस गया उसने हड़ बढ़ा कर पीछे चिठा की तरफ देखा तो मिठा ने तिपाई पर से पत्थर का फूलदार उठा कर फैंक मारा फूलदार जीद सिंग की चाती से टकराया उसके हाथ से गण निकल गई उस बात से उत्साहित होकर मिठा ने सेर निचा करके दूसरा वार किया तो जीद सिंग को अपनी पसलिया तूटती महसूस हुई वो भर भरा कर पीछे को उल्टा मिठा ने पड़े लुडकी पड़ी गण की तरफ चलांग लगाई उसका हाथ जपटे की सूरत में गण की तरफ बढ़ा तभी कोई भारी चीज हवा में सर सराती आई और वेक से उसकी खोपडी के प्रिष्ट भाग से टकराई उसके मूँ से हाई निकली और वो अंधे मूँ फर्ष पर धेर हो किया जीत सिंग ने हैरानी से दरवाजे की तरफ देखा जिधर से कि वो अप्रत्याशित वार हुआ था वहां नेत्र फैलाई अपने कार नामे से खुद द्रस्त गाईलो खड़ा था उसने पहिया कोलने वाला पाना खेंच कर मारा था जिसने पलटती बाजी फिर जीत सिंग के हक में कर दी थी जीत सिंग ने लपक कर अपनी गण काबू में की और उससे मिठा की खोपड़ी पर दस्तक दी कोई प्रतिक्रिया सामने नहीं आई उसने पाना उठा कर गाईलो को लोटाया मैं वो शिकायत भरिस्वर में बोला तेरे को इस्पेशल करके बोला कि तेरे को खुद कोई पंगा नहीं करने का था अरे जीते गाईलो बोला वो तीन तू अकेला देखने को आने का था या नहीं पन्ण क्या पन्ण अभी ठीक टैम पर आया ना ना आया होता या टैम पर ना आया होता तो सोच क्या होता तो गन उस भीडू के हाथ में होती और तेरी ही गए की गोली तेरे मगर्श में होती वो तर तो ठीक बोला पर अभी क्या बोलेगा क्या बोलेगा तेरे को इधर आने का नहीं था मेरी वज़ा से पहले भी तेरे को इतना पे रॉबलम हुआ अभी फिर छोड़ जीते एक इधर से भाग निकला मेरे को मालुम मालुम बरोबर इतिफाक से देखा नीचे इमारत से बाहर निकला और आकर मेरी ही टैक्सी में बैठ और अरजन करके भाईकला चलने को बोला भाईकला हाँ तू उसे भाईकला छोड़ के आया क्या क्या बात करता है मैं तो इधर है ना तो क्या किया थोड़ा सा टैक्सी आगे बढ़ाया फिर एक सुनसान जगह पर उसको रोका और बोला टैक्सी खराब आगे नहीं जाना सकत था ओ, उसको उधर किसी और टैक्सी के लिए भटकता छोड़ कर मैं लॉट आया, साला उधर टैक्सी किदर, था इच नहीं, मिलेगा तो जानेगा, तभी मिठा कुन मुनाया, उसने बड़े यतन से आंके खोली, जेत सिंग उसके करीब पहुँचा, उसने गन की नाल उसके मा जोड़ा खींचने का, जेत सिंग सर्द स्वर में बोला, तो खतम, खाली एक चान से तेरे बशने का, ककक क्या, इधर का पता कैसे जाना, परेल वाली बाई को काबू में किया, बाई का पता कैसे लगा, पैरामांट बार से लगा, ये सब गलाटा उधर से ही तो चालू वना, बोस उधर सब चेक करवाया, तो बार्मेन के रपेकर बोला की बाई, उधर की रेगुलर और वो उधर तेरे को उसके साथ देखे ला था, आगे बाई का परेल का पता निकालना आसान, कैसे आसान, बाई एक कस्टमर काबू में किया, उसको पता मालूम, अभी वो महाडिक के कबजे में है, महाडिक किधर है, उसका कबजा किधर है, वो दोनों रोमेला के फिलेट में है, जो की भाई खला में है, हाँ, तुम तीन भीड़ूं का क्या काम मिला था, तेरे को ठोकने का था, रोमेला को वापिस महाडिक के पास पहुंचाने का था, महाडी कभी उधर भाय खला में इंतिजार करता है कि तुम तीन में से कोई रोमेला के साथ उधर पहुंचीगा हाँ, पठान ऐसा करने का था हम दोनों को इधर वेट करने का था पठान कौन है? वो भी बाउसर है क्या? हाँ, वो जो भाग गया, उसका नाम पठान है क्या? हाँ, नबन पठान, जूता उतार क्या बुला? जूता, बढ़िया है, मेरे को मांगता है, उतार उस काम के लिए उसने सिर नीचे जुकाया और जीत सिंग ने गन की मूट का प्रहार उसकी खोपड़ी पर किया वो नीच शब्द फर्ष पर लुड़क गया, उसकी चेतना फिर लुप्त हो गई, चिठा पहले से बेहोश था वो तीसरा जो निकल गया, जीत सिंग बढ़ बढ़ाया, मेरे से पहले भाईकला पहुँच जाएका बोले तो मुश्किल, गाईलो बोला, रात के ये टैम टैक्सी वैसिश नहीं मिलता, जिधर मैं उसको छोड़ा, उधर तो दोर दोर तक कोई टैक्सी नहीं थी हम, वो बीच के दर्वाजे पर पहुँचा, उसने उस पर दस्दक दी और रोमेला को नाम लेकर पुकारा रोमेला ने दर्वाजा खोला, आगे का नजारा देखकर उसके नेत्र फैले एक मिनट में अपना सामान समेटो, जेत सिंग बोला, फौरन इधर से निकल लेने का है उसने और शंकित भाव से गाईलो की तरफ देखा, ये गाईलो, वो बोला, मेरा फिरेंड, ये तुम्हारे को किसी दूसरे होटल में लेकर जाने का उधर अपना नाम पता फर्जी बोलने का, जो बोलने का, उसका ख़बर गाईलो को करने का, ये आगे मेरे को बोलेगा और तुम्हारे का, बातों में टैम खोटी नहीं करने का, वो खामोश हो गई, अपने फिलेट की चाबी मेरे को दो चुप चाप उसने चाबी फिर उसे सौंप दी, फिर जेत सिंग ने तीन गोलियां चला कर, मिठा के दोनों और चिट्था, दूसरा घुटना फोर दिया अब वो दोनों उसके पीछे नहीं लग सकते थे, ना तब, ना महीनों फिर कभी महाटिक रोमेला के फ्लैट के ड्राइंग रूम में बैठा, वो इसके चुसक रहा था, जबकि कॉल बेल बची डिमपल भीतर बैडरूम में थी, अपनी तूटी उंगली से उठती पीडा की वज़ा से, वो निरंतर रो रही थी महाटिक रोट कर उसको ठोकने की, ताकि उसका रोना बंद हो पाता, अपने मन में बलवती इच्छा को बड़ी मुश्किल से काबू में किये था उसने उठकर दर्वाजा खोला, च्योकट पर नबन पठान खड़ा था, उसने गर्दन निकाल कर उसके विशाल कंदों से पीछे चांका, रोमेला उसे नहीं दिखाई दी, उसका पारा चड़ने लगा, बड़ी मुश्किल से उसने जब्द किया वो दर्वाजे से एक और हटा, पठान भीतर पहुँचा, तो उसने उसके पीछे दर्वाजा बन किया क्या हुआ, फिर पूछा, पंगा पड़ गया, पठान दयनिय स्वर में बोला, वो भिडू उधर इश था, और हमारी आमत से खबटदार था नमुमकिन बाप मिठा चिठा से पूछना, ऐसा इच बोले का, कि उस भिडू को हमारे उधर पहुँचने की खबर थी वो कहा है, उधर इच्छे, एक को टांग में गोली, दूसरे का सामने का कई दान्थ फिल्रेक्चर सब कुछ उससे एक भिडू ने किया क्यूंकि खबरदार था, तयार था, वेट करता था अरे, उसको कैसे एडवांस में तुम लोगों की खबर हो सकती थी क्या बूलेगा बाप, उसके पास गन, वो हमारे वास्ते रेडी खबर थी किसी ना किसी तरीके से, तब ही तो सब इंतिसाम करके रखा अरे, घोंचू, ऐसा नहीं हो सकता, खबर होती तो उधर ठीका क्यों रहता, खिसक क्यों नहीं गया होता अब क्या बोलेगा बाप, तो मिठा चिठा के साथ नहीं था क्या था ना बाप, बरोबट था जब वो भीडू एक के टांग फोड रहा था, दूसरे के दाम तोड रहा था, तब तू क्या कर रहा था मैं निकल लिया ना शाबाश, वरना मेरा भी यही चाल होता बाप लानत, बैल जैसे तीन भीडू एक कुत्ते को काबू में नहीं कर सके बाप, बोले तो गन का कोन बोला, गन का कोन सोचा, किसी को बोलना मांगता था, कि उसके पास गन हो सकता था फिर हम में से कोई एक तो गन के साथ चलता तब तक खड़ा महाटिक सोफे पर धेर हुआ, उसने विस्की का गिलास फिर अपने काबू में किया विसके चुसकता वो सोचने लगा ये तो निश्चित था कि अब तक उस भीडू बदरीनात को सूच चुका था कि डिमपल उसके कबजे में थी सूचना क्या कोई बड़ी बात नहीं कि मिठा चुठा से तस्दीक भी कर चुका था और ये भी जान चुका था कि वो कहां गिरफदार थी अब सवाल ये पैदा होता था कि क्या वो डिमपल को छुडाने की कोशिश करेगा जरूर करेगा उसकी अकल ने गवाही दी भीतर से डिमपल के कराहने की आवास फिर राई जाके चुप करा साली को जुझलाता हुआ वो पठान से बोला कोई पेन के लड़ दे हलक में बाटली उडेल कुछ कर मेरे को उसकी टेंटें नहीं सुनने का पठान ने दोनों काम किये उसने डिमपल को विस्के के साथ वैलियम की गोली निगलने पर मच्पूर किया अभी दर्ट चला जाएंगा वो बोला रोने का नहीं कराहने का नहीं आवास नहीं निकालने का महडिक साहब को लोचा वो भाव खा गया तो टोटी उंगली वाला हाथ उखाडने का हुक्म देगा क्या ऐसा मानता है डिम्पल ने जल्दी जल्दी इंकार में सिर हिलाया अभी उंगली में पिर आबलम अखा बाडी में पिर आबलम नहीं मानता तो चुप बैठने का वो वापिस ड्राइंग रूम में लोटा महडिक टेलीफोन से उलजा हुआ था उसे लोटा देथ कर उसने रिसीवर वापिस क्रेडिल पर रखा और भवे उठा कर पठान की तरफ देखा अभी चुप बैठेंगी पठान बोला पन बाप उंगली से ठोने का वर्णा दवा का असर खत्म होते ही फिर तडपेगी अभी नहीं महाडिक बोला अभी मेरे को ज्यादा जरूरी काम बोले तो अभी मेरे को उस भेडो बदरी नात का इंतिजार क्या वो आएगा बाप जरूर आएगा बाप जब पक्की तो इधर कोई इंतिजाम होना नहीं मांगता क्या मांगता है मैंने फोन किया है वो लोग पहुँचते ही होंगे कौन लोग बाप? पुलिस क्या बोला बाप? काहे पंगा? अरे, सरकारी पुलिस नहीं हमारी पुलिस सरकार से पगार पाने वाली हमारे घर की पुलिस मोतिशा मार्क पर एक इरानी रेस्टरेंट था जो की करीब पहले सिनेमा होने की वज़ा से रात के दो बज़े तक खुला रहता था जीद सिंग उस रेस्टरेंट के भीतर मौजूद था और उसकी निगाज सडक से पार उस इमारत पर जिसमें रोमेला जठार का फ्लैट था वहाँ पहुँचने पर वो टैक्सी से उतरने ही लगा था कि उसे आगे इमारत के सामने एक जीप रुपती दिखाई दी थी जिसमें से दो पुलिसीये बाहर निकले थे और जीप आगे बढ़ गई थी वो दोनों ततकाल इमारत की लॉबी में दाखिल हो गए थे जीप सिंग के कहने पर उसका टैक्सी ड्राइवर टैक्सी को बिना धीमी किये आगे निकल के ले गया था थोड़ी देर बाद उसी टैक्सी पर वो वापिस लोटा था तो इसने लॉबी में दोनों पुलिसियों को तब भी मौजूद पाया था वो आगे जाकर टैक्सी से उतर गया था और सड़क के परली तरफ फुट पाथ पर साफधानी से चलता उस रेस्टोरेंट में दाखिल हो गया था थोड़ी देर बाद एक अमबैसजर वहां पहुँची जिसमें से जो दो आदमी बाहर निकले थे वो वर्दी तो नहीं पहने थे लेकिन उनके बूट साफ चुगली कर रहे थे कि वो भी पुलिसिये थे पता नहीं पुलिस वाले जूतों पर बल्ले से कोई खर्चा क्यों नहीं करते थे वो दोनों इमारत में दाखिल नहीं हुए थे वो उसके आजू-बाजू ओट में जाख़डे हुए थे जैसे जीब पैसेंजर उतार कर वहां से चली गई थी वैसे एमबैसजर वहां से नहीं गई वो इमारत से थोड़ा आगे फुट पाथ से लगकर खड़ी हो गई उसके शीशे काले थे इसलिए रात की उस घड़ी ये कहना मुहाल था कि भीतर ड्राइवर ही था या और लोग भी थे और थोड़ी देर बाद सादे कपड़ों में दो और पुलिसिये वहां पहुँचे जो ना सड़क पर रुके ना लोबी में टिके बलकि लिफ्ट में सवार होकर उपर कहीं चले गए जरूर रोमेला के फ्लैट में या उसके आस पास उनके पुलिसिये होने की जीत सिंग को सौ फिस्दी गारंटी थी क्यूंकि उनमें से एक अर्विन पावले नाम का वही सब इंस्पेक्टर था जो बुद्वार रात को गोड़ बोले भाईयों के हिमायत में पैरामाउंट बार पहुँचा था और उन्हें वहां से निकाल ले गया था चोर चोर मुसेरे भाई उसे अब इस बात में कोई शुबा नहीं था कि वो सब इंतजाम उसे के स्वागत के लिए हो रहे थे तीसरे बाउसर ने जो ब्ल्यू हैवन से भाग निकला था वहां पोहँचने में कोई खास देर नहीं लगाई थी और वक्त रहते महाटिक को सूरत एहवाज से वाकिफ करा दिया था जिसका नतीजा उस बंदोबस की सूरत में सामने आ रहा था छे पुलिसी उसके सामने वहां पहुँचे थे और पता नहीं उसके वहां पहुँचने से पहले कितने पहुँच चुके थे और कितने आदमी महाटिक के वहां थे कितने भी थे ये निशुत था पुलिस और मवालियों के उस गट जोड से वो पाड नहीं पासकता था लेहाज़ा वहां रुके रहने का कोई फाइदा नहीं था गाईलो उसे फोन पर सूचित कर चुका था कि रोमेला अब रश्मी जोशी के नाम से जुहु तारा रोड पर स्थित होटल बेल मोंट के रूम नंबर 302 में थी वो वहाँ पहुंचा बेल मोंट ब्ल्यू हेवन जैसा फैंसी होटल नहीं निकला 302 निकला तो सुएट ही लेकिन ना वो ब्ल्यू हेवन के सुएट जैसा भव्य था और ना वैसा विशाल था रोमेला को उसने जाकते पाया और बाहरी कमरे में वोटका के हवाले पाया क्या हुआ उसने सवाल किया कुछ नहीं हुआ जीत सिंग बोला सिवाए इसके की गैरंटी हुई कि डिमपल तुम्हारे फ्लैट में कैद है और बड़े इंतिजाम के साथ महाडिक भी यकीनन वही है इंतिजाम जीत सिंग ने बयान किया ओ, वो बोली फिर तो इस बात में शक की कोई गुझाईश नहीं रही कि ब्ल्यू हैवन में मेरी मौजूद की किबाबत महाडिक ने डिमपल से जाना वो तो पहले भी नहीं थी अब क्या करोगे उसे छुडाने का तो बरोबर है कैसे क्या पता कैसे वो कब तक तुम्हारे वहाँ पहुँशने का इंतिजार करेंगे सुबह तक तो जरूर करेंगे उसके बाद बोले तो उसके बाद वो डिमपल को किधर और शिफ्ट करेंगे काहे वो फ्लैट है तो असल में महाडिक का ही वो जब तक चाहे वहाँ टिका रह सकता है शायद वो उस बात की पबलिसिटी ना चाहे की डिमपल वहाँ थी ओ, वो एक शंट ठिटकी और फिर बोली मैं एक बात बोलू बोलो, अभी तो तुम्हें मालूम है वो कहा है ये मालूम है तो जैसे तैसे कोई जुगत भी कर सकते हो कर नहीं सकते, तो करने की सोच तो सकते हो उसे वहाँ से निकालने की वो वहाँ से शिफ्ट कर दी गई तो तुम्हें क्या खबर लगेगी बरोबर बोला, मैं ठका हुआ हूँ मार के और मार खा के हलकान हूँ इस वास्ते मगज बरोबर काम नहीं करता मेरे को भाई खला में ही ये बात सूचनी चाहिए थी थैंक्यू बोलता है मैडम, बहुत पते की बात कही अब क्या करोगे? उसकी निगरानी का इंतिजाम करूँगा कैसे? कैसे भी? गाईलो किधर है? गाईलो? वो भीडू जो तुम्हारे को इधर लाया टैक्सी डिरेवर वो अपनी टैक्सी में टैक्सी होटल की पारकिंग में बोलके गया ठीक है आता है गाईलो को सब समझा के उसे वाच के लिए भायकला रवाना करके जीत सिंग वापिस लोटा अपने फ्लैट का फोन नमबर बोलो वो डिम्बल से बोला उसने फोन नमबर बताया जीत सिंग ने कॉल लगाई गंटी तीन-चार बार बजी फिर सेरे पर फोन उठाया गया हलो आवाज आई महाडिक जीत सिंग बोला महडिक बोलता है हाँ कौन मैं बदरीनाथ ओ बदरीनाथ क्या मानता है तुम्हारे को मालूम है क्या मानता है मेरे को तो बहुत कुछ मालूम है अभी किस मालूम की बात करता है देखो तुम्हारा पंगा मेरे से है डिम्पल का उससे कोई मतलब नही तो मैं उसको आउट मांगता है तो समझता है तेरे को क्या मांगता है इसकी मेरे को परवा है क्या नहीं परवा तो नहीं काहे को होईगा पर बाई को आउट करोगे तो हमारे में कोई डायलोग इजी तुम्हारे को मैं मांगता है बाई नहीं मांगता बाई को छोड़ो मैं जिधर बोलो आके मिलता है ऐसान करता है क्या फर्यात करता है मैं बाई को घर भेशता हूँ तु मेरे पास आता है क्या हाँ टैम बोलो जगा बोलो अबे ठकन मैं तेरे को वैसे श्थाम लेंगा बड़ा बोल बोलने का तो बोलो पर तुम्हारे को मालुम की कहना आसान, करना मुश्किल हम, तो तेरे को मांगता है मैं बाई को भेशते हाँ, छीक है भेशता है मैं थैंक यू पर एक टैम में नहीं, किष्टों में भेशता है बाई पार्ट्स भेशता है क्या बोला? जब अखे पार्ट पहुँँ जाए तो जोड के सालम छोकरी बनाने का ये बोला तो मैंसा नहीं कर सकते कर सकता है ना, अभी एक उंगली भेशता है चांस का बात की मैं पहले ही तोड के तयार रखा अभी बढ़िया करके पैक कराता है गिफ पैक कराता है मकमल की डिबिया में उपर गुलाबी रिबन बांग के किदर भेशने का? ऐसे कुछ हाथ नहीं आएंगा देखेंगा ना, बोले तो डील करो कैसा डील? जो आमने सामने मिलके होने का जो अपने ताकत बताने वाले भीडूओं को नक्की करके होने का तुम किदर डिम्पल को लेके पहुँशने का? में उदर रोमेला को लेके पहुँशने का? बाईयों को आजाद करने का और फिर जो करने का आपस में सैटल करने का समझे क्या? महाटिक ने जवाब नहीं दिया तुम फोन पर मेरे को नहीं टपका सकता देखेंगा तो टपकाएंगा ना, तब होएंगा न मौका, कोशिश करना मेरे को खाली कोशिश नहीं करने का, पक्की करके टपकाने का, खलास करने का तो करना ना, साले भाव देने का नहीं है, चैलेंज करने का नहीं है ज्यास्ती बात करेंगा तो उंगली नहीं भेजेंगा मुंडी भेजेंगा और तुम साली बेवडी का जो मरसी करना बाग तुम्हारे को भी भाव नहीं खाने का मैं एन फिट आफर दिया सोचने का और करने का माता ठंडा रखके कोई फैसला करने का ऐसा क्या? हाँ ठीक है कल शाम शे बजे फोन करना टैम बोलेगा, जगा बोलेगा इधर भी ठीक है पर एक बात पत्ति पक़की करने का कौनसी बात? बाई के साथ और कोई पंगा नहीं करने का अभी सब सेटल हो गयाना और कोई उंगली उंगली नहीं तोड़ने का देखेगा लाइन कट गई जीद सिंग ने सेर उठाया तो रोमेला को भाले बर्चियां बरसाते अपनी और देखते पाया क्या हुआ वो सक्पकाया रोमेला की मुठियां भीची, खुली वो फर्च को रौंधती भडाक से बीच का दर्वाजा खोल दी, बेडरूमे दाकिल हुई जीद सिंग उसके पीछे पीछे वहाँ पहुँचा उसके देखते देखते रोमेला ने अपना सूट केस बेड़ पर पटका और उसमें अपना सामान पैक करने लगी ये क्या कर रही हो जीद सिंग बोला, उसने जवाब नहीं दिया, गुसे में उसके हाथ कांप रहे थे, जिसकी वज़ा से सामान उसकी उंग्लियों से फिसल फिसल जाता था जीद सिंग ने करीब जाकर उसकी बाद खामी और बोला, अरे ये छोड मेरे को, वो भड की, हाथ नहीं लगाने का, साले कमीने हलकर सौदा करता है मेरा अरे सुनो तो, क्या सुनने का है, अभी बोलेंगा कि साला मेरा हल्प करता है, मेरे को सेव करता है सेव करता है कि अपना मतलब हल करता है साला अपना चोकरी की खातिर मेरा सौधा करता है मेरा चोकरी? बरोबर वहिश तेरे को पसंद तभी मेरे को नक्की करता है कभी ये बहाना कभी वो बहाना अपना चोकरी वापिस मांगता है इस वास्ते मेरे को भेडिये को परोसने की तयारी करता है अरे ऐसी कोई बात नहीं है तो कैसी बात है मेरे को महाडिक को ओपन में लाना मांगता है उसके बिना मैं उसका कुछ नहीं बिगार सकता वो छुपकर बैठा रहेगा और अपने भीडूओं के जर्ये वार करेगा तो हम सब खलास होएंगा वो डेमपल को मेरे को तेरे को सब को धेर कर देगा अभी आई क्या बात समझ में वो खामोश रही मैं तुम्हारा सौधा नहीं कर रहे ला था मेरे को तुम्हारे को महाटिक के हवाले नहीं करने का तो बोला क्यूँ वो अपेक्षा कृत नम्रस्वर में बोली अरे उसको कुछ तो बोलना था या नहीं बोलना था दिल से नहीं बोला सच नहीं बोला यही बात है तुम्हारे मगज में आई तो हम मेरे को तुम्हारा हेल्प मानता है, खाली हेल्प मानता है, हेल्प के सिवाई कुछ नहीं मानता है, तुम्हारे को हेल्प करना नहीं मानता है, तो मैं ही बोलता है, इधर नहीं रुकने का, वो खामुश रही, वो डिम्पल पल जुम बता है, बोलता है एक उंगली तोड दिय मुंडी काट के भेशने को बोलता है उसको रोकने का मेरे पास और क्या तरीका था कुछ तो बोलना था कि नहीं बोलना था मेरे को इस वास्ते बोला कि मेरे को मेरे को वापिस हाँ उसके मिजाश में तब्दिली आई लेकिन पूरी तरह से आश्वस वो फिर भी नहीं दिखाई दी अब बोलो, जीत सिंग बोला क्या बोलूं? वो दबे स्वर में बोली बोले तो मेरे को तुम्हारा हेल्प नहीं करने का मेरे को नहीं लगता कि तुम मेरे को प्रोटेक्ट करने का मेरे को महार्डिक के हत्य चड़ना नहीं मांगता ऐसा हुआ तो मैं फिनिश मैं फिनिश तो मेरा फैमली फिनिश यहीच प्रोबलम है मेरा तो महार्डिक से हमेशा छुपी नहीं रह सकती मालूं पर जितना टाइम रह सकूं मेरे को रहने का टैम लगेगा तो किस्मत सेव करेगा गौट सेव करेगा क्या पता महाडिक पर विजली गिरे वो एक्सिडेंट में मरे कोई उसको शूट करते वो पकड़ा जाए और जेल जाए आखिरकार जो मेरा अंजाम उसमें टैम लगेगा तो मेरा चांस और वो चांस मेरे को काबू में करने का अपना पिरॉबलम का हल तो तुमने सोच लिया डिमपल का क्या होगा कुछ नहीं होगा तुम्हारा फ्रेंड वाच करता है अभी तुमको मालूम वो भाई खला में किधर और पहुँच जाएगा तो अभी तुमको मालूम होगा तुम पुलिस को जाके बूलो वो चोकरी को रिलिस कराएंगा ऐसा नहीं होएंगा काहे पुलिस माहडिक के साथ है बराबर उसका हेल्प करता है उदर जो भीडू मेरी आँखों के सामने पहुंचे थे वो सब के सब पुलिस वाले थे ऐसा तुम्हारा खयाल है मेरा खयाल गलत नहीं है पुलिस के पास जाने से मेरे हाथ को चाने का नहीं है वो डिम्पल के वास्ते उंगली भी नहीं हिलाएंगे उल्टे मेरे को बिठा लेंगे और महाडिक को खबर करेंगे फिर मैं भी फिनिश और लड़की भी फिनिश मेरे को अंजान लड़की की खातिर अपना लाइफ डेंजर में डालने का नहीं है and that is final तुम एक बात भूल रही हो क्या? मदद के नाम पर जो कुछ तुम कर रही हो रोकड़ा लेकर कर रही हो तुम भूल रही हो तुम्हारी मदद की मैंने फिस भरी है, कीमत चुकाई है मेरे को तुम्हारा रोकड़ा वापिस करने का क्या? और वादे से मुकर के दिखाने का? ऐसा इच है फिर तो बात ही खत्मे है और मेरे को इधर नहीं रुखने का मेरे को निकल लेने का और अपने और महाडिक के बीच ज्यादा से ज्यादा फासला बनाने का रात का एक बचा है ये ज्यादा से ज्यादा फासला बनाने का काम इस वक्त कैसे होगा? फिर भी जाने की जित करोगी तो किधर जाओगी, क्या है कोई ठीकाना? उसने इंकार में सेर हिलाया बड़ी हद किसी दूसरे होटल में जाओगी फिर इधर इच क्या वांदा है? इधर तुम सेफ है, किसी को मालूम नहीं तुम इधर है इधर से निकल कर खत्रा मोल लेने का क्या फाइदा? उसने उस बात पर गौर किया देवा, वो बड़ बड़ाई, क्यों मैं इस फंगे में पड़ी? मेरा माथा फिरेला था, जो मैंने सोचा कि मैं महाडिक से बाहर जा सकती थी जीत सिंग खामोशी से उसका बड़ बड़ाना सुनता रहा ओके, आखिर वो बदले स्वर में बोली अभी मैं इधर इच, पर मॉर्निंग में मेरे को इधर से नक्की करने का जीत सिंग ने चैन की सांस ली रवीवार 26 अप्रेल सुबह तक जीत सिंग अपनी भविश्य की योशना की संपूर्म रोप रेखा तयार कर चुका था उसने बीच के दर्वाजी पर दस्तक दी और फिर बेडरूम में कदम रखा रोमेला बैट पर बैटी हुई थी उसकी गोद में दो तकिये थी उन पर एक एश्वरे थी और वो सिग्रेट के कश लगा रही थी उमीद नहीं थी जीत सिंग बोला कि जाकती मिलोगी रात को नीन नहीं आई वो अन्मने भाव से बोली तुमने डिस्चर्प कर दिया माथा फिरा दिया मेरे को भी नहीं नहीं आई तुम्हारे को काहे यहीच वजा तुम्हारे को डिस्चर्प किया तुम्हारा माथा फिराया अभी सौरी बोलता है नहीं नहीं सौरी तो मेरे को बोलने का है मेरा मिस्चेक मेरी समझ में लो चाओ चलो, सौरी सौरी से हिसाब बराबर हो किया अभी क्या मांगता है? बात करना मांगता है क्या बात करना मांगता है? कल तुमने बहुत जोश से बोला था कि तुम्हारा इरादा महाडिक से ज्यादा से ज्यादा दूर निकल जाने का था हाँ अपने बैंक के पैसे को लौकर के माल को काबू में करके जुसकी तुमने बोला था कि महाडिक को खबर थी हाँ ये नहीं सोचा कि तुम बैंक पहुँचोगी लौकर खोलने जाओगी तो वही थाम ली जाओगी वो खामोश रही ये नहीं सोचा कि महाडिक को तुम्हारी फैमली की भी खबर थी उसने सिग्रेट को एश्ट्रे में जोंग कर एश्ट्रे परे रख दी और बेचैनी से पहलू बतला लगता है जीट सिंग धेरे से बोला आई बात समझ में रात मैं नशे में थी वो यूँ बोली जैसे गुना कबूल कर रही हो इसलिए नहीं सोचा कि तुम खिसक गई तो महाडिक तुम्हारी फैमली को थाम लेगा ऐसा करने के बाद तुम्हें वापिस आने पर मजबूर करना उसके वास्ते क्या मुश्किल काम होगा या समझती हो कि वो ऐसा कोई कदम नहीं उठाएगा जरूर उठाएगा इस बाबत सक्त वार्डिंग वो मेरे को दे भी चुका है साफ बोल चुका है कि मैंने उससे बाहर जाने की कोशिश की तो मैं खत्म मेरी फैमली खत्म सालत सब फिनिश कर देगा वो बोला ये बात रात को याद नहीं आई क्या वो खामोश रही मैं फिर भड़क कर बोली उसको पहले फिनिश कर दूँगी ये काम तुम्हारे बस का होता तो कपका कर चुकी होती मैं अब बस का बनाऊंगी अगर ना बना सकी तो तो मेरा काम तुम करना बोले तो करना ताकि वो मेरी मा पर मेरी बेहनों पर कहर ना ठा सके फिर मेरा क्या होगा तुम मर्द हो तुम भुगत सकते हो ताज जिंदगी भुगतता ही तो आ रहा हूँ उसने सक पका कर सेर उठाया फिर भी वांदा नहीं वो बोला ये बार और सही मैं प्रामिस करता है कि महाडिक के तुम्हारे फैमली के करीबी फटकने से पहले वो धेर होगा थैंक यू वो एक शन ठिटकी और फिर बोली मैं अपने कल के व्यवहार से शर्मिन्दा हूँ कोई वांदा नहीं तुम बहुत अच्छे आदमी हो अरे आदमी तुम्हें है इच नहीं उसने जेत सिंग को केच कर अपने अंक में भर लिया तुम मेरे लिए बहुत अच्छे आदमी हो फिर बोली मैं शर्मिन्दा हूँ कल मैंने तुम्हें कोसा गालियां दी और पता नहीं क्या क्या कहा पर अभी मेरा word of honor है तुम्हारे वास्ते कि जो भी तुम बोलो मेरे को आँख बंद करके करने का मेरे को वो तुम्हारा रोकड़ा भी वापिस करने का उसकी छोड़ो अभी बोलो क्या करने का एक स्केम सोचा है क्या मेरे को बोलो क्या सोचा और बोलो उसमें मेरे को क्या करने का ठीक है सुनो जीत सिंग भाई खला पहुँचा गाईलो की टैक्सी सडक से पार इरानी रेस्टोरेंट से थोड़ा हट के खड़ी थी जीत सिंग ने जाकर टैक्सी का दर्वाजा खोला और गाईलो के साथ सवार हो गया क्या खबर है उसने पूछा कोई खबर नहीं गाईलो बोला अखी रात इधर कोई हल्चल नहीं थी कोई बाई इधर से बाहर नहीं ले जाई कई पक्की बात सो टग सो टका तो अभी तो निकल ले टैक्सी इधर इस चौड़के निकलके किधर जाऊ अरे घर जा, रेस्ट कर, सारी रात जागा ओ, और रेस्ट के बाद फोन लगाना, बोलेगा ठीक है, टैक्सी छोड़ कर गाइलो चला किया पीछ जीत सिंग ने सदा आरवाड़े के मुबाइल पर कॉल लगाई बिग डैडी कैसा है, उसने पूछा बढ़िया, क्या बात करता है? अभी नहीं, पर मेरे को पैचानता है मुस्कुरा कर खुश हो के दिखाता है शाम तक बात करने के काबिल हो जाएका और सिक्यॉरिटी चोकर्स, कोई पंगा नहीं ना? नहीं, कोई पंगा नहीं तुम्हारे को उधर से कुछ टैम के वास्ते नक्की करना पड़े तो क्या कोई वांदा है? कोई वांदा नहीं फाइट में साथ देगा क्या? अगर बिग डैडी के वास्ते तो देगा उसके दुश्मनों को ठोकने का जिन्होंने बिग डैडी का ये हाल किया क्या? हाँ फिर तो जरूर देगा मुंडी कट के हाथ में आ जाएंगा वांदा नहीं बढ़िया बोलेगा शाम को कॉल लगाएगा फिर उसने कोबरा के आदिना धनेकर के मुबाइल पर कॉल लगाई बदरी बोलता साहब वो बोला क्या बात है? सवेरे सवेरे कॉल साहब बोले तो एमरजन्सी ऐसा क्या? हाँ क्या हुआ? एक बेगुना बाई का अगवा हुआ दूसरी का लाइफ डेजर में खुद मैं भी निशाने पर अभी आप हेल्प करें तो मैं सब बढ़िया करके हैंडल कर सकता है क्या हेल्प मांगता है? आपके भीडू मांगता है जो इधर भाई कला की एक इमारत को निगासे बेंड कर रख सके वाच कर सके? हाँ यहीच बोला उधर क्या है? वो बाई है जिसका अगवा हुआ बोले तो उसको किधर और शिफ्ट किया जा सकता है? ऐसा होने पर मेरे को मालूम होना मांगता है मैं समझ गया पता बोलो लड़की का हुलिया बोलो उधर का सब सेट अब बोलो जीट सिंग ने सब बोला 30 मिनट्स जवाब में धने कर बोला 30 मिनट्स में सब इंतिसाम हो जाएगा उधर टेलिफोन के महक में की एक वैन पहुँचेगी जिसमें मेरे आदमी होंगे वो सब हैंडल कर लेंगे थैंक्यू बोलता है साहब साहब आप कोई जानकारी निकालने वाला था? उस बाबत दोपहर बाद आफिस में फोन करना तब मुलाकात का कोई टाइम फिक्स करेंगे और फिर आमने सामने बात करेंगे ओके? ओके, थैंक्यू बोलता है साहब महाटिक ने DCP पटवर्धन को फोन लगाया ऐसा इच फोन किया साहब वो बोला सोचा उस बदरिनात की composite picture थानों में फिराने का शायद कोई नतीजा निकला हो निकला पटवर्धन का संतुष्ट स्वर्ष सुनाई दिया बढ़िया नतीजा निकला क्या? पहले तो मेरा शक ही सही निकला कि बदरिनात इस शक्स का असली नाम नहीं था ऐसा क्या? हाँ, तारदेव थाने से उसकी एंड चौकस श्रिनाक्त हुई है उसका असली नाम जीत सिंग है नोन वाल्ट बस्चर है शातिर ताला तोड है और कई बार पुलिस के फेर में पढ़ चुका है हाल में साल के एंड शुरू में तो बहुत बुरा फसा था तारदेव के सूपर सेल्फ सर्विस चोर में जो डखैती पड़ी थी उसके सिलसले में गिरफ़तार हुआ था उसके खिलाफ बड़ा मस्बूत केस था लेकिन एक गवा के एन वक्त पर मुकर जाने की वज़ा से जमानत पर छूट गया था फिर बड़े मिस्चेरियस सरकमस्चैंसेस में केस के इन्वेस्टिगेटिंग आफिसर इंस्पेक्टर गोविलकर का कतल हो गया था जिसकी वज़ा से कोर्ट की अगली दो पेशियों में उसके खिलाफ केस धेर हो गया था और वो संदेल लाप पाकट छूट गया था ये बेडु बदरीनात असल में वो जीत सिंग है क्या हाँ कमाल है महिक में को इस बात का भी शक्त था कि गोविलकर का कतल उसने किया था लेकिन हमारा एक डीसीपी ही खुद इस बात का गवा बन गया था कि एन उस कतल के वक जीत सिंग हवालात में बन था ओ शातिर ताला तोड के तौर पर इस जीत सिंग की ऐसी रेप्यूट है कि जहां भी कोई वाल्ट खोल कर माल लूटे जाने की वारदात होती है पहला शक इसी पर किया जादा है काबू में नहीं आया क्या आज तक जनवरी में आया ना तार देव के सूपर स्चोर की डकैती वाले मामले में लेकिन छोट गया यही भीडू अब उस गोवानी के अंजाम से भाव खाकर हमें हुल देता है हाँ ऐसे भीडू को पुलिस फिर काबू में नहीं कर सकती क्या खामखा तो नहीं कर सकती वज़ा हाल में हमारे इंस्पेक्टर गोविकल मरहूम की कुछ नादानियों की वज़ा से वो मेडिया के फोकस में आ गया था जिसकी वज़ा से खुद पुलिस कमिशनर को नई दिल्ली से डंडा हुआ था ऐसे शक्स के पीछे काम का पढ़ने का नतीजा गंभीर हो सकता है अरे सहब काम का नहीं तो कोई वज़ा निकाल लो आई दिन पुलिस से एंकाउंटर करती है साले को दाउत का आदमी बता दो सुपारी किलर बता दो टेररिस्ट बता दो और ठोक दो मेरा ऐसा ही कुछ करने का इरादा है लेकिन ये काम प्लैन करके फूम फूम के कदम उठाके करना होगा तब तक मैं क्या करे खबरदार रहो उसको खलास करने की अपनी कोशिशें जारी रखो उस चोकरी डिम्पल की सूरत में अभी तुमारे हाथ में तुरुप का एक पता है जिसकी वज़ा से कभी ना कभी कही ना कही तुम्हारे और उसके रास्ते जरूर क्रॉस होंगे उस मौके को कैश करना ठीक है सहब मेरे आदमियों की सीक्रेट हेल्प तुमें है ही सब इंस्पेक्टर अर्विन पावले और उसके आदमी एक तरह से तुम्हारे ही हवाले है ठीक है और कोई बात अभी नहीं बंद करता हूँ डेड़ बज़े चर्च गेट के एक रेस्टरेंट में जहां आधिना धनेकर उससे पहले मौजूद था जीद सिंग की उससे मुलाकात हुई उसने उसे चार फूल्स केप शीटों में फैली एक रिपोर्ट स्वांपी क्या है इसमें जीद सिंग उत्सुक भाव से बोला खुद देखो धनेकर मुस्कुलाता हुआ बोला और एप्रिशेट करो कि कोब्रा इन्वेस्टिगेशन्स एंड सेक्यॉरिटी सर्विसिस ने मेहनत की है तुम्हारे लिए आप ही बोलो ना सहब धनेकर ने जो बोला वो उसके दावे को पूर्ण रुपेंट स्थाबित करता था एहम बात ये मालूम हुई कि जो तीन फ्लैट महार्डिक के बताई जाते थे रिकॉर्ड में वो कोविल कंस्ट्रक्शन्स के नाम धर्श थे जिसकी और भी कई सहयोगी कंपनिया थी जैसे की कोविल कॉर्परेशन कोविल एंटरप्राइसेज कोविल एक्सपोर्ट्स कोविल रियर इस्टेट वो हर कंपनी अपने आग को किसी दूसरी कंपनी के सहयोगी बताती थी सबके नाम मुंबई और बाहर फैली प्रॉपर्टिस थी और सबके अपने अपने बड़े सिम्रिद बैंक अकाउंट थे उन प्रॉपर्टिस में ही वो ठीय स्थापित थे जो कि मिड नाइट कलब कहलाते थे और गैर कानूनी तोर पर चलते थे नॉबल हाउस ऐसी ही एक प्रॉपर्टी में स्थापित था नॉबल हाउस जैसा दूसरा ठीया जो उस रिपोर्ट में दर्ष था वो बिग बैंक था जो दादर में डिसिलवा रोट पर था ऐसे दो ठीये और दर्ष थे जिन में से एक लेमिंग्टन रोट पर डॉल्फिन था और दूसरा गाम देवी में नाना चौंक पर सी पर्ल था आगे उसने डिसिप पटवर्धन के व्यक्तिगत बैंक अकाउंट्स का ब्योरा पेश किया जिन में उन कंपनियों से जारी चेक अकसर जमा होते थे बकॉल धनेकर ऐसे अकाउंट फर्जी नामों से भी हो सकते थे और मुंबई के बाहर के बैंकों में भी हो सकते थे लेकिन उनको ट्रेस कर पाना बहुत मुश्किल काम था कोई ऐसी बात उस रिपोर्ट में दर्श नहीं थी जिस से पटवर्धन का महाडिक से या महाडिक का उन कम्पनियों से रिष्टा स्थापित हो पाता बढ़िया धनेकर खामोश हुआ तो जीत सिंग बोला बढ़िया गणेश महाडिक के बारे में क्या कहते हो सहब उसके बारे में क्या कहना है धनेकर बोला इस रिपोर्ट की रू में अंधे को दिखाई देता है कि वो पटवर्दन का फ्रंट है गैर कानूनी ठीयों पर भी कोई कवी एक्शन हो तो उसका शिकार महाटिक बनेगा क्या हाँ पटवर्दन का कोई मतलब नहीं कता ही नहीं भै इसलिए तो फ्रंट है लेकिन दोनों को आपस में जोडने वाली कोई बात नहीं फिलहाल लेकिन धेर कोशिश की जाए खतरनाग कोशिश की जाए तो पैदा हो सकती है कैसे? मुखबीरी से उनके किसी मुलाजिम को उनके खिलाफ मुख खोलने को तयार किया जा सकता है ऐसे हालात पैदा किये जा सकते है कि खुद महाटी की अपने बॉस के खिलाफ मुखबीर बन जाए बोले तो पालतु कुट्टा मालिक पर ही भूंकने लगे? हाँ वही हम् लेकिन इन बातों से तुमें कुछ हासिल होने वाला नहीं मैं समझता हूँ ये तुम्हारे स्कोप से बाहर की बाते है बरोबर बोला साहक दूसरा ये लंबा वक्त खाने वाला काम है वक्त तो है इच नहीं साहक मेरे को तो जो करना है आज करना है बड़ी हद आज और कल में करना है इतने टाइम में तो कोई करिश्मा ही हो तो कुछ हो साहक करिश्मे होते तो है हाँ भई होते तो है इस दुनिया में होते है इंतजार करो होने का या खुद करूँ क्या करिश्मा धनेकर ने हैरानी से उसकी तरफ देखा कयामत को कयामत के वक्त ही आने का पन कई बार वक्त से पहले भी आने का मौत राहक और जीते का क्या भरुसा क्या पता कब आ जाए दनेकर ने और भी हैरानी से उसकी तरफ देखा बहर हाल मेरे को बड़ी बात ये मालूम हुई कि पटवर्दन का रोकड़ा पीटने का जरिया कोविल नाम की कमपनिया है और महाडिक अंगार उठाने का वो चिम्टा है जुसे पटवर्दन आग में डालता है तो उसका खुद का हाथ जलने से बचता है अभी जो फाइनल बात मेरे को जानना मांगता है वो ये है कि अगर महाडिक को कुछ हो जाए तो पटवर्दन उस माल तक कैसे पहुँच बनाएगा जो देखने में महाडिक के कबजे में जान पड़ता है पटवर्दन जैसा टॉप का कमी ना कोई तो तरीका सोच के रखा होगा ना हाँ वो तो है वरना माल तो उसकी पहुँच से बाहर हो जाएगा हम खोच करेंगे इस बाबत मैं शाम को कॉल लगाई क्या साहब अरे शाम तो समझो हुई पड़ी है रात को कल किस टेम पांच बचे तब या तो मैं तुम्हें तुम्हारे मतलब की गुट नियूस दूँगा या हाथ खड़े कर दूँगा गुट नियूस ही देना साहब ब इसकी तुम्हारी मेरी भी किसी और की भी ठीक है अभी जाता है साहब एन उसी घड़ी महाटिक दादर में पटवर्दन के पसंदीदा रेस्टरेंट मिडोस में उसकी हासरी भर रहा था और उसे सूरत एहवाद से वाकिफ करा रहा था बढ़िया पटवर्दन व्यंगे बोला तो तुम्हारे दो टॉप के बाउंसर गुटने फुरवाई जिंदगी भर के लिए अपाहिच हुए पड़े हैं और तीसरा पचास अजार के इनाम का स्ट्रॉंग कंटेंडर दुम दबा के भाग आया अब क्या बोलेगा साहब और सिंगल सेलेंडर के उस अकेले भी भी बात थी कि वो मिठा चिठा पठान जैसे तीन बाउसरों के काबु में नहीं आने वाला था दूसरे उसके पहलों से उधर होने की उमीद नहीं थी मेरे को तो रोमेला को उधर से पकड़ मंगवाने का था और फिर उन तीनों को उस भीडू के उधर पहुंशने का वेट नहीं मेरे को हैरानी मिठा चिठा की हालत सुद्रेगी तो शायद वो कुछ बोलेंगे ठीक है तीसरे उस भीडू के पास गण होगी इस बात का तो बिलकुल ही इमकान नहीं था हम्म्म साहब वो हिस्ट्री शीटर उसके पास गण का क्या काम गैर कारूनी हत्यार रखने में किसी को भी क्या वांदा है मैं कुछ और बोला और क्या आप सुबब फोन पर बोला वो भीडू जीत सिंग और फबदरी नात हिूमेन राइट्स वालों की निगाह में चापे वालों की निगाह में इस वास्ते खाम का उस पर हाथ डालना मुश्किल पर अब तो गण वज़ बशर्ते कि वो उसके पास से बरामत हो बरामत कब होगी जब वो पकडाई में आएगा पकडाई में कब आएगा जब पता लगेगा वो कहा है वो तो है महधिक उसका पता निकालने का बहतरीन तरीका तुम्हारे सामने है बोले तो अभी भी मैं ही बोलू अरे वो तुम्हारे से मीटिंग मांगता है या नहीं मांगता मांगता है तुम हामी भरोगे तो वो किधर होगा जिधर मीटिंग होगी ओ चोक्रियों के एक्स्चेंज वाली उसकी बात कबूल करो और उससे मीटिंग फिक्स करो फिर बाकी का काम मेरे आदमी कर लेंगे उसे घेर के थाम लेंगे बढ़िया नाम क्या है उस चोकरी का? किस चोकरी का? ध्यान किदर है? अरे जो तुम्हारे कबसे में है? डिम्पल डिम्पल मोदी किदर है? महालक्षमी में हैनस रोड पर अपना जो बिल्डिंग है मैं उसके एक खाली फ्लैट में उसको शिफ्ट किये ला है साबुत है बोले तो और जात के मामले में तुम्हारा क्या भरोसा तुम्हारे आदमियों का क्या भरोसा अच्छा वो हाँ वो सेफ है खाली एक फिंगर टूटेला है मैं भेजूंगा किसी को फिंगर फिक्स करने के लिए लेकिन ताकीद रहे उसके साथ ठीक से पेश आने का है अपने भेडियों को उससे दूर रखने का है खुद भी भाव नहीं खाने का है उसका फिट चौकस चलती फिरती होना ज़रूरी ऐसा क्यूं? और इस मीटिंग पर उस भीडू को जीत सिंग को वो डेमेश पीस दिखाई थी तो वो तुम्हारे को शूट पहले करेगा और बात बात में करेगा तो बोले तो मेरे को उस हलकट से खौफ खाने का खौफ नहीं खाने का लेकिन अब जब सामने आ गया है और वो कोई आम आदमी नहीं है तो खाम का उसे होल नहीं देने का जो भीडू तुम्हारे से रूबरू मिलने का होसला करे वो खतरनाक खतरनाक भीडू को खाम का होल नहीं देने का खास तोर से तब जबकि वो पहले ही बहुत डैमिज कर चुका है अभी आई बात समझ में हाँ वो खास बेड़ो निकला है तो उसको खास तरीके से हैंडल करने का और वो खास तरीका मेरे पास है इस वास्ते अपने पिटे हुए या पिटने वाले मोहरे उसके खिलाफ नहीं इस्तेमाल करने का उसको हैंडल करने के लिए सेट करने के लिए खास आदमियों का इंतजाम मैं करूँगा तो मुझसे कल की मीटिंग फिक्स करना किस टेम की? रात दस वजे की कहा? जगा खुद चुनो ओक्लेंड ग्रीन रूम बार्ड ठीक है मेरे आदमी उस जगा को कवर करके रखेंगे जीट सिंग को मुबाइल पर खवर मिली की डिमपल को हैनस रोड शिफ्ट कर दिया गया था वो महालक्षमी और आगे बता गए पते पर पहुंचा तो भाई खला वाली टेलीफोन कंपनी की वैन उसे वहां तैनात मिली वैन में कोब्रा के आदमियों के इंचार्श का नाम कदम था वो वैन के भीतर उससे रूबरू हुआ कैसा चल रहा है उसने पूछा बढ़िया कदम बोला सडक के पार वो जो चार मंजिला इमारत है उसकी तेसरी मंजिल के फ्रंट के फ्लैट में वो लोग है कैसे मालूम खाली फ्लैट जान पड़ता है जिसके खिड़कियां थी उनके इमारत में जाने के पांच मिनट बाद ही तमाम खिड़कियों पसे बंद कर दी गई ऐसे मालूम साथ में कितने भिडू है दो एक तो सादे कपड़ों में होने के बावजूद साफ पुलिस वाला जान पड़ता था दूसरा मवालियों जैसे सक्त कमीने थोबड़े वाला था क्या खूब लंबा चोड़ा पहलवानों जैसा पकोड़ा नाक चप्टे कान मोटी मूछे हाँ तीसरा बांसर जो बली हैवन से भाग निकला था नपन पठान बाई किस सालत में थी पक्की करके बोलना मुश्किल चल तो ठीक ही रेली थी शायद बाई हाथ के साथ कोई प्राब्लम थी क्योंकि वो उसने एक हैंड टावल में लपेटा हुआ था तोटी उंगली की वज़ा से अभी कैसे मालूम पढ़े कि फिलैट के भीतर क्या चल रेला है मैंने बोला कि खिड़किया मजबूती से बंद कर ली गई थी इस वास्ते बाहर से तो उनके लेवर से भी भीतर जांक पाना मुश्किल मैंने आफिस से स्नूपर मंगवाया है उससे कोई अंदाजा हो पाएगा कि भीतर क्या चल रेला है स्नूपर बोले तो एक पोर्टेबल रिसीवर और ट्रांस्मिटर यूनिट होता है ट्रांस्मिटर छुपाकर फ्लैट के दर्वाजे पर कहीं लगाने का और फिर वायरलेस रिसीवर से इधर फ्लैट के भीतर की आवाजे सुनने का क्या सुनाई देंगी? हाँ बरोबर खुसर फुसर तो सुनाई नहीं देगी पणूची आवाज बरोबर सुनाई देगी भीतर फ्लैट में कोई उठा पटक हुई चीक पुकार मची तो वो इधर एंड फर्स क्लास सुनाई देगी वो ट्रांस्मिटर करके जो तुम बोला उसको उधर लगाने की उनको खबर तो नहीं लग जाएगी नहीं लगेगी बढ़िया पढ़ने एक बात बोलने का क्या? हमारा काम वॉच रखना सर्विलेंस करना उधर फ्लैट में कोई गलाटा हुआ तो हमारे को भीतर नहीं जाने का अभी तुम बोलो कि ऐसा कुछ उदर होता पता चले तो हमारे को क्या करने का? जीत सिंग ने उस बात पर विचार किया उस घड़ी डिमपल को चुड़ाना आसान था पीछे भाई खला में इतने लोग थे कि उनका मुकाबला करने के लिए एक छोटी मोटी पल्टन की जरूरत होती लेकिन वहां सिर्फ दो जने उसके साथ थे एक पुलिस वाला और एक बाउंसर क्या वो पुलिस वाले पर हाथ डालता? वादा नहीं बचेगा तो बोलेगा क्या किया? किसने किया? लेकिन ऐसा करने में खराबी ये थी कि फिर महाडिक पर हाथ डाल पाने का चांस उसके हाथ से निकल जाता लेहाजा डिमपल का कुछ हरसा फसे रहना जरूरी था सौ नमबर डायल करने का वो निर्नायक भाफ से बोला पुलिस को फोन लगाने का क्या बोलने का? बोलना एक पुलिसिये को हेल्प मांता है बोलना उधर से गोलियां चलने का आवाज आता था फिर उनको इधर का फिलैट का पता बोलने का आगे खाली देखने का कि क्या होता है और मेरे को मुबाइल पर फोन करने का किसी वज़ा से मुबाइल ना बोले तो होटल बेल मोंट के रूम नमबर 302 में फोन लगाने का बरोबर कदम ने सेहमती में सेर हिलाया वाच का ये सिलसिला कल रात तक हर हाल में जारी रखने का ऐसा धनेकर साहब का बोलना जरूरी हो तो उनसे बात करने का नहीं जरूरी नहीं तुम्हारा बोलना काफी बढ़िया तो आंके खुली रखने का बरोबर कान भी वो भी जीत सिंग धारावी पहुँचा इस बार उसे डैविट परदेसी का इंतजार नहीं करना पड़ा ट्रांजेंट कैंप में अजमेर सिंग के धाबे पर वो पहले से मौजूद था वो दो व्यक्तियों से बाते कर रहा था जीत सिंग को भीतर दाखिल होता देखते ही जिने उसने चलता कर दिया जीत सिंग उसके करीब पहुँचा आज जीते पर देशी जबरन मुस्कुराता बोला बैट बैटता है जीत सिंग बोला कैसा है ठीक बोले तो मेरे को देख कर तेरे को कोई खुशी नहीं हुआ कैसे मालूम उठके डांस नहीं किया क्या गाना नहीं गाया मेरा पिया घर आया करके जीत सिंग खामोश रहा जीते मेरे को तेरी फिकर करना अपना भेड़ो फिकर नहीं करेगा तो क्या गैर करेगा तो बहुत पंगे लेता है जीते मैं मैं बोला तेरी तक्दिर तेरे से बहुत पंगे लेती है खूल देती है ना, मेरे को याद कराती है कि मेरा नाम जीता है, जीता तो सब जीत लेता है गण का क्या किया जीते? क्या करने का था? अरे मेरा मतलब रे टपकाया तो नहीं किसी को? अभी नहीं अभी नहीं यानि की? छोड़, अभी मैं पूछ इदर कैसे आया? मेरे को हेलो बोलने तो नहीं आया होगा, चाई पीने तो नहीं आया होगा बरोबर बोला तो फिर? ये पकड़, जीत सिंग ने उसे एक दोहरा किया हुआ कागस थमाया इस पर कुछ आइटम लिखके रखा, जो मेरे को मांगता है देखता है अभी नहीं, मेरे जाने के बाद देखना क्या बोला? अभी देखेगा तो तुम मीन मेक निकालेगा लेक्चर देगा बला बुरा समझाएगा मेरे जाने के बाद देखना हम् और ये पकड़, जीत सिंग ने उसे एक मोटा लिफाफा थमाया ये क्या है? रोकड़ा परदेशी ने लिफाफे का मूँ खोल कर भीतर चांका तदकाल उसके नेत्र फैले इतना? सब सामान आज ही रेडी करने का और नौ बजे जूहु तारा रोट पर होटल बेलमोन के रूम नमबर 302 में खुद लेके आने का जीत सिंग उट खड़ा हुआ अभी जाता है थैंक्यू बोल के अपने फिरेंड को हमदर्ट को अरे चाई तो पीके जा नहीं मांगता कल छापे में पढ़े के जीत सिंग करके बेडू खलास तो चर्च में हारे हुए जीते के वास्ते एक कैंडल जरूर जला के आना जीत सिंग घूमा और लंबे डग भरता वहां से रुकसत हो किया पीछे हक बकाया सर डैविट परदेशी उसे जाता देखता रहा कदम के पास कोबरा के ओफिस से स्नूपर सिस्टम पहुँँच चुका था लेकिन उसको इंस्टॉल करने का कोई मौका अभी तो कुसके हाथ में नहीं आया था जो इमारत उसकी सर्विलेंस का निशाना थी वो पूरी तरह से रेजिटेंशल थी और उसमें ऐसा सिक्यारिटी सिस्टम काम करता था कि बाहर से में गेट या तो चाबी से खुलता था या उसकी चौकट में लगी कॉल बेल बजाई जाने पर भीतर से में डोर का सेफटी कैच रिलीस किया जाता था तो खुलता था कॉल बेल बजाने पर उसके बाजू में लगे स्पीकर पर अगंतुक को बोलना पड़ता था कि वो कौन था तबी भीतर किसी फ्लैट में से जहां कि उसने जाना होता था सेफटी कैच रिलीस किया जाता था जब उसने डोक्टरों वाला विजिट बैक उठाई एक सूट धारी व्रिद व्यक्ति को उधर टैक्सी पर से उतरते देखा तो उसे लगा कि अब उसका काम बन सकता था उसने स्नूपर सिस्टम वाला बैक संभाला और वैन से बाहर निकला अपने हाथ में उसने एक चाबी थाम ली और सड़क पार करके दर्वाजे पर पहुँचा उसके वहां पहुँचने तक व्यक्ति की भीतर कहीं खासरी लग चुकी थी और भीतर से सेफटी कैच रिलीस किया जा चुका था कदम ने चाबी वाला हाथ दर्वाजे की तरफ पढ़ाया तब ही व्यक्ति को धक्का दिया और वो खुल गया कदम ने व्यक्ति को मुस्कुरा कर देखते हुए हाथ वापिस खेंच लिया व्यक्ति में मुस्कुराया उसने दर्वाजे को धक्का दिया और भीतर कदम डाला दर्वाजा बंद होने से पहले कदम भी भीतर दाखिल हो गया वृत के लिए वो कोई हैरानी की बात नहीं थी प्रत्यक्षत है वो महसरयोग था कि इमारत के किसी फ्लैट का ओक्यूपेंट एन उसी वक्त वहाँ पहुचा था जबकि वृत की कॉल बेल के जवाब ने भीतर से सेफटी कैच रिलीस किया गिया था वृत लिफ्ट में सवार हो गया कदम जान बुचकर सेड़ियों की तरफ पढ़ा पहली सेड़ी पर कदम बढ़ते ही वो दबे पाउं हवा की तरह उपर रोप को लपका जिस वक्त वो चौथी मंजिल के सेड़ियों के मोड की ओट ले रहा था उस वक्त वृत लिफ्ट से निकल कर तीसरी मंजिल पर फ्रंट के एक फ्लैट की और बढ़ रहा था कदम के देखते देखते उसने एक दर्वाजे पर दस्तक दी दर्वाजा खुला तो कदम को उन वो उन में से एक व्यक्ति की मवालियों जैसे सक्त और कभी ने थोबड़े वाले की एक जलत मिली फिवरिद के पीछे ततकाल दर्वाजा मजबूती से बंद हो किया वरिद उसी फ्लैट में गया था जिसमें भाईकला से बाई को लाकर बंद किया गया था उसने सेडियों की ओट छोड़ी और दबे पाउं दर्वाजे की और बढ़ा दर्वाजा खोलने वाला व्यक्ति नबन पठान था उसके साथ दूसरा व्यक्ति सब इंस्पेक्टर अर्विन पावले था और डिम्पल की टूटी उंगली देखने के लिए DCP पटवर्दन का भेजा डॉक्तर आगरे वहाँ पहुचा था बेतर डिम्पल एक बैट पर निश्चेश्ट पड़ी थी उसको वेलियम की बहुत हैवी डोस दी गई थी फिर भी उसकी टूटी उंगली में नब्स धार धार बच रही थी तब तक उंगली के एर्द गिल्ड इतनी सूजन पैदा हो चुकी थी कि वो अपने नॉर्मल साइज से तीन गुना बड़ी लग रही थी पटार ने डॉक्टर के लिए बैट के करीब एक कुर्सी सरका दी डॉक्टर ने अपने बाई फोकल्स में से उंगली का मौइना किया फिर बैट पर रख कर अपना बैक खुला और खामोशी से अपने काम में जुट कया नॉवोकेन के स्प्रे से उसने सारे हाथ को सुन किया और उंगली को अपने हाथ में थामा सुजन की वज़ा से उसने उसका इतना बुरा हाल पाया कि हड़ी को सेट करने के लिए उसके जगा पर पहुँचाना मोहाल था किसी तरह से उसने उस काम को अनजाम दिया और मजबूती से पट्टी से बांधा पट्टी पर उसने प्लास्टर आफ पैरिस का घोल उडेला और उसके सेट होने की प्रतिक्षा की ऐसा हो जाने पर उसने हाथ को बैट पर उसकी मालकिन के पहलू में टिका दिया आखिर में उसने डिमपल को हिला कर उसकी तवज़ो अपनी तरफ की और बोला इस वक्त जो हो सकता था मैंने कर दिया है लेकिन उंगले को उसकी औरिजिनल फॉर्म में पहुँचाने के लिए सरजरी की जरूरत होगी डिमपल ने कोई प्रतिक्रिया नहीं जाहिर की अभी नोवोकेन का असर बर करार है डॉक्टर आगे बढ़ा जब खत्म होगा तो काफी दर्द होगा उसके लिए मैं ये पेन किलर गोलिया छोड़के जा रहा हूँ जरूरत के मताबिक लेना लेकिन विस्की नहीं वेलियम नहीं विस्की के साथ वेलियम तो हर्गिस नहीं चीक है ना डिम्पल ने सहमती में सिर हिलाया हाथ को थोड़ा रेस दिख करके रखोगी तो सुजन कदरन जल्दी घटीगी मैं इधर क्यों हूँ वो कराहती से बोली मुझे घर क्यों नहीं जाने दिया जा रहा इसका जवाब ये लोग देगे मैं चलता हूँ जब तक डॉक्टर इमारत से निकल कर सड़क पर पहुँचा तब तक फ्लैट के दर्वाजे पर रोशन दान में ट्रांस्मिटर फिट करके कदम कब का अपनी वैन में पहुँच चुका था और रिसीवर पर सब कुछ सुन रहा था अब वो आश्वस था कि फ्लैट में कोई चीखने चिलाने जैसे आवाज होती तो वो बाजर या रिसीवर वैन में उसे साफ दुनाई देती ठीक छे बजे जेत सिंग ने महाडिक को फोन लगाया बदरी बोलता है वो बोला अभी छे बजे ला है मालूम है मैं फोन पर है तुम्हारे से बात करे ला है मालूम है मालूम तो बोलो टैम बोलो जगा बोलो कल रात दस बजे होटल ओकलेंट ग्रीन रूम बार समझा क्या हाँ होटल ओकलेंट ग्रीन रूम बार ठीक होटल आउकलेंड मालूम है ना नाम सुनेला है अंधीरी में किधर है वीरा देशाई रोड पर किधर भी हो ढूनेगा और पहुंचेगा बेवडी को साथ लेके आना तुम्हारे को भी डिम्पल को साथ लेके आने का बरोबर हम चार चने दो भीडू दो बाई और कोई उधर नहीं होने का नहीं होने का कल किस वास्ते आज क्या वांदा है कल मिलेगा तो बोलेगा और फिर लाइन कट गई आधी रात को डेविट परदेशी होटल बैलमोट पहुंचा जीत सिंग को उसने सोते से जगाया छे बजे महाडिक को फोन लगाने के बाद से वो गोड़े बेच कर सोया पड़ा था सब सामान डेविट परदेशी उसे एक बैग थमाता बोला जो कुछ भी तेरी लिस्ट में था बाकी का रोकड़ा भी इसी में है थांक्यू बोलता है जीत सिंग बोला जीते एक बार फिर सोच ले सोचा ना कई बार सोचा अभी और सोचेंगा तो भेजा फ्राई पर अभी निकल ले जो कुछ तो करने का उसमें मैं कोई मदद कर सकता है क्या नहीं मैं साथ रहे तो नहीं मांगता अच्छा तू बोलता है तो मैं बोलता है वो चला किया पिज़जीत सिंग ने बैक खुला और सब सामान चौकस किया दो बेहत हलकी खास धातूँ के मिश्रन से बनी बुलेट प्रूफ जैकेट जो की किसी भी पोशाव के नीचे पहनी जा सकती थी दो पीतल के मुके दो रामपूरी दो टियर गैस से कई गुड़ा शक्ती शाली समिश्रन के प्रेशर कैन दो बाल और चेन वाले डंडे यानि की हर आइटम डबल सब दो सेट एक सेट उसके लिए एक सदा आरवाड़ी के लिए खाली गन एक ही जो की पहले से जीट सिंग के पास थी साड़े बारा बजे सूट बोट में खोप सजा धचा बांका चबीला बना सदा आरवाड़े वहां पहुँचा जीट सिंग ने उसे सब सामान दिखाया एक सेट तुम्हारे लिए है वो बोला लेकिन फॉरन तुम्हें कुछ हासिल नहीं हो सकता काहे आरवाड़े की भवे उठी जहां हमने जाना है वहां तुम्हारी तलाशी होगी हातों से या मेटल डिटेक्टर से या दोनों से तलाशी में ये चीज़े छुपी नहीं रह सकेंगी ओ, कब जाने का है अभी किधर मालूम पड़ेगा न क्या करने का है वो भी मालूम पड़ेगा जो होएंगा वो यू होएंगा कि फोकस मेरे पर होएंगा पर तुम्हारे को मेरे को कवर देना होंगा ठीक है मकसद क्या है किसी के ठीये का ऐसा कच्रा करने का है कि बिजनस धेर हम् बीच के दर्वाजे पर चौकट से लगी खड़ी रोमेला बितर बितर दोनों को देख रही थी जीत सिंग उसके करीब पहुँचा अभी हमारे को एक बचे इधर से निकलने का वो धीरे से बोला सवेरा होने तक मेरे लोटने का इंतिजार करने का मैं ना लोटे तो ये जगा हमेशा के लिए छोड़के इधर से निकल लेने का और जिधर पहुँचने का उदर के पते की खबर मेरे को मुबाईल पर देने का मुबाईल पर जवाब ना मिले तो भोल जाने का कि कभी कोई जेत सिंग मिला था उसके नेत्र फैले क्या मतलब हुआ इसका वो तीखे स्वर में बोली सोशना सोशना मतलब उनका पहला निशाना नाक पाड़ा था जहां लेमिंग्टन रोट पर डॉल्फिन नाम की वो मिडनाइट क्लब थी जिसका जिक्र कोविल ग्रूप आफ कंपनेस के प्रॉपर्टी के तौर पर आधिना धनेकर की रिपोर्ट में था जहां जिस एम्बेस्टर कार में वो पहुंचे थे वो चोरी की थी मुंबई सेंट्रल स्टेशन से उठाई गई थी उसका नमबर प्लेट तबदील कर दी गई थी और उसे गाईलो चला रहा था उसको हिदायत थी कि अगर वो कई कत्रा मैसूस करे तो कार को छोड़ कर निकल ले पौने दो बचे गाईलो ने कार को डॉल्फिन के एंट्रेस के करीब लाकर खड़ा किया इंजन चालू रखने का जीत सिंग ने उसे हिदायत दी फिछले दर्वाजे बद रखने का पर लॉक नहीं करने का गाईलो ने सहमती में सेर हिलाया कलक के दर्वाजे पर निकार रखने का कोई पंगा दिखाई दे तो निकल लेने का रुकने का नहीं उसने फिर सहमती में सेर हिलाया दोनों कार से बाहर निकले और आगे बढ़े तुम्हारे को मेरे से पहले उधर जाने का रास्ते में जीत सिंग बोला तुम बहुत इज़त आर टॉप क्लास भीडू लगता है तुम्हारे को उधर कोई नहीं रोकने का बीतर जाके में डोर के करीब ही रहने का और मेरे आने का इंतिजार करने का मेरी एंट्री में वांदा इसलिए पंगा पढ़ने के चानस पूरे पूरे होने का जो पंगा होगा में डोर के करीब होगा इस वास्ते वाच रखने का और एंट्री में मेरा हेल्प करने का कैसे? मेरे पर हाग डालने वाले बांसर भेडूओं को मेरे से दूर रखने का वापसी के टैम भी बाहर निकलने में नक्की करने में मेरा हेल्प करने का ठीक है अभी जाओ उसे छोड़ कर आरवाडे लंबे डग भरता आगे बढ़ गया कलब की एंट्रेंस पर तीन बाउंसर तैनात थे उन्होंने एंट्रेंस के रास्ते में एक फैंसी रसी तानी हुई थी कोई पसंदीदा मेहमान आता दिखाई देता था तो जिसे वो हटा देते थे और उसके पास होते ही उसकी पीट पीछे फिर यथा साथ तान देते थे एंट्रेंस के एक बाजू एक स्चोल पर एक पिचका सा सूट धारी व्यक्ती बैठा था बाउंसरों को वो ही हिदायत देता जान पड़ता था कि किसको भीतर आने देना था किसको नहीं आने देना था जिसकी हामी हो जाती थी रसी का बैरियर क्रॉस कर चुके उसको वो ही दर्वाज़क खोलता था आरवाड़ी शान से चलता सैंसी रसी पर पहुँचा डोर मैन का सिर सेहमती में हिला एक बाउंसर ने साइट से हुक पर से रसी का लूप निकाल कर रसी हटाई और उसको वो बैरियर क्रॉस कर लेने दिया उसके पीछे रसी वापिस तान दी गई वहाँ चार पांच लोग और भी खड़े थे जो कि उनके भीतर जाने की हामी होने का इंतिजार कर रहे थे लेकिन डोर मैन उनसे निगा नहीं मिलाव रहा था उनमें से एक आद ने आरवाड़ी के साथ गुजर जाने की कोशिश की थी लेकिन कोशिश काम्याब नहीं हो सकी थी तदकाल ही उसके सामने रसी तान दी गई थी दरवाजा आरवाड़ी के पीछे बंध हुआ तो उसने स्वयम को ड्योड़ी जैसे एक छोटे से रिसेप्शन एरिया में पाया जहां एक दूसरे बाउंसर ने जो की काला सूट पहने बड़ा सम्भांत लगने की कोशिश कर रहा था लेकिन काम्याब नहीं हो पा रहा था उसके जिस्म पर मैटल डिटेक्टर फिराया आरवाड़ी फाइट की स्थिती में प्रतिद्वंधी की ताकत का जाइजा लेने की कोशिश करता खामोशी से खड़ा रहा बाहरजीत सिंग ने एक पूर्व निधारित समय तक प्रतिक्षा की और फिर द्रिड कदमों से आगे बढ़ा उस दोरान डोर मैन की निगा उस पर थी वो करीब पहुंचा तो बांसरों ने डोर मैन की तरफ देखा डोर मैन ने इंकार में सिर हिलाया ततकाल एक बांसर उस पिलर के सामने तन गया जिस पर लगे हुक पर रसी का लूप डाला निकाला जाता था खास जीत सिंग को दिखाने के लिए उसने चौकस किया कि लूप हुक में ही था निकल नहीं गया था दूसरा उसके बगल में तन कर खड़ा हो गिया तीसरा डोर मैन के स्चूल के करीब बंद दर्वाजे पड़ था उन सब प्रत्यक्ष व्यवधानों तयानियों के बावचूद जीत सिंग आगे बढ़ता रहा उस घड़ी जीत सिंग के दोनों हाथ उसके कोट की बाहरी जेबो में छुपे हुए थे उन में से एक में गैस का प्रेशर कैन था और दूसरे में उसने पीतल का मुक्का पहना हुआ था बाल चेन वाला डंडा उसकी पतलोन की हिप पॉकेट में था वो जान बुझकर बाउसरों की आँखों से अपनी आँखें लॉक किये था ताकि उनका ध्यान उसके हाथों की तरफ नहीं जाता पिलर के पास फड़े बाउसर ने उसे रुकने का इशारा किया जीत सिंग ने गैस के कैन वाला हाथ जेब से निकाला और उसे उसके बुझके सामने लिचा कर प्रेशर बटन दबाया गैस की तेज फुहार उसके चेहरे पर खास दोर से आँखों में पड़ी वो तड़क कर पीछे हटा जीत सिंग ने पाउं की ठोकर से लकड़ी का पिलर गिरा दिया जिसकी वज़ा से सामने तनी रसी भी जमीन पर धेर हो गई पहले की बगल में खड़ा दूसरा बाउंसर जीत सिंग पर चप्टा जीत सिंग का पीदल के मुक्के वाला हाथ चला मुक्के की नोकेली मेखें उसकी कनपटी में धस गई कनपटी खुल गई वो भर भरा कर पीछे गिरा उसके चेहरे पर से बैता खोट टप टप जमीन पर टपकने लगा जीत सिंग ने एक वार उसकी जुके हुई खोपड़ी पर किया तो वो मुके बल जमीन पर गिरा डोर मैन के हाथ में एका एक मुबाइल प्रकट हुआ था और वो उस पर हेल्प के लिए चिला रहा था पहला बाउंसर अभी भी अपने हाथों से चेहरा नोच रहा था और तडप रहा था दर्वाजे पर खड़े तीसरे बाउंसर को जैसे इस नजारे नहीं जड़ कर दिया था कि पलक जपकते उसके दो साथी नाकारा हो गए थे जीत सिंग चलांग मार कर उसके सामने पहुँचा उसने उसे भी स्प्रे का शिकार बनाया और दर्वाजे को धकेल कर भीतर कदम रखा डोरमेल ने मुबाइल पर शायद भीतर वाले मेटल डिटेक्टर वाले पाउंसर को ही आगा किया था क्योंकि वो तयार था और जीत सिंग के दर्वाजे से भीतर कदम रखते ही उस पर जपट पड़ा था जीत सिंग बड़ी मुश्किल से उसके वार से बचा उसका मुखके वाला हाथ चला और मुखका पूरी शक्ती से उसके जबड़े से टकराया चटाक से उसका जबड़ा तोटने की आवाज जीत सिंग को साफ सुनाई दी जीत सिंग का एक वार और पड़ा तो वो धराशाई हो गिया उसने अगला दर्वाजा धकेल कर कलब के हॉल में कदम रखा जहां बार पर और हॉल की टेबल्स पर प्रियाप भेट थी और जहां चार पीस का बैंट बच रहा था डोर्मैन की मदद के गुहार वहां भी पहुंच चुकी थी जिसका सबूत द्रिटा से दर्वाजे की और बढ़ती कई लंबे चौड़े व्यक्ती थी उनको हॉल की टेबल्स में से भेड में से रास्ता बनाना पड़ रहा था और जल्ग से जल्ग फ्रंट में पहुंचने की कोशिश में वो मेहमानों को धक्या रही थी लोग उनके रास्ते से हटते थे और उनके पीछे जमा हो जाते थे क्यूंकि सब को ऐसास हो रहा था कि वहां कुछ अप्रित्याशित होने वाला था आरवाड़े बार के करीब था चलांग मार कर वो दर्वाजे की और बढ़ते बाउसरों के रास्ते की अर्चन बना और फिर उन पर पिल पड़ा मशीन की दरा चलते उसको दोनों बलिश्ठ हाथ उन्हें धुनने लगे वो लोग उसे थामने की कोशिश करते थे तो वो उनके हाथों से फिसल फिसल जाता था कई बार वो किसी न किसी की पकड़ाई में आया, कई बार चूटा यूँ वो उन्हें दर्वाजे की तरफ बढ़ने से तो रोक ही रहा था उन्हें वापिस पीछे भी धकेल रहा था उसके दोनों हाथ दोनों पाऊं किसी के पेट से, किसी की पसलियों से, किसी की छाती से, किसी की ठोड़ी से, तो किसी की कनपटी से टक्रा रही थे जीत सिंग तब क्लब के भीतर था दो बाउंसर आरवाड़ी के विरोत की दिवार तोड़ कर किसी तरह से दर्वासे तक पहुच गए जीत सिंग ने बॉल एन वाला डंडा निकाल कर हाथ में लिया और दक्षता से यूँद चलाया कि दोनों के पाउं उकड गए और वो धड़ाम से हॉल के फर्ष पर गिरे तब तक फैंसी रोश्णियों से सजे हॉल में हाहा कार मच चुका था बैंड बचना बंध हो चुका था और देशत मैमानों पर भी तारी थी जो की चीक ने चिलाने लग गए थे अब हर किसी का निशाना दर्वाजा था और हर कोई वहां से जल्द से जल्द निकल लेने का तमनाई दिखाई दिता था उस भगदर का नतीजा ये निकला कि मैमान आपस में लड़ने भीडने उलचने लग गए फिर बार काउंटर के पीछे मौजूद दोनों मार बार मैन भी हातों में लंबे डंडे लिए वहां से निकले और हॉल में आकर लड़ाई में शामिल हो गए जो मुकाबला पहले ही बराबरी का नहीं था अब नामुम्किन दिखाई देने लगा जीत सिंग ने गन निकाल ली और उसका रुप छट की तरफ करके दो बार घोड़ा दबाया शोर शराबे के बावजूद बंद माहौल में गोली चलने की आवास बड़ी जोर से गुझी चट पर लगे सजाफटी रग बिलंगे शीशे चटके और टुकडों की बरसाथ लोगों के सिरों पर हुई मेहमान चीखे मारते मेजों की ओट लेने की कोशिश करने लगे गोली की आवास का असर हर किसी पर हुआ सिवाए एक बार बेन के जो अपना डंडा ताने जीत सिंग पर झपटा चला आ रहा था जीत सिंग ने उसकी टांगों को निशाना बना कर गोली चलाई गोली उसकी जांग में लगी वो जीत सिंग के सामने मूग के बल गिरा जीत सिंग ने उसका डंडा जो की हौकी के साइस का था उसके हाथ से जपट लिया उसने चलांग मार कर बार काउंटर को पार किया और उसके पीछे पहुँच गिया जहां डंडे के प्रचण प्रहारों से उसने शीशे, शेल्फ, बोतले, गिलास, सब कुछ फोर्णने शुरू कर दिये कुछी देर में बार के पीछे कुछ साबुत नहीं बचा उस दौरान हर किसी की तवज्जो दर्वाजे की तरफ थी और वो उससे पार निकल जाने की कोशिश में था दो बाउंसर किसी तरह से अपने आप पर काबू पा चुके थे और अब वो जीत सिंग को वही फास नेने के लिए बार की तरफ जपट रहे थे जीत सिंग ने उनकी तरफ गढ़ दान दी खबरदार वो चिलाया थांबा वरना गोली दोनों थमक कर खड़े हुए हाथ उपर दोनों ने हाथ सिर्थ से उपर उठाई जिससे जाहिर हो गया कि दोनों के हाथ खाली थे फर्ष पर नाक फर्ष के साथ दोनों चाती के बल फर्ष पर लेट गए फिर उसने चारों तरफ निगा घुमाई कोई और उसे अपनी तरफ लपटने पर आमादा नहीं दिखाई दिया अभी पांच मिनट मुश्किल से गुजरे थे कि ठीये का फुल कबाड़ा हो चुका था वो कैशियर के पिंजरे पर पहुँचा इतने से ही कैशियर थर-थर कापने लगा कि ठीये को हिट करने वाला उसके सामने खड़ा था जीत सिंग ने उसके सामने एक पॉलिथिन की ठैली डाली लोकड़ा वो हिंसक भाव से बोला तमाम इसमें भर टैम लगाया तो गोली बिजली की फुर्ती से कैशियर ने नोटों से भर कर ठैली वापिस उसको थमाई शाबाश जीत सिंग बोला थैंक्यू बोलता है फार्ट कर चिल लाया निकल ले तब सदा उसे दिखाई दिया दाए बाए से वो दर्वाजे की तरफ बढ़े जीत सिंग गन से उसे कवर किये था सदा के पीछे उल्टा चलता वो गन को दाए बाए फिरा रहा था किसी की पास फटकने की मजाल नहीं हुई वो दर्वाजा पार करके रिसेप्शन एरिया में पहुँच गए तो जीत सिंग आगे हो गया और सदा उसके पीछे चलने लगा दर्वाजे की ओट से एक बाउंसर ने जीत सिंग पर चलांग लगा दी जीत सिंग उसके वजन के नीचे दबा धराशाई हुआ आर्वाडे आपे से बाहर हो किया उसे अपने आप पर गुसा था कि वो अपनी जिम्मेदारी निभामने में नाकाम रहा था वो जीत सिंग को पीछे से कवर करके नहीं रख सका था पगलाए सांड की तरह वो आगे छप्टा उसने बाउंसर को नोच कर जीत सिंग की पेट से अलग किया और उस पर लाद खुसों की बरसात करने लगा जीत सिंग बड़ी मेहनत से उठकर खड़ा हुआ गनीमत थी कि गन उसके हाथ से नहीं निकली थी बस वो उच्छ स्वर में बोला आरवाडे ने बाउंसर को परे धकेला और जीत सिंग के पीछे हो लिया वहाँ कभी भी पुलिस पहुंच सकती थी यही हैरानी की बात थी कि अभी तक नहीं पहुंची थी उनका फॉरण वहाँ से कूच कर जाना जरूरी था वो बाहर पहुंची चोरी की अमबेजजर रफतार से बैक होती उनके करीब पहुंची दोनों जपट कर उसमें सवार हुए अमबेजजर भाग निकली क्या सब बरोबर ड्राइविंग सेट से रियर व्यू मिरर में जानते हुए व्यगरभाव से गाईलों ने पूचा हाँ जीत सिंग संतुष्ट स्वर में बोला एन बढ़िया करके उधर भीतर में क्या हुआ वही जो करने आये थे सब फोड दिया बढ़िया अभी गाम देवी चल नाना चौक सी पर्ल पिछर डॉल्फिन में महाडिक को कॉल लगाई जा रही थी और जो अन्होनी हुई थी उसकी उसे खबर की जा रही थी अन्होनी को अन्जाम देने वाले हत्यार बंद भेडू का हुलिया बयान किया गया तो महाडिक ने बतार बदरी नात और जेट सिंग उसे फॉरण पहचाना उसने कॉल को बेच में ही कट कर दिया और पटवर्दन के मुबाईल पर कॉल लगाने लगा जिसे रात की उस घड़ी पता नहीं वो सुनता या नहीं सुनता सी पर्ल बतार मिटनाइट क्लब शायद उतनी मकबूल नहीं थी जितने की उस किस्म के बाके ठीये थे वहाँ एंटरंस पर ना दाखिला पाने के इच्छुप मेहमानों की भेड थी ना कोई रस्ती तरी हुई थी और ना कोई बाउंसर खड़े थे कार से उतर कर आगे बढ़ने से पहले डोर्मेन ने उनके लिए दर्वाज़ा खोल दिया भीतर हॉल के प्रवेश द्वार के सामने एक बाउंसर मौजूद तो था लेकिन उसने उनके तलाशी लेने की कोई कोशिश नहीं की ऐसी सहूलियत से वो भीतर पहुँचे जैसे किसी गैर कानूनी ठीये पर ना आए हो दो पहर के वक्त किसी मामूली रेस्टरेंट में दाखिल हुए हो भीतर कोई खास वेड नहीं थी बार पर तीन चार लोग दिखाई दे रहे थे और हॉल की आधी में से खाली थी खाना पूरी के तौर पर रिकॉर्डिट म्यूजिक की मध्धम स्वर लहरियां वहां गुच रही थी और अलसाई से वेटर हॉल में विचर रहे थे एक होस्चस मुस्कुराती हुई उनके करीब पहुँची और उसने उन्हें एक खाली टेबल पर पहुँच आया उसने उनका ड्रिंक्स का ओर्डर लिया जो कि कुछ शणों बाद एक वेटर सर्फ कर गया ये तो बड़ी धार्मिक जगा है आरवाडे बोला हाँ यार जीत सिंग दबिस्वर में बोला यहां कैसे गलाटा शुरू करें सोचो वैसे हाल क्या है बड़िया है हाथ दुखते हैं उधर भेट ज्यास्ती थी टांगे चलाने की जगा नहीं थी इसलिए हाथों से ठोका ना और सब खेरियत है ना हाँ तुम बोलो इधर भी जीत सिंग एक एक उट खड़ा हुआ मैं टॉयलेट होकर आता हूँ उसने वेटर से टॉयलेट की बाबत पूछा और फिर पिछवाड़े की तरफ बढ़ा वहाँ एक बंद दर्वाजा था जिसे खोल कर उसने आगे एक छोटे से गलियारे में कदम रखा दाई और दो बंद दर्वाजे पर थे जिन पर इस्तिरी और पूरुष की आकरितिया बनी हुई थी उनके बाजू में बिजली का स्विच बोड था स्विच बोड जिससे होकर हॉल में बिजली पहुँचती थी बढ़िया वो पूरुष टॉयलेट में दाकिल हो गया वापसी में वो स्विच बोड पर पहुचा उसने एक बार साफधानी से दाएंबाई देखा फिर मेंस्विच जॉफ कर दिया और चार कटाउट निकाल कर करीब पड़े कोडे दान में डाल दिये भीतर हॉल में अंधेरा चा किया बाकी काम आसान था वहाँ सब फोर डालने में पांच मिनट भी नहीं लगे कैश बॉक्स उसे खुद खाली करना पड़ा क्यूंकि कैशियर सेट चोड़ कर भाग गया था और कहीं जा चुपा था उस दौरान डी सी पी पटवर्थन अपने खास आदमियों से संपर्ग बना रहा था और उन्हें अपने ठीयों की हिफाज़त के लिए रवाना कर रहा था नॉबल हाउस में बैठा माहडिक तमाम ठीयों पर बारी बारी फोन कर रहा था और उन्हें जीत सिंग की बाबत आगा कर रहा था इसी वज़ा से सी पर्ल के अंजान की खबर उस तक बहुत देर में पहुंची एक ठीया और जीत सिंग बोला फिर छुटी कौन सा आरवाडे ने पूछा कहा बिग बैंग डिसिलवा रोड दादर बुद्वार रात में उसका एक चकर लगा चुका हूँ फिर तो तुम्हें मालूम होईगा कैसा है हाँ डॉल्फिन और सी पर्ल से ज्यादा फूम फावाला है वहाँ का इंतिजाम भी जुदा किस्म का है पहले से जानकारी ना हो तो कहना मुश्किल कि उधर कोई ठीया चलता था पूछने पर पहले यही जवाब मिलता है उधर कोई मिडनाइट करके कलब नहीं फिर तसल्ली हो कि पूछने वाला भीडू टूरिस्ट अखी नाइट की मस्ती का शौकीन तो जाने देते हैं ओ पर उधर बाउंसर गन वाले और एंट्री के लिए कवर चार्जीज यानि की भीतर घुसने का फीस हाँ बड़े वाला गांधी इसी वास्ते बोला वो ठिया ज्यास्ती फूफा वाला हाँ उधर ज्यास्ती चौकस रहना ज़रूरी वरना गोली उधर भी पहले मेरे को भीतर जाने का हाँ और वेट करने का मेरे को थोड़ा टैम के बाद एंट्री मारने का ताकि हम दोनों इकठे ना लगे किदर वेट करने का बार पर या टेबल पर टेबल पर ब्रिंक मंगा के बैठने का उधर एक बालकनी भी है पर तुम्हारे को में हॉल में बैठने का वहाँ जगा ना हुई तो इस वक्त तीन बचले को है ये टैम के लिहाज से होगी ठीक है एमबेजजर डिसिलवा रोट पहुँची प्रोग्रेम के मताबिक वहाँ आरवड़े अकेला क्लब की योर पढ़ा जो सवाल उससे पूछे गई उसके लिए वो तैयार था इसलिए दाखिले में कोई दिक्कत नहीं हुई भीतर जिस बाउंसर ने हातों से उसके बदन को टोटोला रात की उस घड़ी वो नशे में था फिर भी तलाशी में उसने कोई लापरवाही नहीं बढ़ती 500 रुपए कवर चार्जिस के तौर पर कलेक्ट कर चुकने के बाद उसने उसे उन तंग सेडियों का रास्ता दिखा दिया जिनके सेरे पर कलब के में हौल का बंद दर्वासा था चिंतित भाव से वो सेडियां चड़ने लगा वहां थ्यार के साथ जित सिंग का उपर पहुँच पाना उसे संभव नहीं लग रहा था वो सेडियां इतनी तंग थी कि उपर ले सेरे पर कोई बाउंसर उन्हें कवर करके खड़ा हो जाता तो बकरी के बच्चे के उसकी बगल से गुजर पाने के संभावना नहीं होती नीचे वाले बाउंसर से जित सिंग फौजदारी से पेश आता तो उपर वाले को वो नजारा साफ दिखाई देता फिर जित सिंग का जो हश्र होता उसका खयाल करके उसके शरीर में जुर जुरी दौड गई तो क्या वो हत्यार बिना दाखिला पाने की कोशिश करता निहते वो दोनों क्या कर लेते सस्पेंस के महौल में उसने हौल की रौनक में कदम रखा और आगे एक टेबल पर जाकर बैठा वो हौल एल की शकल का था और उसकी टेबल ऐसी पोजीशन में थी कि वो वहीं बैठा एल के दोनों बाज़ों में जाग सकता था एक बाज़ों में वो दर्वाजा था जिससे वो दाखिल हुआ था और दूसरे में बैलकनी को जाती सीडियां थी वहां रोशनिया मध्धम थी और क्लाइंटल साधारन से जरा ही उची हैसियत की थी वहां रिकॉर्डेड म्यूजिक बच रहा था लेकिन वहां ऐसा शोर शराबा था कि खास ध्यान देने पर ही म्यूजिक का आभास मिलता था जो एक आइंतिजाम एल की उपरी जाती सीडियों वाले बाजू में था उदर का इंचार्ज एक सूट और फैल्ट हैड धारी व्यक्ति जान पड़ता था जो वहां के नी मंधेरे में भी काला चश्मा लगाई था और जो मुत्वातर जुवा खेलने वालों से रोकड़े का लेन देन कर रहा था एक वेटर उसके ओर्डर के मुताबिक उसे ड्रिंक सर्फ करके गया और साथ ही पेमिंट लेकर गया वहां वही सिस्टम जान पड़ता था ततकाल सेवा ततकाल भुकतान गेरे सस्पेंस में वो अपना ड्रिंक चुसकता रहा और प्रतिक्षा करता रहा एका एक बारी सीडियों की तरफ से गोलियों की आवाज आने लगी फेल्ट हैट वाला चौंका ततकाल उसने मेज में कहीं हाथ डाला जो फिर प्रकट हुआ तो वो उसमें गन थामे था एन वैसे ही बार पर बारमें चोकरना हुआ और उसके हाथ में गन प्रकट हुई आरवाडी की चिंता और गहरी हो गई हालात खतरनाक थे कैसे बीतेगी बेवडे डोरमें ने नीचे जो ही जीत सिंग के पीछे दर्वाजा बंद करके उसकी तलाशी लेने के लिए उसकी तरफ हाथ बढ़ाए जीत सिंग ने उसके सिर पर गन का दस्ता दे मारा वो नीचे को जुका तो पीतल का मुका उसके जबडे से टक्राया वो पीछे को उल्टा उन दो ही वारों ने उसे धेर कर दिया सेडियों के उपर ले सेड़े पर मौजूद बाउसर ने वो ड्रामा देखा तो उसे अपनी आँखों पर यकीन नहीं हुआ ततकाल उसके हाथ में एक लोहे की चड़ प्रकट हुई जिसको ताने वो सेड़ियों पर नीचे को लपका वो बीच रास्ते में ही था कि जीट सिंग ने उस पर गोली चला दी गोली उसकी जान में लगी वो धेर हो गिया और बाकी की सेड़ियां उसने उन पर लुड़कते कला बासियां खाते तै की एक तो चड़ तब भी उसके हाथ से नहीं निकली दूसरे अपनी घायल टांग के बावजूद वो उटकर खड़ा हो गिया और जेत सिंग पर तूट पड़ा बड़ी मुश्किल से जेत सिंग ने अपनी खोपरी बचाई लेकिन उसके वश्टे वश्टे भी छड़ उसके बावएं कंधे से टकरा गई उसी अपना कंधा तूटता महसूस हुआ उसके सारे बदन में पीड़ा और जन जनाहट की लहर दोड़ गई आकरमन के लिए चड़ फिर बावंसर के सिर से उपर उठी तो आँखों के आगे मौत नाश्ती पा कर उसने अपने पर काबू किया और फिर गोली चलाई गोली उसकी चड़ वाली बाह में कहीं टकराई चड़ उसके हाथ से निकल गई और दोनों के बीच पे फर्श पर आकर गिरी फिर वो कटे व्रिक्ष की तरह अपनी चड़ के उपर गिरा तब तक बेवड़ा बाउंसर उठके खड़ा हो किया था और उस पर चलांग लगाने की तैयारी कर रहा था जीत सिंग ने नाल का प्रहार उसकी कनपटी पर किया तो वो अपने जोडी दार पर जाकर गिरा बड़े यतन से खींच कर जीत सिंग ने चड़ अपने काबू में की और पूरी शक्ती से सीडियों पर उपर को लपका गोलियां चलने की आवाज हॉल में सबने सुनी थी और वहां अफरा तफरी मची हुई थी मेहमानों में से हर कोई किसी ना किसी चीज की ओट लेने की कोशिश में था बारमेन प्रवेश्दवार की और अपनी गन ताने बार की ओट में था फ्रेल्ट हैट वाला एल के मोड पर दिवार की ओट में सरक गया था और वो भी अपनी गन से प्रवेश्दवार को निशाना बनाए था वो चिला कर बार्मेन को हॉल में रोशनी बढ़ाने का हुक्म दे रहा था ताकि उसे आथताई को निशाना बनाने में दिक्कत ना होती आरवाड़ी महसूस कर रहा था कि उस घड़ी जीत सिंग के दर्वाजा खोल कर भीतर दाकिल होने का मतलब उसके निश्चित मौत था बार्मेन और हैट वाला दोनों उसे सहूलियत से शूट कर दे थे अब क्या करूँ उसकी टेबल ऐसी पोजीशन में थी कि वो कोना जिसकी हैट वाला ओट लिये हुए था उसके सामने था वो धीरे से उठा और दबे पाउंच चलता हुआ हैट वाले के पीछे पहुँचा एका एक उसने अपनी एक बाव पीछे से उसके गर्दन में पिरो दी और दूसरे हाथ से उसकी गन वाली कलाई जकर ली गोली चली और पता नहीं कहां जाकर टकराई आरवाडे ने उसको फश पर पटक दिया और उसकी चाती पर सवार होकर गन उसकी उंगली से निकाल ली उसने ताबर तोड उसके पेट में गुंसे जड़ने शुरू किये गोली की आवाज ने बार मैन की तवज्जो उस तरफ खीश दी थी उसने उधर का नजारा देखा तो उसने अपनी गन का रुप दरवाजे की तरफ से फेर कर उधर कर दिया और आरवाडे को उसके निशाने पर लेने की कोशिश करने लगा एन उसी वक्त भडाक से दरवाजा खुला और चलांग मार कर जीत सिंग भीतर पहुँचा उसने बार मैन को आरवाडे पर निशाना साधते पाया तो उसने हाथ में थमी लोहे की चड़ फैंक कर मारी बार मैन घोडा खीचने ही वाला था जबकि चड़ वेक से उसके थोबडे से आकर टकराई उसकी गन से निकली गोली आरवाडे की खोपडी को हवा देती गुसरी पीछे परदे के पीछे कहीं चटाक से खिड़की का शीशा तूटने की आवास हुई बार मैन चड़ के प्रहार से पीछे को उल्टा उसकी गन उसके हाथ में से निकल कर हवा में उचली वो बार के पीछे धेर हुआ और जीट सिंग ने जुस्त लगा कर गन लपक ली आरवाडे निश्चेश चोचुके हैट वाले की चाती पर से उठा और घूम कर भेड में से रास्ता बनाता दर्वाजे की और बढ़ा जीट सिंग ने लोहे की चड़ फिर अपने कबजे में कर ली और उससे बार फोरना शुरू कर दिया उस दौरान उसके निगा आरवाडे से मिली तो उसने उसे बाहर की तरफ बढ़ते रहने का इशारा किया तीन मिनट में बार पर कुछ साबुत नहीं बचा वो बार फांद कर हॉल में पहुँचा एक मिनट कैशियर से माल कब जाने में लगा फिर वो जपट कर आरवाडे से पहले दरवाजे पर पहुचा और उसे खोल कर बाहर निकल गया बेवड़ा बाउंसर उपर को लपका आ रहा था इस बार उसके हाथ में भी गन थी जीत सिंग पर निगा पढ़ते ही उसने फायर किया जीत सिंग ने तब भी अपने पीछे खुले दरवाजे में डाइफ मारी फार देगा बाउंसर पगलाया सा गुर्रा रहा था खा जाएंगा दो गोलियां अंदा दुन खुले दरवाजे में उसने और चोंकी दोनों चोकट के उपर ले भाग की लकडी उधेरती उसमें धस गई जीत सिंग दरवाजे के पिछे चुपा और गोलियां चलने और उसकी गन खाली होने का इंतिजार करने लगा लेकिन वो इतना नादान नहीं था और नाही इतना नशे में था उसने ततकाल गोली चलानी बंद करती बाहर निकल साले वो चिलाया अभी मगश में बुलिट गाड़ता है तब तक आरवाड़े भी दरवाजे पर जीत सिंग के करीब पहुंच चुका था वो अपने हाथ में थमी गन हौल में मौजूद लोगों की तरफ लहरादा आ था ताकि किसी की आगे बढ़ने की हिम्मत ना होती दोनों जानते थे उनका ज्यादा देर वहाँ टिका रहना खत्रे से खाली नहीं था किसे बिक्षन पुलिस वहाँ पहुंच सकती थी बड़ा स्चूल उठा लिया फिर उसने दर्वाजे की ओट से हाथ बाहर निकाल कर सेडियों में दो फायर जूंके बाउंसर बॉक लाकर सेर नीचा किये कई सेडियां वापिस उतर गया जीत सिंग ने उसके पीछे स्चूल फैंग कर मारा स्चूल तंग सेडियों में एक आथ जगा दिवार से टकराता जाकर जोर से बाउंसर की छाती से टकराया और वो भर भराता हुआ बाकी की सेडियों पर से उलटता लुड़कता वापिस नीचे जाकर गिरा जहां दूसरा बाउंसर तब भी बेहोश पड़ा था जीत सिंग ने आगे चलांग लगाई और बगले की तरह सेडियों पर नीचे को दोड़ा बाउंसर निस्चूल को परे फैका और उठकर खड़ा हुआ इस बार उसने बाकी की तीनों गोलिया एक साथ जीत सिंग पर जोंग दी एक गोली जीत सिंग के दाएं कुलहे को चीलती निकल गई बाकी दो पता नहीं कहां जाकर ठकराई जीत सिंग के आगे अभी कम से कम दस सेडियां बाकी थी लेकिन उसने यूं बाउंसर पर चलांग लगाई जैसे स्विमिंग पूर में गोता मार रहा हो जीत सिंग वेक से बाउंसर से टकराया दोनों एक दूसरे को लिये दिये फर्ष पर गिरे आरवाडे एन उसके पीछे था फुर्ती से उसने जीत सिंग को बांग पकड़ कर उठाया और दूसरे हाथ से बाहरी दर्वाजे का हैंडल घुमा कर उसे धक्का दिया अगले हिक्षन दोनों इमारत से बाहर फुट पात पर थे तभी एक जीप मोर काट कर उस सड़क पर दाकिल हुई दोनों विप्रे दिशा में लपके दूर कहीं पुलिस का साइरन भी गुँच रहा था जीप क्लब वाली इमारत के सामने आकर रुकी और उसमें हाथों में गन लिए पटवर्दन के तीन आदमी बाहर निकले एका एक एक जने की निगा परे लपकते जाते उन दोनों की तरफ उठी कौन? चिलाया, ठामबा उनकी एमबेसजर अब उनसे थोड़ी ही दूर थी गाईलों ने हाथ बढ़ा कर उसका पिछला दर्वाजा खोल दिया आरवाडी जंप मार कर उसमें दाखिल हुआ रुक जाओ, वर्ना गोली जीत सिंग ने घूम कर पीछे एक फायर किया ततकाल तीनों जने जीप की ओट में हो गए उतने में जीत सिंग भी एमबैस्जर में सवार हो गया पहले से गेर में एमबैस्जर तोप से छूटे गोले की थरह सड़क पर दोड़ी पीछे से गोलियों की बाड़ आई कई गोलियां बॉडी से ठकराई एक से पीछे का शीशा चटका गाईलो तुफानी रफ़तार से एमबैस्जर दोड़ाता रहा आगे उसने इतनी रफ़तार से गाड़ी को तोलसी पाइप रोड पर मोड़ा कि उसके एक तरफ के दोनों पहिये उड़ गए और वो उलटने से बाल बाल बची आगे एक होटल था जिसके कमपाउंड में उसने गाड़ी दाखिल करा दी और उसे उसके पार्किंग में ले जाकर रोका उनका आखरी पड़ाव डिसिल्वा रोड था इसलिए वहां की पार्किंग में वो अपनी टैक्सी छोड़ कर गया था तीनों ने एमबाज़र को वहां तिलांजली दी और टैक्सी में सवार हो गए अब टैक्सी होटल से दो पैसेंजर पिक करके जोहु तारा रोड जा रही थी जोकी एक स्वभाविक द्रिश्य था सोमवार 27 सप्रेल मुबाइल की निरंतर बश्टी घंटी ने जीत सिंग को सोते से जगाया उसने घड़ी पर निगार डाली तो पाया डेड़ बच चुका था यानि कि वो आठ घंटे निरंतर सोया रहा था उसके बाई कंदे पर छट से और दाई कुले पर गोली से गैरा जख्म था लेकिन सोने से पहले उसने खुदी दोनों जगा की ओनी पॉनी ड्रेसिंग कर ली थी उसने कॉल रिसीव की लाइन पर प्राइवेट डेटेक्टिव शेकर नवलानी था किधर है सहब उसने पूछा पूना में ही नहीं लौट आया हूँ पक्की करके हाँ काम जल्दी खत्म हो गया बढ़िया कल रात क्या हुआ क्या बोला सहब अरे क्या पंगा किया क्या हंगामा खड़ा किया आपको क्या मालूम पढ़ गया सहब हाँ तभी तो कैसे चापे में तो छपा नहीं होगा क्योंकि मैं सुना कि आधी रात के बात की खबर सुबा के चापे में नहीं चपती अगली सुबा के चापे में चपती है जो कि अभी कल आई की वो तो तुमने ठीक सुना है लेकिन अकबारों में वैसे भी कुछ नहीं चपने वाला ऐसा क्या? हाँ, जिन ठीयों को तुमने फोड़ा, वो गैर कानूनी जो थे उनकी मेडिया में पबिसिटी होना तो उनकी पोल खुलना होगा फिर वो दुबारा कैसे चलेंगे? ओ, ऐसे ठीयों की पोल खुलना तो DCP पटवर्दन का नाकारापन माना जाएगा जिसकी स्पेशल टास्क फोर्स का काम है, ऐसे ठीयों को तलाश करके उन्हें बंद करवाना उनकी भरपूर कोशिश होगी कि कल के हापसों का प्रचार ना हो फिर आपको कैसे मालूम पड़ा सहब? पटवर्दन से पता चला, आग सुबा उसने मेरे को फोन किया, बढ़कते हुए आग उगलते हुए फोन किया मेरे को बकाइदा धमकी दे कर जीत सिंग को पकड़वाने को या उसका पता बोलने को बोला जीत सिंग, क्या जीत सिंग बोला बाब? हाँ, अब उसे मालूम है कि बदरीनात और कोई नहीं, सूपर सेर्फ सर्विस चोर का आरोपी और कोर्ट से संदे लाप पाकर छूटा मुझरिम जीत सिंग है ओ, पड़ आप मेरा पता कैसे बोलोगे साहब, आपको तो मेरा पता मालूम है इच नहीं किधर हो तुम? काहे जानना मानता है साहब, जानोगे तो पुलिस के बड़े अफसर के सामने जूट बोलना पड़ेगा हाँ, ये बात तो है, खेर, क्या किया रात को, उनके सब ठीये फोर्टिये क्या? सब नहीं, अभी वो क्या मांगता है? मेरे से मिलना मांगता है कब? वो तो फॉरण बोलता था, लेकिन मैं शाम साथ बजे का बूला, क्योंकि पहले मेरे को तुम्हारे से बात करने का था, जो कि पता नहीं देन भर में कब हो पाती? कहा मिलने का साहब? दादर के एक रेस्टरेंट में, जो कि उसका फेवरेट है, मिडोस नाम है, उसी ने वो जगा मुकरर की है साहब, पहले मेरे को आप से मिलने का, मैं साड़े छे बजे माहरानी में मिलता है, वहाँ से आपको आगे अपनी मीटिंग में जाने में आसानी होगी ठीक है? ऐसा नहीं होगा, मैं किसी को अपने पीछे नहीं लगने दूँगा, पीछा नहीं चूटेगा, तो मैं माहरानी में ही कदम नहीं रखूँगा बढ़िया, कल जो कुछ तुमने किया, क्यों किया, मकसद क्या था उसका? मकसद तो एकिश था साहब क्या? बदला, वो लोग मेरे बाप जैसे फिरेंड का कच्रा किया, मैं उसका जवाब दिया, एन करारा जवाब दिया हम, ठीक है, शाम को मिलते हैं, संबंध विच्छेद हो गया जीत सिंग ने कोबरा में आधिना धनेकर को फोन लगाया मैं तुम्हें ही याद कर रहा था, धनेकर बोला ऐसा क्या? हाँ, पटवर्दन महाडिक कॉम्बिनेशन की कुछ और जानकारी जमा हुई कैसे हासिल करोगे, मिलोगे या मैं कहीं भेजूं भेजने का साहब पड़ मेरे को नहीं तुम्हारे को नहीं, तो और किसको? नवलानी साहब वापिस आ किया है उसको पिछले रिपोर्ट की कॉपी के साथ मैं उनसे ले लेगा ठीक है, फिर फोन लगाएंगा साहब वेल्कम, जीत सिंग ने फोन बंद किया और फिर सो गया तीन बजे के करीब, डिमपल मधोशी और बेहोशी की उस मिली जुली हालत से उबरी जिसमें पिछले रोज से, डॉक्टर के जाने के बाद से उसकी दी पेन किलर की गोलियों की वज़ा से, वो खुद को महसूस कर रही थी अब उसे तकलीफ पहले की तरह नहीं सता रही थी उंगली में दर्द बराबर था, लेकिन वो बरदाश के काबिल था उस गड़ी उसे बड़ी शिदत से ये एहसास सता रहा था कि परसों से वो नहाई नहीं थी, और कल से उसने कुछ खाया नहीं था नहाने के ख्याल से उसकी तवच्चो अटैश बात की तरफ गई वो उटकर बातरों में पहुंची, वहाँ की हालत बता रही थी कि वो एक मुदद से इस्तेमाल में नहीं लाया किया था लेकिन वहाँ पानी हर जगा, कबोड में, वाश बेसिन में, शावर में चालू था और साबून भी मौजूद था वहाँ गिजर भी लगा हुआ था, लेकिन पानी गर्म होने का इंतिजार करना पड़ता इसलिए उसने उसका खयाल छोड़ दिया एक क्लोजेट में वो साफ सुत्रे तॉलियों और नए टोथ प्रश और पेस के मौजूद की तो, बहुत ही राहत की बात थी उसने दान साफ किये, एक तॉलिया निकाल कर काबू में किया, और फिर शावर के नीचे जा खड़ी हुई पंदरा मिनट उसने शावर के नीचे गुशारे, फिर उसने अपने जिस्म को तॉलिये से रगड़ रगड़ कर पहुँचा, कपड़े पहनने लगी, तो उसने पाया कि उनको जाड़ फटकार की जरूरत थी उसने तॉलिया मजबूती से अपने जिस्म के गेद लपेटा और कपड़े उठाए बाथरूम से बाहर निकली, बैडरू में कदम पढ़ते ही वो थमक कर खड़ी हो गई, बैट पर पाउन नीचे लटकाए नब्बन पठान बैठा हुआ था, और लगता था कि उसी का इंत मेरे को तू ऐसे इच पसंद, क्या, तॉलिया फैंक, क्या बकता है, दफा हो जा यहां से, जरूर, पर पहले, अरे हलकट, बिजली तूटे तेरे पर, दफा हो, नहीं तो मैं, नहीं तो क्या, शोर मचाती हूँ, बढ़िया, तू शोर मचा, मैं तेरी जोड़ी हुई उंग गया, अभी क्या हुआ, मचा ना शोर, मचाती काहे नहीं, डिम्पल ने जोर से थूप निगली, उसकी व्याकुल निगा सारे बेडरूम में घूमी, बाथरूम, वो घूमी और भगले की तरफ वापिस, बाथरूम में दाखिल हो गई, उसने भडाक से दर्वाजा बंद कि और हैंडल का लॉक बटन दबा दिया, और मस्बूती से चिटकनी चड़ा दी, पठान उचल कर खड़ा हुआ, और लपकर दर्वाजे पर पहुचा, खोल, वो चिलाया, नहीं तो तोड़ दूँगा, डिम्पल कामती से दर्वाजे से सटी खड़ी, कपड़े पहनने लगी अभी खोलती है कि मैं, तभी बेडरूं का दर्वाजा खुला, और गनेश महाडिक ने भीतर कदम रखा, ये क्या हो रहा है, वो कड़क कर बोला, दर्वाजे पर प्रहार के लिए उठे हाथ के साथ, पठान वापिस घूमा, सामने महाडिक को पाकर वो हक बकाया, हाथ पालन किया, साला अक्खा एडियट, नहीं समझता कि मेरे को छोकरी को डैमिश नहीं मांगता, ये टैम वो मेरे को सेफ, वन पीस में मांगता है, नकी कर इधर से, बारी कदमों से चलता वो बाहर को बढ़ा, बाप, वो महाडिक के करीब पहुंचा तो बोला, एक बाई की ख काम नहीं लेता, टैम नहीं पहचानता, टैम की जरूरत नहीं पहचानता, क्या बोला, जो टैम की जरूरत है वो पूरी होने दे, फिर देखना, तेरे हवाले एक की जगाद दो होंगी, और दोनों के साथ, जैसे मर्जी पेश आने की, तेरे को पूरी इजाजत होगी, ऐसा क्या हाँ पिर रॉमिस करके बोलता है बाप हाँ फिर कोई वांदा नहीं अभी नकी कर अभी वो बाहर निकल गया महाडिक बातरूम के बंद दर्वाजे पर पहुचा उसने वो तीन बार हैंडल को उपर नीचे किया और फिर दर्वाजे पर दस्तक दी बाहर आजा फिर बोला गो टू हैल अरे मैं महाडिक बोलता है वो अभी इधर नहीं है खोल दर्वाजा नहीं खोलूंगी मेरे को इधर इश रहने का वो अब तेरी उंगली का नाकुन चूने की हिम्मत नहीं करेगा मैं ड्रॉइंग रूम में है तीन मिनट में उधर पहुँच वरना मैं उसको छुटा छोड़ता है उसको दर्वाजे से परे हटते कदमों की आवाज आई उसने दर्वाजा खोला और बाहर जांका बेडरूम खाली था भारी कदमों से चलती वो ड्रॉइंग रूम में बैठा हुआ था और पठान और सब इंस्पेक्टर परिद्व प्रवेश द्वार के करीब पड़ी दो कुर्सियों पर अगल बगल बैठे हुए थे कैसी है महाडिक ने पूछा डिमपल ने जवाब नहीं दिया उंगली कैसी है डॉक्टर सेट कर गया ना हाँ अभी कैसी है ठीक है डॉक्टर बोल के गया सरजरी जरूरी वरना मेरी उंगली खलास अरे इधर तो टोटल ही सब खलास होने में कसर नहीं रही बोले तो सब तेरे फिरेंड बद्री की महरबानी से मेरा इन बातों से कोई मतलब नहीं मेरा बद्री से कोई मतलब नहीं उसने तुम्हारे साथ क्या किया उससे कोई मतलब नहीं तुम खामखा मेरे पर जुर्म धा रहे हो किधर? मैं तो help करता है डॉक्टर आया की नहीं आया? मेरे को कपड़े change करने का मेरे को surgeon के पास जाने का मेरे को भूका नहीं मनने का अब ये चिक-चिक बंद कर और सुन मैं क्या कहता हूँ सुन और कर ककक क्या? अभी ये tone ठीक है अभी सुन मैं क्या कहता है, ये भीरू, उसने सुब इंस्पेक्टर अर्विन पावली की और इशारा किया तेरे को परेल, तेरे फिलेट पर लेके जाएगा, उधर जो तेरे को मांगता है, वो करने का खाने पीने का, ड्रेस चेंज करने का, रेस्ट करने का, जो भी मांगता है करने का, खाली सर्जन को अभी नक्की करने का, साड़े नौ बजे रेडी होकर उधर वेट करने का किस वास्ते? बद्रिनात के पास ले जाई जाने के वास्ते किधर? मालुम पड़े का, अपने फ्रेंट के पास जाना मांता है न? वो मेरा फ्रेंट है या नहीं है, उसके पास तेरे को जाने का, मैं बोलता जाने का, तो जाने का. वो खामोश रही, महाड़ी गुट खड़ा हुआ, पेछे खयाल रखने का, वो पावले से बोला, अभी पठान मेरे साथ जा रहा है पावले ने सहमती में सिर हिलाया ठीक साड़े छे बजे जीत सिंग ने महरानी में कदम रखा कोने की एक तनहा टेबल पर नवलानी पहले से मौजूद था जीत सिंग ने करीब पहुंच कर उसका अभिवादन किया नवलानी ने सिर से पाउं तक उस पर निगा दोड़ाई बैठो वो बोला जीत सिंग उसके सामने बैठ कया क्या बात है नवलानी बोला बोले तो खंडर लग रहे हो अच्छा वो साहक ठोको तो ठुकना भी तो पड़ता है ठुके क्या धेर सारा जान जा सकती थी अकेले एक जोड़ी दार था वो भी ठुका क्या नहीं वो मेरे से डबल था कड़क था हम अभी डी सी पी साहब का बोले तो पटवर्धन तड़प रहा है खून का प्यासा बना हुआ है तुमने उसकी जेब से ज्यादा उसके एहम को नुपसान पहुँचाया है उसे ये बात हजम नहीं हो रही कि खाली एक और भेडू की मदद से तुमने इतना कुछ कर डाला कोई वांदा नहीं मेरी वज़ा से उसके हासमे को लूचा तो मेरे को खुशी उपर से जो हुआ वो सीक्रेट भी नहीं रहा क्या बुला साहब इवनिंग नियूज में सब छप भी गया है कल रेगुलर अकबारों में भी छपे का छापे तक खबर कैसे पहुँची जो हाथ सा सैंक्रों लोगों की मौजूदकी में हुआ वो लीक कर ही जाता है ठीयों वाले अपने स्चाफ का मुझ बंद रख सकते हैं मेहमानों का मुझ कैसे बंद रख सकते हैं ठीयों की क्या पुजिशन है साहब बंद है तीनों जगा से यही जवाब मिल रहा है कि वहाँ ऐसा कोई ठीया नहीं चलता था वहाँ ऐसा कोई गलाटा नहीं हुआ था लेकिन किसी को ठीयों वाली जगा पर जाने नहीं दिया जा रहा हर ठीये पर ताले पड़े हैं ठीये पर या ठीये वाली इमारत पर भी इमारत पर कैसे वहाँ और भी तो आफिस हैं और भी तो कारुबार चलते हैं उसने ऐसे गैर कानूनी थिये को चलानी के लिए किसी को जगा क्यों दी? बहुत पते की बात कही, हैरानी है कि तुम्हें सूजी, चापे वाले इस लाइन पर काम कर रहे हैं, लेकिन कोब्रा वाले तो कर भी चुके हैं. कर भी चुके हैं? मेरे पास आधिना धनेकर की ताजा तरीन और पुरानी रिपोर्ट की कौपी पहुँच चुकी है. मैंने ही बोला था सहब. इसलिए, क्या आपने देखा, रिपोर्ट में पटवर्दन और महाटिक की जुगलबंदी की बाबत कितना कुछ हैं? देखा, हैरान होते देखा, पटवर्दन करप्ट था, ये तो मेरे को मालूम था, लेकिन करप्शन के सदके, दो नंबर के धंदों का इतना व्यापक जाल उसने फैलाया हुआ था, ये मेरे को नहीं मालूम था. महाटिक उसका मुखोटा है, रिपोर्ट से जाहिर है, और महाटिक वो शक्स है, जो मेरे गोवानी दोस्त की दुर्गत की वज़ा बना था, वो इत्तिफाक ही तो इतने बड़े एक्सपोस्त की वज़ा बना, इत्तिफाक? और क्या? मुंबई की तमाम की तमाम मिडनाइट कलब्स का संचालक महाटिक नहीं है, ये इत्तिफाक ही था, कि तुम्हारे गोवानी दोस्त को उसकी कलब में ले जाया किया, किसी और ठीये पर ले जाया किया होता, तो क्यों कर पटवर्दन पर उंगली उठती? बरोबर बुला सहब सहब, कोबरा ने इन बातों के सबूत जुटाएं है, ये सब साबित किया जा सकता है, और परताल करने पर ये भी साबित किया जा सकता है, कि कोविल नाम की तमाम कंपनियों का असल मालिक पटवर्धन है, कुछ तो साबित हो भी चुका है, ऐसा क्या? तुम्हें कोबरा की नई रिपोर्ट की जो तुम्हारे कहने पर सीधे मेरे को भेश दी गई खबर नहीं है क्या सहब उनकी रिपोर्ट इंग्लिश में मेरे को ठीक से समझने में लोचा मैं बताता हूँ तुम्हें रई रिपोर्ट में क्या है वो क्या है कि आजकल कमर्शियल इमार्टों की फायर इंशॉरेंस ज़रूरी है ऐसे इंशॉरेंस पॉलिसिस में पॉलिसी लेने वाले का और बेनिफिशियर का नुकसान की भरपाई हासिल करने वाले का दोनों का नाम होता है कोब्रा वालों ने इस लाइन पर काम किया तो पाया की कोविल कमपनियों के मिलकियत ऐसी तमाम इमार्टों की इंशॉरेंस पॉलिसिस में बतोर बेनिफिशिरी बटवर्धन और महाडिक का नाम दर्च है तफ्दीश होने पर पटवर्धन के लिए इस दिलसिले की जो वो समझता है कि एक्सपोस नहीं हो सकता जवाब देही मुश्किल ही नहीं ना मुम्किन होगी मार्टिक का नाम उसके साथ तहरेरी तोर पर जुड़ा होना तो कई गड़े मुर्दे उखाट देगा यहिश तो मांगता है साथ जाने अन जाने उन लोगों के सेर पर मारने के लिए तुम्हारे हाथ में बहुत बड़ा हतोड़ा आगिया है तरीके से इस्तिमाल करना तो नहीं आगे आना साहब उसमें तो आप ही हेल्प करेंगा ना मेरे को किदर मालुम की पुलिस के बड़े अफसर पर कैसे कारेवाही होती है होती भी है या नहीं तुम्हारा ये काम मेरे जर्ये नहीं हो सकता जीते क्या बोला साहब भाई मैं प्राइविट डिटेक्टिव हूँ, पीडी का धंदा पुलिस के नजरे इनायत के बिना नहीं चल सकता, उनकी मुखालफत से नहीं चल सकता, पटवर्दन मेरे खिलाफ हो गया, तो मेरे को बरबाद कर देगा, इतना ही करे तो गनीमत है, वो तो मेरी लाश का पता नहीं लगने देगा, तुम पुलिस से चुप सकते हो, चाहो तो अपना वजूद खत्म कर सकते हो, मैं फैमली मैन हूँ, रेजिस्टर्ट पीडी हूँ, मैं नहीं चुप सकता, आप तो सहब दिल तोड़ रेला है, ऐसी कोई बात नहीं, एक रास्ता बंद होने का मतलब ये नहीं होता, कि सारे के सारे रास्ते बंद है, एक रास्ता बंद होता है, तो हमेशा कोई न कोई दूसरा रास्ता खुला होता है, जो कई बार पहले रास्ते से कहीं बहतर होता है, बोले तो, मीडिया, मीडिया है वो रास्ता, वो पावर्फुल जरिया, जो रावण मार सकता जीत सिंग खामोश रहा, एक्सप्रेस का जालानी मेरा दोस्त है, तुम्हारा तरफदार है, तुम्हारी खातिर मैं उससे बात करने को तयार हूँ, अच्छा, देखो, पुलिस के तंतर जाल में DCP बड़ी हस्ती होता है, पुलिस के महकमे में ये गलत, नाचाइस, दस्तूर आधिकाल से स्थापित है, कि वो एक दूसरे को प्रोटेक्ट करते हैं, मामुली कॉंस्चेबल की तरफ, उंगली उठे तो महकमे की चवी खराब होने का, रोना रोने लगते हैं, और उसको प्रोटेक्ट करने में, उसके खिलाफ के इसको वाटर डाउन करने में चुट जा पुलिस वालों के खिलाफ केस नहीं बनते क्या सहब? वरना लगने का कोई मतलब ही नहीं, हम्, मिसाल के तोर पर DCP ब्रधान को याद कर लो, जो की केकी मिस्तुरी के कतल के कवर अप में पूरी तरह से शरीक था, लेकिन कतल का भांडा फोर होने के बाद भी क्या हुआ? और उकी लंबी सजाएं हुई, उसका खाली ट्रांसफर हुआ, इंस्पेक्टर गोविलकर के थर्ड डिग्री ट्रीटमेंट के तुम खुद शिकार थे, तुम्हें लॉक अप में बन करके मार मार के भूसा भर दिया, उसका जल्म मानवा धिकार आयोग की जानकारी में आया नई दिल्ली तक उसकी गूंच पहुँची, वहां से खुद कमिशनर के नाम फर्रा आया, गोविलकर का क्या हुआ, उसकी नौकरी गई क्या, वो सस्पेंड हुआ क्या, तार देर थाने से ट्रांसफर तक नहीं हुई उसकी, खाली ये हिदायत मिली कि वो तुम्हारे पर औ और जुर्म ना ढटाए, क्या ना करें? और जुर्म ना ढटाए सहब, हाँ, और जुर्म ना ढटाए, और पर जोर है मेरा, यानि कि हिदायत देने वाला कबूल करता था, कि वो पहले तुम्हारे पर जुर्म ढटाता था, फिर भी कोई एक्शन नहीं, क्यूंकि पुलिस इ होगा ना, मेडिया के जरीय होगा, मेडिया में कोई बात तोल पकड़ती है, तो उसको दबाना मुश्किल होता है एक्स्प्रेस बड़ा अकबार है नेशनल डेली है किसी मुद्दे को लेकर वो आवाज उठाता है तो उसको दबाना नजर अंदास करना मुश्किल होता है क्या उठाएगा जालानी से बात करेंगे ना पहले भी तो उठाई थी खुद चीफ एडिटर शिवा रामन ने पुलिस को मूच के बात से पकड़ कर जिन जोड़ा था एक्स्प्रेस की वो सूर्खी याद करो पुलिस की मिली भगत से एक बे गुना का खून रक्षक की भग्षक बने वाक्य के असल चश्मदीद गवा ने शड्यंत्र का पर्दा फाश किया कमिशनर हिल गया था तडब गया था नतीश्तन खुद उसे तमाम जिम्मेदार पुलिसियों की और दूसरे लोगों की खबर लेनी पड़ी थी हाँ बरोबर बुला सहप तभी तो कहते हैं कि खींचो ना कमानों को ना तलवार निकालो जब तोप मुकाबिल हो अकबार निकालो ऐसा क्या हाँ कोबरा की ये इंशुरेंस वाली खोज बहुत बड़ी है एक बार इसको हवल लगने दो देखना ये कैसे पटवर्थन के गले की हड़ी बनती है उसने महाडिक को अपने और अपने काले धंदे के बीच परदे के तौर पर खड़ा किया था अब वही परता उ जो पहले उसकी पूंजी था अब जिमेदारी बन जाएगा मुसीबत बन जाएगा पंड सब तभी तो होगा सहब जब जालानी सहब कुछ करेगा कोई बड़ा कदम उठाएगा वो जरूर कुछ करेगा वो बहुत बड़ा कदम उठाएगा उसे अभी तक किस बात का का ताप है कि वो बड़ा बटाटा की जान की धमकी में आ गया और अपनी दुम टांगों में दबा कर बैट गया अपने दामन पर लगे बुजदली के उस दाग को वो धो चुका है लेकिन प्राश्चित का ये एक और मौका वो नहीं छोड़ने वाला बड़िया सहब अभी कि थोड़ा टेम बाद आपकी पटवर्धन के साथ मीटिंग फिक्स है कोब्रा की रिपोर्ट में जो धमाके दार बाते दर्श है आप उनकी बापत उसको बोलोगे क्या क्या तुम चाहते हो मैं बोलूं साहब साफ नहीं तो इशारा करना इतना इशारा तो करना कि अब महा जताना महाडिक की मौत का फर्मान जारी करना होगा होगा तो होगा साहब कोब्रा की ये रिपोर्ट और कुछ हो नहों महाडिक का तो डेथ वारिंट है मेरे को क्या वांदा है साहब है ना वांदा पटवर्धन ने अगर महाडिक का काम कर दिया तो समझो वो सेड़ी तो गई जो उस तक पहुँशने का जरिया है जीत सिंग ने उस बात पर विचार किया सहब फिर बोला वो पहले मेरे पीछे पड़ेगा महा डिक टपक गया तो ये उसको बहुत बड़ा नुकसान होगा वो आकरी दम तक उस नुकसान से बशने की कोशिश करेगा इसलिए पहले त ये तो तुम्हारे लिए बुरी खबर है कोई वांदा नहीं सहब है भी तो मेरे को बुरी खबरों की आदत है सहब आपको उसको ये जोड़ दे के बोलने का है कि मेरे खत्म होने से ये कहानी नहीं खत्म होने वाली इस कहानी को खत्म करने के वास्ते उसको कोब्रा की सारी और्गनाइजेशन को खत्म करना होगा और वो तमाम गल्तियां दुरुस करना होगा जिनकी वज़ा से उसकी कमजोरी उसकी दुखती रख कोब्रा की पकड़ में आई ऐसा वो कर भी लेगा तो ये सब होते होते होगा उतने में तो उसके खिलाफ कुछ का कुछ हो जाएगा क्या कहना चाहते हो आप उसको बोलो सहा कि अगर मेरे को रोमेला जठार को डिमपल मोदी को कुछ हुआ तो सारी जानकारी सारे अकबारों के पास पुलिस कमिश्टर के पास सी बी आई के पास एंटी करप्शन के महकमे के पास यहां तक की चीफ मिनिस्टर के पास आई की उसको पिरेशर के साथ बोलो कि मैं बरोबर ऐसा इंतिजाम करके रखा क्या तुम ये बलफ खेलना चाहते हो बोले तो हाँ नहीं चलत तो तो देखेंगा सहप उसको ये यकीन कैसे आईगा कि तुम्हारी हर बात मान जाने के बावजूद तुम रिपोर्ट उन ये भी बात है जीत सिंग बढ़ बढ़ाया तो ना तुम्हारा पीछा चूटेगा ना रोमेला जठार का पीछा चूटेगा और ना डिम्पल मोती आजाद होगी ऐसा तो नहीं होना चाहिए सहप तुम डिम्पल की आजादी हर हाल में चाहते हो ना हाँ वो खाम का मुसीब और एक बड़ी जान पर आ बनी सांसत मोल ले ली हमारे यहां इसको होम करते हाथ जलना कहते हैं सहप उसको आजाद तो मेरे को हर हाल में मानता है क्या करोगे आई मिन मैं एका एक ना लौट आया होता तो क्या करते किया ना क्या महडिक से मीटिंग फिक्स की आज रात दस ब डिक्क को डिम्पल मोधी के साथ पोहुंशने का और मेरे को उसकी बाई रूमेला जठार के साथ पोहुंशने का उधर अदला बदली का पिरोग्राम, डिम्पल मेरे हवाले, रूमेला महा डिक्क के हवाले असल में डबल डबल क्रॉस दोनों की एक दूसरे को धोका देने की कोशिश बरोबर समझा साहब यही चोने का मेरे को उस पर कोई भरोसा नहीं और उसको तुम्हारे पर हाँ ये तो एक बड़े खूनी खेल का सिनेरियो है कौन जिन्दा बचेगा देखेंगा साहब जीत सिंग मैं मानता हूँ कि तुम्हारे में होसला है सिर्धर की बाजी खेलने का जजबा है मुझे तुमारी तब की सूरत नहीं बूलती जबकि तुम गोद में टाइम बम लिये बैठे थे ना ही तब की जब तुम को लाबा में तुलसी चैंबर की लिफ्ट में नोटों को खुद आग लगा कर बनाई अपनी चिता की आग में जल रहे थे लेकिन आत्म घात का जिग्रा होना दिलेरी नहीं कहलाता कहने का मतलब है कि तुम्हारी दिलेरी तुम्हारा खौसला तुम्हारा जिग्रा मुझे महडिक जैसे घुटे हुए मवाली का मुकाबला करने के लिए काफी नहीं दिखाई देता तुम दोनों लड़कियों के साथ सलामत वहां से निकल पाओगे ये एक सपना है जो तुम देख रहे हो फिर ये भी तुम्हारी खाम खयाली है कि तुम चार ही जने उस मीटिंग में मौझूद होगे ये नहीं हो सकता कि पटवर्दन को उस मीटिंग की खबर नहीं ये नहीं हो सकता तो ये तो हो ही नहीं सकता कि खूफियों तोर पर अपने आदमी वो वहां ना तैनात करे इधर इच खत्म कर दो सहब और कोब्रा की रिपोर्ट की एक कॉपी पटवर्दन की गोद में डाल दो और उसे वो बोल दो जो मैंने बोलने को बोला आगे जो होता है होने दो क्या ये तुम्हारा पक्का इरादा है हाँ ये मेरा पक्का इरादा है कि मैं उन दोनों औरतों को कोई नुकसान नहीं पहुंचने दूँगा, बले ही मेरी जान चली जाए, हम, साहप, नर्सिंग होम में जब मैं जला बुना पड़ा था, तो आप क्या बोला मेरे को, आप बोला, लाग जोहर हो आदमी में, मगर आदमियत नहीं तो कुछ भी नहीं अभी मैं कोई आदमियत वाला काम करेगा, तो आदमी कहलाएगा ना, मर कर ही सही, आदमी तो कहलाएगा ना, आप या कोई ये, तो नहीं बोलेगा की, हरकाया कुटा था, मर गया, मोरी का कीड़ा था, फलिट मार दिया, नौलानी ने गहरी सांस ली, ठीक है, फिर बोला, ज स्पेंस मेरे को बराबर रहेगा, कि ऐसा करके मैंने तुम्हारा नफ़ा किया या नुकसान किया, ठैंक्यू बोलता है सहब, मीटिंग प्लेस पर होटल आउकलेंड के गेड, कोब्रा के आदमियों की मौजूदकी के बारे में क्या सोचा है, सोचा है पर नहीं मांगता, क्य चुपी नहीं रहेगी, महडिक को करार तोड़ने का बहाना मिल जाएका, मेरे बारे में क्या कहते हो, मैं चुपचा वहां पहुंच सकता हूँ, नहीं मांगता सहब, आप पहले ही मेरे वास्ते बहुत कुछ किया, अभी पटवर्दन को ये रिपोर्ट पहुंचा के बड़ प्लानी कलाई घड़ी पर निगार डालता बोला, होटल बैल मोन जुहु तारा रोड, रूम नमबर 302, मेरे आगे मिटिंग ट्रक टाइम हो गया, चलता हूँ, सहमती में सिर हिलाता जेत सिंग उठ खड़ा हुआ, मिडोस में नवलानी ने डीसीपी पटवर्दन को एक तन ने बैट गया, लेट आए हो, पटवर्दन भाव ही इन स्वर में बोला, हाँ, सॉरी, लेकिन सर्फ पांच मिनट, सॉरी अगेन, कॉफी, नहीं, कुछ और, नहीं, तो फिर सीधे मतलब की बात हो जाए, जरूर, सुनिये, मेरे को नहीं मालूम बदरीनाथ, जीत सिंग, उर्फ जीत सिंग कहा है, दो-दो नाम रखना इल्लीगल है, खाम खयाली है आपकी, शरार्ती इरादों की चुगली है, आप तो मतलब की बात करना चाहते थे, पटवर्दन हड बढ़ाया, उसने घोर कर नवलानी की तरफ देखा, नवलानी विचलित नहीं हुआ, आगे बढ़ो, पटवर्दन बोला, तो तुम्हें उस शक्स के पते ठिकाने की कोई खबर नहीं क्या? हाँ, लेकिन उसके इरादों की खबर है, क्या है उसके इरादे? वो उससे उजागर होंगे, नवलानी ने कोब्रा की कॉपी उसके सामने रखी, ये उस जानकारी की कॉपी है, जो उसने आपके और गनेश महाडिक नाम के किसी शक्स के बारे में कलेक्ट की है, आप तो इस नाम के किसी शक्स से वाकिफ नहीं होंगे, आगे बढ़ो, मैंने ये रिपोर्ट नहीं पड़ी, लेकिन मुझे बताया गया है कि ये आपके और इस गनेश महाडिक के गहरे संबंग स्थापित करती है, और ये आपके लिए सौरी, एंबरस्मेंट की बात साबित हो सकती है, पटवर्दन ने तब भी सामने पड़े कागजात की तरफात नहीं बढ़ाया, कल शहर की सावधानी से एक-एक शब तोलता नवलानी आगे बढ़ा, तीन ऐसी जगों पर गलाटा हुआ, जो कि मिडनाइट कलब्स कहलाती है, जो शराब, ड्रग्स और जुए के गैर कानून अड़े हैं, और जो आपकी मिलकियत बताए जाते हैं, कल के वाक्यात की वज़ा से उन ठीयों की परताल होना लाजमी है, जो कि एकसाइस का महकमा करेगा, नार्कॉटिक्स कंट्रोल ब्यूरो करेगा, माहनगर पाली का करेगी, फायर डिपार्टमेंट करेगा, और पुलिस तो करेगी ही करेगी, सबकी कोशिश और निमार्तों के मालिकान को ट्रेस करने की होगी, जिनके परिसर में वो गेर कानूनी ठीये चलते थे, और जिन में हुआ पिछली रात का गलाटा, इलाके की सेफटी, सिक्यॉरिटी के लिए खत्रा बना, उन सबकी परताल का निशाना गनेश महाटिक होगा, जिसे ना ट्रेस किया जा सका, तो मेरा क्लाइंट हर महक में को उसकी बाबत टिब देगा। अपने कतन का प्रभाव देखने के लिए नवलानी एक शन को ठिटका, लेकिन उसे ना उमिद होना पड़ा। क्लाइंट चाहता है कि आप अपनी उस प्रॉब्लम का हल खुद निकालें और गैरंटी करें कि उस हल की लपेट में डिम्पल मोधी और रोमेला जठार नहीं आएंगी। अगर उन दोनों के साथ या मेरे क्लाइंट के साथ कोई अन होनी हुई, तो आपके सामने पड़े का के पास और नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के पास पहुँँ जाएगी। तब पटवर्दन तनी खिला। नवलानी वो बोला, सर, तुम दोस्तों की दुश्मन हो। गुरुवर्ण शाम को आपके दौलत खाने का फेरा लगने तक तो दोस्ती था, वहाँ जो बात मैंने स्ट्रिक्ट कॉन्फिडेंस में कही, मेरे पेट फेरते ही उसे आपने आगे अपने जमूरे सब इंस्पेक्टर अर्विन पावले को ना सरका दिया होता, पावले ने आगे गोड बोले ब्रदर्स को और उन्होंने आगे किसी और को खबरदार ना कर दिया होता, तो दोस्ती रहता, आइसी, तो इसे लिए उस ट्रेट ड्योग जीत सिंग की तलाश में मेरी मदद करने की चखा, तुम उसकी ब्लैक मेल की धमकी और जूट का पुलंदा मुझे थमाने आई हो, मैं वो जानकारी आपके पास पहुंचाने आया हूँ सर, जो मेरा क्लाइंट आपके साथ शियर करना चाहता है, उस बाबत आगे कुछ करना ना करना आपकी मर्जी पर मुनहसर है, वैसे समझदारी का कदम यही होगा, कि आप मेरे क्लाइंट का पीछा छोड दे, तभी और सिर्फ तभी ये जानकारी सीक्रिट रह पाएगी, ये राए मुझे एक दो टके का पीडी दे रहा है, जो अपने धंदे में टिके रहने के लिए पुलिस के महक में का रहमो करम का मौताज है, मैंने आपकी बात का बुरा नहीं माना सर, आपने सवाल पूछा है, तो जवाब है, जी हाँ, ये राए आपको दो टके का पीडी दे रहा है, जो अपने धंदे में टिके रहने के लिए पुलिस के महक में के रहमो करम का मौताज है, तुम समझते हो, तुम मुझे धंका सकते हो, डरा सकते हो, समझा सकता हूँ, कि यही राए माकूल है, और अमल करने के लायक है क्यूं है क्यूंकि तुम उस मोरी के केड़े के सगे हो और अपने दोस के दुश्मन हो लेकिन घबराओ नहीं जल्दी ही तुम्हें दरिया में रहके मगर से बैर करने का मज़ा चखने को मिलेगा क्या करोगे बर्बाद कर दूँगा फोर दूँगा खुद आबाद रहोगे तभी तो खुद साबुद बचोगे तभी तो नवलानी उट खड़ा हुआ मैं जा रहा हूँ पीछे बैठे सोचना की मिड नाइट क्लब से तुम्हारा रिष्टा जुड़ते ही तुम्हारा क्या हाल होगा और जहां तक दर्या में रहके मगर से बैर करने का सवाल है तो अर्ज है कि दर्या में तुम अकेले मगर नहीं हो और सबसे मेरी दुश्मनी नहीं है तुम मेरे साथ जाती अदावत के तहट मेरे पीछे पड़ोगे तो अपना वक्त जाया करोगे और अपनी उमीद से कहीं पहले सर्वनाश का मूँ देखोगे तुम्हारे पास वक्त कम है तुम्हारे बुरे वक्त के सुई तुम्हारे निश्चित अंजाम की तरफ सरक रही है तुम्हारे कुछ बच जाए नमस्ते जीद सिंग रोमेला के साथ होटल आकलेंड और आगे ग्रीन रूम बार पहुँचा दोनों उस वक्त काले सूट पहने थे और अपने बदले हेर स्ट्राई और बालों की भूरी रंगत की वज़ा से उस पुशाक में रोमेला बिलकुल नहीं पहचानी जा रही थी एक स्ट्रीवार्ट ने मुस्कुरा कर सिर नवा कर उनका स्वागत किया जीद सिंग के निगा पैन होती हुई हर तरफ फिरी उसने नोट किया कि वहाँ तीन दिशाओं के करीब तीन प्रवेश्दवार्ट थे जिनके करीब दो दो व्यक्ति मौजूद थे जिनके जूते ही फिर चुगली कर रहे थे कि वो पुलिसिये थे दूसरे बाई और वाले वो व्यक्तियों में से एक पावले था जो बेवर्दी था लेकिन उसके अदगंजे सिर्ग की वज़ा से जीट सिंग ने उसे तुरंग पहचाना बार के सारे स्चोल ग्राको द्वारा इस्तिमाल हो रहे थे लेकिन हॉल में बिच्छी मेजों में से कुछ खाली थी स्टीवर्ड ऐसी एक खाली मेज पर उने छोड़ कर गया इतने लोगों के करीब जीट सिंग अकेला था और ड्रामे के एहम तरीन किर्दार ने गनेश महाडिक ने अभी नमूदार होना था एक वेटर उनके करीब पहुंचा मेरे लिए विस्की जीट सिंग बोला और मेडम के लिए वर्जिन मेरी रोमेला जल्दी से बोली जीट सिंग उसकी उस कुर्बानी से प्रभावित हुआ वो ना होटल से पी के आई थी और अबना वहाँ पीने की तलब गाट थी मेडम के लिए Virgin Mary उसने order में संशोधन किया और मेरे लिए औरेंग जूस फिलहाल पैक के बारे में बात में बोलेंगे येस सर वेटर चला किया थोड़ी देर बाद वो order के साथ लोटा और दोनों को सर्फ करके चला किया चीर्स रोमेला जबरन मुस्कुराती बोली जीत सिंग ने भी चीर्स बोला और उसके गिलास से गिलास टकराया वो तो कहीं दिखाई नहीं दे रहा रोमेला बोली आज आएगा तब ही शैतान को याद करो और शैतान हासित की तरह बार के मिडल डोर से महाडिक भीतर दाखिल हुआ उसने एक बार हॉल में निगा दोडाई और फिर लंबे डग भरता उनकी टेबल पर पहुँचा खूब सजा धजा सम्भांत लगने की भरपूर कोशिश करता वो उन दोनों के सामने एक चेर पर बैट गया वेटर के जगा स्टी वोर्ड लपकता हुआ उसके करीब पहुचा उसने महाडिक का अभिवादन किया और बोला यो ओर्डर सर भई वोट का तुम्हें पीता नहीं महाडिक बोला मेरे लिए वही विस्की लाओ जो साहब पी रहे हैं औरेंज जूस में साहब तो प्लेन औरेंज जूस ले रहे हैं सर स्टीव और अधब से बोला अरे ऐसा लेकिन मैडम तो बलडी मेरी वर्जिन सर वर्जिन मेरी कमाल है महाडिक को वो बात इतनी नामुम्किन लगी कि उसने रोमेला का गिलास उठा कर नाक के पास ले जाकर सुँगा इसमें तो सच में वोटका नहीं है वो बोला मूँ खोल रोमेला ने मू नहीं खोला तो उसने उसकी ठोड़ी पकर कर जबरन उसे खोला और करीब अपनी नाक लेकर गया रोमेला ने उसका हाथ परे जटका कमाल है महाडिक बोला मेरे लिए भी औरेंज जूस ही लाओ भाई स्टीवोट चला किया एक वेटर महाडिक को औरेंज जूस सर्फ कर गया महाडिक फिर रोमेला की तरफ आकर्शित हुआ कैसी है वो बोला ठीक बालों का क्या किया मैंने तो पहचाना ही नहीं तेरे को फिर ये सोच के समझा कि तू ही थी क्योंकि इसके साथ तेरे को ही आने का था रोमेला खामोश रही सुदर कैसे गई सौबत से क्या किसकी सौबत ने किस पर असर किया तूने इसे सुधारा या इसने तेरे को वो फिर भी खामोश रही बहरहाल मेरे को खुशी कि बेवडी सुधर गई अगर जीत सिंग शुश्क स्वन में बोला दुआ सलाम फिनिश हो गया हो तो मैं कुछ बोले क्या महाडिक ने यूँ उसकी तरफ गर्दन फिराई जैसे उस पर एहसान कर रहा हो रोमेला इधर है डिम्पल किधर है क्या बोला डिम्पल किधर है कान में कोई लोचा है क्या वो अभी नहीं आई वो मेरे को दिखाई देला है तो हमारे में क्या सेटल हुआ था दिखाओ क्या स्टैम पेपर जिस पर सेटलमेंट दर्च है महाडिक, अगर जोक मारा तो गल्ती की, सीरियस है तो मेरे को अभी का अभी डिमपल इधर माँगता है ओर्डर देता है क्या? रिक्वेस्ट करता है, फर्यात करता है, नक्य करने का है तो जाता है वो उठखड़ा हुआ, किसी ने मेरे को रोकने की कोशिश की तो जो भीडू सबसे पहले जान से जाएगा वो महाडिक तू होगा उसकी देखा देखे रोमेला भी उठकर खड़ी हो गई हूल देता है क्या महाडिक आंके निकालता बूला हाँ देता है ना महाडिक एक शन खामोश रहा फिर एका एक ठठाक कर हसा अरे बैट वो उसे बाँ पकड़ कर जबरन वापिस बिठाता बोला तू भी बैट दोनों वापिस बैट गए भाव नहीं खाने का भीडू महाडिक बोला भाव नहीं खाने का तेरे को भी मसकरी नहीं मारने का जीट सिंग बड़े जब्द के साथ बोला बरोबर बोला नहीं मारने का मिस्चेक हुआ सौरी बोलता है अभी खुश जीट सिंग खामोश रहा महाडिक ने सेर उठाकर बाइन दर्वाजे की तरफ कहीं इशारा किया सब इंस्पेक्टर अर्विन पावले और उसका जोड़ीदार उनकी तरफ बढ़े दोनों करीब पहुँचे पावले की मार्डिक से निगा मिली तो मार्डिक ने उसे आँखों आँखों में कुछ समचाया पावले ने सहमती में सिर हिलाया और फिर जीट सिंग की तरफ घूमा हलो वो मुस्कुराता हुआ बोला हाँ का हे अरे बोला ना बढ़िया करके मिलना मानता है गले लगेगा क्या हाँ यहीच बात है ठीक है, जीत सिंग उट खड़ा हुआ, पावले उसका जिस्म टटोलने लगा जीत सिंग को उस बात की पूरी-पूरी उमेद थी, अल्बता हैरानी थी, वो नौबत इतनी देर बाद आई थी इसी वज़ा से वो कोई हत्यार साथ नहीं लाया था सिवाई पीट पीछे, गर्दन के नीचे टेप हुए शीशम के डंडे के, उसकी अपेक्षा नुसार, जिसकी खबर पावले को नहीं हुई थी पिशली बार, तलाशी लेता पावले धीरे से बोला, पैरामाउंट में मेरे को गन की बाबत कोई नहीं बोला, वर्ना वर्ना क्या, जीत सिंग बोला, तू इधर ना होता, तो किधर होता, सोच, जीत सिंग खामोश रहा पावले परे हट गया, और महाडिक की तरफ गूमा, दोनों में फिर कोई खामोश मंत्र ना हुई, जिसके समापन पर पावले चुप चाब वापिस अपनी जगा पर, बाइन दर्वाजे के करीब चला गया, और उसका जोडीदार पुलिसिया, सामने दर्वाजे से बाहर न और बाइन दर्वाजे पर सब इंस्पेक्टर पावले की और बढ़ चला, जीत सिंग, जीत सिंग के स्थिर निका, डिम्पल पर टी की, डिम्पल के खुप सूरत चेहरे पर मुर्दनी चाई हुई थी, उसकी बाइन बां स्लिंग में थी, उससे एक कदम पीछे चलता पठा खाम खा, पूरी बेशर्मी से दांत निकाल रहा था, और यूँ फैल रहा था, जैसे अकेला ही सबसे निपट लेगा, दोनों मेजों के बेच से चलते, उनकी मेज पर पहुँचे, डिम्पल उस हाल में भी इतनी हसीन लग रही थी, कि हॉल में बैठे तक्रीबन लोगों की निकाहें, उसे निहार रही थी, उस माहौल में सदा आरवाडे ने भीतर कदम रखा, और बार पर जाकर उसी क्षन, खाली हुए एक स्चूल पर बैठ गया, बैठ, महाडिक स्वर में मिठास खोलता, डिम्पल से बोला, बस अब थोड़ी देर के जहमत है, डिम्पल टेबल की चौथी कुरसी पर बैठ गई, उदर दर्वाजे के पास जाके बैठ, महाडिक स्वर में पठान से बोला, मांता होईगा, तो बोलेंगा, सहमती में सेर हिलाता, वो वहां से रुकसत हो गया, तो ठीक है ना, जीत सिंग ने डिम्पल से पूछा, नहीं, डिम्पल कातर भा में जाने का, मेरे को अफसोस तेरे साथ पंगा हुआ, जो हुआ सो हुआ, अभी इधर से जाने का, बैचारी ने साथ ऐसे पेशाने था, रुमेला गुसे से बोली, अरे, महाडिक ने नकली हैरानी जदाई, मैं तो समझा कि वोट का बंद तो बोलती बंद, बैचारी के ऐसे पेशाना था क्या, मैंने कुछ नहीं किया, जो किया उस भीडू ने किया, जो अभी इधर से गया, और उसने भी क्या किया, एक उंगली ही तो तो तोड़ी, वो भी सबसे चोटी, वो भी बाई हाथ की, मैं कुछ किया होता, तो कुछ चौड तोड़ता, तेरे को तो मा अभी रोमेला ने आश्वासन पून धंग से उसका हाथ दबाया अभी नहीं अभी महाटिक सक्ती से बोला अभी मेरे को इस भीडू से बात करने का जब तक बात फिनिश नहीं हो जाता किसी को किधर नहीं जाने का सबको इधर इस ठहरने का थोड़ी देर जेद सिंग हाथ बढ़ा कर डिम्पल का तंद्रोस्त हाथ थप थपाता बोला बस थोड़ी देर ऐसा क्या महाटिक बोला तुमारे को मेरे से बात करने का मैं इधर है ना बोले तो इन दोनों को जाने दो मेरे को अपनी छोकरी से रोमेला से भी तो बात करने का ये इधर से नक्की किया तो बात में मैं इसको किदर ढून लेगा तुम्हें क्या प्राब्लम है रोमेला विश्वरे स्वर में बोली तुम तो मेरे को किदर से भी ढून सकता है मेरी फैमली को ढून लिया मेरे को ढूनने में किधर प्रॉब्लम महाडिक ने खा जाने वाली निगाहों से उसकी तरफ देखा मैं जा रही हूँ और डिम्पल को साथ लेके जा रही हूँ बरोबर बोली तू साली बेवडी किधर से भी ढून लेगा तेरे को अभी जा निकल ले और खुश हो ले मेरे को मालूम तेरे को किधर होना बाद में मिलता है और तेरा वो हाल करता है कि तू उस दिन को याद करके रोईगी तड़पेगी रहम की भीक मांगेगी जब तूने मेरे से बाहर जाने की हिम्मत की और मेरे साथ पंगा किया अभी जा किधर भी पहुँच और उधर इंतिजार कर मेरा रोमेला ने जेत सिंग की तरफ देखा तुम दोनों जाओ जेत सिंग बोला दोनों उट खड़ी हुई रोमेला ने डिम्पल की मां थामी और उसे बाहर को ले चली वो दोनों उस दर्वाजे की और बढ़ रही थी जिस पर पठान खड़ा था पठान पर निगाव पढ़ते ही डिम्पल अपने आप में सिकुट गई न जाने क्यूं उसे लग रहा था कि बेरैमे से उसकी उंगली तोड़ने वाला वो राक्षस बाज की तरह उसे दबोश लेका जीत सिंग ने एक सावधान निगा बार की तरफ डाली तो पाया आरवाडे अभी वही था वो बार मैन को ड्रिंक की पेमेंट दे रहा था जबकि उसे लड़कियों से आगे उनसे पहले दर्वासे पर होना चाहिए था दोनों तब आधे रास्ते में थी रोमेला जीत सिंग उठा और उच स्वन में बोला दोनों ठिटकी गूमी वापिस बैट माडिक फुंकारा वरना इधर इश मरा पड़ा होगा रोमेला को हाथ से इशारा करता जीत सिंग बैट गया रोमेला टेबल पर वापिस लोटी सोचा तुम्हारे पास टैक्सी के वास्ते भाड़ा नहीं होईगा जीत सिंग ने जेब से पांच पांच सो के दो नोट निकाले ये पकड़ो रोमेला के चेहरे पर उल्चन के भाफ आए हिच किचाते हुए उसने नोट थामे तब तक आरवाडे बार पर से हट चुका था अभी गुड नाइट बोलता है गुड नाइट रोमेला वापिस लोट पड़ी जेत सिंग खामोशी से उन्हें जाता देखता रहा रोमेला ने डिमपल के करीब जाकर फिर उसकी बार धामी और उसके साथ आगे बढ़ चली दर्वासा पार करके उन्होंने आगे की उन सेडियों पर कदम डाला जिनके सेरे पर निकास द्वार था तो पठान उनके पीछे हो लिया उनके उस दर्वासे से बाहर कदम रखते ही वो लपकर उनके करीब पहुंचा और उसने पीछे से दोनों की एक-एक बाँ अपनी मस्बूत पकड में जकड ली आगे सड़क पर महाडिक का ड्राइवर पांडू रंग उनकी होड़ा अकॉर्ट के साथ खड़ा था करीब ही पटवर्दन के दो पुलिसिये खड़े थे लड़कियों को जबरन अपने सामने धकेल था पठान कार के करीब पहुंचा तो पांडू रंग ने ततपरता से उसका पीछे का दर्वासा खोल दिया पठान उन्हें जबरन भीतर धकेलने लगा डिम्पल ने अपने अच्छे हाथ के नाखुन उसकी बांग थामे उसके हाथ में धसा दिये रोमेला कटकनी बिल्ली की तरहा बंदन मुक्त होने को तडपने लगी कोई गलाटा नहीं पठान हिंसक भाव से बुला सलाबाजू उखाट देंगा पुलिसी उसकी मदद करने को पहुँच गए अब तीन जने लड़कियों को घेरे थे जबकि आरवाडे ने उन पर आक्रमन कर दिया उसने एक पुलिसीये को धराशाई किया पठान के धोबडे पर कोहनी चलाई तो रोमेला बंदन मुक थोने में सफल हो गई उसने डिमपल की बाँ थाम कर पूरी शक्ती से खीची ताकि पठान की पकड़ उस पर से छूट पाती लेकिन काम्याप नहीं हो सकी दूसरा पुलिसीया आरवाडे तक पोहंच नहीं बना पा रहा था क्यूंकि उसका धराशाई जोडी दार और पठान का विशाल शरीर रास्ते में आ रहा था आरवाडे ने धराशाई पुलिसीया को एक ठोकर जमाई और पठान की चाती पर प्रचन घूसा रसीद किया जिसने डिम्पल पर से उसकी पकड धीली कर दी और डिम्पल बाँ जटक कर आजाद हो गई धराशाई पुलिसीया उचल कर खड़ा हुआ अब उसके हाथ में एक डंडा दिखाई दे रहा था एका एक उस हाता पाई में पांडू रंग भी कूत पड़ा उसने रोमेला को पीछे से पकड़ने की कोशिश की रोमेला ने तडप कर अपने हाथ पाउं सब चलाई साले हलकट वो फुंकारी तेरी ये मजाल मेरे को हाथ लगाता है खून पे जाऊंगी पांडू रंग लड़ खड़ाता सा पीछे हटा पहला पुलिसिया अपने डंडे से आरवाड़ी की खोपड़ी को निशाना बनाने की कुशिश कर रहा था लेकिन कभी पठान तो कभी कोई और बीच में आ जाता था इसलिए काम्याप नहीं हो पा रहा था नाहीं उनमें से कोई लड़कियों को रोप पा रहा था जो की अब होड़ा अकॉर्ड की परली तरफ पहँच कर सड़क पर दोडने लगी थी एक एक टैलीफोन के महक में की एक वैन वहाँ प्रकट हुई और ब्रेकों की भिशन चर चराहट के साथ डिमपल और रोमेला के करीब रुखी वैन का स्लाइडिंग डोर खुला और उसमें से कदम ने आवास लगाई भीतर जल्दी ककक कौन डिमपल हक बकाई दोस्त बद्रीनात की तरफ जल्दी करो डिमपल वैन में सवार हो गई उसके पीछे रोमेला ऐसा करने लगी तो उसके पीछे पुलिसिया पहुँच गिया जो उसे पकड़ कर वापिस खसीटने लगा कदम ने दर्वाजे की सपोर्ट ले उसके मुँपर ठोकर जमाई रोमेला पर से उसकी पकड़ चूट गई लड़ खड़ाता अपने को संतूलित करने की कोशिश करता वो दो कदम पीछे हटा कदम ने बाँ पकड़ कर रोमेला को वैन के भीतर खीच लिया और भडाक से उसका दर्वाजा बंद कर दिया ततकार ड्राइवर ने वैन को एक्सिलेटर दिया और उसे न्यू लिंक रोड की तरफ दोड़ा दिया उस घड़ी दो राक्षसों की तरह पठान और आरवाडी एक दूसरे से भिड़े हुए थे दूसरे पुलिसिये के हाथ में गन दिखाई देने लगी थी जिसे वो वैन की तरफ ताम रहा था इससे पहले की वो गोली चला पाता आरवाडी ने पठान को जोर से हूला नतिश्तन एक दूसरे से उलजे दो गन वाले पुलिसिये से ठकराई और तीनों सड़क पर धेर हो गए आरवाडी सबसे उपर था इसलिए ततकार सबसे पहले उठकर अपने पैरों पर खड़ा हुआ वो इस उमीद के साथ होटल के बाजू की तरफ भागा कि कोई न कोई उसके पीछे जरूर लपकेगा और उस जगह से परे किसी एक से निपटना उसके लिए आसान होगा पठान उसके पीछे लपका आरवाडे बाजू की गली में घुस गया पठान अपनी इस हार से पगलाया हुआ था कि हुक्म के मताबिक दो लड़कियों को काबू में नहीं कर पाया था वो उसके हाथ से निकल गई थी अब वो अपना गुसा उस भीडू पर जो पदा नहीं कहां से बीच में आ टपका था और अब सुनसान नी मंधेरी गली में भागा जा रहा था उतारना चाहता था बीच गली में आरवाडे एका एक रुका घूमा अब वो पीचे आते भीडू से निपट सकता था जरा करीब तो आये कमीना पठान करीब नहीं आया वो उससे परे ही ठिटक गया फिर उसके हाथ में गन प्रकट हुई गन आरवाडे बॉकलाया पठान ने गोली चलाई गोली आरवाडे की चाती से टकराई आरवाडे कई कदम पीछे को लड़ खडाया फिर धडाम से जमीन पर गिरा पठान के चेहरे पर संतोश के भाव आई टहलता सा वो आरवाडे के करीब पहुँचा उसने जुक कर उसके माथे से गन की नाल सटा दी आरवाडे ने ने रहभाव से पठान की तरफ देखा उसने यूँ जाहिर किया जैसे उसमें हिलने की भी शक्ती नहीं थी अपनी काम्याबी पर खुश होता पठान दांप निकाल कर हसा एक आएक आरवाडे ने उसकी गन वाली कलाई दोनों हातों से थाम ली और उसे पूरी शक्ती से नीजे को जटका दिया पठान का संतूलन भिगड़ गया वो भर भरा कर आरवाडे पर गिरने लगा तो आरवाडे पल्टी खा गया गन में से एक गोली निकली और गली की जमीन में धस गई पठान का शरीर आरवाडे के पहलू में जमीन से टकराया आरवाडे ने उसकी कलाई मरोडी तो गन उसके हाथ से निकल गई और उच्छल कर दोनों के पाइताने में गिरी आरवाडे ने पाउँ से गन को ठोकर मारी तो वो दूर दिवार के साथ लगे कूडे के धेर पर गिरी और अपने वजन से भीतर कहीं धस गई पठान ने किसी तरह से अपनी कलाई छुड़ाई और लड़ खडाता सा उठ कर पैरों पर खड़ा हुआ और वाडे भी लड़ खडाता सा उठा और सीधा होने की कोशिश करने लगा जेत सिंग से हासिल हुई बुलिट फुल फ्रॉफ वेस्ट ने उसकी जान बचा दी थी लेकिन गोली ऐसे वेक से आकर टकराई थी कि उसे लगा था जैसे उसकी चाती पर मूसल चला हो इसी वज़ा से वो तत्कास सीधा नहीं हो पा रहा था तन कर खड़ा नहीं हो पा रहा था पठान को जैसे अपनी एडवांटेश का आभास मिल गया था वो अभी भी दांप निकाल रहा था एका एक वो उस पर चपटा तो आर्वाडे को पता चला कि उसके हाथ में चाकू था चाकू हवा में लहराया बड़ी मुश्किल से आर्वाडे उसकी चपेट में आने से बचा उसने अपनी टांग चलाई तो जूते की ठोकर पठान के चाकू वाले हाथ से टकराई वही हाथ, पहले भी बुरी तरह से मरोडा गया था, फिर भी उसने चाकू को हाथ से नहीं निकलने दिया उसने फिर वाड़ किया, इस बार आरवाड़े ने वाड़ से बचते ही, उसकी कलाई ठाम ली पठान ने नीचे से घुटना चलाया और वाडे ने फिर भी कलाई नहीं छोड़ी उसने कलाई को जिन जोड़ा तो दोनों एक दोसरे से गुत्थम गुत्था हुए फिर धराशाई हुए अपनी लाग कोशिशों के बावजूद पठान अपनी चाकू वाली कलाई नहीं छोड़ा सका कई बार उसने आरवाडे को जमीन पर से उंचा उठा कर वापिस जमीन पर पटका जमीन हिल गई लेकिन उसकी कलाई नहीं चूटी आरवाडे ने सिर नीचा करके उसकी बैल जैसी ठोकर पठान की नाक पर जमाई ठोकर इतनी ताकतवर थी कि नाक की हट्टी चटकने की आवास आरवाडे ने साफ सुनी पठान का उसकी गर्दन से लिप्टा दूसरा हाथ अपने आप ही वहाँ से निकल गया तब आरवाडे ने बड़ी आसानी से उसे धेर कर दिया और उसकी चाकू वाली कलाई थामे थामे उसकी चाती पर चड़ गया और ताबर तोड उसकी पसलियों में गुन से जमाने लगा पठान के कसवल निकल गए चाकू पर से उसकी पकर ठीली पड़ गई और वो उसकी उंगलियों में से फिसल कर उसके पहलों में जा गिरा तब आरवारी बड़ी आसानी से चाकू उठाकर अपने काबू में कर सकता था लेकिन उसने ऐसी कोई कोशिश नहीं की उंगली तोड़ता है वो दांद भींचे फुंकारा बेबस आरत की उंगली तोड़ता है बदले में तेरा हाथ तोड़ना तो बनता है न उसने कई बार उसके दाएं हाथ को पूरी शक्ती से करी पड़े एक पत्थर पर पटका नतीशतन उसकी कलाई की दोनों हटियां तूट गई उसके मुझ से एक जिभा होते जानवर जैसी चीक निकली और फिर उसकी चेतना लुप्त हो गई हाफता हुआ आरवाडे उसकी चाती पर से उट खड़ा हुआ पीछे ग्रेन रूम बार में महाडिक ने अपने लिए विस्की मंगाई जीट सिंग ने उस बाबत कोई सवाल करने का उसने कोई तकलुफ नहीं किया जीट सिंग के गिलास में तब भी परियाब तौरिंग जूस बाकी था महाडिक ने एक हिसांस में अपना गिलास खाली किया और ततकाल दूसरों ड्रिंग का ओर्डर किया फिर बिना जीट सिंग को आफर किये उसने एक सिगरेट सुलगा लिया जीत सिंग खामोशी से वो सब नजारा करता रहा आखिरकार महड़िक उससे संबोधित हुआ बहुत पंगे लिये वो धीमे किंतों जहर से बुचे स्वर में बोला बहुत नुकसान पहुचाया मेरी माशुक वर गला ली मेरे दो टॉप के बाउसर जिन्दगी भर के लिए अपाहिच बना दिये मेरे तेन ठीये बरबाद कर दिये कैश लूट लिया बार बार हूल देकर मेरी मुच का बाल नोचने की जुर्रक की और पता नहीं क्या क्या किया क्यूं किया तेरे को मालुम है जेत सिंग शांती से बोला अभी बोल तुने मेरे पिता जैसे दोस्त का कच्रा किया उसे मौत के कगार पर लाक खड़ा किया माता फिरेला है क्या मैंने कुछ नहीं किया करवाया तो है जो हुआ तेरे इशारे पर तेरी शेय पर तेरी मर्जी से हुआ पर डिमपल पर जुल्म धाया बेगुना को अपना निशाना बनाया ताकत बताने को मेरे और रोमेला के पीछे पड़ा तू अपने आपको खुदा समझता है तू तेरे मगच में कूडा तू समझता है तू लोगों की तक्दीर लिखता है तो तेरी अकल में लोचा एक करब पुलिस वाले की ताकत को अपनी ताकत समझता है तो तू अखा इडियट आज तक कोई मेरे से ऐसी जुबार नहीं बोला अभी मैं बोला ना हम तो ये तेरा जवाब है क्या हाँ पर अभी तू भाव खाएगा साबित करके दिखाएगा कि मैं गलत मेरा ताकत बताना गलत लोगों को हूल देना गलत डी सी पी के अंडर में चलना गलत अभी समझा खुद कुछ नहीं समझा क्या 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 नहीं समझा मैं अभी तेरा क्या होगा दिखा लिया सोचेंगा अभी और कुछ पूछने का है क्या हाँ है ना तो पूछ वो भी नक्की कर मेरा जो नुकसान किया उसके भरपाई कैसे करेगा जवाब ना सुझे तो मैं सुझाता हूँ क्या सुझाता है अपनी जान से करेगा क्यूंकि और तो तेरे पास कुछ है नहीं तेरे को क्या मालूम कि मेरे पास कुछ नहीं है है ना मालूम सालत दो टके का क्रॉफ़र्ट मार्केट में अलमारी जैसे ठीये पर बैटने वाला चाबी ताले का मिस्त्री, चिंच पोकली के गटर का कीड़ा, तार देव के सेल्फ सर्विस चोर की डकैती का मुच्रिम, उचका ती जोरी तोड, जीत सिंग, जीता, अभी मैं देखता हूँ, तू क्या जीतता है और कैसे जीतता है, देखना, साला होसला बताता है मेरे को, जि धंकाएका, और मेरा इधर assembling heart fail हो जाएगा, तो मैं बोलेगा कि भेजे में कुछ है इस नहीं, heart fail जैसी आसान मौत तेरे को कौन मरने देखा, मेरे को तेरे को तड़पा तडपा कर मानने का, तो मारता क्यूं नहीं, खत्म क्यूं नहीं करता मेरे को, मच्छर मसल कर मेरे को हाथ गंदे नहीं करने का तो क्या करेगा मेरे को पटवर्दन के हवाले करेगा जिसका तू भड़वा है देखना अभी तक देखी रहा हूँ कब करेगा ये काम जीत सिंग खड़ा रहा महाटिक ने बार के तीनों दर्वाजों की तरफ निगा दोड़ाई पटवर्दन के आदमी उसे कहीं दिखाई नहीं दिये जीत सिंग अपनी कुर्सी से उठकर उसके सिर पर पहांच किया हाल में कहीं कोई हलचल नहीं हुई कब करेगा ये काम तब पहली बार महाटिक विचलित हुआ बैट जा वो खोकले स्वर में बोला काहे जीत सिंग बोला सवाल तो खत्म हो गए तू यहां से नहीं जा सकता कौन रोकने का तू महाटिक ने उत्तर नहीं दिया उसने फिर हाल में निगा दोड़ाई बेड़ो तू मर चुका है खाली धेर होने में टैम है महाटिक हैरान था परिशान था कि जीत सिंग उठकर खड़ा हो गया था उसके सिर पर आन खड़ा हुआ था फिर भी वो पटवर्दन के आदमियों का निशाना क्यों नहीं था अब तक तो सब को जीत सिंग के सिर पर सवार होना चाहिए था उसका हाथ धीरे से अपने कोट की दाई जेब की तरफ सरका जीत सिंग ने बिजली की फूर्ती से उसका हाथ परे जटका और खुद उसकी जेब में हाथ डाला उसने हाथ बाहर निकाला तो उसमें एक आटोमेटिक रिवाल्वर थी खिलोना से खेलता है वो बोला क्या यहिश तेरी ताकत है वापिस कर नहीं करेगा तो क्या करेंगा रोएंगा क्या ममी को बुलाएंगा शिकायत करेंगा जीते ने खिलोना चीन लिया वो खामोश हो गया उसकी पसलियों में कोई सक्चीज चुब रही थी उसने सेर उठा कर देखा तो किशोर गोड बोले को पहलू में खड़े पाया जो हाथ में थमी गन की नाल उसकी पसलियों से सटाई था ये पबलिक प्लेस वो धेरे से बोला इधर गलाटा नहीं करने का जीत सिंग खामोश रहा उसने गर्दन घुमाई तो दूसरे पहलू में दूसरे भाई मदुर गोड बोले को मौचूद पाया उसकी नाक पर चड़ा सर्जिकल टेप बता रहा था कि नाक अभी तक जुड़ी नहीं थी उसके हाथ में भी गन थी और उसकी नाल भी जीत सिंग के जिस्म से सटी थी उसके बाजू में सादे कपड़ों में डेसीपी पटवर्दन खड़ा था पटवर्दन से जरा हट के सब इंस्पेक्टर अर्विन पावले खड़ा था पंगा नहीं करने का किशोर गोड़ बोले ने चितावनी दी वरना इधर इच मरा पड़ा होईगा वार्निंग एक इच बार दोबारा नहीं समझा क्या जीत सिंग ने हौले से सेहमती में सेर हिलाया पटवर्दन एक कदम आगे बढ़कर उससे रूबरू हुआ बहुत बखेडा किया भाई तुमने वो बोला लेकिन अब और नहीं एक बाजू हट जाओ और आगे सब मेरे आदमियों को हैंडल करने का पटवर्दन की उस टोन पर महाडिक को सक्थ हैरानी हुई वो उटके खड़ा हो किया मूबाई वो जीत सिंग को दोनों भाई महाडिक के सामने जा खड़े हुए किशोर ने उसकी बाई बाँ थाम ली मदूर उसके दूसरे पहलू में सरक गया और उसने हाथ में थमी गन की नाल का रुक उसकी पसलियों की तरफ कर दिया पटवर्दन के कई आदमी उनके करीब पांचे और जैसे दोनों भाईयों के सहयोगियों का रोल अदा करने लगे बार में मौजूद कई लोगों ने यूँ महाडिक को घेरा जाता देखा लेकिन क्योंकि किसी को गड़ नहीं दिखाई दी इसलिए किसी की समझ में कुछ नहीं आया हका बका महाडिक फिर पटवर्दन से संबोधित हुआ बाप ये क्या हो रहा है वो बोला अरे कुछ बोलो ये तलाशी लो पटवर्दन ने हुकम दिया ककक क्या किशोर गोड़ बोले से निर दक्षता से उसका बदन टटोला क्लीन फिर घोशना की इसके भी पटवर्दन ने जेत सेंग की तरफ इशारा किया मैं लिया सहब सब इंस्पेक्टर पावले जल्दी से बुला ये खाली है पटवर्दन ने उसकी बात की और ध्यार नहीं दिया किशोर गोड़ बोले जेत सिंग की और आकरशित हुआ जेत सिंग एका एक लड़ खड़ाया अपना संतूलन बनाने के लिए उसने महाटिक के कंधे का सहारा लिया क्या है पटवर्दन गुर्राया कोई पीछे से धक्का दिया जेत सिंग स्थेर स्वन में बोला टिक के खड़ा होने का किशो और गोड़ बोले बोला जेत सिंग ने सहमती में सेर हिलाया किशो और गोड़ बोले ने उसका भी बदन टटोला क्लीन फिर वो बोला गुट पटवर्दन बोला बाप ये क्या हो रहा है महाटिक ने आर्थनात किया अरे कुछ बोलो तो सही ये क्या हो रहा है तुमने पटवर्दन सक्ति से बोला और तुम्हारे आदमियों ने जो खेल बिगाड़ा है उसे सुधारा जा रहा है वो डैमेश रिपेर किया जा रहा है जो तुम्हारी नालाइकी से हुआ इस भीड़ू ने तुम्हारा तो बाजा बजा दिया अब इसको सारे सेटप को बरबाद करने से मेरे को रोकने का है कैसे? पटवर्दन ने जवाब देने की जगा किशोर गोड़ बोले की तरफ इशारा किया हमारे साथ चलने का किशोर गोड़ बोले बोला पंगा नहीं करने का अबे किसे कह रहा है? तुम्हारे को बाप सीदे चलने का नहीं तो इधर इच मरने का ओ, वो पटवर्दन की तरफ खुमा तो ये बात है एक कमजोर कड़ी पटवर्दन धीरे से बोला सारी जनजीर को कमजोर करती है एक कड़ी कमजोर तो सारी जनजीर कमजोर बाप खता खाओ गे पटवर्दन खामोश रहा हाथ अठा महटे करकश्वर में किशोर गोड़ बोले से बोला किशोर गोड़ बोले ने मुस्कुराते हुए उसकी बाँ से हाथ खेंच लिया और बोला पंगलाटा नहीं करने का पंगा नहीं सीधे चलने का अपने भाई को भी बोल क्या बोलूं बाजू हटने को बोल मेरे सिर पर चड़के नहीं खड़े होने का गन नहीं दिखाने का भाई के इशारे पर मधूर गोड बोले एक कदम पीछे हट गया गन वाला हाथ उसने जेब में डाल लिया लेकिन नाल का रुक जेब में से हिमार डिक की तरफ ही रहा फिर जेट सिंग को नजर अंदास करके सब लोग बाहर को चले जेट सिंग को बहुत हैरानी हुई लेकिन वो हैरानी ज्यादा दिर नहीं टिकी दाई और सामने के दर्वाजों के करीब खड़े दो-दो आदमी उसकी तरफ बढ़े करीब आकर चारो जीट सिंग को कवर करके खड़े हो गए सबका एक-एक हाथ जेब में था जो उनके हत्यार बंद होने की चुगली करता था तो ये वजाती पटवर्धन के उसको नजर अंदास करने की वो उससे बात में निपटता तब तक वो उसके आदमियों के हवाले था बाहर जाते ग्रोप में पटवर्धन सबसे आगे था किशोर और मधुर गोट बोले महडिक के आजू बाजू थे और उनके पीछे पटवर्धन के चार आदमी थे जिनकी अगवाई सब इंस्पेक्टर पावले कर रहा था दर्वाजे पर पटवर्धन के दो और आदमी खड़े थे जो उनके करीब आने पर उनमें शामिल होने का इंतिजार कर रहे थे और कुछ शणों में वो सबके सब वहां बाहर होते एक करप पुलिस या जो किसी शक्स को किसी काईदे कानून का जवाब दे नहीं था उसकी प्राइविट फोज और उसका पालतु मवाली महडिक एक एक जीत सिंग ने आवास लगाई महडिक ठिटका उसके साथ सब ठिटके महडिक घोमा उसने जीत सिंग की तरफ देखा अभी चानस लगे तो किसे लोड़काएगा मेरे को या अपने बॉस को तेरे को नहीं महडिक ने नी संकोच जवाब दिया तो तेरे लिए गुड नियूस है क्या तेरा खिलोना तेरी पॉकेट में है फिर इससे पहले की जीत सिंग की उस बात का मतलब किसी अन्यश रोता की समझ में आता वहां हाहा कार मच गया महडिक ने जेब से अपनी रिवॉल्वर निकाली और शूटिंग शुरू कर दी पहली गोली पटवर्दन की खोपड़ी में लगी और उसका भेजा उड़ गया किशोर गोड बोले उसके रिवॉल्वर वाले हाथ पर जपटा तो रिवॉल्वर से निकली गोली उसके दिल में खुझ गई आतंकित मधूर गोड बोले ने अपनी गण चलाई रिवॉल्वर की गोली उसके गले में आकर लगी उस एक शन्ट उसकी चलाई गोली महडिक की चाती से टकराई एक गोली सब इंस्पेक्टर पावले के माथे में धस गई रिवॉल्वर की बाकी की गोलियां किधर चली किसको लगी जीत सिंग को ततकाल पता नहीं चल पाया महाडिक के छे आदमियों में से तीन ने गोलियां चलाई जो तमाम की तमाम पहले से ही मरते महाडिक के जिस्म से टकराई और उसमें जरो के ही जरो के दिखाई देने लगे दस सेकिंड में सब कुछ हो किया जीत सिंग की रखवाली करते चालो पुलिसियों ने गड़ निकाल ली और जीत सिंग को कवर कर लिया खबरदार एक बोला है ना खबरदार जीत सिंग मुस्कुराता हुआ बोला गोली मार दूंगा काहे मैंने क्या किया तब ही शेकर नवलानी वहां पहुँचा मूर्क मत बनो वो बोला दो मिनट में यहां असली पुलिस पहुँच जाएगी अरे हम असली पुलिस है एक बोला तुम पटवर्दन की भड़वा पुलिस हो जिसके दम पर इतराते हो वो सामने मरा पड़ा है और बाकी जो लोग मरे पड़े हैं उनकी मौत के लिए तुम सब जिम्मेदार हो तुम्हारा साहब तो जान से जाकर अपनी जिम्मेदारी से बच गया तुम क्या करोगे क्या जवाब दोगे अपनी यहां मौझूदगी का चारों पुलिसीय नर्वस दिखाई देने लगे और क्या जवाब दोगे अपने पास मौझूद हत्यारों का लाइसेंस चे तो तुम मामली पुलिसियों को कैसे इशू हुए, गैर कानूनी है, तो पूछे जाने पर क्या बोलोगे, डिसी साहब ने दिये क्या, कौन मानेगा, ककक्या, क्या करें, ये भी कोई पूछने की बात है, जिसके चमचागिरी की ड्यूटी कर रहे थे, वो तो गया, अब तुम में कहीं गायब हो गए, और वो खोन खराबे के मंजर की तरफ लपके, नवलानी ने चैन की सांस ली, तो भी चल भाई, वो जल्दी से जेत सिंग से बोला, पीछे से चल जिदर से मैं आया हूँ, समझ ले, तु यहां कभी आया ही नहीं था, साहब, जेत सिंग शिकायत भरि किया होता, तो तुम्हारा क्या अंजाम होता? वो तो छीक है पर्ण, अभी भी पर्ण, वो लड़कियां, सेफ है, कोब्रा के आदमियों के कब्से में हैं, वो भी यहां? हाँ, तुम्हें नहीं मांगता था फिर भी यहां, मेरे कहने पर यहां, तभी तो लड़कियां बच करो और निकल लो जीत सिंग फॉरन उसके साथ हो लिया उप सहार होटल वालों के सौ नंबर पर फोन लगाने पर फ्लाइंग स्कुरेट की एक गाड़ी मौकाई वारदात पर पहुंची साथ आए सब इंस्पेक्टर को जियों ही खबर लगी कि मरने वालों में एक डीसी पी थ तो हर कंप मच गया ततकाल पुलिस के कई बड़े अफसर जिन में एक जॉइन कमिशनर था वहाँ पहुंचे व्यापक पोश्ताच हुई लेकिन हाथ कुछ नहीं लगा बार में मौजोद तक्रीबन लोग पुलिस के पहले ग्रुप के फ्लाइंग स्कुरेट वालों के वहा बार बार पूश्ताच से यही मालूम हो सका कि वो लोग इकठे बाहर की योड जा रहे थे कि एक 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 दूसरे पर गोलियां चलाने लगे थे नतीश्तन सब के सब वहीं धेर हो गए थे फिर सब इंस्पेक्टर की शिन्नाक थोई गोडबोले बंधों की शिन्नाक पुलिस की कैसी भी कोई शिरुवाती पूश ताज उन लोगों में कोई आपसे रिष्टा स्थापित नहीं कर सकी गोलाबारी की वो वार्दात पुलिस के लिए एक अन्भुच परहेली ना बनी रहती अगर्चे की जीद सिंग कोब्रा की खूफिया रिपोर्ट को उच्चा धिकारियों तक पहुँचाने के अपने इरादे पर अटल रहता बहुत सोच विचार के बाद उसने वो इरादत छोड़ दिया था मिडनाइट क्लप्स के गैर कानूनी आप्रेशन में एक डीसीपी लिप्त था और बेतहाशा रोकड़ा पीट रहा था उस एक्सपोज से अपटवर्दन का कुछ बिगणने वाला नहीं था और उसका कुछ सवर्णने वाला नहीं था अलबता जो कुछ उसने किया था कहीं किसे तरीके से उसकी हाजरी लग जाती तो उसके लिए गंभी समस्या बनती एडवार्डो को बक्रा बना कर मूंडने वाले दोनों भाई उसके सक्रिय योगदान के बिना ही स्वर्गवासी हो गए थे मिठा चिठा जिंदगी भर के लिए अपाहिच हो गए थे पठान होटल की बाजू की गली में ऐसा गायब हुआ था कि दोबारा उसका कोई नामों निशान नहीं मिला था और एडवार्डो की बाबत उनको हुक्म देने वाले और डिम्पल और रोमेला की दुश्वारियों की वज़ा बनने वाले मार डिक का इंसाफ अपने आप ही हो गया था सब इंस्पेक्टर पावले के बारे में यही कहा जा सकता था कि गेहुं के साथ घुन पिसा जीद सिंग ने तीन ठीयों से जो कैश लूटा था वो छे लाख से उबर था जीद सिंग ने वो तमाम रकम एडवार्डो के हवाले करनी चाही लेकिन उसने उसकी बहुत जित के बाद एक लाख रुपया ही कबूल किया जो की गोडबोले बंधों ने ठगी करके उसकी जेब से निकाला था जस लोग का सिर्फ तीन दिन का बिल था जो की उसने जबरन अदा किया क्योंकि उसके बाद आरवार्डी एडवार्डो को अपने साथ वालपूई ले गया डिमपल को उसी रात एक उमदा प्राइवेट नर्सिंग होम में भरती करा दिया गिया था जहां की अगली सुबा ही उसकी उंगली की सरचरी हुई थी और उसे मुनासिब तरीके से सेट कर दिया गिया था दो दिन और उसे नर्सिंग होम में रुकना पड़ा था और एक महीने में उंगली बिल्कुल ठीक हो गई थी नर्सिंग होम का बिल जीट सिंग ने अदा किया था जिस से डिमपल ने एतरास किया था तो जीट सिंग ने उसे साफ बता दिया था कि वो पैसा असल में कहां से आया था रोमेला जठार शहर छोड़ कर कही नहीं गई महाडिक की मौत के साथ उसके सिर पर मंडराते तमाम खत्रे टल गई थे वो वापिस अपने भाईकला वाले फ्लैट में ही जाकर बस गई थी क्योंकि अब उसे उससे कोई बेदखल नहीं कर सकता था कोई फ्लैट की उसकी मलकियत को चैलेंच नहीं कर सकता था मिठा चिटा चाते तो जेट सिंग की तलाश करके उसकी निशान देए कर सकते थे और कुछ नहीं तो उसे अपने साथ हुई फौजदारी के लिए तो जिम्मेदार ठहरा ही सकते थे लेकिन महाडीक की सरपरस्ती से बाहर उन्होंने खुद को नहायत कमजोर महसूस किया जो ही उन्हें मालुम हुआ कि महाडीक और डीसी पिपर्थवर्धन दोनों मारे जा चुके थे उन्होंने जीट सिंग से कोई पंगा ना लेने में ही अपनी भलाई जानी जीट सिंग ने शेकर नवलानी का और कोब्रा इन्वेस्टिगेशन्स एंड सिक्यॉरिटी सर्विसिस का बिल्ट सरहर शदा किया जो कोई प्राब्लम नहीं थी क्यूंकि उसकी अदाईगी की गुझाईश अभी उस रकम में ही थी जो कि उसने तीन ठीयों से लूटी थी रोमेला ने बाकी के पांच लाक रुपेओं की जीट सिंग के सामने कोई मांग खड़ी नहीं की देमन से उसने हासिल हुए पांच लाक रुपे लोटानी की भी पेशकश की जो कि जीट सिंग ने कबूल नहीं की क्योंकि वो जानता था कि वो उस पेशकश को कबूल करता तो जरूर रोमेला का हाट फिल हो जाता बाद में उसने जीट सिंग से तालुकात बनाई रखने की बरपूर ख्वाइश जाहिर की बरपूर कोशिश की लेकिन बेल मुंडेर ना चुड़ सकी अलबता डिम्पल मोदी से उसके संबन बिना कोशिश के भी घरिष्ट हो गए दोस्तो इसी के साथ ये कहानी यहीं कम्प्लीट होती है आपको कहानी कैसी लगी कॉमेंट में जरूर बताईएगा दोस्तो एक कम्पलीट आडियो बुक बनाने में बहुत मेहनत लगती है ऐसे में आपका वीडियो पर एक लाइक और कॉमेंट बहुत मैटर करता है मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक खुश रहें मुस्कुराते रहें अपना और अपनों का बहुत सारा खयाल रखें ठैंक यू फू वाचिंग